जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार rankers gurukul यूट्यूब चैनल पे। मैं आदित्य आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ। बहुत ज़्यादा डिमांड थी बच्चों के अंदर कि सर geometry की वीडियो लेकर आइए, हमारे पेपर के लिए geometry का कंप्लीट रिवीजन करवा दीजिए। ठीक है, तो अब असल में अगर हम geometry की बात करते हैं तो geometry में हमारा ये सारा टॉपिक होता है, lines and angle, triangle, quadrilateral, circle, polygon. ठीक है, यहाँ पर रेखा और कोण, त्रिभुज, चतुर्भुज, वृत्त और उसके बाद यहाँ पर बहुभुज। अब ये हमारा पूरा का पूरा टॉपिक जब आप पढ़ेंगे तो ये कम से कम 40 से 50 घंटे का टॉपिक है। रिकॉर्डेड बैच में अगर आप देखेंगे तो मैंने 50 क्लासेस में पूरी की पूरी टॉपिक को कंप्लीट किया हुआ है, लेकिन अभी हमारे पास उतना टाइम नहीं है कि हम 50 क्लासेस को यहाँ पर जो है कवर अप कर पाएँ। तो ये एक वीडियो हमारे पास साढ़े सात घंटे की है जिसमें आपको complete geometry का मैंने रिविजन करवा दिया है। ठीक है, geometry में जितने भी इंपॉर्टेंट फॉर्मूले पूछे जाते हैं, जितने इंपॉर्टेंट कंसेप्ट पूछे जाते हैं, जो जो आपके पेपर के लिए महत्वपूर्ण है, ना सिर्फ प्री के लिए बल्कि मेरे भाई मेंस के लिए, ये वीडियो आपके लिए पर्याप्त होने वाली है। कई घंटों के मेहनत के बाद, कई दिनों के मेहनत के बाद, रिकॉर्डिंग करने के बाद ये वीडियो फाइनली बनी है और अब आपके पास जा रही है। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और यकीन मानिए ये वीडियो देखने के बाद आपका geometry का डर खत्म हो जाएगा और शायद ही कोई ऐसा कंसेप्ट होगा जो हमने इस वीडियो के अंदर छोड़ा है या जो हमने नहीं बताया। तो ये वीडियो एक अपने आप में ब्रह्मास्त्र होने वाली है। साथ में इस वीडियो के अलावा आपको एक और काम करना है और वो ये करना है कि वीडियो देखने के बाद लास्ट में रिवीजन करने के लिए जो हमारी कंप्लीट फार्मूला बुक है, मैथ्स की हमारी एक फार्मूला बुक है जिसका नाम ब्रह्मास्त्र है, जिसमें हमने कंप्लीट मैथ्स के फॉर्मूले दे दिए हैं और इसकी शुरुआत ही हमने geometry से की है। तो यहाँ पर जो है आपको नोट्स बनाने की भी जरूरत नहीं है, ये चीज़ हमने आपके लिए फ्री में कर दिया है ताकि आपको कहीं पर कोई दिक्कत नहीं आए। तो मेरे भाई geometry में ये सारे टॉपिक होते हैं, जैसे मैंने कहा lines, angle, triangle, circle, quadrilateral, polygon, और ये पूरा का पूरा जो है ना दोस्तों, यहाँ पर ये पूरा का पूरा, ठीक है, ये पूरा का पूरा हमने इसके बारे में डिटेल में डिस्कशन दे रखा है। एक से एक इंपॉर्टेंट फार्मूला जो आपके पेपर में पूछे जाते हैं अलग अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, ये सारे के सारे हमने यहाँ पर दिया हुआ है और ये पूरे को पूरे मैंने पढ़ाया भी है आपके इस वीडियो में। शायद ही कोई ऐसा कंसेप्ट होगा जो मैंने छोड़ा इस वीडियो के अंदर। आप देख सकते हैं circle हो गया, triangle हो गया, इनसेंटर हो गया, एक्सेंटर हो गया, एक एक फॉर्मूले जो हमारे पेपर में पूछे जाते हैं। हर सवाल को, हर टाइप को इंपॉर्टेंट तरीके से एक एक एग्जाम्पल देके मैंने वीडियो के अंदर कराया है। हालांकि ये फार्मूला बुक की PDF जो है ये आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम से, maths by aditya ranjan से। कैसे करेंगे तो देखिए दो तरीका है मेरे भाई। आप यहाँ maths by aditya ranjan Telegram पर जाएंगे और ये पिंड मैसेज में जाएंगे और जब यहाँ दो तीन बार ऐसे क्लिक करेंगे ना तो आपको यहाँ पर जो है यहाँ पर मैथ्स फार्मूला बुक आ जाएगा। एक बार और क्लिक करेंगे तो ये maths formula book by aditya ranjan करके आ जाएगा। साथ में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम लिंक भी दे देंगे फार्मूला बुक का, तो आप वहाँ से भी डाउनलोड कर लेंगे। तो पूरी की पूरी वीडियो को देखिए, एंजॉय करिए पूरे के पूरे सेशन को, और लास्ट में आपको नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है। ये पूरा फ्री PDF है जिसमें आठ लाख से ऊपर लोगों ने यहाँ देख सकते हैं आप डाउनलोड किया हुआ है, साढ़े आठ लाख लोगों ने डाउनलोड कर लिया है और इसका फ़ायदा उठा रहे हैं। अगर कोई बुक भी मंगाना चाहता है तो वो फ्लिपकार्ट से या अमेजन से हमारी इस फार्मूला बुक को मंगा सकता है और बहुत ही कम कीमत पर आप इस बुक को जो है ऑर्डर कर सकते हैं।
ठीक है। साठ से सत्तर रुपये की ये किताब आएगी और पचास से साठ रुपये के डिलीवरी चार्ज यानी एक सौ बीस से एक सौ तीस रुपये के अंदर ये किताब आपको आपके घर पे मिल जाएगी। उसका भी लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, इसका पूरा फायदा उठाइए, हर एक कंसेप्ट को सीखिए, ज़्यादा से ज़्यादा फायदा उठाइए, ठीक है। और कमेंट में जो है अपना प्यार भरा जो है का, मतलब एक तरीके से कमेंट ज़रूर दीजिएगा, ठीक है, ताकि हम उसको पढ़े और आगे आपके लिए और क्या बेहतर किया जा सकता है वो भी हम जान पाए। तो एक एक चीज़ को बताइएगा। और साथ में दोस्तों एक और रिक्वेस्ट है, बहुत मेहनत लगी है चूंकि इस वीडियो को बनाने में, तो जितने भी टेलीग्राम ग्रुप हैं, व्हाट्सअप ग्रुप हैं, हर जगह पर इसे शेयर ज़रूर करिएगा। तो बहुत सारे टॉपिक लगातार मैंने आपको दिया हुआ है, अगर आप देखेंगे तो परसेंटेज हो गया, एवरेज हो गया, सिंपल इंटरेस्ट हो गया, और बैक टू बैक मैं बहुत सारे टॉपिक देने के मूड में भी हूँ। तो आप लोगों को एक काम और करना है, कमेंट बॉक्स में ये बता देना है कि अगला टॉपिक आपको कौन सा चाहिए आपके इस रिविजन के लिए, जिसके माध्यम से पूरा का पूरा निचोड़ जो है वो आपको मिल पाए। तो उसके लिए आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में बता देना है कि सर हमें ये टॉपिक चाहिए, ताकि उसकी रिकॉर्डिंग हम शुरू से शुरू कर दें और आप लोगों को प्रोवाइड कराना शुरू कर दें मेरे भाई, ठीक है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, enjoy the video, thank you. अब आज बात करते हैं हम लोग एक बार तो geometry के बारे में। तो सबसे पहले देखिए आप लोगों का सबसे ज़्यादा वेटेज रखने वाला टॉपिक ही हमारा geometry है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर geometry सबसे ज़्यादा वेटेज क्यों रखता है, तो इसके अंदर हमें कई सारे टॉपिक्स पढ़ने हैं। जैसे सबसे पहला हमारा हो गया lines and angles, ठीक है, जिसका बहुत ज़्यादा महत्व रहा नहीं, ट्रायंगल्स में ही हम उन्हें कवर कर लेंगे। फिर उसके बाद triangle के बाद हमारा हो जाता है triangle में फर्दर उसके चार टाइप हो जाते हैं, वो हो गया हमारा। फिर उसके बाद हमारा हो जाएगा quadrilateral यानी चतुर्भुज, ठीक है। quadrilateral के बाद जो हो गया हमारा हो गया circle, और जो लास्ट हो गया वो हमारा हो जाता है polygon. ये हमारे मोटे मोटे मेजर टॉपिक हैं जिनके बारे में हमें जो है ज्यामिति यानी geometry में पढ़ना है, ठीक है। अगर हम पहले के ट्रेंड के बारे में बात करें तो 2017 में काफ़ी कठिन कठिन सवाल आते थे geometry से, लेकिन 2017 के बाद जितने भी क्वेश्चंस आए हैं वो सारे के सारे प्रॉपर्टी बेस्ड आए हैं। यानी कहने का मतलब अगर आपको प्रॉपर्टी जो है अगर याद है, चीज़ें अगर क्लियर हैं, तो आप बहुत आसानी से बना पाएंगे सवाल, ठीक है। और अगर आपको प्रॉपर्टी क्लियर नहीं है तो आपको बहुत ज़्यादा परेशानी होने वाली है। तो शुरुआत करेंगे हम लोग बिल्कुल सबसे पहले triangle से। इस geometry के टोटल अगर हम बात करें यहाँ पर, तो मैंने आप लोगों को शीट भी प्रोवाइड करवा दिया है और कुल मिलाकर 115 सवाल हैं। कुल मिलाकर कितने क्वेश्चंस हैं? 115 सवाल। ये हमारा क्लासरूम शीट है, ठीक है। प्रैक्टिस शीट में इसी तरीके से 100 या 150 क्वेश्चन हम आपको देंगे, तो कुल मिलाकर 200 से ऊपर यानी 250 क्वेश्चंस में आपकी geometry जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। सबसे पहला क्वेश्चन जैसे कहा है कि एंगल ए बी और सी तीन एंगल हैं triangle ए बी सी के, ए माइनस बी का मान दिया है, बी माइनस सी का मान दिया है, तो ए बी सी का मान हमारा कितना होगा, ठीक है। अब यहाँ आप ऐसे समझिए, जैसे मान लीजिए angle A minus angle B value हमारी कितनी है, तो angle A minus A B की वैल्यू हमारी पंद्रह है, ठीक है। फिर उसके बाद angle B minus angle C की वैल्यू हमारी कितनी है, तो ये वैल्यू हमारी तीस है। क्वेश्चन में हमसे कहा गया है ए बी सी का मान कितना होगा। मैं अक्सर बच्चों को ऐसा कहता हूँ कि देखो आप लोग ऐसे सवालों में फोकस किया करो कि रिलेशन किसके साथ है।
ठीक है, यहाँ पर जो है वो रिलेशन हमारा किसके साथ है, रिलेशन अगर आप देखेंगे थोड़ा सा तो आप बोलेंगे सर देखो पहले इक्वेशन, यहाँ दोनों इक्वेशन में हमारा कॉमन क्या है, तो दोनों इक्वेशन में कॉमन एंगल बी है। क्या है मेरे भाई कॉमन, तो कॉमन हमारा एंगल बी है। तो हम ए को भी बी के टर्म में लिखेंगे और सी को भी बी के टर्म में लिखेंगे और बी को भी बी के टर्म में लिखेंगे। क्यों? क्योंकि मुझे इसके अलावा एक इक्वेशन पता है जिसके आधार पर आप भी सवाल का आंसर दे सकते हैं। और अगर जैसे मान लीजिए ए बी सी हमारे triangle के पार्ट हैं तो यहाँ पर तीनों एंगल का सम कितना हो जाएगा, angle A plus angle B plus angle C बराबर 180। ये जो क्वेश्चन मैंने सेट किया है ये एंगल सम प्रॉपर्टी के ऊपर सेट किया है कि एक त्रिभुज के तीनों कोनों का जोड़ 180 होता है उसी के आधार पर। अगर हम एंगल ए को यहाँ से देखें तो यहाँ पर एंगल ए का मान कितना हो सकता है, बी को उधर भेज दो तो बी प्लस पंद्रह, तो एंगल ए के जगह आप कितना लिखोगे तो बोलोगे सर बी प्लस पंद्रह, फिर एंगल बी के जगह तो बी होगा ही होगा। अब यहाँ बात करते हैं एंगल सी के जगह पे कितना लिखेंगे, सी को उधर भेजो तीस को इधर भेजो, तो सी का मान बी माइनस तीस, सी का मान कितना हो जाएगा, सी का मान हो जाएगा बी माइनस तीस बराबर कितने के, तो बराबर हमारा एक सौ अस्सी के। ठीक है, यहाँ देखो बी हो गया, बी हो गया, बी हो गया, तो तीन गुना हो गया किसके, तीन गुना हो गया एंगल बी के, प्लस पंद्रह माइनस तीस, प्लस पंद्रह माइनस तीस कितना हो जाएगा, माइनस पंद्रह बराबर है हमारे एक सौ अस्सी के। ठीक है, अगर हम यहाँ देखेंगे तो एंगल बी का जो तीन गुना है वो हमारा बराबर हो जाएगा किसके, तो 195 के। तीन से अगर हम काटते हैं तो कुल मिलाकर पैंसठ बार में, यानी एंगल बी का मान दोस्तों कितना आ गया, तो एंगल बी का मान हमारा पैंसठ आ गया। और अगर हमारा एंगल बी का मान पैंसठ आ गया तो हम यहाँ पर किसी का भी मान चाहें तो निकाल सकते हैं। फिलहाल हमारा एक ही ऑप्शन में एंगल बी पैंसठ है और वो है हमारा ऑप्शन नंबर डी, तो बाकी दोनों को निकालने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन फिर भी अगर आपको निकालना है तो बी का मान आपको पता ही है, यहाँ पर पैंसठ में पंद्रह जोड़ दोगे तो ए का मान हो जाएगा जो कि अस्सी है। ठीक है, और यहाँ पैंसठ में से तीस घटा दोगे तो सी का मान आपका पैंतीस हो जाएगा जो कि आपका ऑप्शन नंबर डी है। बाई ऑप्शन भी यूज़ करके आप यहाँ कर सकते थे, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी। जैसे ए और बी का डिफरेंस आपका पंद्रह दिया गया था, यहाँ ए और बी का डिफरेंस देखिए तो ट्वेंटी है, यहाँ ए और बी का डिफरेंस देखिए यहाँ तो ट्वेंटी फाइव है, और यहाँ ए और बी का डिफरेंस देखिए तो ट्वेंटी है। यानी मात्र एक सेकंड में भी इस सवाल का आंसर दिया जा सकता था, और वो बाय यूजिंग ऑप्शन यहाँ पे। समझ रहे हैं मेरी बात को यहाँ पे? तो एक जो बताया मैंने वो आपको जेन्युइन तरीका बताया, और दूसरा जो यहाँ पर है बाय यूजिंग ऑप्शन भी आप कर सकते हैं कि सर ए और बी का डिफरेंस पंद्रह था और यहाँ ए और बी का डिफरेंस जो है पंद्रह है, बाकी किसी में डिफरेंस पंद्रह नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर जो डी है वो हमारा करेक्ट आंसर है। ठीक है, आज ये चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ बात करते हैं। अगला सवाल हमारे सामने है, क्या कहा गया वो देखिए। <clears throat> क्वेश्चन में हमें जो कहा गया है वो ये है कि त्रिभुज एबीसी में बीडी हमारा एसी के ऊपर परपेंडिकुलर है। ये मान लीजिए हमने बना दिया कि ये हमारा triangle हो गया ए, बी और सी, और एबीसी में जो हमारा बीडी है ना भाई, ठीक है, गौर से देखोगे तो ये जो आपका बीडी है, ये बीडी हमारा परपेंडिकुलर है, और बीडी हमारा किसके ऊपर परपेंडिकुलर है, तो एसी के ऊपर परपेंडिकुलर है। साथ में यहाँ पर कहा गया है ठीक है, B D perpendicular on A C, E is a point on B C, E एक पॉइंट है और वो कहाँ पर है, तो बी सी पर है। हिंदी में भी देख लीजिए, ई बी सी पर एक बिंदु इस प्रकार स्थित है कि एंगल बी ई ए का मान एक्स है, बी ई ए का मान जो है वो हमारा कितना है, तो बी ई ए का मान हमारा एक्स हो जाएगा भाई। उसके बाद हमसे कहा है ई ए सी का मान छियालीस है, ई ए सी, ई ए सी का मान हमारा कितना है, तो ई ए सी का मान हमारा छियालीस है, ठीक है। ई बी डी का मान हमारा कितना है, साठ है। ई बी और डी का मान जो है वो हमारा कितना है, तो ई बी डी का मान हमारा साठ है। हमसे एक्स का मान कहा गया कि एक्स का मान ज्ञात करिए, एक्स की वैल्यू हमारी कितनी होगी। आप इस सवाल में बड़े ध्यान से समझिए, कुछ भी नहीं है इस सवाल में, यकीन मानिए। जैसे मान लीजिए ये एंगल आपका साठ हो गया, ठीक है, और ये एंगल आपका नब्बे हो गया, तो नौ और छः पंद्रह, तो यानी यहाँ पर ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो बोलोगे सर नब्बे और छः डेढ़ सौ, डेढ़ सौ हो गया तो ये कितना हो जाएगा सर, तीस हो जाएगा, ठीक है। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि कभी भी अगर दुनिया में हम कोई भी triangle मेरे भाई बनाते हैं, जैसे मान लीजिए कल के दिन हम यहाँ एक triangle बनाएं, तो हमारा अगर ये अल्फा है और ये अगर हमारा बीटा है, तो मेरे भाई देखो sum of interior angle is equal to exterior opposite angle, इन दो एंगल्स का जोड़ हमारे तीसरे के बाहर वाले के बराबर होगा, यानी अल्फा प्लस बीटा के बराबर होगा। तो इन दोनों कोनों का जोड़ हमारा जो होगा वो किसके बराबर होगा, बाहर वाले के। ये प्रॉपर्टी आपने पढ़ा भी होगा कि अंदर के दोनों कोनों का जोड़ जो है वो हमारा बराबर होगा किसके, बाहर वाले के। तो उसी तरीके से अगर आप देखेंगे तो ये 46 है और ये हमारा 30 है, तो x का मान हमारा कितना हो जाएगा, तो यहाँ 46 प्लस 30 यानी कुल मिलाकर x का मान 76 हो जाएगा। यानी कौन सा ऑप्शन होगा, तो ऑप्शन नंबर हमारा ये जो होगा वो बिल्कुल सही उत्तर होगा, ठीक है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। पी क्यू आर में एस एक बिंदु है, यहाँ देखिएगा कि इन triangle पी क्यू आर, मान लीजिए क्वेश्चन नंबर तीन में हमसे कहा है कि ये हमारा कौन सा triangle है, तो ये हमारा triangle है पी क्यू और आर, और ये triangle पी क्यू आर में एस नाम का एक पॉइंट है और वो किसके ऊपर है, क्यू आर के ऊपर। तो S is a point on Q R such that Q P S is half of P S R. अगर हम बात करते हैं क्यू पी एस यानी ये वाला जो है वो पी एस आर यानी इस वाले एंगल के क्या है, आधा है। यानी अगर मान लीजिए ये टू थीटा है तो ये टू थीटा का आधा कितना हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। सिंपल सी बात है कि एंगल क्यू पी एस आधा है किसके, पी एस आर के, तो मैंने पी एस आर को टू थीटा माना तो उसका आधा कितना हो गया, वो हमारा थीटा हो गया, ठीक है। नेक्स्ट कहा गया क्यू पी आर का मान 78 है, क्यू पी आर ये पूरा एंगल 78 है, उस 78 में अगर ये थीटा है तो ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, 78 माइनस थीटा, ठीक है।
आ जाइए भाई नेक्स्ट, पी आर एस का मान 44 है, तो पी आर एस यानी पी आर एस का मान हमारा कितना है, तो 44 है। तो हमसे यहाँ कहा गया है पी एस क्यू का मान बताओ। बहुत आसान काम है भाई, आप ये बताओ पूरा का पूरा एंगल, और ये तो खैर आसान से आप यहाँ पर जो है ना 78 माइनस थीटा नहीं भी लिखते तब भी हो जाता, मैं तो बस आपको समझाने की कोशिश कर रहा था यहाँ पे कि बस इतना कहा गया है कि ये अगर जो भी है तो उसका आधा यहाँ पर ये है, पूरा का पूरा एंगल पी जो है वो हमारा कितना है, तो पूरा एंगल पी हमारा 78 है। अब देखिए चीज़ें कितने आसानी से आप लोगों के लिए बन जाती हैं। ये पूरा का पूरा एंगल 78 और ये पूरा का पूरा एंगल 44, तो यहाँ पर क्या आप क्यू का मान निकाल पाएंगे बताइए, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? बहुत ही आसान है, इन दोनों को जोड़ दीजिए और 180 में से घटा दीजिए, क्योंकि किसी भी त्रिभुज के तीनों कोनों का जोड़ कितना होता है 180। ये मेरे भाई अगर 78 है और ये यहाँ पर 44 है तो तीसरा भी निकाल लेंगे, आठ चार बारह, सात चार ग्यारह एक बारह, एक सौ बाईस। इन दोनों का जोड़ अगर हमारा 122 है तो मेरे भाई यहाँ पर जो है इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, इसकी वैल्यू हमारी 58 हो जाएगी तुरंत। इसकी वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी, तो 58 हो जाएगी। ठीक है, समझ रहे हैं मेरी बातों को यहाँ पे। अब ज़रा गौर फरमाइएगा यहाँ पे, तो बहुत आसानी से आप पी एस क्यू का मान भी निकाल सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। जैसा कि आपको पता है कि ये हमारा 58 है और ये हमारा कितना है, थीटा है, और ये कितना है, 2 थीटा है। तो जाहिर सी बात है, जैसा मैंने कहा triangle के अंदर वाले दोनों कोनों का योग बराबर होता है बाहर वाले के, यानी इन दोनों को जोड़ने पे ही तो 2 थीटा आएगा। यानी अगर यहाँ 2 थीटा मौजूद है जिसमें ये अगर थीटा है तो ये पक्का हमारा कितना है, तो ये हमारा थीटा है भाई। तो यहाँ से सीधा थीटा का मान निकल के आ गया कितना, 58। यानी ये थीटा था और ये थीटा था, तभी यहाँ कितना बन पाया था, 2 थीटा बन पाया था। तो थीटा का मान कितना हो गया, 58। और अगर थीटा का मान हमारा 58 निकल के आ गया ना, तो यानी इसका मतलब ये वैल्यू कितनी है, तो अंठावन का दो गुना। ठीक है, समझते चलिए, काफ़ी आसानी से आप कर सकते हैं। सर ये 58 है और ये हमारा कितना है, 58 है, तो बस मेरे भाई ये तीसरा वाला एंगल कितना होगा, तो आप सीधा सीधा बोलोगे सर देखिए त्रिभुज के तीनों कोनों का जोड़ 180 होता है, तो यहाँ पर 180 में से आप जो है 58 और 58 यानी 116 घटा दीजिए, तो हमारा कितना हो जाएगा, 64 हो जाएगा। ये हमारा करेक्ट आंसर है। कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है सही है। आ जाइए, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहा है वो देखिए। क्वेश्चन नंबर फोर में हमसे कहा गया है त्रिभुज ए बी सी में, ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर फोर कि ये हमारा त्रिभुज ए हो गया, बी हो गया और सी हो गया। तो ए बी सी में एंगल ए का मान 110, ठीक है, डी और ई बी सी पर दो बिंदु हैं। अगर हम बात करते हैं तो ये हमारा बी सी है और यहीं बी सी पर डी और ई नाम के दो बिंदु हैं मेरे भाई। जैसे जैसे सवाल बोलेगा वैसे वैसे कंस्ट्रक्शन करते चले जाइए कि एंगल ए का मान 110 है, डी और ई बी सी पर इस बिंदु है कि बी डी ए का मान 140 है। अगर हम यहाँ देखेंगे तो यहाँ बी डी ए का मान कितना हो जाएगा, 140 हो जाएगा।
उसके बाद हमसे एंगल सी ई ए का मान, यानी सी ई ए का मान हमारा कितना हो जाएगा, तो सी ई ए का मान हमारा 120 हो जाएगा, ठीक है। और साथ में हमसे यहाँ ये भी कहा है ई ए सी का मान बी ए डी का दो गुना। अगर हम बात करते हैं ई ए सी, यानी यहाँ पर ये वाला कोण जो होगा बी ए और डी का हमारा कितना हो जाएगा, दो गुना। चलिए एक काम करते हैं, आप लोगों की इच्छा के लिए हम यहाँ पर अलग अलग वैल्यूज़ मानने को तैयार हैं, लेकिन हम उसे भी सॉल्व करेंगे अभी नहीं तरीके से। आपने इसे 140 लिख दिया, इसे 120 लिख दिया, पूरे के पूरे को यहाँ 110 भी लिख रखा है आपने, ठीक है। आगे क्या है यहाँ पर वो भी देख लीजिए। ये वाला जो रिलेशन है देखिए ई ए सी बी ए डी का दो गुना है। अगर मैं बी ए डी को कहीं पर थीटा मान लूँ तो कहीं आपको कोई आपत्ति? बी ए डी यानी अगर मैं इसे थीटा मान लेता हूँ, ठीक है, कि बी ए डी हमारा थीटा है, तो हमारा ई ए सी ये हमारा कितना हो जाएगा, टू थीटा हो जाएगा। अब वही बात है, सारा का सारा आंसर यहाँ पर आपका आ चुका है, कहीं कोई दिक्कत की बात नहीं है। जैसे मान लीजिए सीधी रेखा पर कोण कितना होता है 180, ये हमारा 140 है तो यानी कितना हो जाएगा, 40 हो जाएगा। सीधी रेखा पर कोण 180, ये हमारा 120 है तो ये कितना हो जाएगा, तो बोलेंगे सर ये वाली वैल्यू आपकी 60 हो जाएगी। ये 40 है और ये हमारा 60 है, तो 40 और 60 100 हो गया, तो यानी ये वाला मान कितना हो जाएगा, 80 हो जाएगा भाई। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा बताओ, क्योंकि एक त्रिभुज के तीनों कोनों का जोड़ हमारा 180 होता है। ये हमारा 140 है तो ये 40, ये 120 है तो ये 60, 60 और 40 100, यानी ये वाला एंगल हो जाएगा 80। पूरे को जोड़ेंगे आप तो बोलेंगे सर थीटा जमा 80 और जमा यहाँ पर कितना है 2 थीटा है, इन तीनों को अगर हम जोड़ते हैं तो वो किसके बराबर है, 110 के बराबर है। यानी अगर हम देखेंगे थीटा और 2 थीटा तो यहाँ 3 थीटा और 3 थीटा की वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी 30 डिग्री, तो सीधा सीधा थीटा का मान कितना निकल के आ जाएगा, 10 डिग्री आ जाएगा। क्या क्वेश्चन में हमसे थीटा का मान पूछा है? तो नहीं, एंगल बी का मान पूछा है। तो बता देंगे भाई कैसे, ये 140 है और ये 10 है तो 140 और 10 150, और अगर ये 150 है तो ये हमारा कितना हो जाएगा, 30 डिग्री हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर कितना आएगा, ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा। ठीक है, आ जाइए। ये क्वेश्चन को आप जितना इंपॉर्टेंट लिख सकते हैं ना, आप यहाँ पर इसे उतना इंपॉर्टेंट लिखिए मेरे भाई, जितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट बना सकते हैं आप उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनाइए। आ जाइए, यहाँ पर कहा गया इन triangle ए बी सी, गौर से देखिए, इन triangle ए बी सी, तो ये हमने triangle ए, फिर यहाँ हो गया बी और यहाँ हो गया सी बना लिया। D is a point on B C, ये जो बी सी है ना, यहीं पर कहीं डी नाम का कोई पॉइंट है।
कहा गया है BD का और डीसी का जो रेशियो है वो हमारा कितना है, तीन और चार का है। फिर कहा गया E is a point on AD, ये जो हमारा AD है ना, इसी पर एक ई नाम का कोई पॉइंट मौजूद है। ये जो हमारा है इसी पर कोई ई नाम का एक पॉइंट हमारा मौजूद है। क्लियर है ये बात यहाँ पे कि E is a point on AD such that A से लेकर ई और ई से लेकर डी जो है वो टू रेशियो थ्री है। ए हो गया हमारा और ED हो गया हमारा, ये टू रेशियो थ्री है। Find the ratio of ECD और EAB, ठीक है। यहाँ पर हमसे जो क्वेश्चन पूछा गया है ECD पूछा गया है यहाँ पर ये वाला पार्ट भाई मेरे, ठीक है। और दूसरा पार्ट जो हमसे पूछा गया वो हमसे EAB का मान यहाँ पूछा गया है कि ये EAB का मान हमारा कितना है। अब अगर हम सवालों के बारे में देखते हैं ना यहाँ पे, तो हम इसे कैसे करेंगे, देखो ये दोनों पिंक वाले का रेशियो हमसे पूछा गया है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन को यूँ समझ लीजिए कि ssc अगर मेंस में ना पूछे तो आपका क्या होगा, ठीक है, कैसे होगा ये सवाल बताओ ज़रा। यहाँ पे पॉसिबल ही नहीं, उसको मेंस में पूछना ही पूछना ही है सवाल। लेकिन हम मेरे भाई है ना, इसमें हम शॉर्ट अप्रोच निकाल सकते हैं। असल में क्या हुआ, आज से हज़ार साल पहले एक कंसेप्ट को डेवलप किया गया और कंसेप्ट को डेवलप करके दो लकीरों से पूरे triangle का समीकरण बदल दिया गया। पहला यहाँ पर लाइन यहाँ से आता है जो इन दोनों को कुछ रेशियो में बांटता है, मान लो ये टू और थ्री के रेशियो में बांटता है। और दूसरा लाइन यहाँ से ऐसे बना दिया जाता है जो इन दोनों को यहाँ पर जो है ऊपर वाले को मानो फोर और फाइव के रेशियो में बांट देता है। और फिर यहाँ सबका रेशियो पूछा जाता है। हमने भी कहा अगर ssc ने इतना अच्छा काम किया है तो मैं आप लोगों के लिए सीधा एक शॉर्ट ट्रिक निकाल देता हूँ। और मैंने आप लोगों के लिए शॉर्ट ट्रिक क्या सोचा पता है, मैं बताता हूँ। यहाँ पे कुछ मत करो, दो को चार से गुना करो इधर आठ आ जाएगा, दो को पाँच से गुना करो दस आ जाएगा, तीन को चार से गुना करो बारह आ जाएगा, तीन को पाँच से गुना करो पंद्रह आ जाएगा। और ये मेरे भाई अब आपको जिस भी जिस भी एरिया का रेशियो निकालना है आप यहाँ उनका एरिया का रेशियो निकाल सकते हैं। अब बोलोगे सर ये आपने कैसे कर दिया, क्या कर दिया। असल में बच्चों यहाँ पर ये होता है, एक छोटी सी बात समझना पड़ता है आपको, शायद मुझे लगता है पहले से पढ़कर भी आए होंगे कि कभी भी अगर कोई भी triangle होता है ना, कभी भी अगर कोई भी triangle होता है तो जो उसका हाइट होता है, ठीक है, कहने का मतलब अगर कोई लकीर खींची गई जिस अनुपात में बेस है, अगर मान लीजिए बेस दो और तीन के अनुपात में है तो एरिया भी हमारा दो और तीन के ही अनुपात में होता है। बेस अगर पाँच और सात के अनुपात में है तो एरिया भी पाँच और सात के ही अनुपात में होता है। तो ये जो कंसेप्ट मैंने डेवलप किया, ये कहाँ से मैंने डेवलप किया, मैं आपको इसके पीछे का हिडन राज बताता हूँ कि यहाँ पर ये कैसे आया। जैसे मान लीजिए कि मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ कि हमारे पास एक triangle है। सबसे पहली लाइन मैंने खींची और उसने यहाँ पर रेशियो में बांटा दो और तीन के, और एक और लाइन मैंने खींच दी, उसने यहाँ पर जो है ए हो गया, बी हो गया, ये सी हो गया, ये पॉइंट हमारा डी हो गया, ये पॉइंट हमारा ई हो गया।
तो यहाँ डी ने इसे दो और तीन के रेशियो में बांटा है और यहाँ पर एफ़ ने जो है मानो यहाँ चार और पाँच के रेशियो में बांटा है। ठीक है, समझ गए मेरी बातों को यहाँ पर आप? तो हमें यहाँ अगर चारों पार्ट का रेशियो निकालना है एक तरीके से तो हम यहाँ पर कैसे निकालेंगे? ठीक है, तो हमने यहाँ पर कहा कि भाई एक तरीका है। तरीका क्या है? जैसे अगर मान लीजिए कि हम ये सेकंड वाली लाइन को गायब कर देते हैं एक पल के लिए, तो मैंने जो सीखा है वो क्या सीखा है कि जिस रेशियो में बेस होगा टू और थ्री में, उसी रेशियो में ये एरिया भी हो जाएगा हमारा टू और थ्री में। तो अगर मानो बेस को अगर हम टू और थ्री मान रहे हैं तो एरिया भी हमारा टू और थ्री में हो जाएगा हो जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर क्या होगा भाई, उसके बाद यहाँ पर ये होगा कि जैसे मानो जैसे ये लाइन आप दोबारा से खींचोगे ना इस वाले पर्टिकुलर triangle के लिए, तो यहाँ पर अगर इसके एरिया को दो यूनिट माना है तो उस दो को चार और पाँच के रेशियो में आपको तोड़ना पड़ जाएगा। वो आपके लिए चीज़ें थोड़ी सी और गंदा कर देगा। आप यहाँ पर एक काम करो, पाँच को थोड़ा सा और आसान <clears throat> बना सकते हो और चार और एक कर सकते हो, वो ज़्यादा सही रहेगा। ठीक है, तो मैंने आपको क्या कहा, मान लीजिए कि ये यहाँ पर दो और तीन के अनुपात में है तो ये पूरा दो पार्ट और ये पूरा तीन पार्ट। अब उस मुझे दो को यहाँ पाँच भाग में बांटने होंगे, फिर उस तीन को मुझे यहाँ पाँच भाग में बांटने होंगे। तो मैंने आपके सहूलियत के लिए क्या किया, मैंने इस दो को यहाँ बीस बना दिया और इस तीन को तीस बना दिया। तो अगर ये दो और तीन के पार्ट में, यानी ये बीस है और ये तीस है, इस बीस के मुझे कितने टुकड़े करने हैं, पाँच, क्योंकि ये बीस जो है यहाँ पर चार और एक के भाग में बटेगा, यानी पाँच का मान कितना हो गया, पाँच का मान बीस, और अगर पाँच का मान बीस है तो एक का मान चार, एक का मान कितना हो जाएगा चार, और चार का मान हो जाएगा सोलह। ठीक है, और सेम तरीके से इस तीस को भी मुझे पाँच टुकड़ों में बांटना है, तो पाँच का मान तीस तो एक का मान कितना हो जाएगा छः। ठीक है, और यहाँ पर जो है एक का मान छः तो चार का मान कितना हो जाएगा चौबीस। अब आप यहाँ वैल्यू निकाल के देख लीजिए, आप यहाँ किसी का भी रेशियो देख लीजिए। जैसे मान लीजिए हम पार्ट वाइज करते हैं, जैसे मानो इन्हीं दोनों का मुझे अगर रेशियो देखना हो तो 16 और 6 का जो हमारा रेशियो आएगा, दो का यहाँ पर कितना है तो देखो बोलो दो का आठ गुना तुम्हारा 16 है और दो का तीन गुना कितना है छः है। तो पहले मैंने यहाँ कोई वैल्यू माना, उस वैल्यू के टुकड़े किए, फिर उन टुकड़ों के टुकड़े किए, इस तरीके से लेके आए। एक तो मेथड नंबर वन ये था, और दूसरा हमारा मेथड नंबर क्या था कि जो मैंने आपको सीधा याद ही करवा दिया था, वो मैंने बच्चों आप लोग को ये कहा था कि देखिए जब भी एक ऐसा triangle होता है और इस triangle में हम एक लाइन खींचते हैं, ठीक है, ये हमारा हो गया ए बी और सी, और यहाँ से एक मान लीजिए पॉइंट लपेट देते हैं, डी हो गया, ई हो गया, एफ हो गया। ये जो रेशियो है हमारा दो और तीन के अनुपात में है, <clears throat> ऊपर वाला रेशियो हमारा चार और एक के अनुपात में है। तो मैंने आप लोगों को सीधा ट्रिक क्या बताया, मैंने आप लोगों को सीधा यहाँ ट्रिक ये बताया कि देखिए गुना करना सीखिए, दो इंटू चार आठ, दो इंटू एक दो, तीन इंटू एक तीन और तीन इंटू चार बारह। अगर आप देखेंगे तो ये आठ और तीन के ऑलरेडी रेशियो में है जो कि आप यहाँ कैलकुलेट कर रहे थे। तो मल्टीप्लिकेशन वाला जो तरीका होगा ना वो सबसे ज़बरदस्त होगा आपके सवालों को शॉर्ट में करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आज के बाद आपको कंफ्यूज नहीं होना है। और जब भी ऐसे सवाल आए, चूँकि ये मेंस में आया हुआ क्वेश्चन है, तो जब भी ऐसे सवाल आए तो सीधा आपको आंसर शॉर्ट में दे देना है। जैसे यहाँ अगर हम बात करें तो थ्री इंटू थ्री कितना हो जाएगा, नाइन, थ्री इंटू टू कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा भाई, ठीक है। यहाँ पर कितना हो जाएगा, थ्री इंटू टू हमारा सिक्स हो जाएगा, ठीक है। चार इंटू तीन हमारा ये बारह हो जाएगा, और उसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो चार इंटू दो हमारा आठ हो जाएगा। क्वेश्चन में ये दोनों पिंक वाले की वैल्यू पूछी है, यानी छः और बारह का मान पूछा है। तो सबसे पहले यहाँ पर चर्चा की गई है किसका, ई ए बी का, यानी ये वाला पार्ट का। तो अगर हम देखते हैं तो रेशियो हमारा कितना हो जाएगा, एक अनुपात दो। बहुत लोग जल्दीबाजी में दो और एक का अनुपात दे देते हैं, फिर उनके जीवन की सबसे बड़ी भूल हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है दो अनुपात एक नहीं देना है, जैसे हमेशा का आंसर गलत आ गया है। नहीं नहीं एक सेकंड रुक जाइए, सही है सही है सही है, आप लोग सही आंसर दे रहे हैं। हमसे यहाँ पहले ई सी डी का मान पूछा है ना, तो E C D, E C D मतलब बारह, यानी दो अनुपात एक आंसर होगा। आप ऐसे कह लो सर पहले ई सी डी कहा है तो यानी बारह, और उसके बाद यहाँ ई ए बी कहा है यानी छः, तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, दो अनुपात एक आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन होगा, तो बी होगा। क्वेश्चन नंबर छः की बात करते हैं। त्रिभुज ए बी सी में एंगल बी का मान दिया है, ए का समद्विभाजक ए डी पर है जो बी सी से बिंदु डी पर मिलता है और ई पर, मतलब ये लंबा चौड़ा क्वेश्चन होता है, कभी भी एक बार में पूरा सवाल geometry का मत पढ़ा करो, हालांकि एक बार ऊपर से पढ़ लोगे ठीक है, बट फिर भी मज़ा तब आता है जब आप पढ़ पढ़ के बनाते हैं, यकीन मानिए geometry का फील तभी आता है। ए बी सी में एंगल बी का मान आपका दे रखा है, तो ये मान लीजिए आपका ए बी सी हो गया और यहाँ एंगल बी का मान आपका 78 दे रखा है, ठीक है, हो गया भाई। A D is a bisector of angle A. अगर हम बात करते हैं तो यहाँ से एक लाइन बनाना है ए डी नाम का, जो एंगल ए को यहाँ पर क्या करेगा, दो भागों में बांट देगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ का है मीटिंग बी सी या डी, जो कि ऑलरेडी दिख रहा है। ए ई जो है वो परपेंडिकुलर है बी सी पे। अगर हम देखते हैं तो ए ई और ये बी सी पर परपेंडिकुलर है। चलिए भाई, मतलब एक बाइसेक्टर बनाया गया और एक यहाँ पर जो है परपेंडिकुलर बनाया गया। ये हमारा ए ई हो गया है और ये हमारा क्वेश्चन में कहा है ना, ए जो है वो परपेंडिकुलर है बी सी पे। ये हमारा बाइसेक्टर है और एक हमारा परपेंडिकुलर है। एंगल डी ए का मान हमारा 24 है, डी ए ई का मान यानी बीच वाले की वैल्यू हमारी 24 है। तो हमसे यहाँ पर ए, सी और बी का मान हमसे पूछा है। आज मैं आप लोगों को कुछ नई बात बताता हूँ, ठीक है। हो सकता है आप लोगों ने यहाँ पर जो है वो पढ़ा होगा, ठीक है, लेकिन इस पॉइंट में दो बातें मैं आपको एक्स्ट्रा बता दूंगा जो आपके बहुत काम की आएंगी। सबसे पहले geometry में दो इंपॉर्टेंट पॉइंट बाइसेक्टर से triangle में पूछे जाते हैं, ठीक है। दो पॉइंट कौन कौन से होते हैं, वो दोनों पॉइंट <coughs> यहाँ मैं लिखवा दे रहा हूँ। ये देखिए, आज ही सुबह ऑफलाइन में पढ़ाया था, triangle की जब प्रॉपर्टी पढ़ा रहा था, ये प्रॉपर्टी नंबर एट और नाइन है जो मैं अक्सर वीओडी बैचेस में पढ़ाया करता हूँ, मतलब जो लाइव बैचेस होते हैं।
यहाँ पर असल में क्या होता है, दो प्रकार का क्वेश्चन बनता है, ठीक है, और दोनों के ऊपर अच्छा खासा क्वेश्चन आपके प्री में आया हुआ है और मेंस में भी, कि अगर आपके पास एक triangle एबीसी है, ठीक है, समझिएगा मेरी बात को, और दो बाइसेक्टर है, एक यहाँ पर अगर एंगल बी का बाइसेक्टर आप ले जाते हो और यहाँ एक बाहर वाले बाइसेक्टर यानी एंगल सी का बाहर वाला बाइसेक्टर मिलाते हो, तो यहाँ जो कोण का निर्माण होता है ना, ये वैल्यू कितनी होती है। अगर मानो एंगल ए का मान मेरे भाई 50 है तो यहाँ पर तुम्हारा कितना हो जाएगा ये बता दो। तो ये आपको ध्यान रखना होगा कि अगर एक triangle का इसका इंटरनल बाइसेक्टर, ठीक है, और यहाँ पर इसका एक्सटर्नल बाइसेक्टर दोनों को मिलाओगे तो यहाँ जो एंगल बनेगा हमेशा इसका आधा होगा। ये पेपर में हजार बार पूछा गया है। यानी यहाँ अगर बात करें तो it is always equal to fifty by two that is equal to twenty five degree, ठीक है। तो ये तो हमारा हो गया एक टाइप जो हमारे पेपर में कई बार पूछता है। अब हम आ जाते हैं यहाँ दूसरे वाले पे जो हमारा पेपर में ये भी कई बार आता है, और वो हमारा ये है कि देखिए जैसे मान लीजिए आपके पास एक triangle एबीसी है। अब यहाँ पर क्या होगा कि जैसे मान लीजिए एक तो आपने यहाँ पर जो है वो बाइसेक्टर बनाया और एक आपने यहाँ पर क्या बनाया, परपेंडिकुलर बनाया। हमेशा दो चीज़ों का निर्माण होता है, एक हमारा एंगल बाइसेक्टर का और एक हमारा परपेंडिकुलर का, ठीक है। एक हमारा एंगल बाइसेक्टर का और एक हमारा हो जाएगा परपेंडिकुलर का। क्लियर है ये बात यहाँ पे कि एक हमारा एंगल बाइसेक्टर हमने बना दिया और एक हमने क्या बना दिया, परपेंडिकुलर बना दिया। तो हमेशा जो ये बीच वाला कोण होगा ना, इसके बारे में चर्चा की जाती है। लेकिन इसके बारे में चर्चा करते वक्त बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें भूल जाते हैं, मैं आपको वो थोड़ा बताऊंगा अभी। तो सबसे पहले यहाँ देखिए कि इस वाले में हमसे क्वेश्चन पूछा क्या जाता है कि भाई आपने एक बाइसेक्टर बनाया और आपने एक परपेंडिकुलर बनाया, तो इसमें हमसे एंगल डी ए ई के बारे में पूछा जाता है कि हमारा एंगल डी ए और ई का मान कितना होगा। उस केस में आपको याद रखना है कि एंगल बी और एंगल सी इन दोनों के डिफरेंस का आधा होता है। कितना होता है, तो एंगल बी और एंगल सी दोनों के डिफरेंस का क्या हो जाता है, आधा। कई बार पेपर में क्वेश्चन आया है कि ये जो बीच में आपका कोण बनाते हो ना, ये जो बीच में कोण बनाते हो क्या होता है, तो बी और सी के डिफरेंस का आधा। <clears throat> क्लियर है? मैं आपके सामने दो फोटो ड्रॉ कर रहा हूँ। पहले मुझे ये बताओ इन दोनों फोटो में सही कौन है, और जो सही होगा ना उसमें मुझे आंसर बताना। और अगर आपको दोनों फोटो सही लगेगा तब तो मैं कुछ नहीं कह सकता यहाँ पे, फिर तो बहुत खतरनाक geometry पढ़ी होगी आपने, जहाँ से ही पढ़ी होगी, ठीक है। ये हमारा ए बी सी है, मैंने यहाँ एक बाइसेक्टर भी बनाया है और मैंने एक परपेंडिकुलर भी बनाया है, ठीक है। ये वाला कोण मेरा सत्तर है और ये वाला कोण मेरा साठ है। मुझे यहाँ बीच का थीटा एंगल बताना है, थीटा कितना होगा। याद रखना इधर वाली कोण जो है, ये जो एडी है, है हमारा बाइसेक्टर, और ई जो है वो हमारा क्या है, परपेंडिकुलर है।
आ जाइए, अगर हम यहाँ बात करते हैं तो ये भी हम सेम फोटो बना रहे हैं ए बी सी नाम का, ठीक है। यहाँ हमारा बाइसेक्टर है और ये हमारा परपेंडिकुलर है। इसको मैंने बनाया 60 का और इसको मैंने बनाया 70 का, और यहाँ भी मैं आपको थीटा का मान पूछ रहा हूँ, still they are D N A. पहली बात तो मुझे यहाँ पर ये बताना इन दोनों फोटो में करेक्ट कौन सा है, और दूसरी बात यहाँ पर मुझे ये बताना अगर जो भी करेक्ट है ना तो उसमें यहाँ पर ये बीच वाला थीटा का मान कितना है। फिगर नंबर वन और फिगर नंबर टू, इन दोनों में करेक्ट कौन सा है, मैंने आप लोगों से ये क्वेश्चन पूछा ना, तो इन दोनों में जो करेक्ट की अगर हम बात करेंगे तो सबसे पहले आप यहाँ समझिएगा कि जैसे मान लीजिए आप यहाँ जब परपेंडिकुलर बनाते हैं, ठीक है, मैंने इसके सामने अगर मैं यहाँ प्रूफ की बात करूँ यहाँ पे, तो हमेशा इस बात को ध्यान रखना, छोटा सा चेंज कर लेना बस अपनी बातों में, और वो चेंज मेरे भाई यहाँ पर ये कर लेना कि ये फिगर आपका गलत है, वन सही नहीं है, वन गलत है, माफ़ करिएगा, चेंज कर लीजिएगा, और जो आपका टू है वो मेरे भाई सही है। क्यों? हमेशा इस बात को ध्यान रखना, परपेंडिकुलर जो होगा ना वो आप ऐसे याद कर लो कि बड़े वाले के साइड और बाइसेक्टर होगा छोटे वाले के साइड, लिटिल बिट यहाँ पर चेंज है, ठीक है, थोड़ा सा चेंज है, बस यहाँ रख लीजिएगा। परपेंडिकुलर बड़े वाले के साइड और यहाँ पर ये जो होगा बाइसेक्टर छोटे वाले के साइड। क्वेश्चन पूछा गया छः नंबर, कुछ इसी प्रकार से है। अगर आप देखेंगे हाँ, ये वैल्यू आपको 78 दिया है, ये वैल्यू 24 दिया है और हमसे ये वैल्यू पूछा जा रहा है। जैसे अगर मान लीजिए इस वैल्यू को निकालना भी है, आप लोग थोड़ा हिंट है ना पीछे वाले क्वेश्चन से लेकर दे देते तब भी आप यहाँ पर बोल देते कि हाँ सर कौन सही है कौन गलत है। जैसे हमसे ए सी और बी का मान पूछा गया, मतलब एंगल सी का मान पूछा गया, तो यहाँ थीटा का मान हम कैसे निकालें <coughs> थीटा का मान कैसे निकालेंगे, तो हम क्या बोलेंगे सर बीच वाला जो 24 डिग्री है ना ये हमारा हो जाएगा, और ये हमारा किसका होगा, आधा होगा सर इन दोनों के डिफरेंस के, यानी कहने का मतलब 78 और थीटा के डिफरेंस का, ऐसे समझ लीजिए आप कि सर जो बीच वाला एंगल होगा इनके डिफरेंस का आधा होगा, यानी इनके डिफरेंस का आधा होगा। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो 24 इंटू दो हमारा 48 हो जाएगा, जो कि बराबर होगा किसके, 78 माइनस थीटा के। और अगर मेरे भाई हम थीटा को इधर लेकर आएंगे तो 78 माइनस फोर्टी एट यानी हमारा कितना हो जाएगा, तो ये हमारा 30 डिग्री हो जाएगा। यानी इस क्वेश्चन का आंसर हमारा कितना होगा, तो इस क्वेश्चन का आंसर जो होगा वो हमारा 30 डिग्री हो जाएगा। हालांकि इससे सवाल में आपका कोई फर्क नजर नहीं आएगा जब आप ऐसे क्वेश्चंस को बनाओगे, जैसे ये क्वेश्चन आपका पेपर में पूछा गया है। अब इस क्वेश्चन में अगर आप डी को यहाँ रखो या डी को आप इधर रखो, इससे आपका कोई फर्क नहीं आने वाला है। बट एक जनरल नॉलेज की जो बात है वो यहाँ पर ये है, मुझे भी थोड़ा सा कन्फ्यूजन सा लग रहा था, ठीक है, फिर मैंने थोड़ा वेरीफाई किया चीज़ों को लेकर, तो मैंने देखा कि यहाँ पर जो परपेंडिकुलर होगा it is always incline to bigger side and bisector is always incline to smaller side, ये नोट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर जो है इसका आंसर तो हमें करेक्ट आएगा, हाँ, लेकिन जो हमने फिगर बनाया वो गलत बना, और इसमें कुछ भी गलत नहीं है, कारण यहाँ बताते हैं आपको कौन सा पता था यहाँ थीटा क्या आना है। तो जब सॉल्व करोगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, लेकिन फिर से कह रहा हूँ अपने जनरल नॉलेज के लिए 90 डिग्री के सामने यहाँ पर क्या रहेगा, बड़ा वाला एंगल, ठीक है, और बाइसेक्टर के पीछे क्या रहेगा, छोटा वाला एंगल। आ जाओ एक और क्वेश्चन देखते हैं, एक और सवाल हम यहाँ देखते हैं।
ठीक है, <clears throat> चलिए क्वेश्चन नंबर सात की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सात यहाँ क्या कहा गया? क्वेश्चन नंबर सात कहा गया इन triangle पी क्यू आर। देखिए ये हमारा triangle पी है, ये हमारा क्यू है और ये हमारा आर है। पी क्यू जो है वो हमारा पी आर के बराबर है। उसके बाद हमसे कहा है S is a point on Q R. S नाम का पॉइंट कहाँ है? तो क्यू आर पे है। पी एस क्यू का मान 96 है। अगर हम देखते हैं तो देखिए वैल्यू बनाइए, पी एस क्यू यानी ये वाला जो एंगल है ना ये बराबर है 96 और प्लस हमारा कितने के, तो क्यू पी और एस के। और अगर हम बात करते हैं क्यू पी और एस तो यानी इसे थीटा मान लो, तो अगर इसे थीटा मानोगे तो ये तुम्हारा 96 प्लस क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। फिर उसके बाद हमसे कहा है क्यू पी आर बराबर 132 के। आप अगर देखोगे तो क्यू पी आर ये पूरा का पूरा कितना हो जाएगा भाई, ये पूरा का पूरा आपका 132 हो जाएगा। उसके बाद आपसे क्वेश्चन में कहा गया पी एस आर का मान बताओ, यानी पी एस आर का मान बताओ। मैं हमेशा कहता हूँ GEOMETRY में अगर आपको कोई भी सवाल लगाना है, कोई भी सवाल लगाना है, सबसे पहले उसका फिगर बनाओ। फिगर सही बनाओगे तभी चीज़ें होंगी। दूसरी बात, हमेशा ब्रॉडर एस्पेक्ट पर सोचा करो, बड़े लेवल पे। जैसे आप देखो ये बड़ा वाला एंगल कितना है, 132 है, और जैसा कि आपको पता है कि एक त्रिभुज में अगर कोई भी दो भुजा समान होती है तो उनके द्वारा बना हुआ कोण भी क्या होता है, समान होता है। यानी अगर ये 132 है तो बाकी दोनों कोनों का जोड़ मेरे भाई कितना होगा, तो बाकी दोनों कोनों को जोड़ने पर और 132 को जोड़ने पर 180 आएगा। उस 180 में अगर ये 132 है तो बाकी दोनों का जोड़ हमारा कितना हो जाएगा, 48 यानी 48। ठीक है, <clears throat> कितना हो जाएगा, 48। अगर हम 48 की बात यहाँ करते हैं, ठीक है, तो 48 की बात यहाँ करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, 24 डिग्री, और ये हमारा कितना हो जाएगा, 24 डिग्री। बोलोगे क्यों सर, देखो ये पूरा का पूरा 132, और अगर ये 132 हो गया तो बाकी दोनों 48, और बाकी दोनों 48, चूंकि दोनों भुजाएं बराबर हैं तो दोनों कोण भी हमारे क्या होंगे, बराबर। आपका सवाल बन गया। सवाल कैसे बना, यहाँ तीनों कोनों का जोड़ कितना लगा देंगे, 180, क्योंकि दिखा मुझे यहाँ पर कि ये एक बंद triangle है और इस बंद triangle के अंदर यहाँ तीनों का जोड़ कितना हो जाएगा, 180। तो यहाँ हम कहेंगे 24 जमा थीटा जमा 96 प्लस थीटा, ये हमारा कितना हो जाएगा मेरे भाई, 180 के हो जाएगा। ठीक है, तो थीटा और प्लस थीटा कितना हो जाएगा, टू थीटा, और यहाँ छियानवे चार सौ एक सौ बीस उधर जाओगे तो कितना हो जाएगा, 60 के, यानी तुरंत तुम्हारा थीटा का मान कितना निकल के आ जाएगा, 30 डिग्री। ठीक है, थीटा का मान कितना निकल के आ जाएगा, 30 डिग्री। हमसे पी एस और आर का मान पूछा गया है। अब अगर हम देखें तो पी एस और आर यानी ये वाला वैल्यू हमसे पूछा गया है, तो कोई टेंशन नहीं है भाई, निकाल दो, क्या फ़र्क पड़ता है बताओ। ये वाला वैल्यू तो तुम्हें पता है ना, तो 180 में से इसे घटा दो, ये तुम्हारा आ जाएगा। तो यानी अगर हम बात करते हैं एंगल पी एस और आर के बारे में, तो पी एस आर का मान कितना होगा, तो 180 में से मुझे इतना घटाना पड़ेगा, और ये कितना होगा, तो छियानवे प्लस तीस यानी कितना हो जाएगा, 126, यानी टोटल <clears throat> वैल्यू की अगर हम बात करें तो कितना हो जाएगा, 54 डिग्री कौन सा ऑप्शन है? तो सी जो है वो बिल्कुल सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठ की बात करते हैं, क्या कहा गया? एक त्रिभुज एबीसी में डी और ई जो है वो हमारे ए बी और ई सी के ऊपर पॉइंट है। अब जैसे मान लीजिए कि आपने सबसे पहले ये triangle बना लिया, ठीक है, कहे गए कथन के अनुसार आपने कहा कि सर ये हमारा triangle एबीसी हो गया, ठीक है। उसके बाद आपने कहा D and E are point on A B and A C, A B के ऊपर कौन सा पॉइंट है? डी है, और ए सी के ऊपर कौन सा पॉइंट है? तो ई है। कोई टेंशन की बात यहाँ पे। फिर उसके बाद आपने वहां पढ़ा कि ए डी इंटू ए सी। अब जब भी आप ऐसा देखो ना, आपके माइंड में तुरंत सिमिलैरिटी क्लिक करना चाहिए कि ए डी इंटू ए सी बराबर होगा हमारे ए बी इंटू ए ई के, ये हमारा कहा गया है। साथ में हमसे यहाँ पर यह भी कहा है एंगल ए डी ई, यानी एंगल ए डी ई, जैसे ये वाला जो पॉइंट है ना हमारा, ये वाला जो पॉइंट है <clears throat> या ये वाला जो हमारा एंगल है जो भी है यहाँ पर, ठीक है, बात करते हैं तो angle A D E, this angle is equal to A C B plus thirty, यानी ए सी बी, मतलब अगर ये थीटा है तो ये एंगल कितना हो जाएगा, थीटा प्लस थर्टी हो जाएगा। साथ में ए बी सी का मान अठहत्तर है, ए बी और सी, इस ए बी सी का मान हमारा कितना है, तो ए बी सी का मान हमारा 78 है। एंगल ए का मान पूछा गया है। अभी गनीमत बनाओ कि इस फिगर में मात्र तुमसे एंगल ए का मान पूछा गया है। आगे चल के यही क्वेश्चन में आपको कई सारे अलग अलग वैल्यूज भी दिए गए होंगे और उस केस में आपको साइड की वैल्यू पूछी जाएगी। यानी इस फिगर से टोटल दो प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं, एक आपको एंगल निकालना होता है और दूसरा आपको साइड निकालना होता है। और ये दोनों क्वेश्चन जो होते हैं ना, वो सिमिलैरिटी के आधार पर ही बनते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पर असल में सिमिलैरिटी लगाते क्या हैं, क्या होती है सिमिलैरिटी, थोड़ा बहुत आपने पढ़ा होगा, चंद बातें हम आपको बता देते हैं। सिमिलैरिटी का मतलब हो गया समरूपता। अगर मैं कल के दिन एक छोटी सी बात कहूँ यहाँ पर और मैं क्या कहूँ कि अगर मेरी ये रेखा डीई जो है, अगर ये मेरे बीसी के समानांतर है, पैरेलल है, ठीक है, दो बातें होंगी। पॉइंट नंबर वन यहाँ पे कि अगर मेरा जो पॉइंट है मेरे भाई यहाँ पर डीई, अगर वो मेरे बीसी के पैरेलल हो जाएगा, किसके पैरेलल हो जाएगा, बीसी के, तो उस केस में ये हमारा छोटा डिवाइडेड बाई बड़ा, यानी अगर हम बात करते हैं तो AD divided by AB बराबर हो जाएगा किसके, तो बराबर हो जाएगा छोटा बट्टे में बड़ा के, यानी हमारा ए ई और बट्टे में किसके, ए सी के, ये हमारा हो जाएगा। यानी अगर ये पैरेलल है तो मेरे भाई ये दोनों का रेशियो क्या होगा, बराबर। समझ गए कि यदि ये रेखा इसके समानांतर है तो छोटा बटे बड़ा बराबर छोटा बटे में बड़ा के। ठीक है, इसका उल्टा भी सत्य है, इस बात को ध्यान रखना, इसका उल्टा भी सत्य है। और इसका उल्टा क्या सत्य है, तो इसका उल्टा मेरे भाई ये सत्य है कि यदि यहाँ पर इसका ratio A D upon A B यदि इसका रेशियो छोटा और बट्टे में बड़ा बराबर हो गया यहाँ पर छोटा बट्टे में बड़ा के, यानी ए अपॉन किसके, ए सी के, तो उस केस में आप बोलोगे कि सर देन, ठीक है, देन क्या बोलोगे, उस केस में 2000 परसेंट ये दोनों रेखाएँ क्या हो जाएँगी, समानांतर। यानी अगर हम बात करते हैं मेरे भाई, तो अगर हमारा रेखा पैरेलल है तो रेशियो बराबर होगा, और अगर रेशियो बराबर है तो रेखाएँ क्या होंगी, समानांतर होंगी, पैरेलल होंगी। ठीक है, <clears throat> पॉइंट याद रहेगा। तो असल में यहाँ पर आपको लगाना भी वही था। आप अगर छोटी सी बात को देखते तो ये जो इतना बड़ा लंबा चौड़ा भाषण दिया गया था उसका यूज ही वहीं पर करना था, ये वाला पॉइंट। अगर आप गौर से देखो मेरे भाई तो ये एडी छोटू है, तो इस छोटू को यहीं रहने दो और यहाँ ए बी को नीचे बुला लो, तो ए बी तुम्हारा नीचे आ गया। यहाँ पर जो है ए ई छोटू है तो ए ई को वहीं रहने दो और ए सी को नीचे भेज दो मेरे भाई। तो क्या यहाँ पर रेशियो बराबर नहीं हो गए, बताइए कि छोटा बटे में बड़ा यानी ए डी अपॉन ये पूरा का पूरा ए बी बराबर छोटा और बट्टे में कितना हो जाएगा, बड़ा। तो छोटा बटे बड़ा बराबर छोटा बटे में बड़ा के, ये दोनों के दोनों जो हैं वो हमारे क्या हो जाएँगे, बराबर हो जाएँगे। और अगर यहाँ पर ये दोनों के दोनों बराबर हो गए तो उस केस में हम हज़ार परसेंट ये कह सकते हैं ये दोनों के दोनों हमारे क्या हो गए, पैरेलल हो गए। और अगर ये दोनों पैरेलल हो गए तो भाई बहुत आसान काम हो गया। फिर अगर ये एंगल 78 है ना तो ये भी एंगल कितना हो जाएगा, 78 ही हो जाएगा। ठीक है, ये दोनों के दोनों करस्पॉन्डिंग एंगल हैं और करस्पॉन्डिंग एंगल आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। इट मीन्स अगर हम बात करें तो थीटा प्लस थर्टी जो है वो बराबर हो जाएगा किसके, 78 के। तो थीटा का मान कितना हो जाएगा, थीटा का मान हमारा 48 डिग्री हो जाएगा। थीटा का मान मेरे भाई कितना हो जाएगा, 48 डिग्री। अब मुझसे एंगल ए का मान पूछा गया है, मुझसे किसका मान पूछा गया, <coughs> एंगल ए का मान पूछा गया। मैं बताऊँगा एंगल ए का मान। सबसे पहले आप यहाँ देखो, ये एंगल कितना, अगर ये 78 है तो ये भी कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर ये 78। ठीक है, अगर ये थीटा है मेरे भाई तो ये भी कितना हो जाएगा, थीटा हो जाएगा, और थीटा का मान कितना है तो 48 है, यानी 48 हो जाएगा। अब इन दोनों को जोड़ के 180 में से घटा दो, एंगल ए निकल जाएगा। समझ में आ रहा है बात यहाँ पे, क्योंकि ये 78 तो ये भी 78, इसलिए लिख दिया। ये थीटा तो ये भी थीटा यानी लिख दिया। और ये पता करना है 180 में से दोनों को घटा दो, यानी 180 में से यहाँ पर आठ आठ सोलह सात चार ग्यारह एक बारह यानी 126, तो कुल मिलाकर 54 आंसर है। कौन सा करेक्ट ऑप्शन है, तो option number B for Baahubali. तो सिमिलैरिटी हमें बहुत कुछ सिखा जाता है कि अगर मेरे भाई रेशियो बराबर हैं तो भुजाएँ समानांतर होंगी, और अगर भुजाएँ समानांतर हैं तो रेशियो हमारा क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। ठीक है, आ जाइए, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नौ नंबर सवाल को देखते हैं। नौ नंबर सवाल हमसे क्या कहा है।
आ जाइए, ये भी उसी सिमिलैरिटी और समरूपता के ऊपर एक और ज़बरदस्त क्वेश्चन, क्योंकि मैंने आप लोगों से जैसा कहा कि दो प्रकार के सवाल बनते हैं। पहला यहाँ पर जहाँ कोण पता करना होता है और दूसरा यहाँ पर जहाँ भुजाएं पता करनी होती है। क्योंकि एक तरीके से देखो ना आप यहाँ पे, तो मतलब मेरा हमेशा से पर्पस था कि geometry जब भी मैं मेंस में पढ़ाऊंगा तो मेरी कोशिश होगी कि मैं हर एक टाइप को जो है कवर अप कर पाऊँ। कुल मिलाकर 115 टाइप है तो 115 टाइप में यहाँ पर एक एक क्वेश्चन सबके ऊपर दूँ ताकि बच्चे को क्लियर हो, समझ में आए और हर टाइप को अच्छे से पढ़ के जाए। आपको जितना ये क्लास में 115 क्वेश्चन कराऊंगा ना, इसको चार बार लगा के चल जाना, geometry में इससे बाहर कुछ नहीं है, विश्वास रखो इतना, ठीक है। फर्जी चीज़ों से सावधान, बस इसी को चार बार प्रैक्टिस करिए, यही काफ़ी है। triangle एबीसी में यहाँ देखिए आप, यहाँ पे एक बच्चा कह रहा है बड़ा फिगर बनाओ, लो बड़ा फिगर बना दिया, ठीक है। अब यहाँ देखो triangle एबीसी में अगर हम बात करते हैं तो ये हमारा triangle एबीसी हो गया। डी और ई क्रमशः एबी और भुजाएं एसी पर हैं। डी की बात करें तो ये हमारा एबी पर है और ई की बात करते हैं तो ये हमारा किस पर है, एसी पर है, ठीक है। उसके बाद कहा गया है डी और ई क्रमशः एबी और एसी भुजाओं पर इस रूप से है कि डी पैरेलल है बीसी के। अगर आप बात करोगे तो ये जो आपका डी है ये समानांतर है किसके, बीसी के समानांतर है। एडी का मान हमारा x है, अगर हम देखें यहाँ पर तो एडी की वैल्यू हमारी कितनी है तो x है। डीबी का मान अगर हम बात करते हैं तो x minus two है मेरे भाई, ठीक है। AE का बात करते हैं तो ये हमारा हो जाएगा x plus two, ठीक है। और अगर हम यहाँ बात करेंगे इसी का तो ये हो जाएगा x minus one. तो हमसे यहाँ कहा गया A B plus E C किसके बराबर होगा, बाद में देखते हैं भाई, कोई टेंशन की बात नहीं है। पहले ये देखो क्या ये दो रेखा समानांतर हैं, तो बोलोगे हाँ सर। अगर ये दो रेखा समानांतर है तो छोटा बटे में बड़ा, आप ऐसे छोटा बटे छोटा बराबर छोटा बटे छोटा भी कर सकते हो, कोई टेंशन नहीं है। या तो आप ऐसे कह लो एक्स अपॉन टोटल बराबर इतना अपॉन टोटल के, ऐसे भी कह सकते हो, या छोटा बटे में छोटा बराबर छोटा बटे में छोटा, ये भी कर सकते हो, आपकी इच्छा है। तो यहाँ सीधा लिखो x, ठीक है, और बट्टे में चाहो तो टोटल लिख लो या फिर छोटा भी लिख लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो x upon x minus two बराबर हो जाएगा, यहाँ पर छोटा कितना है x plus two और डिवाइडेड बाई यहाँ छोटा कितना है x minus one. This part upon this part is equal to this part upon this part, ध्यान रखना है। क्रॉस मल्टीप्लाई मारो, x into x x square minus x बराबर हो जाएगा x minus two और x plus two यानी एक्स स्क्वायर माइनस फोर के। ये एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर खत्म, माइनस एक्स से माइनस एक्स खत्म, एक्स का वैल्यू सीधा कितना आ गया भाई, फोर आ गया। और अगर मेरे भाई x का मान फोर आ गया तो हमसे x का मान नहीं पूछा है, ए बी और ई सी का मान हमसे पूछा है। किसका मान पूछा है, ए बी और ई सी का। तो अगर हम ए बी का मान पता करते हैं तो ये पूरा का पूरा ए बी हमारा कितना हो जाएगा, तो टू एक्स, यहाँ देख लो कितना हो जाएगा, टू एक्स माइनस टू के, ठीक है। तो यहाँ x का वैल्यू फोर है तो चार का दो गुना आठ में से दो गया तो कितना, छः हो जाएगा। और साथ में अगर हम बात करते हैं EC का मान, <clears throat> ये हमारा EC हो गया, तो EC का मान कितना हो जाएगा, चार में से गया तीन, दोनों को जोड़ दो, छः जमा तीन कितना हो जाएगा, नौ। ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर है। ठीक है, एक बच्चा कह रहा है सर क्लासेस की संख्या को बढ़ाइए। मैंने आपसे कह दिया परेशान मत होइए, कल से आपको दिखनी शुरू हो जाएंगी नंबर ऑफ क्लासेस ज़्यादा, परेशान मत हो। एक तरफ लाइव और एक तरफ बीओडी दोनों साथ के साथ मिलना शुरू हो जाएगा। जैसे अब geometry यहाँ लाइव पढ़ा रहा हूँ तो पीछे से नंबर सिस्टम वीओडी मिल जाएगा। ठीक है, नंबर सिस्टम पर भी मैं और भी चीज़ों को शॉर्ट करवा रहा हूँ ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। पूरी एडिटिंग टीम लगी पड़ी है, जहाँ पर पॉसिबल कट्स हो सकते हैं, जहाँ पर टाइम वेस्ट हुआ है, जहाँ पर और भी चीज़ें हुई हैं, एकदम फिल्टर करा के, ताकि अगर मानो कि बारह वीडियो हैं तो उसको छः वीडियो पर लेके आ सकें, सात वीडियो पर लेकर आ सकें, इरेलीवेंट बातों को रिमूव करके, ताकि आपके समय को बचाएं। ठीक है, तो इसलिए जितना दिया उसको बढ़िया तरीके से करिए। मैं खुद एडिटिंग टीम से अभी देख कर आया था, मैं पूरी टीम काम कर रही थी अच्छे तरीके से, और कल तक तो वीडियो मिल जाएंगी नंबर सिस्टम की भी। ठीक है, और भी जहाँ जहाँ पर जो जो संभावना है मैं दूंगा, लेकिन ऐसा नहीं करूँगा कि एक ही बार मैं वीओडी पूरा भर दिया, ठीक है, और एक ही बार मैं लाइव भर दिया। निश्चिंत रहो, हो रही हैं चीज़ें। ठीक है, <clears throat> आ जाइए। अब आज सुबह मैं उठ के देखा, जितने लोग पढ़ा रहे थे, जितने लोगों का बैच चल रहा था, किसी ने चार चैप्टर की वीओडी एक साथ डाल दी, किसी ने दो चैप्टर की वीओडी एक साथ डाल दी, जितने भी अलग अलग लोग पढ़ा रहे हैं, मैं सभी राइट now अच्छे अच्छे टीचर्स हैं, क्या कहूँ मैं, मतलब ठीक है भाई साहब, पहले तो आप मौज कर रहे थे, घूम रहे थे, बुर्ज खलीफा देख रहे थे, अब आप चाचा आके चार चार वीडियो डाल रहे हो बच्चों को, और उसके बाद सोच रहे हो कि अरे रैंक वन तो हमारे यहाँ से ही आएगा। अब क्या ही बोलोगे यार, छोड़ो हटाओ। ठीक है, तो कोई बात नहीं, होता है, हटाइए चीज़ों को, <clears throat> सही करते हैं। अपना सही चल रहा है सिलेबस, निश्चिंत रहो। बहुत बढ़िया तरीके से हमने पढ़ाई किया है, बहुत बढ़िया तरीके से ट्रिगो सीखा है, बहुत बढ़िया तरीके से अलजेब्रा सीखा है। सारी क्लासेस हमारी सही टाइम पर भी हुई हैं, मॉक टेस्ट भी सही टाइम पर भी अपलोड हुआ है। हाँ, चूंकि अब हमारा एग्जाम काफ़ी कम समय बचा हुआ है, इसीलिए हम यहाँ पर नंबर ऑफ क्लासेस को थोड़ा इंक्रीज कर लेंगे, जिसमें एक तरफ हम लाइव का लाइव तो रखेंगे ही रखेंगे, साथ में पीछे से थोड़ा थोड़ा वीओडी भी अपलोड करते रहेंगे। ठीक है, वो भी कुछ ही चैप्टर के, सारे के नहीं। ठीक है, आ जाओ। तो क्वेश्चन नंबर दस की बात करते हैं। क्या कहा गया क्वेश्चन नंबर दस में, जरा देखिए यहाँ पे। तो ए सी डी जो हो गया यहाँ पर, ए सी और डी, तो यहाँ triangle ए सी डी में बी और ई जो है वो पॉइंट है ए सी पे। देखो ए सी पर कौन सा पॉइंट है भाई, तो ए सी पर तुम्हारा पॉइंट नंबर बी है। और उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो ए डी पर कौन सा पॉइंट है, तो ए सी पर पॉइंट नंबर ई है मेरे भाई। ठीक है, कहा गया कि ये जो तुम्हारा बी है ना, ये पैरेलल है, और ये किसके पैरेलल है, तो सी डी के मेरे भाई। सी डी का मान हमारा कितना है, नौ। बी का मान हमारा कितना है, तो छः है। ए बी का मान हमारा कितना है, तो पाँच है। ई डी का मान हमारा कितना है, तो दो है। हमसे यहाँ पूछा गया है किसका वैल्यू, तो ए ई का और हमारा बी सी का। बता सकते हैं, बहुत बढ़िया तरीके से बता सकते हैं, ठीक है, आसानी से बता सकते हैं। मैं बता रहा हूँ कैसे। यार मैंने आपको अभी जो है ना ये बताया, जो पॉइंट बताया, इसमें से दो बातें आप निकाल के रख लो। लो अगर आपको सीखना ही है तो पूरा का पूरा सिमिलैरिटी दो मिनट में ख़त्म। मतलब ये जो triangle वाला पार्ट होता है यहाँ पर, ठीक है, अगर हम बात करते हैं तो <coughs> पॉइंट नंबर वन जो हो गया वो हमारा ये हो गया, जैसे मैंने कहा था कि छोटा बट्टे में बड़ा, यानी छोटा कौन हो गया एडी और बट्टे में बड़ा कौन हो गया ए बी बराबर हो जाएगा मेरे भाई छोटा यानी हमारा हो गया ए और बट्टे में कौन हो जाएगा तो पूरा का पूरा बड़ा पार्ट यानी एसी से थेल्स थ्योरम कहते हैं भाई। फिर यहाँ पर छोटा कौन है तो छोटा हमारा डी है और टोटल बड़ा कौन है मेरे भाई तो बड़ा हमारा बी सी है। यानी असल में जब आप कायदे से लिखते हैं ना तो आप इस तरीके से लिखते हैं कि छोटा बट्टे में टोटल, छोटा बट्टे में टोटल और छोटा बट्टे में टोटल। तो ये हो जाता है मेरे भाई यहाँ पर पॉइंट नंबर वन। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो पॉइंट नंबर टू भी मेरे भाई यहाँ देख लेते हैं, पॉइंट नंबर टू क्या है। और पॉइंट नंबर टू हमारा ये हो जाता है कि अगर हम छोटा बटे में छोटा लिखते हैं तो छोटा बटे में छोटा ही आएगा। कहने का मतलब अगर यहाँ पर मान लीजिए A D upon D B अगर हम लिखेंगे तो वो बराबर हो जाएगा हमारे ए ई अपॉन ई सी के। और कई बुद्धिजीवी ऐसे होते हैं जो हिमालय पर तपस्या करके आए होते हैं और वो इसको बराबर कर देते हैं किसके, तो डी अपॉन बी सी के। मेरे भाई ऐसा जीवन में मत करना, नहीं तो कट जाएंगे तुम्हारे एक नंबर, एक नहीं चार, तीन सही और एक गलत, ठीक है। क्योंकि ये छोटा बटे छोटा है, छोटा बटे छोटा है और ये छोटा बटे बड़ा है तो ये नहीं आएगा, इसको मत लिखना, मात्र इतना लिखना। यानी small part divided by big part, small part divided by big part is equal to small part divided by big part. Point number one and point number two, small upon small is equal to small upon small, बस बात खत्म, ठीक है। चलिए आ जाइए। <clears throat> तो यहाँ पर क्या कहा गया, ऋतिक नागर बहुत मजे ले रहे हैं, हैं? <laughs> तो यहाँ पर हमसे ये कहा गया ये छः और नौ है, यानी अगर हम बात करते हैं तो तीन का दो गुना और ये हमारा तीन का तीन गुना, यानी छोटा पार्ट अगर दो है तो बड़ा पार्ट कितना है, तीन है। तो यहाँ भी छोटा पार्ट अगर दो यूनिट होगा तो बड़ा पार्ट कितना होगा मेरे भाई, तीन यूनिट होगा। होगा कि नहीं होगा? कि अगर ये दो और तीन के अनुपात में है तो ये भी दो और तीन के अनुपात में होंगे। अब आप ऐसे समझ लो, जैसे मानो ये हमारा टू एक्स है और ये हमारा थ्री एक्स है, तो ये वाली वैल्यू बेटा कितना हो जाएगा, एक्स हो जाएगा भाई। कितना हो जाएगा भाई, तो एक्स हो जाएगा। तो सीधी सी बात है, बोलोगे गुरुदेव बात ऐसी है, समझिएगा मेरी भावनाओं को। हमने कहा बताओ सर, ये दो यूनिट है यानी ये हमारा टू एक्स है और ये हमारा थ्री एक्स है, तो ये हमारा एक्स है, यानी एक यूनिट का मान दो है तो दो का मान कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। बुझे कि नहीं बुझे? दोबारा से बताते हैं, ये दो और तीन के अनुपात में है तो छोटा दो और बड़ा वाला तीन, तो ये दो पार्ट और ये तीन पार्ट यानी ये एक पार्ट, एक पार्ट का मान दो है तो दो पार्ट का मान चार हो जाएगा। उसी तरीके से दो और तीन के अनुपात में है तो ये हमारा दो यूनिट है और ये हमारा पूरा का पूरा तीन यूनिट है, यानी ये कितना यूनिट है भाई, एक यूनिट है। ये टू एक्स है तो ये कितना है, तीन एक्स है, यानी ये कितना है तो ये एक्स यूनिट है। टू एक्स का मान फाइव है, टू एक्स का मान फाइव है तो टू एक्स का मान फाइव है तो ये हमारा एक्स है, तो एक्स का मान कितना हो जाएगा, टू पॉइंट फाइव, ठीक है। दो का मान पाँच, एक का मान ढाई, समझ गए। तो ए ई और बी सी का जोड़ हमारा कितना होगा, ए ई का और बी सी का जोड़ यानी चार और ढाई कितना हो जाएगा। यही तो हमसे पूछा है कि बताओ वैल्यू कितनी है। पहले हमसे ए ई पूछा तो चार और बी सी पूछा तो ढाई। सारा खेल रेशियो का है भाई, और कोई दिक्कत की बात नहीं है।
कि ये दो और तीन के अनुपात में थे तो ये भी दो और तीन के अनुपात में एक का मान निकाल के दो का निकाल दो। दो का मान दिया, एक का निकाल दो, दोनों की वैल्यू बता दो। All is the play all is the game of ratio ठीक है ठीक है, आ जाइए, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एबीसी में एबी का मान दिया बीसी का मान दिया एसी का मान दिया। बहुत प्यारा क्वेश्चन बढ़िया सवाल। अनदर गुड वन ठीक है, ये आ जाइए यहाँ पे। क्या कहा गया सवाल को देखते हैं। इन triangle ए बी और सी अब triangle एबीसी में अगर हम देखेंगे तो भाई ए बी का मान हमारा 20 है। बीसी का मान कितना है तो सात है। एसी का मान कितना है तो पंद्रह है। कहा गया है side BC is produce to D BC को कहाँ तक लेकर गए हैं? डी तक लेकर गए हैं। और इसको थोड़ा अंदर ले लो भाई। और ये जो है यहाँ पर एक हमारा बात कहा गया है इस तरीके से कि यहाँ पर ये जो है दोनों के दोनों सिमिलर हैं और डीसी का मान पूछा गया। फिर हम आपको एक और जीवन में गुरु ज्ञान देते हैं सिमिलैरिटी का, याद रखना। कभी भी कोई भी त्रिभुज अगर सिमिलर हो तो पहले उसको लिखने के तरीके क्या होते हैं और अगर आप लिख देते हैं तो उसका रेशियो कैसे अप्लाई करते हैं। सिमिलैरिटी दो प्रकार से पूछी जाती है परीक्षा में। पहली सिमिलैरिटी यहाँ पर एक triangle है और ये दूसरा triangle है, इन दोनों को सिमिलर घोषित किया जाता है कि भैया देखो ये एबीसी है और ये देखो तुम्हारा क्या है डीईएफ है। मान लो ये दो तुम्हारे अलग अलग triangle हैं, ठीक है। तो एक क्वेश्चन दो डिफरेंट ट्रायंगल्स पर आता है जहाँ पर आपसे कहा जाता है अगर ये दोनों triangle सिमिलर हैं, सिमिलर होने के कितने नियम होते हैं, समरूपता के कितने नियम होते हैं। तो देखो समरूपता की अगर आप बात कर लो तो एक हो जाता है हमारा आस, फिर हमारा हो जाता है सास और फिर हमारा हो जाता है 555। ये हमारा याद हो गया। असल में ये कॉन्ग्रुएंसी के नियम है, जितने भी त्रिभुज कॉन्ग्रुएंट होते हैं वो सिमिलर होते हैं, लेकिन जितने सिमिलर होते हैं वो कॉन्ग्रुएंट नहीं होते हैं, ठीक है। तो आपको अभी नियम तियम नहीं जानना है, बस आप इतना जान लेना यहाँ पर कि अगर हमारे साइड के रेशियो बराबर हो गए, या ऐसे कह लो कि अगर दो त्रिभुज हैं और अगर दोनों त्रिभुजों के सारे एंगल बराबर हो गए तो वो सिमिलर है। बस कोई दो एंगल बराबर भी हो गया ना तब भी वो सिमिलर है, क्योंकि दो जैसे बराबर होगा दो के तो तीसरा ऑटोमेटिक तीसरे के बराबर हो जाएगा। तो कभी भी दो त्रिभुज अगर हैं आपके और दोनों त्रिभुज में कोई भी दो एंगल अगर बराबर हो जाए सिमिलर है, बस बात खत्म। सिमिलैरिटी से हमें मिलता क्या है, तो सिमिलैरिटी से हमें साइड्स का रेशियो मिलता है जो कि हम यूज में लेके आते हैं, ठीक है। सिमिलैरिटी हमेशा साइड्स को निकालने के लिए यूज किया जाता है। अगर आपको साइड निकालना है तो वहीं टपकेगा सिमिलैरिटी भाई साहब, बस। तो यहाँ पर हमने कहा ना कि दो triangle हमने बनाए और जैसे मान लो मैंने कहा ये हमारा अल्फा है, लेकिन यहाँ अल्फा का पोजीशन यहाँ दे दिया। मैंने कहा ये हमारा बीटा है, लेकिन बीटा को घुमा के यहाँ फेंक दिया। और तीसरा वाला ये हमारा गामा है, तो यहाँ मैंने कहा गामा। मैंने कहा भाई सिमिलैरिटी लिख के दिखा दो, चलो एक बात बताओ तो कैसे लिखोगे सिमिलैरिटी। तो सिमिलैरिटी हमेशा ऐसे लिखा जाता है कि देखो अल्फा के सामने कौन है, तो अल्फा के सामने एसी है, तो लिखो एसी। और यहाँ पर अल्फा के सामने कौन है, ये अल्फा के सामने कौन है, ईएफ, तो यहाँ लिखा जाता है मेरे भाई ईएफ। समझ गए, बराबर। <clears throat> बीटा के सामने कौन है? तो बीटा के सामने बीसी है। और यहाँ बीटा के सामने कौन है? तो बीटा के सामने हमारा डी हो गया। ठीक है, यहाँ बात करते हैं गामा। गामा के सामने कौन है? तो गामा के सामने ए बी है। और यहाँ गामा के सामने कौन है मेरे भाई? तो गामा के सामने डी एफ है। इसी फायदा होता है सिमिलैरिटी का लिखने का। बाकी सिमिलैरिटी में एक लाइन जो मैंने यहाँ पर छोड़ा, मैंने कहा नीचे लिख देंगे, वो ऐसे है कि ये रेशियो तो आप बाद में लिखते हैं, पहले सिमिलैरिटी कैसे लिखे वो देखिए। तो जैसे यहाँ अल्फा के लिए कौन सा एंगल है? बी है। समझ रहे हैं मेरी बात को? तो यहाँ पर अल्फा के लिए कौन सा एंगल हो जा रहा है? डी हो जा रहा है। यहाँ बीटा के लिए कौन सा एंगल है? ए है। तो यहाँ पर मेरे भाई बीटा के लिए कौन सा एंगल है? एफ है। यहाँ गामा के लिए कौन है? सी है। तो यहाँ गामा के लिए कौन है? ई है। और तब लगाइए सिमिलैरिटी। कभी भी ऐसे अपने मर्जी से मत लगा दीजिएगा कि यहाँ पर जो है A B C D F, हमेशा आदत होती है बच्चों को लिखने की, मत लिखना मेरे भाई, तरीका होता है। आप सिमिलैरिटी ऐसे लिखते हैं जैसे मानो जो ये पहला लेटर है तो यहाँ का पहला लेटर यही बताता है इन दोनों के एंगल बराबर, दूसरे का एंगल बराबर, तीसरे का एंगल तीसरे से बराबर, ये एक तरीका होता है। इसलिए जब यहाँ पहले और दूसरे को पकड़ते हो ना, ए बी को पकड़ते हो जैसे मानो, तो यहाँ का पहला और दूसरा डी एफ पकड़ में आता है। यहाँ दूसरा और तीसरा पकड़ते हो ना, ए सी देख लो यहाँ, तो यहाँ का दूसरा और तीसरा पकड़ना उसके नीचे एफ ही आएगा। यहाँ पहला और आखिरी बी सी पकड़ोगे ना तो पहला आखिरी डी उसके नीचे आता है। ये हमेशा तरीका होता है। तो जब तक सिमिलैरिटी नहीं लिखोगे रेशियो नहीं लिख सकते, इसीलिए सिमिलैरिटी महत्वपूर्ण होता है। और जिस ऑर्डर में लिखा होता है उसी ऑर्डर में लेना होता है, अपने हिसाब से ऑर्डर नहीं लगाने होते। ठीक है, तो ये हो गया सिमिलैरिटी का पार्ट नंबर वन, जहां पर ये दो अलग अलग triangle में लगते हैं। उसके बाद ssc ने कुछ समय से पहले ऐसा पूछना शुरू कर दिया। अब वो क्या करते हैं, एक ही triangle के अंदर कुछ उल्टी सीधी लकीरें खींच के आपको अलग अलग सिमिलैरिटी बना देगा। जैसे इसमें भी आपका कई सारे <coughs> सारे टाइप्स हैं। जैसे मानो एक तो ये वाला हो गया कि एक triangle में क्या करेगा, ये एक छोटा सा लाइन खींच देगा, एंगल ए तो यहाँ कॉमन मिलता ही है, जैसे मानो इसे अल्फा बना देगा, इसे अल्फा बना देगा। अब अगर देखोगे यहाँ पर तो जैसे मानो ए बी सी हो गया और ये हमारा पॉइंट नंबर डी और ई हो गया। तो जैसे अब एंगल ए जो है यहाँ पर ये छोटे वाले में है, तो यही एंगल ए जो है हमारा बड़े वाले में भी है। फिर उसके बाद ये अल्फा छोटे वाले में, अल्फा इसमें भी है, तो ऑटोमेटिक आपका तीसरा वाला एंगल तीसरे वाले के बराबर हो जाता। फिर उसके बाद आप यहाँ समरूपता लगा लेते, काम खत्म। ये एक आ जाता है। दूसरा क्वेश्चन कैसे आता है, जब आप एक triangle के अंदर वहां से लाइन ना खींच के यहां से लाइन खींच दिया जाता है, उस केस में भी आप यहां समरूपता लगा सकते हैं। आपका एक एंगल ए कॉमन है दोनों में, हाँ जी सर कॉमन है, छोटे वाले पार्ट में भी और बड़े वाले पार्ट में भी। उसके बाद यहाँ मान लो इसे अल्फा दे देगा और बोलेगा यहाँ पर ये अल्फा है, तो सीधा सीधा बोलोगे सर ये triangle एबीसी है और यहाँ पर हमारा पॉइंट डी है। तो ये है एंगल ए छोटे वाले में भी और एंगल ए बड़े वाले में भी, दोनों में सेम है। उसके बाद अल्फा यहाँ छोटे वाले में भी और इसमें भी सेम है, तो ऑटोमेटिक ये तीसरा और यहाँ का जो तीसरा है वो बराबर हो जाता है, सिमिलैरिटी लग जाता है। तो असल में सिमिलैरिटी मैंने क्या कहा, सिमिलैरिटी कहाँ लगाते हो, जहां दो एंगल बराबर हो, क्योंकि दो बराबर होगा तो तीसरे को होना ही होना है। जब मियाँ बीबी राजी तो क्या करेगा, काजी वाली बात हो जाती है। और सिमिलैरिटी से हमें फायदा क्या होता है, तो सिमिलैरिटी से फायदा यहाँ पर ये होता है कि साइड्स के रेशियोज बराबर हो जाते हैं।
ठीक है, तो वही बात है, ये क्वेश्चन हमने देखा, हमने यहाँ देखा ए बी दे दिया, बी सी दे दिया, ए सी दे दिया, ठीक है, सारी बातें सही हैं, प्रोड्यूस करके भी ले गए, सही है। जैसे मेरी नजरों के आगे ये सिमिलैरिटी का ये साइन दिख गया ना, मैंने कहा लपेटेंगे तुझे। और कैसे, इसके रेशियो से। रेशियो कैसे, तो जैसे मानो अगर यहाँ डी ए लिखोगे तो तुम्हें डी सी लिखना पड़ेगा, डी ए लिखोगे तो डी ए के नीचे क्या लिखना पड़ेगा, डी सी लिखना पड़ेगा, समझना मेरी बात को। उसके बाद अगर यहाँ ए बी लिखोगे तो ए बी के नीचे क्या लिखना पड़ेगा, ए सी। तो अगर तुमने यहाँ ए बी लिखा तो उसके नीचे क्या लिखना पड़ेगा, ए सी। फिर उसके बाद अगर तुमने पहला डी बी लिखा तो उसके नीचे डी ए लिखना पड़ेगा। तो अगर तुमने क्या लिखा डी बी, तो उसके नीचे क्या लिखना पड़ेगा, डी ए लिखना पड़ेगा। इस तरीके से जनाब लिखा जाता है। एडी की बात करते हैं भाई, तो देखो ए और डी दिया है नहीं दिया है, तो एडी को ऐसे रहने दो, टेंशन की बात नहीं है। डीसी का मान यहाँ दिया गया है नहीं दिया गया तो रहने देंगे, बराबर। एबी की बात करते हैं भाई, तो एबी हमारा कितना है, तो एबी हमारा 20 है, और एसी हमारा कितना है, तो एसी हमारा 15 है। यानी आपको पता है, अच्छा एक और बात समझना बड़े ध्यान से मुन्ना, कि अगर तुम्हारे ये तीन इक्वेशंस दिए गए हैं तो पहले और दूसरे को बराबर कर दो, दूसरे और तीसरे को बराबर कर दो, यानी एक बार इन दोनों को बराबर करो और एक बार इन दोनों को बराबर करो, तभी सवाल बना पाओगे, नहीं तो नहीं बना पाओगे, समझे ना। तो जैसे मानो एक बार इन दोनों को बराबर किया, यानी एडी अपॉन डीसी का मैंने रेशियो देखा तो रेशियो कितना आ गया, पाँच से चार बार में, पाँच से तीन बार में। तो बोलोगे गुरुदेव एडी का मान कितना हो गया, फोर एक्स हो गया, ठीक है, और डीसी का मान हमारा कितना हो गया, तो डीसी का मान हमारा थ्री एक्स हो गया बाई सॉल्विंग, ठीक है। इन दोनों को सॉल्व किया तो रेशियो फोर और थ्री का आ गया। अब मैं इन दोनों को सॉल्व करने चलूंगा, तो यहां पर देखो ए बी का मान हमारा कितना है, तो बोलोगे ए बी का मान बीस है, ए सी का मान कितना है, तो ए सी का मान पंद्रह है। बी डी की बात हम करते हैं भाई, बी और डी, बी डी कौन है, तो बी से लेकर डी तक, यानी सेवन प्लस थ्री एक्स, तो बी डी का मान कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सेवन प्लस थ्री एक्स हो जाएगा। और ए डी की बात करते हैं भाई, तो ए डी हमारा कितना है, तो ए डी हमारा फोर एक्स है। लीजिए बन गया सवाल भाई, एक्स को ही तो बताना है, बता दो, ठीक है। बीस का चार गुना अस्सी हो जाएगा, ठीक है। पंद्रह का छः, पंद्रह सते कितना हो जाएगा, पंद्रह छह नब्बे, पंद्रह सते एक सौ पाँच, और पंद्रह दिया कितना हो जाएगा, पैंतालीस हो जाएगा, ठीक है। और बताओ, हालांकि इसे यहीं पर काट सकते थे, कैलकुलेशन ज़्यादा नहीं होता, फोर बाई थ्री कर लेते ज़्यादा आसान हो जाता। लो यहीं पर काट, चार इंटू चार तुम्हारा सोलह हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ देखोगे तीन सते इक्कीस और तीन तीन के नौ, उसके बाद यहाँ सोलह में से नौ गया तो सीधा बोलोगे सर सेवन एक्स की वैल्यू ट्वेंटी वन है, एक्स का मान सीधा तीन निकल के आ गया। और अगर यहाँ पर x का मान तीन निकल के आ गया ना, तो अब आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा था, डी सी, डी सी, x का मान तीन, तो तीन इंटू तीन कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह। एबीसी में डी और ई जो है वो पॉइंट साइड बीसी और एबी पे। अब देखो मैंने कहा ना same similarity, similarity similarity similarity.
I can't avoid ठीक है। चलो आ जाओ। इन triangle एबीसी हमारा ये हो गया ए बी और सी ठीक है। डी और ई जो है वो पॉइंट है किस पे? तो डी मेरे भाई पॉइंट है हमारा बी सी पे, ठीक है, साफ़ तौर पे कहा है। And E is a point on A B A B पर हमारा कौन पॉइंट है? तो ई है हमारा। कहा गया एंगल ए सी बी का मान है। एंगल ए सी और बी बहुत शानदार। ये वाला एंगल मान लेते हैं थीटा है। लेट it be theta बराबर हो जाएगा डी ई बी के भाई। डी ई और बी के। बहुत अच्छे, बोले थे ना सिमिलरिटी लगेगा। माने ही नहीं तुम मेरी बात को। सुनते कहाँ हो? ठीक है? अब इसको रोटेट घुमा दे, इसे एकदम ऐसे पलटी कर दे 90 डिग्री क्लॉकवाइज ऐसे तो तुम्हारा यही वाला triangle बन जाएगा कि ये तुम्हारा थीटा और ये तुम्हारा थीटा लो। फिर वही कहोगे हाँ सर, पक्का। 90 डिग्री घुमा दिया, थीटा यहाँ आ गया, ये वाला यहाँ आ गया भाई। तो सिमिलैरिटी ही तो है, ठीक है? आ जाओ। ए बी का मान कितना दिया गया है? तो ए बी का मान देखना जरा ए बी का टोटल मान जो है भाई बारह है। कितना है यहाँ पर? तो ए बी का मान हमारा बारह है। ठीक है? बी का मान हमारा कितना है? तो बी का मान हमारा पाँच है। अगर ये पाँच है तो ये कितना हो जाएगा? सात हो जाएगा। ठीक है? बी डी और सी डी का रेशियो वन रेशियो टू है। बी डी और सी डी यानी अगर हम बात करते हैं तो they are in the ratio one ratio two. हमसे पूछा है बीसी का मान। बीसी बीसी कहाँ गया रे? बीसी ये गया। बीसी पक्का तीन का मल्टीपल होगा, यानी यहाँ पर दो ऑप्शंस करेक्ट हो सकते हैं। कोई बात नहीं भाई, सिमिलैरिटी जिंदाबाद था, सिमिलैरिटी जिंदाबाद है, सिमिलैरिटी जिंदाबाद रहेगा। मैंने आपसे क्या कहा कि आज के समय ssc की बुरी आदत हो गई है, एक ही triangle के अंदर दो जबरदस्ती का triangle बनाना। कोई बात नहीं, मान लेते हैं कि ये छोटा वाला triangle लेते हैं और एक ये बड़ा वाला triangle लेते हैं, ठीक है। और सिमिलैरिटी को यहाँ लिखने की जरूरत नहीं, बच्चे लोग लिखते हैं भाई साहब, निब्बा निब्बी की हरकतें होती हैं, अपने पता है कैसे लिखेंगे, अपना लिखेंगे देखो छोटे वाले में थीटा है तो हाँ जी है, और इस थीटा के सामने कितना है तो वन है, बड़े वाले में थीटा है वन ना लिख लो भाई, इसको एक्स मान लो, इसको टू एक्स मान लो, बवाल हो जाएगा। तो यहाँ इसके सामने एक्स लिख लो, और इसमें सामने देखो छोटे वाले के थीटा के सामने एक्स और बड़े वाले में थीटा के सामने बारह, तो यहाँ बारह लिख दिया। उसके बाद भाई साहब सुन लो, एंगल बी दोनों में कॉमन है, छोटे वाले में बड़े वाले में, तो छोटे वाले में बी के सामने कितना है ईडी है तो यहाँ ईडी लिखोगे, और बड़े वाले में बी के सामने कितना है एसी है तो यहाँ एसी लिखोगे, ठीक है। अब देखना जरा खुद ही, इसका थीटा भी ले लिया, इसका ये भी ले लिया, तो तीसरा वाला एंगल बच गया कि नहीं बच गया, तो तीसरा वाला कौन लेगा। तो मैंने यहाँ क्या कहा, छोटे वाले थीटा के सामने एक्स है और यहाँ इसके थीटा के सामने बारह है, यहाँ इसके डबल के सामने हमारा ईडी है, और यहाँ बड़े वाले में क्या है तो हमारा एसी है। इसके तीसरे एंगल के सामने <clears throat> कितना है, पाँच है, तो यहाँ पर इसका थीटा भी ले लिया, इसका बी भी ले लिया, तो इसका तीसरा एंगल यहाँ ये होगा, और इसके तीसरे एंगल के सामने पूरा का पूरा बीसी यानी कितना हो जाएगा तीन एक्स। अगर आप यहाँ देखोगे तो भाई अगर हम बीच वाले को गायब कर दें तो भाई साहब ये दोनों बराबर हो जाएंगे, और अगर ये दोनों बराबर हो जाएंगे तो लो सॉल्व कर लो ना थीटा, क्या परेशानी है तुम्हें।
सीधा बोलोगे सर तीन से काट दीजिए चार बार में, ठीक है, तो x इंटू एक्स तुम्हारा एक्स स्क्वायर हो जाएगा, बराबर हो जाएगा चार इंटू मेरे भाई पाँच के। अगर हम रूट करेंगे तो x की वैल्यू देखो चार का रूट दो और इसका रूट फाइव, यानी two root five is the correct answer. X की वैल्यू आ गई टू रूट फाइव, लेकिन क्या x की वैल्यू चाहिए? नहीं, x की वैल्यू नहीं चाहिए, BC का मान चाहिए। BC का मान का मतलब x और टू एक्स यानी थ्री एक्स का मान चाहिए, यानी इसका तीन गुना, तो दो रूट पाँच का तीन गुना कितना हो जाएगा? छः रूट पाँच। यही मजा है जनाब सिमिलैरिटी का। आ जाओ एक और क्वेश्चन और उसके बाद सिमिलैरिटी एकदम क्रिस्टल क्लियर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरह देखो क्या कहा है भाई। <clears throat> क्वेश्चन नंबर तेरह में हमसे कहा गया है ये हमारा एबीसी हो गया, ठीक है, और एबीसी में हमसे कहा गया है D N E R point on A B and A C, D N E R point on A B and A C. लो मेरे भाई ये डी हो गया और ये ई हो गया। यहाँ पर क्या कहा है, डी जो है वो हमारा बी सी के क्या है, पैरेलल है, ठीक है। उसके बाद हमसे कहा यदि ए डी का मान तुम्हारा पाँच है, उसके बाद डी बी का मान तुम्हारा कितना है, तो डी बी का मान तुम्हारा नौ है। फिर हमारा ए का मान हमारा कितना है, चार है, और साथ में बी सी का मान, भाई साहब बी सी का मान पंद्रह दशमलव चार है, ठीक है। तो हमसे कहा है sum of length of D E, यहाँ पर ये डी और साथ में हमारा किसका पूछा है, ई सी का मान बता देंगे। पूछो कैसे, ये लाइन ही तो काफी है सब कुछ बयान करने के लिए। इसने कहा कि डी सी, डी जो है वो बी सी के पैरेलल है, यानी ये रेखा इसके समानांतर है। तो अभी बताए थे, याद करो वो दिन आज से हजार साल पहले, छोटा बटे में छोटा बराबर छोटा बटे में छोटे के, यानी अगर इसको एक्स मान लोगे तो क्या बोलोगे, बोलोगे सर फाइव अपॉन नाइन बराबर हो जाएगा सर किसके, तो फोर अपॉन एक्स के। तो सर यहीं से एक्स का मान आ जाएगा। लीजिए गुरुदेव, एक्स का मान कितना आ जाएगा, तो बोलेंगे सर नौ चौके छत्तीस बटे पाँच, और भाई छत्तीस बटे पाँच का मतलब क्या हो जाता है, सात दशमलव दो। निकल के आ गया कि नहीं आ गया बताओ, एक्स का मान आ गया ना सेवन पॉइंट टू, एक्स का मान कितना आ गया, सेवन पॉइंट टू आ गया, ठीक है। अब यहाँ देखो सेम तरीके से, अब ये डी वाला कहानी कैसे करोगे, तो याद करो छोटा बट्टे में बड़ा बराबर छोटा बट्टे में बड़े के, तो दूसरा वाला पॉइंट क्या हो जाएगा, छोटा कितना है तो पाँच और बट्टे में बड़ा नौ जमा पाँच चौदह बराबर, यहाँ छोटा मान लेते हैं इसे वाई के, तो छोटा बटे वाई और बड़ा कितना है पंद्रह दशमलव चार के। बुझे मान लो चौदह से काटते हो यहाँ पर, तो चौदह एकम चौदह one point one, one point one का पाँच गुना कितना हो जाएगा पाँच दशमलव पाँच, ये आपका आ जाएगा वाई का मान। क्वेश्चन में हमसे क्या कहा है, दोनों का जोड़, यानी इन दोनों को जोड़ दो, तो भाई 7.2 और 5.5 को जोड़ दो तो 7 और 5 12 और 5 और 2 7, बारह दशमलव सात, ऑप्शन नंबर बी। बोलिए जोश से Baahubali correct answer. Next question की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 14, सिमिलैरिटी का एक और, जहां रेशियो जो है एरिया से हम सीधा उठाते हैं, साइड से एरिया नहीं लेके जाते, एरिया से साइड लेकर आते हैं। ऐसा भी क्वेश्चन आता है पेपर में, तो मैंने सोचा एक क्वेश्चन ये भी डाल देते हैं, बच्चों का भला हो जाएगा।
तो यहाँ कहा गया the area of similar triangle P Q R and M N T R ratio इतना और इतना करके, ठीक है। If the longest side of P Q R be twenty eight, what is the length of longest side of M N T. छोटी सी बात है, बस थोड़ा सा पॉइंट है, जानना है समरूपता में। और ये हमारा क्या पॉइंट है, तो ये हमारा ये पॉइंट है भाई कि जैसे मान लीजिए हम कोई triangle बनाते हैं, या गोली मारिए इस triangle को, मान लीजिए हमारे पास यहाँ दो अलग अलग triangle है, ठीक है। ये triangle का नाम ए बी सी है और दूसरा triangle का नाम हमारा कितना है, तो डी है, ई है और एफ है। अगर हम इस triangle में बात करते हैं मेरे भाई, तो ऐसे मान लो मेरे भाई, ठीक है, ए बी सी हो गया, डी एफ हो गया, ठीक है। तो यहाँ समझिएगा सबसे पहली बात, अगर मुझे एरिया चाहिए, और किसका एरिया चाहिए यहाँ पर ए बी सी का, और साथ में यहाँ पर जो है एरिया हमें रेशियो लेना है किसका, तो डी एफ का। तो इन दोनों का जो एरिया का अनुपात होता है ना, ये एरिया का अनुपात इनके साइड के रेशियो का यहाँ पर एक तरीके से, जैसे मानो ये अल्फा है, ये हमारा बीटा है <clears throat> और ये हमारा गामा है, ये हमारा अल्फा है, ये हमारा बीटा है और ये हमारा गामा है। तो अल्फा के सामने अगर एसी है तो एसी लिख देंगे, यहाँ अल्फा के सामने अगर डीएफ है तो डीएफ लिख देंगे। तो मैं वहीं आपसे कह रहा हूं मेरे भाई कि अगर एरिया का रेशियो निकालना है तो साइड का स्क्वायर करना सीखो, एरिया का रेशियो निकालना है तो साइड का स्क्वायर करना मेरे भाई सीखो। ना सिर्फ इन दो साइडों का, बल्कि बीटा के सामने अगर बीसी है ना तो यहाँ बीसी लिखो, और यहाँ बीटा के सामने ईएफ है तो ईएफ लिखो, इसका भी स्क्वायर करो। ना सिर्फ मेरे भाई इसका, बल्कि यहाँ ये भी करो, गामा के सामने तुम्हारा ए बी है ना तो यहाँ ए बी लिख दो, और यहाँ गामा के सामने कितना यहाँ पर तो डी लिख दो। एक बात हमेशा जीवन में ध्यान रखना, ठीक है, अभी तो मैंने सिर्फ साइड से रिलेशन निकाला है, कल के दिन ऐसा भी हो सकता है कि इसका मीडियन और इसका मीडियन, इन दोनों के मीडियन का रेशियो निकालना, उसका स्क्वायर कर देना, एरिया का रेशियो आ जाएगा। इसकी सबसे बड़ी भुजा और इसके सबसे बड़ी भुजा, क्योंकि सबसे बड़ी भुजा तो वहीं बनती है ना जहां सबसे बड़ा कोण हो, सबसे बड़े कोण के आगे सबसे बड़ी भुजा, सबसे बड़े कोण के आगे सबसे बड़ी भुजा, तो सबसे बड़ी भुजाओं का अनुपात लेना, स्क्वायर कर देना, एरिया का आ जाएगा। सबसे छोटी भुजाओं का अनुपात लेकर स्क्वायर कर देना, एरिया का रेशियो आ जाएगा। समझ गए यहाँ पे? यानी अल्टीमेट अगर एरिया का रेशियो निकालना है ना तो जो पार्ट पहले triangle में लोगे वही पार्ट तुम्हें दूसरे triangle में लेना पड़ जाएगा भाई, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में कहा गया कि दो सिमिलर triangle है पी क्यू आर और एम एन टी। तो पहला हमने यहाँ पर कहा पी क्यू आर और दूसरा triangle कहा हमने एम एन टी, ठीक है। और क्वेश्चन में हमसे क्या कहा है, द एरिया, एरिया का रेशियो हमारा कितना है, तो सबसे पहली बात बोलोगे सर एरिया का जो रेशियो है हमारा वो है हमारा यहाँ पर 196, ठीक है, और ये 169 है। <clears throat> उसके बाद कहा गया है कि पी क्यू आर की सबसे बड़ी भुजा, पी क्यू आर के सबसे बड़ी भुजा तुम्हारी कितनी है, तो 28 है। तो यहाँ इसकी सबसे बड़ी भुजा कितनी होगी, मान लेते हैं एक्स। मैंने यहाँ पर क्या कहा कि अगर आप यहाँ साइड का स्क्वायर कर दोगे तो एरिया आएगा, उल्टा भी तो कह सकते हो, एरिया का रूट कर दो तो साइड आएगा।
साइड का स्क्वायर कर दो तो एरिया आएगा, तो एरिया का रूट कर देंगे तो क्या आ जाएगा भाई, एरिया का रूट कर देंगे साइड आ जाएगा। यानी अगर एरिया का रेशियो ये है, ये हमारा क्या है, एरिया का रेशियो है, तो हम अगर मान लीजिए इनका रूट कर देते हैं तो ये हमारा किसका, इस साइड का हो जाएगा। 196 किसका, 14 का, और ये किसका, 13 का, और ये बराबर हो जाएगा मेरे भाई किसके, साइड के। 14 का दोगुना 28 है तो 13 का दोगुना 26 नहीं होगा, कहाँ कैलकुलेशन है, ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाएगा। चलिए आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, एक और क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 15। <clears throat> क्या कहा गया है, इन triangle एबीसी, यहाँ देखिए ये हो गया हमारा triangle ए बी और सी, ठीक है। D is a point on A B, D is a point on हमारा क्या हो जाएगा, ए बी के ऊपर हो जाएगा, और सच that B D की वैल्यू कितनी है, तो भाई बी डी की वैल्यू हमारी दो है। उसके बाद हमसे कहा गया ए डी का मान हमारा कितना है, तो ए डी का मान हमारा तीन है। E is a point on B C, E नाम का पॉइंट है मेरे भाई बी सी के ऊपर है। E is a point on B C, साफ तौर पे देखिए B C such that D E is parallel to A C. अब ये कहाँ से आ गया, अच्छा डी ये आ गया भाई कि डी जो है वो हमारा किसके पैरेलल है, तो डी हमारा ए सी के पैरेलल है और ये वाला जो है वो हमारा इसके पैरेलल है। देखो सारे पॉइंट मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे कि ए बी सी में डी नाम का जो पॉइंट है वो हमारा ए बी के ऊपर है, ठीक है। D is a point on A B, B D का मान दो दे रखा है, ए डी का मान तीन दे रखा है। अच्छा पैरेलल वाला ये पैरेलल नहीं बोला है क्या, इसको हटा दो फिर, माफ करना ये मैंने ज़बरदस्ती खुद से बना दिया, ऐसा कुछ नहीं दिया है, सिर्फ डी नाम का पॉइंट दिया है और कहा गया है कि डी नाम का जो पॉइंट है तो हमारा ए डी का मान तीन है, बी डी का मान दो है, डी ई जो है वो हमारा ए सी के समानांतर है, ए सी का मान हमारा कितना हो जाएगा, <coughs> ए सी का मान हमारा चार हो जाएगा। तो हम यहाँ ए सी का मान कितना कह रहे हैं, चार कह रहे हैं। तो हमसे यहाँ पर बी डी ई का और यहाँ ट्रेपीजियम ए सी डी का मान पूछा है। भाई ये भी कोई सवाल है, बताओ, फर्जी सवाल है, पूछो कैसे, इसकी तो जरूरत ही नहीं थी, ये चार तो हमारा ऐसे ही दिया गया था फालतू का, ठीक है। ए सी बी डी असल में आप लोगों ने पढ़ा भी होगा, मैं आपको थोड़ा सा यहाँ एग्जाम्पल भी दे देता हूँ, समझना मेरी बात को। जैसे मानो मैं अगर आपको एक छोटी सी बात कहूँ, मान लीजिए कि अगर हमारा ये साइड का रेशियो यहाँ पर वन, देखो यहाँ ये वन हो गया और पूरा का पूरा कितना हो गया, थ्री हो गया, तो एरिया का रेशियो कितना हो जाएगा, तो एरिया का रेशियो हो जाएगा देखो साइड का स्क्वायर यानी छोटे वाले का एरिया वन का स्क्वायर और बड़े वाले का एरिया हमारा कितना हो जाएगा तीन का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर कितना होता है नौ, उस नौ में अगर ये एक भाग है ना तो ये आठ भाग हमारा क्या हो जाएगा, ट्रेपीजियम हो जाएगा। दोबारा से हम समझा देते हैं, साइड का रेशियो वन अपॉन थ्री तो एरिया का रेशियो वन अपॉन नाइन यानी छोटे वाले का एरिया वन बड़े वाले का नाइन, नाइन में से वन घटा दो तो ट्रेपीजियम का एरिया निकल जाता है। कभी भी ट्रेपीजियम का एरिया आप डायरेक्ट नहीं निकाल सकते हैं, अगर आपको एरिया निकालना है तो छोटे और बड़े का रेशियो ले लीजिए, उसका स्क्वायर कर दीजिए तो छोटे का एरिया बड़े का एरिया आ जाएगा और उसमें से माइनस करेंगे तो ट्रेपीजियम आएगा। लेकिन याद रखिएगा जीवन में कभी भी ट्रेपीजियम का एरिया डायरेक्ट नहीं आ सकता है।
समझ गए मेरी बात को? तो यहाँ पर आप देखिए, ये हमारा कितना है, दो है और ये हमारा कितना है, तीन है। तो अगर हम यहाँ देखेंगे दो और ये हमारा कितना हो गया तो बोलोगे सर ये देखो ये दो हो गया और ये पूरा का पूरा टू प्लस थ्री फाइव। तो साइड का रेशियो टू और फाइव है, तो एरिया का रेशियो कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं दो का स्क्वायर चार और पाँच का स्क्वायर पच्चीस हो जाएगा मेरे भाई। तो यानी ये वाला एरिया कितना हो जाएगा, चार, पूरा एरिया हो गया पच्चीस, पच्चीस में से चार घटा दो तो ये हो जाएगा इक्कीस, यानी बोला गया है क्वेश्चन में तो चार इक्कीस अनुपात होगा, ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो सही होगा। इसमें एक और ट्रिक भी पता लगा सकते हैं, अगर आपको क्वेश्चन सॉल्व करने का मन नहीं है तो ऐसा कर लीजिएगा कि जैसे मान लीजिए पहला वाला ऑप्शन देखिएगा, ये परफेक्ट स्क्वायर है और साथ में इन दोनों को जोड़ के देखिएगा परफेक्ट स्क्वायर, अगर परफेक्ट स्क्वायर नहीं हुआ तो आंसर नहीं है। जैसे ये वन तो परफेक्ट स्क्वायर है लेकिन one plus five six perfect square नहीं है, दो तो परफेक्ट स्क्वायर खैर ये तो है ही नहीं, चार परफेक्ट स्क्वायर है लेकिन चार प्लस पच्चीस परफेक्ट स्क्वायर है नहीं है। तो कभी भी एरिया का रेशियो पूछ रहा है यानी वो साइड का स्क्वायर करने पर आया है और अगर साइड इंटीजर है तो यानी एरिया परफेक्ट स्क्वायर जरूर होगा। तो पहला पार्ट और इन दोनों का सम ये हमारा क्या हो जाएगा, तो एकदम <clears throat> एक तरीके से जो है आपका यहाँ पर <clears throat> परफेक्ट स्क्वायर बनाएगा। इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया और वो तीन पार्ट में पूछा गया, वो कैसे पूछा गया वो देखो। क्वेश्चन में यहाँ पर कहा गया कि एक तुम्हारे पास triangle है मेरे भाई, और ये triangle को ऐसे तीन भागों में बांट दिया गया और इक्वली बांट दिया गया वन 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 में। तो बताओ इन तीनों पार्ट्स का एरिया का रेशियो कितना होगा। बाद में आगे चल के वॉल्यूम का पूछा गया था और इसे कोन बना दिया गया था, वो थ्री में पढ़ाएंगे यहाँ नहीं, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ एरिया का रेशियो कैसे करोगे, तो बोलोगे सर देखिए छोटा पार्ट वन, फिर ये पूरा पार्ट कितना हो जाएगा दो, और फिर पूरा का पूरा पार्ट कितना हो जाएगा तीन। एक का स्क्वायर वन हो जाएगा, दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा भाई तो चार हो जाएगा, और यहाँ तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा तो नौ हो जाएगा। यानी आप पता है क्या बोलेंगे, आप यहाँ ये बोलेंगे गुरुदेव देखो छोटा वाला पार्ट वन हो गया, इन दोनों को मिलाने पर चार आ रहा है, चार में अगर ये एक है तो ये कितना हो जाएगा तीन। फिर उसके बाद सबसे बड़ा वाला पार्ट नौ है, और अगर ये नौ है ना तो नौ में चार आ चुका है तो कितना आ जाएगा पांच आ जाएगा मेरे भाई, यानी वन थ्री फाइव हमारा रेशियो आ जाता है। लेते हैं
जैसे मान लीजिए यहाँ पर क्वेश्चन में कहा गया कि आपके पास एक राइट एंगल triangle है, in right angle triangle P Q R, तो ये हमारा राइट एंगल triangle हमारा पी क्यू आर हो गया है। उसके बाद कहा गया है एंगल क्यू का मान हमारा नब्बे है, ए और बी जो है वो मिड पॉइंट है, जैसे मानो ए हमारा इसका मिड पॉइंट है पी क्यू का और बी जो है वो हमारे पी आर का मिड पॉइंट है, ठीक है। क्वेश्चन में हमसे यहाँ पी क्यू का मान दिया गया है कि पी क्यू का मान हमारा सोलह है। अगर हम यहाँ देखेंगे क्यू आर का मान जो है वो हमारा तीस है। उसके बाद हमसे यहाँ पर जो इसका मान कहा गया वो हमारा चौंतीस कहा गया है, ठीक है। <clears throat> और हमसे कहा गया ए बी आर क्यू, यानी ये जो ट्रेपीजियम आपने बनाया है ना, इस ट्रेपीजियम का पेरीमीटर बताइए, परिमाप बताइए। तो आप यहाँ बोलेंगे सर बहुत आसान काम है, समझिएगा। ये अगर 16 है और अगर ये हमारा मिड पॉइंट है तो ऊपर वाली वैल्यू हमारी आठ होगी, नीचे वाली वैल्यू आठ होगी।
उसी तरीके से ये चौंतीस है और अगर बी मिड पॉइंट है तो ये वैल्यू सत्रह होगा और ये वैल्यू सत्रह होगा, ठीक है। अब जैसे कि आपको पता है कि कोई भी एक राइट एंगल triangle होता है, अगर ये मिड पॉइंट है और ये मिड पॉइंट है तो जब ये जोड़ोगे ना तो इस रेखा की जो मान होगी वो हमेशा इसकी आधी होगी। यानी अगर ये तीस है तो ये हमारा कितना हो जाएगा पंद्रह। तो जैसे सोलह का आधा है यहाँ पर, उसी तरीके से चौंतीस का यहाँ आधा है तो ये भी हमारा क्या हो जाएगा तीस का आधा हो जाएगा। तो अगर हम यहाँ ए बी आर क्यू के बारे में बात करते हैं तो ए बी आर क्यू का मान हमारा कितना होगा? ए बी आर क्यू का मान हमारा हो जाएगा तीस और पंद्रह कितना हो गया पैंतालीस और प्लस आठ और सत्रह हमारा कितना हो जाएगा पच्चीस, कुल मिलाकर हो जाएगा भाई सत्तर, यानी ऑप्शन नंबर जो सी है वो हमारा करेक्ट आंसर है। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला सवाल हमारा और ज़बरदस्त दिया गया। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है और ये पेपर में आपके पूछा गया, मुझे देखकर मजा आ गया, मतलब इस सवाल अगर मैं बात करूं तो। इसमें कहा गया कि in triangle A B C, E जो है वो हमारा क्या है, तो ए मिड पॉइंट है पूरा का पूरा बी सी का, ये मिड पॉइंट है भाई। उसी तरीके से अगर हम बात करते हैं यहाँ तो एफ जो है वो मिड पॉइंट है इस लाइन का यहाँ पे, ठीक है, यानी यहाँ पर जो है ई मध्य बिंदु है और एफ भी हमारा मध्य बिंदु है, ठीक है। और उसके बाद हमसे पूरे ए बी सी का मान, ए बी और सी का मान अड़तालीस दिया गया है और हमसे यहाँ पर ए एफ डी का मान पूछा गया कि ये हमारा ए एफ डी का मान कितना होगा, जो एरिया है वो हमारा कितना होगा, ठीक है। अब यहाँ अगर हम बात करते हैं तो ज़रा देखिए, ये जो पॉइंट है हमारा, ये पॉइंट में हमारा एक तरीके से क्या है, मिड पॉइंट है। और अगर ये मिड पॉइंट है हमारा तो यानी दोनों को बराबर बराबर भागों में बांटेगा। उसी तरीके से अगर हम बात करते हैं यहाँ पर एफ, तो एफ भी हमारा मिड पॉइंट है जो दोनों को क्या करेगा, बराबर बराबर भागों में बांटेगा मेरे भाई, ठीक है। अब मैं यहाँ पर है ना एक छोटी सी बात आप लोगों से कहना चाहता हूँ, समझिएगा। ये आपका मिड पॉइंट है, ठीक है। असल में <clears throat> यहाँ पर जो है थोड़ा सा हम आपको समझाएं तो हम कैसे समझाएं, एक पॉइंट मुझे आपको पढ़ाना है, मतलब एक क्वेश्चन जो है आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। यहाँ पर दो तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसके अंदर, एक तो एरिया का पूछा जाता है और दूसरा साइड का रिलेशन पूछा जाता है। और वो यहाँ पर क्या होता है वो देखिए, जैसे मान लीजिए यहाँ पर सीधा तौर पे एक क्वेश्चन आया था और आज से हज़ार साल पहले क्वेश्चन था कि एक राइट सॉरी एक triangle है यहाँ पर ए बी सी करके, और इस triangle में मैंने एक लाइन बनाया ए डी नाम का जहाँ डी मिड पॉइंट है। फिर उसके बाद यहाँ पर भी एक पॉइंट खींचा गया, ठीक है, और इसको ऐसे ले जाके ज्वाइन कर दिया गया, अगर आप देखेंगे यहाँ तो, ठीक है। इसकी ज्वाइनिंग वैसे ना करके आप ऐसे कर लो, ज़्यादा सही रहेगा। ऐसे एक लाइन खींचा गया और कहा गया यहाँ पर कि ये भी जो है ना, ये भी लाइन तुम्हारा ई नाम का ये भी मिड पॉइंट है, यानी डी मिड पॉइंट है इस रेखा का और ई मिड पॉइंट है इस रेखा का। यहाँ पर एफ नाम का पॉइंट था और पहला क्वेश्चन जो पूछा गया था वो मेरे भाई यहाँ ये पूछा गया, ए एफ और एफ सी का जो अनुपात है वो हमारा कितना होगा, ए एफ और एफ सी का अनुपात हमारा कितना होगा। पहला जो क्वेश्चन आया था प्रीवियस ईयर में इसके ऊपर वो हमारा ये था कि इन साइड्स का अनुपात हमसे पूछा गया था। तो ये सवाल को बनाने का एक बहुत ही शानदार तरीका असल में सिमिलैरिटी पर बनेगा।
आप जब ये triangle को बनाते हैं तरीके से, तो ज़रा यहाँ triangle को बनाते वक्त थोड़ा सा पॉइंट को ध्यान रखा करो कि जब आपने बनाया और डी नाम का जब बंदा मिड पॉइंट है, ठीक है, यहाँ पर ई नाम का मिड पॉइंट है, तो जब आप इस वाले triangle पर आते हो, ये पर्पल कलर वाले को भूल जाओ फिलहाल के लिए, <clears throat> purple ये मैं इसे पर्पल से बना रहा हूँ, तो जब आप ऐसा बनाओगे ना तो आपको कुछ नहीं करना है, इस ये लाइन के पैरेलल आपको एक लाइन यहाँ बनाना है खुद से कि भाई ये अगर पैरेलल है तो मैं इसके पैरेलल यहाँ पर एक पॉइंट बनाऊंगा। समझिएगा बात को। अब थेल्स थ्योरम में यहाँ पर क्या होता है कि जैसे मानो मैंने एक triangle बना दिया, ठीक है, समझ गए मेरी बातों को यहाँ पर, और इस रेखा के पैरेलल अगर मैंने यहाँ एक लाइन पैरेलल खींच दी, अगर ये बंदा मिड पॉइंट है ना ई, अगर ई इस पूरे लाइन का मिड पॉइंट हो गया तो ये वाला भी जो है ये पक्का मिड पॉइंट होगा हमारा। यानी दो पैरेलल लाइन में अगर ये मिड पॉइंट है तो ये भी पक्का मिड पॉइंट होगा, और अगर दोनों मिड पॉइंट है तो पक्का पैरेलल होंगे, पैरेलल है तो मिड पॉइंट होगा और मिड पॉइंट है तो पैरेलल होंगे। तो वही वाली बात आ जाती है यहाँ पर कि जैसे मैंने यहाँ से कंस्ट्रक्शन किया, ई मिड पॉइंट पहले से था, एफ भी अब मिड पॉइंट हो जाएगा, एफ मिड पॉइंट हो जाएगा, तो यहाँ पर अगर मैं मानो इस पॉइंट को एक्स कहता हूँ तो मेरा ए एफ और मेरा एफ एक्स बराबर हो जाएगा। समझ गए? तो मेरा ए एफ और एफ एक्स मेरे क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे, इस बात को समझना, यानी ये वन रेशियो वन में मेरे भाई आ जाएंगे। अब मैं दूसरा वाला triangle आपको बना के दिखा रहा हूँ, समझना। ये जो दूसरा वाला triangle है आपका, ये पूरा का पूरा, ये हरा कलर से। अब ये हरे कलर में यहाँ पर क्या है, हरा कलर में जो है देखो ये वाली लाइन इस पूरे लाइन के यहाँ पर पैरेलल है, तो बोलोगे हाँ सर पैरेलल तो है, और अगर पैरेलल है तो डी मेरा मिड पॉइंट है, अगर मेरा डी मिड पॉइंट है तो हज़ार परसेंट एक्स भी मिड पॉइंट हो जाएगा। बोलो एक्स भी मिड पॉइंट हो जाएगा, और एक्स किसका मिड पॉइंट हो जाएगा, पूरे के पूरे सी एफ का। जैसे डी जो है इस लाइन का अगर मिड पॉइंट है तो एक्स हमारा सी एफ का मिड पॉइंट हो जाएगा, यानी अगर ये मिड पॉइंट हो जाएगा तो इसे भी वन और वन के रेशियो में बांटेगा। इसीलिए एक बार ऐसा भी क्वेश्चन आया था कि एसी का मान अगर तीस है तो ए एफ का मान बताओ, मतलब वन थर्ड। तो असल में यहाँ पर क्या हो जाता है, असल में यहाँ पर अगर आप तरीके से सीखें चीज़ों को लेकर तो इसको हम ये भी कहते हैं कि they are trisected, यानी one ratio one ratio one, ये टोटल हमारे तीन भाग में बट जाते हैं, ठीक है, ए एफ और एफ सी यहाँ पर। तो जो क्वेश्चन में हमसे पूछा गया था वो क्वेश्चन में हमारा यही था कि ए एफ और एफ सी का रेशियो कितना होगा, तो ए एफ हमारा कितना है वन यूनिट और एफ सी हमारा कितना है तो दो यूनिट। तो यहाँ से जब हम कंस्ट्रक्शन करते हैं तो कंस्ट्रक्शन करने के बाद ये दो भागों में और बढ़ जाता है। तो जो पहला क्वेश्चन आया था वो हमारा ये साइड के ऊपर था, और जो दूसरा क्वेश्चन आया वो हमारा एरिया के ऊपर है। तो एरिया के ऊपर है तो बताने की तो ज़रूरत नहीं, एडी की वैल्यू कितनी होगी वन यूनिट, और डीसी का मान हमारा कितना होगा दो यूनिट। यहाँ अगर हम देखें तो बी हमारा कितना होगा वन यूनिट और सी हमारा कितना हो जाएगा वन यूनिट हो जाएगा भाई। <clears throat> ठीक है, अब थोड़ी सी बातें हम आपको सिखाते हैं, समझिए। पूरे यहाँ पर triangle का कितना एरिया है? अड़तालीस है। और अगर मेरे भाई अड़तालीस है तो यूँ समझ लो कि यहाँ पर जो है अड़तालीस है तो ये वाला पार्ट कितना होगा? चौबीस होगा और ये वाला पार्ट कितना होगा मेरे भाई? चौबीस। यानी ये मिड पॉइंट है। तो इधर पूरा 24 सेंटीमीटर स्क्वायर, इधर 24 सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि मिड पॉइंट है। अब triangle है यार, यहाँ पे ये बताओ, एक लाइन जो है बराबर बराबर एरिया में बांटेगा, उसने 48 को बराबर बराबर में बांटा। इस 48 में भी देखो, अब ये पूरा का पूरा 24 है, ये पूरा कितना है? 24 है। मैं यहाँ हर पार्ट की वैल्यू आपको बता दे रहा हूँ। और एफ क्या है? मिड पॉइंट है। तो अगर मानो ऐसा मैं triangle बना रहा हूँ और कल के दिन यहाँ पर ये बंदा मिड पॉइंट है, तो यानी ये दोनों एरिया बराबर, तो 24 के यहाँ पर भाग होंगे और ये बटेगा 12 और 12 में। समझ गए बात को? यहाँ पर 12 और कितने में बटेगा? 12 में बटेगा। <coughs> अब उसके बाद यहाँ देखते हैं, ठीक है, चूंकि हमारा F जो है वो मिड पॉइंट है तो F से इसको कॉर्नर से कनेक्ट करो। F से हम क्या करेंगे? कॉर्नर को कनेक्ट करेंगे। और एक पल के लिए है ना, बस आप ये वाली लाइन को अभी फिलहाल भूल जाओ, बस आप यहाँ पे। तो जैसे आपने कहा कि सर ये 12 और 12 है, उसी तरीके से F mid point है तो ऊपर वाला पार्ट 12 और नीचे वाला भी पार्ट 12 होगा यहाँ पर, होगा कि नहीं होगा? तो बोलोगे हाँ सर। अब वापस से सफ़ेद वाला लेकर आते हैं, तो आप बोलोगे सर देखो ये वाला 12 हो जाएगा, ठीक है, बताओ यहाँ पर, तो क्या बोलोगे सर ये वाला 12 हो जाएगा और ये पूरा का पूरा पार्ट ये कितना होगा? 12 हो जाएगा, ठीक है। और अगर ये पार्ट मेरा 12 हो जाएगा तो ज़रा देखो triangle ए एफ सी में 12 है, ये हमारा डी जो है वो क्या है? अब देखो ये वन और टू के रेशियो में बटे हैं। अब जैसे मानो ये triangle का एरिया 12 है और इसका बेस वन और टू के रेशियो में बटा है, तो असल में जो 12 है उसके कितने टुकड़े होंगे? तीन टुकड़े। तीन का मान 12, एक का मान चार और दो का मान आठ, यानी ये चार हो जाएगा और ये आठ हो जाएगा। तो हर पार्ट का यहाँ पर मैंने आपको एरिया बता दिया है। आपको यहाँ पर किसी भी तरीके से कोई भी अगर पॉइंट का एरिया यहाँ निकालना है, किसी भी खंड का एरिया निकालना, आप निकाल सकते हैं। इसलिए मैंने कहा ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पेपर का पूछा गया। तो पहले अड़तालीस था तो 24 और 24 में बांटा, उस 24 को 12 12 में बांटा, फिर इस 24 को ऊपर 12 और नीचे 12 में बांटा, उस 12 को वन और टू रेशियो में बांटा, यानी फोर और एट हो गया। तो असल में आंसर इसका कितना होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा मेरे भाई, ठीक है। आ जाइए क्वेश्चन नंबर 18 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 को देखते हैं। कहा गया in triangle A B C angle A का मान 90 है, यानी राइट एंगल triangle है यहाँ। तो हमने कहा देखो ये हमारा triangle ए हो गया, बी हो गया और सी हो गया। एंगल ए का मान कितना है? तो 90 है। उसके बाद हमसे कहा है ए डी परपेंडिकुलर है किसके ऊपर? बी सी के ऊपर। ये हम ए डी की बात करते हैं तो ए डी हमारा किसके ऊपर परपेंडिकुलर है? बी सी के ऊपर। कौन से पॉइंट पे? डी पे। ए बी का मान कितना है? तो ए बी का मान हमारा 12 है। उसके बाद बात करते हैं ए सी का मान हमारा कितना है? तो ए सी का मान हमारा 16 है, ठीक है। तो what is the length of B D, ये बी डी का मान कितना है। अब वक्त आ गया है आपको राइट एंगल triangle के वो पांच प्रॉपर्टी बताने का, ठीक है। हालांकि मैं ये प्रॉपर्टी <clears throat> आगे भी चल के बताऊंगा, लेकिन मुझे लगता है अभी से बेस्ट मौका कुछ भी नहीं है वो प्रॉपर्टी बताने के लिए। असल में क्या होता है कि जैसे मान लीजिए आप राइट एंगल triangle जब पढ़ते हैं तो राइट एंगल triangle में ये आपका हो गया ए बी और सी ठीक है? यहाँ से जब आप एक लकीर खींचते हैं डी नाम का तो ये बी डी परपेंडिकुलर होता है। तो राइट एंगल triangle में क्या होता है, सिमिलैरिटी लगाने के बाद, ठीक है, जैसे इस छोटे वाले पार्ट के साथ बड़े वाले का पार्ट का सिमिलैरिटी आपने लगाया तो उसमें सिमिलैरिटी लगाने के बाद आपके कई सारे सवाल इसके अंदर आते हैं, कई सारे प्रूफ्स आते हैं। फॉर्मूला बुक में मैंने इसका पूरा जिक्र किया हुआ है, ठीक है। तो बेसिकली हमारे एग्जाम में जो पूछा जाता है वो ये पांच, आ, मतलब इसके ऊपर पूछा जाता है, पांच वैरायटीज, पांच टाइप्स हो गए। जैसे इसमें सबसे पहला हो जाता है हमारा, वो हमको याद रखना है, वो होगा बी डी का स्क्वायर बराबर A D into D C के, ये ध्यान रखिए, पहला पार्ट हो गया। फिर उसके बाद अगर हम दूसरे पार्ट की यहाँ चर्चा करते हैं तो वो हमारा हो जाता है, हमेशा ध्यान रखना है यहाँ पर, ये ए बी का स्क्वायर याद रखना, ए बी का स्क्वायर बराबर छोटा इंटू बड़ा के, यानी अगर हम बात करेंगे यहाँ पर तो ए बी का स्क्वायर बराबर हो जाएगा ए डी और इंटू पूरा का पूरा ए सी के। उसी तरीके से तीसरा पॉइंट हमारा हो जाता है, तीसरा पॉइंट क्या हो जाता है, बी सी का स्क्वायर बराबर छोटा इंटू बड़ा के, यहाँ पर ये बी सी का स्क्वायर बराबर हो जाएगा किसके, डी सी इंटू मेरे भाई ए सी के, ठीक है। चौथा पॉइंट अगर हम बात करें यहाँ तो चौथा पॉइंट हम ये कहेंगे कि ये ए बी और बी सी, यहाँ पर ए बी और यहाँ पर साथ में बी सी बराबर हो जाएगा किसके, तो बराबर हो जाएगा बी डी इंटू ए सी के भाई, ठीक है। ये हमारा चौथा पॉइंट हो गया। पांचवा एक और जबरदस्त पॉइंट है और वो भी है हमारा, ठीक है, हाँ जी। तो ये हमारा पहला हो गया बीडी का स्क्वायर। अच्छा, पांचवा पॉइंट हमारा क्या हो गया, तो अभी देखो दो तीन पॉइंट और हम बना सकते हैं और इनका यूज करके भी हम बना सकते हैं और कई सारे पॉइंट। जैसे मानो अगर आप पहले और दूसरे को देखो, दूसरे और तीसरे को यूज करोगे, ए बी और बी सी स्क्वायर को यूज करोगे, इन दोनों का पहले रेशियो लोगे, तो इन दोनों का रेशियो लोगे तो क्या हो जाएगा, इन दोनों का रेशियो लोगे तो A B square upon B C का स्क्वायर, ठीक है, बराबर हो जाएगा भाई ए सी से ए सी खत्म, A D upon D C के, जिसको यहाँ पर एक तरीके से ये ना कह के एक और पॉइंट इसका कहा जाता है, दोनों साइड रूट ले लेंगे अगर, तो ऐसा भी कहा जाता है कि ए बी और बी सी का अगर आपको रेशियो निकालना है ना, तो आप यहाँ रूट ले लो किसका, ए डी और डी सी का, बात खत्म। तो ये आपका पांचवा पॉइंट आएगा। हालांकि एक दो पॉइंट और हैं, लेकिन अभी उतना ज़्यादा हम लोग डिटेल में नहीं जाएंगे, जो हमारे लिए महत्वपूर्ण होगा हम वो बातें जानेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो ये पांचों प्रॉपर्टी आपको ध्यान रखना है, समझ गए बात को। यहाँ पे ए बी अपॉन ए सी बराबर root under A D upon D C, clear है। <clears throat> चलिए, तो यहाँ पर जो क्वेश्चन में हमारा बोला गया, तो सबसे पहले आ जाते हैं यहाँ, इसकी वैल्यू हमें 90 दे दी गई है और उसके बाद ये लाइन खींचकर इसकी वैल्यू हमें 90 दे दी गई है। और हमसे यहाँ किसका मान पूछा है, तो हमसे भाई बी डी का मान पूछा। पहली बात, चूंकि ये पाइथागोरस थ्योरम यहाँ लगेगा, तो पाइथागोरस लगेगा तो ये 12 है और ये 16 है, तो ये पूरा का पूरा बीसी हमारा कितना हो जाएगा 20, बताने की तो जरूरत नहीं, 3 4 और 5 का ट्रिपलेट है।
बताओ, नहीं ज़रूरत है ना? तो बस अभी याद रखो ये ए बी का स्क्वायर याद आ रहा है? यहाँ पर जो ए बी का स्क्वायर है बराबर छोटा इंटू टोटल के, यानी ए बी का स्क्वायर बराबर हो जाएगा बी डी इंटू कितने के? तो B D into B C के। ए बी की वैल्यू हमारी कितनी है? तो ए बी की वैल्यू बारह है, बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, बी डी का मान कितना है? एक्स है, और यहाँ बी सी का मान हमारा कितना है? तो बीस है। ठीक है, अगर हम यहाँ एक सौ चौवालीस को बीस से भाग करेंगे, दो से पहले काट लो दस बार में, दो से काट लो बहत्तर बार में, और बहत्तर को दस से भाग करोगे सेवन पॉइंट टू तुम्हारा वैल्यू आ जाएगा। ये करेक्ट आंसर है। तो असल में ये राइट एंगल triangle के पाँचों प्रॉपर्टी के ऊपर होते हैं, ये आपको याद रखना होता है, नहीं तो प्रॉब्लम बहुत आते हैं। एक और सवाल हम यहाँ देखते हैं क्या कहा गया। कहा गया एक समकोण त्रिभुज में न्यून कोणों के शीर्ष से माध्यिकाओं की लंबाई सात और इतना है, त्रिभुज के कर्ण की लंबाई क्या होगी? ठीक है, मुझे लगता है एक और प्रॉपर्टी अब यहाँ बताने की ज़रूरत है। मतलब geometry में इतने सारे प्रॉपर्टी हैं ना, इतने सारे प्रॉपर्टी हैं कि मैंने यहाँ पर बस यूँ समझ लीजिए कि हर प्रॉपर्टी पर एक क्वेश्चन सेट कर दिया है, ताकि जब मैं वो क्वेश्चन पढ़ाऊँ ना तो मैं आप लोगों को एक तरीके से वो प्रॉपर्टी भी पढ़ा पाऊँ आप लोगों को। ठीक है, तो वो क्वेश्चन मुझे रिमाइंड कराता अच्छा ये प्रॉपर्टी पढ़ाना है, ये क्वेश्चन प्रॉपर्टी पढ़ाना है। अब जैसे राइट एंगल triangle में दो बहुत फेमस बातें हैं, पता है आप लोगों को, और इसका जिक्र फार्मूला बुक में है, आप जब देखेंगे तो। जैसे मान लीजिए ये आपका एबीसी करके है, ठीक है, तो एबीसी में यहाँ पर क्या हो जाता है, जैसे इसमें कहा गया right angle triangle length of two medians, ठीक है, दो केस बनते हैं, एक हमारा यहाँ पर ये हो जाता है कि ए हो गया और दूसरा हमारा हो गया मान लो सी एफ हो गया, ठीक है। यहाँ पर मैं साफ तौर पे लिख रहा हूँ वेयर, ठीक है, A E and C F are medians, where A E and C F are medians. और दूसरा यहाँ पर सेम तरीके से जो है एक और क्वेश्चन बनेगा, लेकिन वहाँ पर ये मीडियन नहीं होंगे। वहाँ पर क्या होंगे मेरे भाई, ये मीडियन नहीं होंगे, सिर्फ यहाँ पर होगा कि they are points, they are not medians but points. दोनों केस में हमारा एक ज़बरदस्त पॉइंट निकल के आएगा और वो हमारा क्या है वो समझो। पहले वाले केस में जैसे राइट एंगल triangle में, <clears throat> ठीक है, राइट एंगल triangle में जब भी ये दोनों की दोनों की माध्यिकाएं होती हैं तो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है वो ये होता है कि चार गुना हमारा मीडियन का स्क्वायर, हालाँकि आप में से बहुत को पता होगा, कमेंट बॉक्स में आंसर देना, ए ई प्लस सी एफ का स्क्वायर, ठीक है, यानी चार गुना मीडियंस के स्क्वायर बराबर हो जाएगा किसके, पाँच गुना हमारे ए सी के स्क्वायर के, यानी हाइपोटेनस के स्क्वायर के। क्लियर है ये बात यहाँ पे, ठीक है, कि चार गुना हमारा मीडियंस का स्क्वायर का सम बराबर हो जाएगा हमारे किसके, पाँच गुना हमारे हाइपोटेनस के स्क्वायर के, ठीक है। और उसके बाद अगर मान लो <clears throat> कि यहाँ पर जैसे ये जो आपके एक तरीके से हो गए, इसमें एक और पॉइंट हो जाता है, वो हो जाता है ये एफ ई। अगर एफ ई के साथ भी रिलेशन निकालोगे ना तो एफ ई के साथ भी रिलेशन आपका निकल जाएगा, ठीक है। एफ ई के साथ रिलेशन भी कैसे निकलेगा, तो इसी पॉइंट को तोड़ के निकलेगा। जैसे मानो यहाँ पर ये चार गुना है और चार गुना आपका ए का स्क्वायर और प्लस यहाँ पर सी एफ का स्क्वायर, ठीक है, बराबर हो जाएगा, जैसे मानो फाइव ए सी स्क्वायर है, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पर आप जब कैलकुलेट करोगे, हालाँकि ये कर सकते हो ए सी स्क्वायर में एक ए सी स्क्वायर को ऐसे रख लो, लेकिन नहीं, इसको मत तोड़ो, यहाँ पर वो रिलेशन मत निकालो, इनका चार गुना उसके पाँच गुने के बराबर होगा, ठीक है। इसको ऐसे रहने दो, इसमें नहीं चेंज करो, इसको रहने दो, ये फॉर्मूला एज इट इज़ ज़्यादा अच्छा है, इसमें कोई दिक्कत की बात यहाँ पर नहीं है, ठीक है। इनमें रेशियो भी आप कह सकते हैं कि इनका अपॉन इतना बराबर फाइव अपॉन फोर हो जाता है। अब दूसरे वाले पॉइंट पर आते हैं जहाँ पर दूसरा वाला पॉइंट कहा गया where A and C F are points. इसके बारे में मुझे बताइए कि ये पॉइंट्स पर आप कैसे करेंगे। ये जहाँ पर ये नॉर्मल पॉइंट होते हैं, ठीक है, जो यहाँ पर ये इस मिड पॉइंट के भी कंडीशंस को सेटिस्फाई करेगा, ये भी सोच लेना आप यहाँ पे, ठीक है। तो इस वाले पॉइंट पर आ जाओ, तो इस वाले पॉइंट पर सबसे पहले देखोगे यहाँ पर तो कहा गया है ए का स्क्वायर और उसके बाद यहाँ पर जो है वो सी एफ का स्क्वायर बराबर हो जाएगा हमारे किसके, तो बराबर हो जाएगा मेरे भाई देखो ए ई का स्क्वायर प्लस सी एफ का स्क्वायर बराबर हो जाएगा दो पॉइंट के, और वो हो जाएगा हमारा ए सी का स्क्वायर और प्लस यहाँ पर एफ ई का स्क्वायर के। ध्यान रखना है यहाँ पे, ये मेन फॉर्मूला होता है। और इसी पॉइंट में जब हमारा ई और जब हमारा एफ एक तरीके से क्या हो जाते हैं, ई और एफ हमारे मिड पॉइंट साबित हो जाते हैं। क्या साबित हो जाते हैं? मिड पॉइंट साबित हो जाते हैं। तो जैसे मानो ये सिर्फ और सिर्फ अगर पॉइंट है तो इसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर बराबर हो जाएगा इसके और प्लस यहाँ पर ये इसके वाले के स्क्वायर के। लेकिन अगर मेरे भाई यहीं पर ई और एफ हमारे मिड पॉइंट हो गए ना, तो एक तरीके से ये जो हमारा एफ ई है, ये एफ ई हमारा किसके बराबर हो जाता है? आप देखो अगर ये एफ ई जो है वो किसका आधा हो जाता है, ए सी का आधा हो जाता है, तो यहाँ ए सी बाई जब टू रख देते हो ना, तो ये फॉर्मूला तुम्हारा इसमें चल के कन्वर्ट हो जाता है। तो इसीलिए आपको यहाँ कुछ अलग तरीके से ध्यान नहीं रखना है। जब ये नॉर्मल पॉइंट्स होते हैं तो इन मीडियंस का स्क्वायर बराबर हाइपोटेनस और पीछे वाले का, और अगर ये दोनों मिड पॉइंट साबित होते हैं तो बस एफ ई को ए सी बाई टू कर दो, ए सी स्क्वायर अपॉन फोर आ जाएगा, four plus one five by four हो जाएगा, फोर यहाँ चला जाएगा और वो इसमें कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये भी हमारा ज़रूरी है। तो जैसे ये क्वेश्चन में कहा गया क्वेश्चन नंबर 19 में, इन राइट एंगल triangle, ये हमारा राइट एंगल triangle है, ठीक है। The length of the median from vertices, जैसे ये मीडियन माध्यिका की लंबाई दे रखी है सात और दूसरी की लंबाई दे रखी है चार रूट छः, ठीक है। तो ये हमारा हो गया ए बी सी, ये हो गया डी और ये हो गया ई। तो ये पहली माध्यिका की लंबाई है, ये दूसरी माध्यिका की लंबाई है। हमसे कहा गया what is the length of hypotenuse of triangle, ये हाइपोटेनस का मान हमारा कितना है। तो भाई साफ तौर पर चार गुना माध्यिकाओं का स्क्वायर, पहली वाली माध्यिका कितनी है सात, सात का स्क्वायर हो जाएगा उनचास, दूसरी वाली माध्यिका कितनी है चार रूट छः, <clears throat> इसका स्क्वायर करो, चार चौके सोलह छक छियानवे, तो यानी चार गुना माध्यिकाओं का स्क्वायर बराबर हो जाएगा पांच गुना किसके, हाइपोटेनस के स्क्वायर के, यानी एक्स के स्क्वायर के। लीजिए भाई चार इंटू यहाँ पर कितना हो जाएगा <clears throat> छियानवे और चार सौ, एक सौ पैंतालीस, ठीक है? बराबर हो जाएगा किसके? पाँच एक्स स्क्वायर के। पाँच से काटो तो पाँच का दो गुना और यहाँ पर कितना? नौ। तो यहाँ x की वैल्यू कितनी आ जाएगी? चार का रूट दो और यहाँ रूट उनतीस, two root twenty nine option number जो सी है वो हमारा करेक्ट आंसर है, ठीक है? क्लियर है ये बात यहाँ पे? तो क्वेश्चन पूछा जाता है पेपर में, क्लियर अप रखना है अपने आप को तरीके से, मतलब कि हाँ हम बना लेंगे, कोई टेंशन नहीं है भाई, ठीक है। <coughs> आ जाइए क्वेश्चन नंबर 20 पर आ जाइए। P and Q are on the side on A B and B C respectively of a triangle A B C right angle at B. कहा गया कि एक राइट एंगल triangle हमारा है और राइट एंगल triangle में क्या कहा है, बिंदु P और Q, ये हमारा हो गया A B और उसके बाद ये C। तो P and Q are on the side A B and B C, यहाँ पर ये P नाम का पॉइंट है, ये हमारा Q नाम का पॉइंट है, इसमें हमें ए क्यू का मान दे रखा है, इसने हमें पी सी का मान दे रखा है। ए क्यू का मान हमारा ग्यारह है, पी सी का मान हमारा आठ है, उसके बाद ए सी का मान हमारा तेरह है और पीछे वाले का मान हमसे पूछा है। हमने कहा बहुत आसान है भाई, टेंशन की कोई बात नहीं है। आप मुझे बताओ ग्यारह का स्क्वायर प्लस यहाँ पर आठ का स्क्वायर बराबर हो जाएगा किसके, तेरह का स्क्वायर, और पी क्यू को मान लेते हैं एक्स, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो बोलेंगे सर 121 प्लस यहाँ चौंसठ बराबर हो जाएगा 169 प्लस एक्स के स्क्वायर के, ठीक है। यहाँ पर देखिए तो बारह छः अठारह, एक सौ पिचासी और एक सौ पिचासी में से हम 169 को माइनस करेंगे, ठीक है, तो टोटल हमारी जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगा 16 बराबर एक्स स्क्वायर, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, फोर आ गई भाई। करेक्ट आंसर कितना है तो फोर है, ठीक है। करेक्ट आंसर कितना है मेरे भाई, तो फोर है, ऑप्शन नंबर जो डी है वो हमारा करेक्ट आंसर है, ठीक है। <clears throat> चलिए आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अगले सवाल पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 हम यहाँ देखते हैं, अगला सवाल हमसे क्या कहा है, ये भी ज़रूरी है। तो अगले सवाल में कहा गया है त्रिभुज एबीसी में सी का मान हमारा 90 डिग्री है। मान लीजिए हमने ये triangle बनाया है और यहाँ पर अगर हम देखें तो एंगल सी का मान हमारा कितना है, 90 डिग्री है। ये हमारा त्रिभुज एबीसी है और सी का मान हमारा 90 है। बिंदु पी और क्यू एसी और बीसी पर, ठीक है, एसी पर कौन है तो बिंदु पी है और बीसी पर कौन है तो क्यू है। तो कहा गया है कि पी और क्यू एसी और बीसी पर इस प्रकार स्थित है कि एपी पीसी, ठीक है, एपी और यहाँ पर जो है एक तरीके से पीसी, एपी और पीसी जो है वो बराबर हो जाएगा बीक्यू और क्यूसी के वन रेशियो टू के। समझिएगा मेरी बात को यहाँ पर, ठीक है, कि एपी और पीसी यानी यहाँ पर ये वन और टू के रेशियो में है, ये बराबर हो जाएगा मेरे भाई किसके, तो यहाँ पर बीक्यू के और किसी के, यानी किसके, तो वन रेशियो टू के यहाँ पर, ठीक है।
क्वेश्चन में हमसे इनका स्क्वायर पूछा गया। अब ये क्वेश्चन मैंने ये जान के और डाला ताकि आपको हम यहाँ पर point to point point to point point to point बताते रहें कि भाई देखो एक प्रॉपर्टी पढ़ ली, खुश हो गए, अब दूसरे पर आ जाओ, दूसरा पढ़ लिया, खुश हो गए, अब तीसरे पर आ जाओ। जैसे ये क्वेश्चन में यहाँ पर ऐसा है कि देखो इन दोनों का अनुपात एक और दो का है, इन दोनों का अनुपात एक और दो का है, और आपसे यहाँ पर ये देखो ए क्यू मिलाएगा, ठीक है, आपसे यहाँ पर बी पी भी मिलाएगा मेरे भाई यहाँ पे, और तब उसके बाद यहाँ ए बी के साथ स्क्वायर पूछेगा कि भाई यहाँ पर ए क्यू का स्क्वायर, ठीक है, और प्लस उसके बाद यहाँ पर बी पी का स्क्वायर, ठीक है, और प्लस उसके बाद यहाँ पर ए पी का स्क्वायर, ये बताओ। अब असल में आप लोगों के मन में क्या होगा, अच्छा यहाँ पर ए क्यू और बी पी, अब इस बार तो हमसे यही पूछ लिया, कैसे बताएं। कोई नहीं भाई, ये सिंपल राइट एंगल triangle के प्रॉपर्टी पर है, कर सकते हो, ठीक है। आप इन रेशियोज को वैल्यू मान लो, सबसे बढ़िया मैं आपको बता रहा हूँ, आपको यहाँ पर परेशान होने की ज़रूरत ही नहीं है। आप इसे वन और इसे टू मान लो, इसे वन और इसे टू मान लो, बस वैल्यू मान लो, परेशान मत होना। पहली बात ए क्यू की आवश्यकता है, ये ए क्यू की आवश्यकता है, तो ये ए क्यू हाइपोटेनस है ना, कर्ण है, कैसे निकालोगे भाई, तो परपेंडिकुलर तुम्हारा कितना है, तो परपेंडिकुलर तीन है और बेस कितना है, दो है, तो तीन का स्क्वायर हो जाएगा नौ और दो का स्क्वायर हो जाएगा चार, नौ जमा चार तेरह, यानी तुम्हारा एक तरीके से बात करें तो ये ए क्यू की जो वैल्यू आ गई, ये ए क्यू की वैल्यू कितना हो जाएगा, ए क्यू की वैल्यू मेरे भाई रूट तेरह हो जाएगा। समझ गए। इन triangle ए सी क्यू ये हाइपोटेनस है, तो हाइपोटेनस बराबर परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ, दो का स्क्वायर चार, रूट तेरह। उसके बाद हम बात करते हैं बीपी के स्क्वायर के बारे में। ये बीपी हमारा, ये बीपी, बीपी कैसे निकलेगा भाई ये बताओ पहले। तो इन triangle पी सी बी ये हाइपोटेनस है, तो हाइपोटेनस कैसे निकलेगा, तो परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस यहाँ पर किसका स्क्वायर, बेस का, यानी दो का स्क्वायर चार और तीन का स्क्वायर नौ, तो नौ जमा चार ये कितना हो जाएगा, तो ये हमारा हो जाएगा रूट तेरह। क्लियर है ये बात यहाँ पे, तो लीजिए सर बन जाएगा, <clears throat> ठीक है। उसके बाद हमें ए बी का मान पता करना है, ये पूरा का पूरा मेन हाइपोटेनस, मेन हाइपोटेनस भी कोई बहुत बड़ी बात है, बताओ यहाँ पे ये हमारा हो गया तीन और ये हमारा हो गया तीन, तीन का स्क्वायर नौ, तीन का स्क्वायर नौ, और हालांकि उतना क्यों करना यार, जब राइट एंगल triangle में ये बताओ ना, ये ए होता है, ये ए होता है, तो हाइपोटेनस रूट टू ए होता है, तो बस ये तीन है और ये भी तीन है, तो ये जो मेन हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, तो बोलोगे sir root two into three, यानी थ्री रूट टू आप कह सकते हो कि कितना है, थ्री रूट टू है। सबकी वैल्यू आ गई, रख दो यहाँ पर, आंसर आ जाना है। ए क्यू का स्क्वायर, तो ए क्यू कितना है, रूट तेरह, रूट तेरह का स्क्वायर तेरह हो जाएगा। बी पी का स्क्वायर मेरे भाई ये भी रूट तेरह है, तो इसका स्क्वायर तेरह हो जाएगा, और ए बी का स्क्वायर यानी तीन तीन नौ दूनी अट्ठारह, तो हम बात करेंगे यहाँ पर तो छब्बीस बटे अट्ठारह ये हमारा सही है। दो से काटोगे तेरह बार में, दो से काटोगे नौ बार में, तेरह बटे नौ ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट आंसर है।
आ जाइए, चलिए एक और क्वेश्चन आते हैं अब यहाँ। और triangle with length of its sides proportional to इतना, तो ये कैसा triangle होगा? प्री में ऐसा क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जा रहा है कि triangle की यहाँ बताओ यार कौन सा वाला triangle है, मतलब राइट एंगल है, कैसा है, क्या है, तो उसके बारे में भी आपको समझना है एक छोटी सी बात कि triangle जब हम फॉर्म करते हैं तो उसके पीछे की हमारी यहाँ पर एक तरीके से प्रॉपर्टीज़ क्या क्या होती हैं वो जानिए। तो जैसे मान लीजिए कि आपने यहाँ पर <coughs> तीन तरह के triangle बनाए, एक ये हमारा एक्यूट हो गया, ठीक है, उसके बाद हमारा राइट एंगल triangle हो गया, उसके बाद हमारा एक ऑब्ट्यूज एंगल triangle हो गया। यानी हम बात करते हैं तो न्यून कोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज, अधिक कोण त्रिभुज। न्यून कोण में क्या होता है, तो न्यून कोण में थीटा का मान लेस देन नब्बे होता है, ठीक है। यहाँ पर थीटा का मान नब्बे के बराबर होता है, ये वाला थीटा जिसे हम बोलते हैं, मतलब एक कह लो कि एक कोई भी थीटा हो गया, जैसे मानो ये हो गया थीटा नब्बे, और यहाँ जो हो गया ना ये नहीं, अधिक कोण त्रिभुज तो हमारा ये हो गया यार, ठीक है। यहाँ पर ये जो थीटा हो जाता है ये नब्बे से बड़ा हो जाता है। समझ गए मेरी बातों को यहाँ पे, ठीक है। तो मैंने तीन तरह के triangle बनाए हैं, इन तीनों तरह के triangle में अपनी अपनी सबके पास भुजाएँ होंगी। जैसे मानो ये ए होगा, बी होगा, सी होगा, यहाँ ये ए होगा, बी होगा और ये सी होगा, यहाँ ये ए होगा, बी होगा और सी होगा। और मैं मान रहा हूँ यहाँ C be the biggest side, ये भी बहुत मतलब ज़रूरी है कि इन तीनों में सबसे बड़ा कौन है, तो इन तीनों में सबसे बड़ा जो है वो हमारा सी है, यानी बिगेस्ट है यहाँ पर। हर जगह पर ये क्या है, तो हर जगह पर सी जो है वो बिगेस्ट साइड है। बिगेस्ट साइड के साथ ही रिलेशन बता पाओगे, स्मॉलेस्ट के साथ कौन रिलेशन बताता है, कोई भी नहीं, ठीक है। तो अगर हम यहाँ छोटी सी बात करते हैं तो हम यहाँ क्या बोलेंगे, हम यहाँ पर ये बात बोलेंगे, भाई समझिए बात तो ऐसी है यहाँ पे, ठीक है, कि अगर हम देख रहे हैं ये सबसे बिगेस्ट साइड है, तो हमने यहाँ क्या कहा, हमने यहाँ कहा कि अगर ये एक्यूट एंगल triangle है तो एक्यूट एंगल triangle है तो बाकी दोनों भुजाओं का स्क्वायर जो होगा वो क्या होगा, छोटा होगा सबसे बड़ी वाली भुजा के स्क्वायर के, सॉरी ये दोनों क्या हो जाएँगे, बड़े हो जाएँगे मेरे भाई किसके, सी के स्क्वायर के। यानी एक्यूट में क्या होता है, ये दोनों भारी पड़ जाते हैं किसके ऊपर, सी के ऊपर। फिर सी थोड़ा सा अपने आप को और ताकतवर बना के लेके आता है और अपने आप को थोड़ा और बड़ा करता है। तो जब ये बड़ा करता है तो उसके बाद यहाँ पर क्या हो जाता है, A square plus B square बराबर हो जाता है सी स्क्वायर के। मैं कारण बताता हूँ, आप ऐसे समझो, देखो एंगल यहाँ जो होता है ना, ये हमारा यहाँ ये थीटा होता है, आप ऐसे समझो। तो थीटा जैसे जैसे बड़ा होते जाएगा ना, सामने वाली साइड बड़ी होती जाएगी। जैसे ये थीटा था, पहले मात्र इतना था, फिर ये यहाँ पर आया तो इसने अपने आप को इतना किया, फिर ये आया तो अपने आप को और बड़ा किया। यानी जैसे जैसे थीटा बढ़ता चला गया, यहाँ सी की वैल्यू बढ़ती चली गई और सी की वैल्यू बढ़ती चली गई तो उसका औकात बढ़ता चला गया। यानी पहले यहाँ पर सी का स्क्वायर इनसे छोटा होता था, अब सी का स्क्वायर इनके बराबर है, और यहाँ पर क्या हो जाएगा तो सी का स्क्वायर जो है A square plus B square जो है, ठीक है, यहाँ सी का स्क्वायर जो है इनसे बड़ा हो जाएगा। तो पहले ये छोटा था, फिर बराबर, और ये बड़ा हो चुका है। ये तीनों तरह के triangle को परिभाषित करता है। समझ गए यहाँ पे?
तो अगर पता करना है कि कोई triangle अगर एक्यूट है तो उसके सबसे बड़े वाले का स्क्वायर देखो और बाकी दोनों का स्क्वायर का सम देखो। अगर बड़ा वाला स्क्वायर छोटा आ गया तो एक्यूट है, बराबर आ गया तो राइट है, और बड़ा वाला का स्क्वायर अगर बड़ा आ गया बाकी दोनों के स्क्वायर के सम के, तो वो हमारा कैसा हो जाएगा, ऑब्ट्यूज हो जाएगा। ये पहचान होती है। तो जैसे यहाँ पर मुझे पता ही नहीं कोई ऐसा triangle है, क्या triangle है, मैंने देखा सात चौबीस पच्चीस है, तो यहाँ पर सात चौबीस पच्चीस है तो भाई एक तरफ सात का स्क्वायर करेंगे और उसको चौबीस के स्क्वायर के साथ जोड़ेंगे, और एक तरफ सबसे बड़ा वाला कौन है, तीस है, उसका स्क्वायर देखेंगे। अब इनके में देखते हैं इक्वल का रिलेशन आता है, लेस देन का आता है, ग्रेटर देन का आता है, कैसा आता है। अगर ये बड़ा हो गया तो ऑब्ट्यूज है यानी अधिक कोण है, ये बराबर हो गया तो राइट है, और अगर ये छोटा निकल गया तो एक्यूट है। सात का स्क्वायर और चौबीस का स्क्वायर, सात चौबीस पच्चीस का स्क्वायर याद कर लो, ट्रिपलेट होता है। सात का स्क्वायर चौबीस का स्क्वायर मेरे भाई पच्चीस के स्क्वायर के बराबर होते हैं, और ये हमारा तीस का स्क्वायर। आप खुद बताओ दोनों में बड़ा कौन है, ये बड़ा है, यानी triangle कौन सा होगा, तो triangle हमारा ऑब्ट्यूज होगा, ऑप्शन नंबर ए आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बाईस के बाद चलते हैं तेईस नंबर सवाल, बढ़िया सवाल है, उसे भी देखते हैं क्या कहा गया है। कहा गया है the side of equilateral triangle ABC is three root seven, P is a point on side BC such that BP और पीसी का रेशियो वन और टू का है, हमसे एबी का मान पूछा गया। ठीक है, दोबारा से the side of equilateral triangle ABC, मान लो यहाँ पर ये क्या है, तो ये हमारा एबीसी हो गया। ठीक है, <coughs> और एबीसी की वैल्यू हमारी तीन रूट सात हो गई। कहा है P is a point on BC, P नाम का पॉइंट हमारा बीसी पर है, और बीपी और पीसी का जो रेशियो है हमारा वन और टू का है, तो हमसे एपी का मान बताइए। बढ़िया सवाल है, वेरी गुड क्वेश्चन। ठीक है, और ये हमारा किसमें कहा गया है, तो ये हमारा साठ डिग्री है, ये भी हमारा कितना है, साठ डिग्री है। वेरी गुड क्वेश्चन। ठीक है, ये हमारा इक्विलेटरल triangle है, तो ये हमारा कितना हो जाएगा, थ्री रूट सेवन हो जाएगा। समझिएगा इस बात को, ये भी वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री रूट सेवन हो जाएगी, और ये भी वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री रूट सेवन। यानी कहने का मतलब एक हमारे पास समबाहु त्रिभुज है जिसकी प्रत्येक भुजाएँ तीन रूट सात, तीन रूट सात, तीन रूट सात है। ठीक है, फिर उसके बाद ये बिंदु इसे एक और दो के अनुपात में बांटती हैं। ठीक है, ये कोण हमारा साठ है, हमसे एपी का मान पूछा है। आप में से बहुतों को लग रहा होगा कि एपी इसकी हाइट है तो root three by two A कर देते हैं, लेकिन हाइट नहीं है, क्योंकि अगर ये हाइट होता तो इससे बराबर में बांटता, लेकिन ये हाइट नहीं है। तो यहाँ पर क्या है, आज के बाद जीवन में कभी भी इस बात को ध्यान रखना, एक हमारा होता है कॉस थीटा का प्रयोग, और वो कहाँ पर होता है, geometry में होता है। और हम क्यों करते हैं कॉस थीटा का प्रयोग, कभी भी हमारा दो भुजा और एक एंगल दे देना और तीसरी वाली भुजा निकालना होता है तो कॉस थीटा का प्रयोग होता है। ठीक है, मुझे आज भी एक बच्चे की बात याद है कि सर फेज नाइन का वो पेपर दे के निकला था सेंटर के बाहर, और फ़ोन करके कहा था, और कहा सर मेरा पहला क्वेश्चन ही यहीं आया था कि दो साइड और एक एंगल तीसरा पता करना है, और मुझे याद था मैं मनाली जा रहा था, बस में था मैं, तब उसने फ़ोन किया था। ठीक है,
तब कहा था कि सर आपने पढ़ाया था और कहा भी था कि जब भी दो साइड और एक एंगल दे दे और तीसरा वाला पता करना हो क्या लगाते हैं कॉस थीटा, और मैंने कॉस थीटा लगाया और आंसर मेरा आ गया यहाँ पे। तो मतलब कुछ चीज़ें मुझे भी फिक्स ही हो जाती हैं, याद सी हो जाती हैं, चलो बच्चे ने उसने ऐसा कहा था। तो कॉस थीटा का मतलब क्या हो गया, देखो जैसे मानो ये दोनों भुजा दी है और इसके बीच का एंगल दिया है, ठीक है, और तीसरा वाला वैल्यू पूछा है, तो कैसे निकालेंगे? तो तीसरा वाला वैल्यू जैसे मानो यहाँ पूछा गया, मानो x का मान पूछा गया, तो x का मान कैसे निकालेंगे ध्यान रखो। तो कॉस थीटा बराबर इस थीटा से तुम्हारी जो दोनों साइडें जुड़ी हैं उनके स्क्वायर का सम, यानी A square plus B square, ठीक है। उसके बाद माइनस कर दो जो नहीं जुड़ा है, इसके सामने जो नहीं है वो क्या कर दो, माइनस कर दो, और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा भाई, two into A into B, यानी जिन्हें आपने मल्टीप्लाई किया। सबसे बढ़िया मेरे भाई, सबसे सटीक, सबसे शानदार। इसके साथ जो जुड़ा हुआ है उनके स्क्वायर का यहाँ क्या कर दीजिए, सम कर दीजिए, जो इसके अपोजिट में उसके स्क्वायर को यहाँ घटा दीजिए आप यहाँ पे, और डिवाइड कर दीजिए टू इंटू जिन्हें आपने जोड़ा है उनको। ये हमारा कॉस थीटा होता है। सेम तरीके से ये कहानी है। इस कहानी में अगर हम बात करें यहाँ पर तो हमारे पास एक इक्विलेटरल triangle है, उसका एंगल एक हमारे पास 60 है, ठीक है। ये वन और टू के रेशियो में बटा है, यानी ऐसे कह लो थ्री रूट सेवन को हमने यहाँ बांटा, तो थ्री रूट सेवन को हमने तीन टुकड़ों में बांटा, तो ये वन रूट सेवन है और ये टू रूट सेवन है। सीधा सही हिसाब किताब है, इसे हटा दो। अब एक तरीके से आप मुझसे चाह रहे हो कि मैं एपी का मान बताऊं, तो देखो दो हमारे पास साइड हो गई और एक बीच का एंगल हो गया, तो एपी का मान आ जाएगा। बोलो आएगा कि नहीं आएगा बताओ। <clears throat> तो हमने यहाँ पर कहा कि देखिए एपी का फायदा, एपी का यहाँ पर वैल्यू निकालना है, कैसे निकालेंगे? तो मैंने कहा यार कॉस थीटा यानी कितना हो जाएगा, तो कॉस 60 डिग्री बराबर हो जाएगा किसके, तो कॉस 60 डिग्री बराबर हो जाएगा मेरे भाई यहाँ पर इसका स्क्वायर तीन रूट सात का, तीन तीन नौ सौ तो कितना होगा तिरसठ, प्लस यहाँ पर इसका स्क्वायर यानी one root seven, one root seven का स्क्वायर सेवन, माइनस यहाँ पर एपी का स्क्वायर यानी कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर, या ऐसे कह लो एपी का स्क्वायर डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, तो डिवाइडेड बाई दो इंटू ये हमारा कितना है तो थ्री रूट सेवन है और ये हमारा कितना है तो रूट सेवन है, ठीक है। उसके बाद एक बात अगर हम करें तो कॉस सिक्सटी के मान कितनी होती है भाई, तो कॉस सिक्सटी के मान तुम्हारी वन बाई टू हो जाती है, ठीक है। मैं यहाँ साफ लिख रहा हूँ कॉस सिक्सटी और कॉस सिक्सटी की वैल्यू फिर मैं यहाँ वन बाई टू लिख रहा हूँ ताकि दिक्कत ना आए। ये हमारा टू से हमारा ये खत्म हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए तो रूट सेवन रूट सेवन सात, सात इंटू तीन इक्कीस, इक्कीस इंटू एक हमारा इक्कीस हो जाएगा, तिरसठ और सात हमारा सत्तर हो जाएगा, बराबर हो जाएगा किसके, एपी के स्क्वायर के। एपी के स्क्वायर को अगर आप इधर लेकर आ जाओगे तो ये हमारा हो जाएगा कितना, 49 हो जाएगा भाई, यानी यहाँ से एपी का मान कितना आ जाएगा, तो एपी का मान 49 का रूट यानी 7 आ जाएगा। करेक्ट आंसर कौन सा है, ऑप्शन नंबर डी है भाई। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला सवाल हम यहाँ देखते हैं, एक और प्यारा सा क्वेश्चन। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है एक बार कमेंट बॉक्स में बताओ। geometry इन triangle एबीसी अगर हम यहाँ देखते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर triangle एबीसी में क्या है?
चलिए, इन triangle ABC, AB जो हो गया वो हमारा क्या हो गया, AC के बराबर हो गया। डी नाम का पॉइंट है और वो डी नाम का पॉइंट कहाँ पर है, तो BC पर है। हमसे BD का मान पाँच दिया गया है, AB का मान हमारा बारह है और अगर ये बारह है तो ये भी हमारा कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। AD का मान भी भाई दिया गया है और AD का मान तुम्हारा कितना है, आठ है और यहाँ CD का मान पूछा है। यहाँ पर भी आप जो है कॉस थीटा का बहुत ही जबरदस्त प्रयोग कर सकते हैं मेरे भाई। आप समझिए, पहली बात ये त्रिभुज कहा गया, ये बारह है तो ये भी कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। ये पांच दिया गया, ये आठ दिया गया और यहाँ पूछा गया है, ठीक है। आप छोटी सी बात को समझिएगा, इस छोटी सी बात को यहाँ पे थोड़ा सा तरीके से, कि आपने कहा कि सर ये दोनों भुजाएं हमारी बराबर है, अगर ये दोनों भुजा बराबर है तो क्या ये दोनों कोण हमारे बराबर होंगे, बोलिए होंगे या नहीं होंगे? तो बोलोगे हाँ सर। तो जब ये दोनों कोण बराबर होंगे तो यानी जो इसका कॉस थीटा आएगा वही तो कॉस थीटा आएगा, तो बोलोगे हाँ सर। तो एक काम करो, इसको एक्स मान लो, इसका कॉस थीटा लगाओगे भाई तो इसमें कॉस थीटा जब लगाओगे तो इसके कॉस थीटा में क्या होगा, ये थीटा जिनके साथ जुड़ा है उनका स्क्वायर, यानी बोलोगे सर बारह का स्क्वायर प्लस यहाँ पर किसका स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, माइनस हो जाएगा किसके, तो माइनस हमारा एडी का स्क्वायर यानी कितने का, आठ का स्क्वायर डिवाइडेड बाई भाई दो इंटू बारह इंटू पाँच, ठीक है। और उसी तरीके से यहाँ पर इस वाले triangle में कॉस थीटा लगाओगे, कौन से वाले में, ए डी और सी में, तो इसका कॉस थीटा लगाओगे तो क्या हो जाएगा, बारह का स्क्वायर प्लस यहाँ कितना हो जाएगा, एक्स का स्क्वायर और माइनस हो जाएगा किसके, तुम्हारे आठ के स्क्वायर के, और डिवाइडेड हो जाएगा मेरे भाई किसके, तो दो इंटू बारह इंटू एक्स के, ठीक है। क्लियर है ये बात। चलिए, ये कॉस थीटा इसके बराबर, वही कॉस थीटा इसके बराबर, तो इसीलिए मैंने इन दोनों का आपस में भी बराबर कर दिया है, ठीक है। अब आपके पास क्या होता है, जैसे दो इंटू बारह से आपका दो इंटू बारह खत्म, ठीक है। आपके पास यहाँ ऑप्शंस बचते हैं। ऑप्शन यहाँ ये बचता है कि एक तो यहाँ पर आप ऑप्शन उठाओ और ऑप्शन उठा के रखकर सॉल्व कर लो, ठीक है। ये तो, तो तेरह का स्क्वायर जाएगा, याद है, और तेरह के स्क्वायर में से तुम्हें आठ के स्क्वायर को माइनस करना है, तो पहले तेरह आठ घटा दो पाँच, और तेरह आठ इक्कीस हो जाएगा, पाँच गुना एक सौ पाँच हो जाएगा, यानी ऊपर वाले को सॉल्व करेंगे सीधा हमारा एक सौ पाँच आ जाएगा, और बट्टे में नीचे कितना है तो पाँच है, बराबर हो जाएगा भाई। बारह का स्क्वायर प्लस आठ, बारह का स्क्वायर तुम्हारा कितना हो गया वन फोर्टी फोर, और आठ का स्क्वायर कितना हो गया चौंसठ, तो कुल मिलाकर जो है यहाँ पर अस्सी, कितना आ जाएगा अस्सी, और प्लस यहाँ पर हो जाएगा एक्स का स्क्वायर डिवाइडेड बाई कितना मेरे भाई, तो एक्स के, ठीक है। आप यहाँ पाँच से काटेंगे कितनी बार में, सोलह बार में, सीधा का सीधा क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा x into सोलह यानी सोलह एक्स, तो क्या लिखोगे x का स्क्वायर, ठीक है, x को यहाँ ले गए तो सोलह एक्स बना, वो उधर ले जाओगे तो माइनस में यानी माइनस सोलह एक्स और प्लस कितना हो जाएगा अस्सी बराबर हो जाएगा हमारे जीरो के। समझ गए ना यहाँ पे, ये एक्स इंटू सोलह माइनस ये हो गया।
संख्या जिनको गुना करने पे 80 आए और जोड़ने पे 16, दिमाग दौड़ाओ, 20 और 4, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन को भी सॉल्व करने के तरीके बताता हूँ कि कैसे सॉल्व करते हैं। यानी यहाँ पर अगर बात करें, नहीं मैंने बस ये कहा कि यार इसका कॉस थीटा इसका कॉस थीटा बराबर होगा, इसका कॉस थीटा कैसे निकाला तो इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर माइनस स्क्वायर अपॉन इतना। यहाँ पर मैंने इसका कॉस थीटा कैसे निकाला, 12 का स्क्वायर एक्स का स्क्वायर माइनस इतना अपॉन इतना, जो कॉमन था मैंने यहाँ पर उसे काट दिया है। 12 का स्क्वायर और 5 का स्क्वायर कितना हो जाता है, तो 12 का स्क्वायर 5 का स्क्वायर 13 का स्क्वायर, 13 के स्क्वायर में से मुझे 8 का स्क्वायर घटाना था, A square minus B square यानी ए माइनस बी हो जाएगा और ए प्लस बी हो जाएगा, यानी इक्कीस इंटू पाँच एक सौ पाँच, बट्टे में कितना पाँच था, बारह के स्क्वायर में से इसका स्क्वायर घटाया तो अस्सी आ गया और प्लस एक्स का स्क्वायर अपॉन इतना हो गया। फिर मैंने कहा पाँच ने इसको कितनी बार में काटा है, ठीक है, तो एक मिनट यहाँ रुक जाइए, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, पाँच ने इसको इक्कीस बार में काटा है, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग करेक्ट करते हैं, यहाँ पर ऊपर हमारा आ जाएगा 105 और बट्टे में यहाँ नीचे कितना था पाँच, पाँच इसे काटेगा 21 बार में भाई। तो हम यहाँ लिखेंगे जो लिखेंगे वो लिखेंगे एक्स स्क्वायर, ठीक है, 21 one into x twenty one x और वो उधर चला जाएगा, इक्कीस एक्स हो जाएगा और प्लस हमारा कितना हो जाएगा 80 बराबर जीरो के। हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने का एक तरीका बताते हैं। दो ऐसी संख्या जिन्हें गुना करने पे 80 आए और जोड़ने पर 21 यानी 16 और 5, ठीक है, 16 और 5 हमारी वो संख्या होगी। तो पहले आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन में क्या करना होता है, पहले वो संख्या लिखना होता है, यानी माइनस सोलह और माइनस पाँच, इन दो लोगों को गुना कर दो तो तुम्हारा कितना आ जाएगा 80। तो पहले वो दो संख्याओं को लिख देना, उसके बाद उन दो संख्याओं को एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट के साथ डिवाइड कर देना। एक्स स्क्वायर के पास कोई भी कोफिशिएंट है नहीं है तो ऐसे ही रहने दो, और फिर लास्ट में क्या करना, इनके साइन को बदल देना, यानी या तो एक्स का मान 16 होगा नहीं तो एक्स का मान 5 होगा। ऑप्शन में तुम्हें कौन सा दिख रहा है, 16 दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी आंसर है। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला सवाल हम यहाँ देखते हैं, अगला सवाल हमसे क्या कहा गया है, इन triangle एल एम एन, ठीक है, एक हमारे पास यहाँ क्या है, तो एक हमारे पास triangle हो गया, कौन सा, एल एम और उसके बाद यहाँ पर एन। एल एम का मान हमारा कितना है, तो एल एम का मान हमारा पाँच रूट दो है। एल एन का मान हमारा कितना है, तो तेरह है, ठीक है, और एंगल एल एम एन ये वैल्यू हमारी कितनी है, तो 135 है, और हमसे यहाँ पूछा है एम एन की लंबाई कितनी होगी। वही बात वापस से एक वही क्वेश्चन, दो साइड और एक एंगल, क्या करोगे भाई, कॉस थीटा। क्या करोगे यार, कॉस थीटा, सीधी सी बात है यार। क्या करोगे यहाँ पर कॉस थीटा, तो यहाँ पर क्या मानोगे, इसे x मान लेना, x मान लेना तो क्या करोगे, तो बोलोगे सर देखिए यहाँ पर कॉस 135, ठीक है, बराबर होता है हमारे किसके, तो कॉस 135 बराबर होगा इसका स्क्वायर, यानी पाँच इंटू पाँच पच्चीस इंटू दो पचास हो जाएगा, प्लस हमारा यहाँ किसका स्क्वायर, तो x का स्क्वायर माइनस हो जाएगा इसका स्क्वायर, यानी तेरह का स्क्वायर one sixty nine divided by दो इंटू यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो फाइव रूट टू और इंटू यहाँ कितना हो जाएगा, तो x हो जाएगा भाई।
अब सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ यह है कॉस 135 का मान कितना होता है। तो अगर आप यहाँ देखेंगे तो कॉस 135 के लिए आपको पता ही होगा कि ये कॉस 90 प्लस थीटा है, तो बोलेंगे sir cos 90 plus theta. Cos 90 plus theta की बात करेंगे तो कॉस 90 प्लस थीटा कितना हो जाएगा, सेकंड क्वाड्रेंट में हमारा कॉस नेगेटिव होता है, साइन पॉजिटिव रहता है, माइनस साइन 45 यानी minus one by root two, ठीक है। तो हमने यहाँ कहा कॉस 135 और ये हमारा बराबर हो गया किसके, minus one by root two के। ये रूट टू से हमारा रूट टू खत्म हो जाएगा। अगर हम देखेंगे पाँच इंटू दो दस एक्स और दस एक्स को यहाँ ले जाओगे माइनस में तो माइनस टेन एक्स, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो नौ हो गया, छः पाँच एक, एक सौ उन्नीस minus one hundred nineteen plus यहाँ कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ठीक है। अगर हम यहाँ देखते हैं तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा एक्स स्क्वायर, फिर ये हमारा उधर चला जाएगा प्लस टेन एक्स और ये हो जाएगा माइनस एक सौ उन्नीस बराबर हो जाएगा किसके, जीरो के। 119 को अगर आप देखो तो ये हमारा 119 किससे कट रहा है, 119 का कोई फैक्टर है यहाँ पे, 119 का कोई फैक्टर है यहाँ पे। सात से अगर हम देखते हैं तो देखो ये सात से कटेगा ना, सात इंटू एक तुम्हारा आ गया और सात, सत्रह और सात, सत्रह और सात मेरे भाई, सत्रह का सात गुना एक सौ उन्नीस और यहाँ पर इतना, यानी पता है हमें कैसी संख्या लेनी पड़ेगी, हमें दो ऐसी संख्या लेनी पड़ेगी जिन्हें जोड़ने पर इतना आए और एक तरीके से मल्टीप्लाई करने पे इतना। तो बोलोगे सर सत्रह ले लीजिए और उसके बाद आप यहाँ पर जो है सत्रह ले लीजिए और माइनस सात ले लीजिए, सत्रह में से सात घटा दीजिएगा तो दस आ जाएगा, सत्रह को माइनस सात से गुना करिएगा इतना आ जाएगा, हो गया। उसके बाद इन दोनों संख्याओं को एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट के साथ भाग करिए, कुछ है ही नहीं तो मत भाग करो। और फिर लास्ट में स्टेप नंबर थ्री क्या करिए, इनके साइन को बदल दीजिए, प्लस वाले को माइनस कर दीजिए, माइनस वाले को प्लस कर दीजिए, यानी वैल्यू माइनस सत्रह हो सकती है, सात हो सकती है, कभी भी वैल्यू नेगेटिव हो सकती है नहीं, यानी कौन सी वैल्यू होगी पॉजिटिव। तो यहाँ आंसर कितना आ जाएगा सेवन, ऑप्शन नंबर ए आंसर है भाई। क्वेश्चन नंबर 26 की बात करते हैं, क्या कहा है, in triangle ABC the bisector of angle BAC meets, देखो ये बढ़िया तरीके से, कोई टेंशन की बात नहीं है, बनाओ यहाँ पे। क्या कहा गया, ये triangle आपका क्या है, ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, ठीक है। कि त्रिभुज एबीसी में कोण बीएसी का समद्विभाजक कोण बीएसी, यानी इसका यहाँ पर जो समद्विभाजक है, एक तरीके से जो बाइसेक्टर है, ठीक है, बीएसी का समद्विभाजक बीसी से बिंदु डी पर इस प्रकार मिलता है, ठीक है, बीसी से बिंदु डी पर इस प्रकार मिलता है कि यहाँ डीसी का जो मान है वो बीडी का दोगुना हो जाता है। अगर हम बात करें तो ये जो डीसी का मान है हमारा, ये बीडी का दोगुना हो जाता है, यहाँ कहा गया सीधा सीधा, यानी अगर हम बात करें यहाँ पर तो डीसी अपॉन बीडी अगर हम वहां से उठा के लेके आए तो टू अपॉन वन का रेशियो है, ठीक है, कि डीसी हमारा दो है तो बीडी हमारा कितना है, एक है, सीधी सी बात है। ऐसे भी कह लो सर बीडी को एक मानोगे डीसी दो हो जाएगा। तो क्या कहा गया, एक triangle एबीसी में the bisector of BAC, ठीक है, meets BC at point D such that इतना इतना, एसी और एबी का अंतर पांच का है तो हमारा एबी का लेंथ कितना होगा, ठीक है यार, कोई टेंशन नहीं, इसको हम देखते हैं।
बात की बात है यहाँ पर कि असल में ये किस पॉइंट पर डिपेंड करता है, क्या करता है वो समझिए पहले, ये ज़रूरी है आपको ये बात समझना। असल में आप लोग यहाँ बाइसेक्टर की प्रॉपर्टी पढ़ते हो तो एक एंगल बाइसेक्टर थ्योरम होता है। हम क्या कहते हैं यहाँ पे, एंगल बाइसेक्टर थ्योरम, कोण समद्विभाजक विधि, ठीक है। तो एंगल बाइसेक्टर थ्योरम हमें क्या सिखाता है वो समझो, ठीक है। एंगल बाइसेक्टर थ्योरम बच्चे हमें ये कहता है कि जैसे मानिए ये हमारा ए हो गया, ये बी हो गया और ये सी हो गया, तो ये हमारा एबीसी जो है ना, अगर मानो यहाँ से हम एक एंगल बाइसेक्टर डाल रहे हैं, क्या कर रहे हैं, एक एंगल बाइसेक्टर डाल रहे हैं डी नाम के पॉइंट पे, समझिएगा इस बात को। तो ये जो हमारा एंगल बाइसेक्टर जब हम यहाँ से डालेंगे ये डी नाम का पॉइंट होगा। तो यहाँ पर अगर ये ए और बी के पार्ट में बटा हुआ है, किस पार्ट में है, अगर ये ए और बी के पार्ट में हमारा है ना, तो मेरे भाई ये भी जो रेशियो हो जाएगा, ये भी ए <coughs> ये भी हमारा कितना हो जाएगा, ए और बी के पार्ट में है तो ये भी हमारा ए और बी के ही पार्ट में हो जाएगा। यानी जिस अनुपात में ये दोनों भुजाएँ होंगी उसी अनुपात में हमारी ये भी दोनों भुजाएँ होने वाली हैं। क्लियर है। अगर ये तीन और चार के अनुपात में है तो ये भी हमारा तीन और चार के अनुपात में होगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है। बहुत प्यारी प्रॉपर्टी होती है। हालाँकि इसके अंदर जब इंसेंटर हम आपको पढ़ाएँगे तो इंसेंटर जब यहाँ आई आएगा ना, तो ए आई अपॉन I D का भी बहुत फेमस क्वेश्चन पूछा जाता है, वो हम यहाँ नहीं, वो इंसेंटर में पढ़ाएँगे तब क्लियर कराएँगे। फिलहाल अभी आपको इतना जानना है कि एंगल बाइसेक्टर यानी जब भी कोई रेखा कोण को बांटती है तो जिस अनुपात में ये दोनों भुजाएँ होती हैं उस अनुपात में यहाँ नीचे वाला भी हमारा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसे लिखा भी जाता है कि ए बी अपॉन कितना हो गया, ए सी बराबर हो जाएगा किसके, तो B D upon D C के। भाई ये क्लियर मैसेज है, क्लियर यहाँ पर रेशियो है। तो आ जाओ जरा सवाल को यहाँ देखते हैं। क्वेश्चन को अगर हम देखेंगे यहाँ पर तो इन triangle एबीसी में, ठीक है, <clears throat> जो हमारा यहाँ एक तरीके से डीसी, ये देखो ये किस रेशियो में है, वन और टू में। अगर ये वन और टू में है मेरे भाई और ये हमारा एंगल है, तो अगर ये एक और दो के अनुपात में है तो ये भी हमारा किस अनुपात में होंगे, एक और दो के अनुपात में। आप बताइए मुझे, अगर ये हमारा वन और टू के रेशियो में, यानी if it is x and it is two x, तो ये भी हमारा कितना हो जाएगा। आप ऐसे मान लो कि सर, ऐसे मैं ऐसे कह ले रहा हूँ, जैसे मानो ये वन और दो के अनुपात में, तो ये भी हमारा एक और दो के अनुपात में होगा। क्वेश्चन में हमसे कहा गया है कि ए सी, ए सी का मतलब कितना, टू एक्स में से आप ए बी को घटा दो, ए बी को घटा दो तो कितना हो जाएगा पाँच के, टू एक्स में से एक्स घटा दो तो एक्स की वैल्यू हमारी कितनी आ गई पाँच, और अगर x की वैल्यू पाँच आ गई, इसका भी मान पता चल गया, इसका भी मान पता चल गया। किसका मान आपसे पूछा गया था तो बताइए, आपसे जो मान पूछा गया था ए बी का, ए बी का मान यानी कितना पूछा गया पाँच में। तो एंगल बाइसेक्टर जो थ्योरम होता है वो यहाँ पर क्या होता है कि जिस अनुपात में यहाँ ये दोनों है उसी अनुपात में मेरे भाई ये भी दोनों हो जाएँगे। ये वन और टू में है तो ये भी वन और टू में हो जाएगा, जिसमें एक एक्स है और दूसरा कितना है टू एक्स है। इन दोनों का डिफरेंस बराबर हो गया पाँच के एक्स की वैल्यू पाँच है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सेम सत्ताईस नंबर सवाल देखते हैं। इन triangle एबीसी, त्रिभुज एबीसी में यहाँ पर
ठीक है, ये हमारा त्रिभुज एबीसी हो गया, ठीक है, और एबीसी में कोण ए का जो समद्विभाजक है वो बीसी को बिंदु डी पर प्रतिच्छेदित करता है। एबी का मान हमारा कितना है, तो एबी का मान हमारा 12 है, एसी का मान हमारा कितना है तो 15 है, बीसी का टोटल मान जो है वो हमारा कितना है तो 18 है, और हमसे यहाँ बीडी का लंबाई पूछा है। फिर वही बात कर दी ना, मजे वाली बात बताओ, हैं अभी हमने सिखाया आपको, और क्या सिखाया बताना जरा कि भाई ये हमारा बाइसेक्टर है, और बाइसेक्टर है तो जिस अनुपात में ये दोनों होंगे वही अनुपात में ये भी दोनों होगा। यानी अगर काटोगे तीन से इसे चार बार में और तीन से काटोगे पांच बार में, तो ये अगर चार और पांच के अनुपात में है तो ये भी चार और पांच के अनुपात में होंगे। नौ का मान कितना हो जाएगा अठारह, और अगर नौ का मान अठारह हो जाएगा, एक का मान कितना होगा दो। आप ऐसे समझो, नौ का मान कितना हो गया अठारह, एक का मान कितना हो गया दो, तो चार का मान यहाँ पर आठ सेंटीमीटर और पांच का मान यहाँ दस सेंटीमीटर, जिसका मान पूछा गया बता दो। तो यहाँ पर बीडी का मान कितना हो जाएगा, बीडी का मान आठ है। आ जाइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखते हैं, ट्वेंटी एट में क्या कहा गया सवाल में। पॉइंट डी और एफ जो है वो हमारे ए बी बी सी और ए सी पर इस प्रकार हैं। देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है, त्रिभुज ए बी सी की भुजाएं ए बी बी सी और ए सी पर बिंदु डी ई और एफ इस प्रकार स्थित हैं कि ए ई बी एफ और सी डी क्रमशः ए बी सी के समद्विभाजक करती हैं। यदि ए बी का मान बी सी का मान ए सी का मान दे रखा है तो बी की लंबाई ज्ञात करें। यानी यहाँ पर हमें आवश्यकता है एक बड़े triangle की, ठीक है। तो यहाँ हमने बना लिया, लीजिए। तो point D N F R A B N C, देखो यहाँ पर ये हमारा त्रिभुज का नाम हमने क्या दे दिया, ए बी सी दे दिया भाई, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या कहा है, तो डी ई और एफ, डी हमारा यहाँ ए बी के ऊपर है, ई जो है वो हमारा बी सी के ऊपर है, एफ जो है वो हमारा किसके ऊपर है, ए सी के ऊपर है, ठीक है। तो D E and F are on the point on A B B C and A C such that यहाँ पर जो हमारा ए है ये भी हमारा बाइसेक्टर है, जो हमारा बी एफ है ये भी बाइसेक्टर है, और जो हमारा सी एफ है ये भी बाइसेक्टर है। ये सारे के सारे हमारे क्या हैं, तो एंगल बाइसेक्टर हैं, कोण समद्विभाजक हैं। फिर उसके बाद क्या कहा, ए बी का मान हमारा छः है भाई, ये पूरा का पूरा वैल्यू हमारा कितना है तो छः है। उसके बाद हमसे बी सी का पूरा का पूरा मान कितना दे रखा है, सात दे रखा है, और हमसे ए सी का मान कितना दे रखा है तो यहाँ आठ दे रखा है। क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा है, तो क्वेश्चन में हमसे बीई का मान पूछा गया है, बीई का मान यहाँ पे, ये बीई का मान पूछा गया है। ये फालतू का है ना, इतना घुमाने की कोशिश की गई है, बट असल में सवाल में इतनी आवश्यकता ही नहीं थी, जस्ट इर्रेलेवेंट यार, मतलब इतनी ज्यादा डेटा था नहीं, ये प्रीवियस ईयर का था। मतलब मैं यहाँ पर यार ये एफ की कोई आवश्यकता नहीं है आपको, यहाँ पर इस लाइन की भी कोई आवश्यकता नहीं है आपको, इस डेटा की भी कोई आवश्यकता नहीं है, इस डेटा की भी, सिर्फ आपको इस बाइसेक्टर से एक बाइसेक्टर से मतलब है।
बाकी कौन किसका बाइसेक्टर है उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है, किसके में क्या रिलेशन है कोई फर्क नहीं पड़ता है, सारे फर्जी डेटा थे। आप ये बताओ, बस यहाँ पर ये ध्यान रखो ना, आपको किसका मान पूछा गया था, बी का मान पूछा गया था ना, बता देंगे यार जैसे पीछे वाला बताया था। बताना जरा ये दोनों किस अनुपात में है, तो बोलोगे सर ये छह और आठ है, रेशियो बताओ किस रेशियो में है, बस ये बताओ रेशियो। तो बोलोगे सर दो से काटा तीन बार में, दो से काटा चार बार में, ये हमारा तीन और चार के रेशियो में है, तो ये हमारे कितने हो जाएंगे, ये भी तीन और चार के रेशियो में हो जाएंगे। सात का मान सात सेंटीमीटर, तीन का मान तीन सेंटीमीटर, आंसर है ऑप्शन नंबर बी। बाकी सब फर्जी डेटा थे, उसकी हमें कोई यूटिलाइजेशन नहीं करना था। अब यहां से हम थोड़ा शुरुआत करते हैं सेंटर्स ऑफ triangle के बारे में, ठीक है। triangle के कुछ प्रॉपर्टीज के बारे में जितने क्वेश्चंस हो पाए वो हम लोग ने किए। अब यहां से हमें जानना है सेंटर्स ऑफ triangle. triangle के कितने सेंटर्स होते हैं वो समझिए जरा, ठीक है। तो कुल मिला के triangle के आपके चार सेंटर्स हैं। तो सबसे पहला यहाँ देखते हैं हमारा क्या हो गया, इन सेंटर। फिर दूसरा पॉइंट यहाँ पर क्या हो गया, तो दूसरा पॉइंट हमारा हो गया ऑर्थो सेंटर, हिंदी भी सबके हम बोल देंगे, ठीक है। फिर तीसरा पॉइंट यहाँ पर क्या हो गया, सरकम सेंटर हो गया। और चौथा पॉइंट यहाँ क्या हो गया, तो सेंट्रोइड हो गया, ठीक है। हिंदी में अगर इससे बात करें तो ये हमारा अंतः केंद्र हो गया, ठीक है। ये हमारा एक तरीका सरकम ये इन सेंटर हो गया हमारा, सरकम सेंटर हो गया, ऑर्थो सेंटर हो गया और ये सेंट्रोइड हो गया हमारा, जिसे इसे हम कहते हैं अंतः केंद्र, ठीक है। फिर उसके बाद ये हमारा हो जाएगा सरकम सेंटर, यानी ये हमारा बाह्य केंद्र हो जाएगा, ये हमारा सेंट्रोइड माध्यिका हो जाएगी। चारों के अपने अपने फॉर्मेशंस के नियम हैं, चारों के ऊपर तगड़े सवाल बनते हैं। पहले थोड़ा सा आसान लेवल से शुरू करेंगे, फिर हाई लेवल तक जाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं किसके बारे में, इन सेंटर के बारे में, ठीक है। इन सेंटर हमारा क्या होता है और कैसे इसके ऊपर क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो जैसे आप लोगों ने एंगल बाइसेक्टर के बारे में पढ़ा पढ़ा ना, एंगल बाइसेक्टर का मतलब क्या होता है, कोण समद्विभाजक होता है ना। तो जब भी कोई भी आप त्रिभुज बनाते हैं और इसमें जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर आपने देखा कि ये हमारा ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, जब इसके एंगल के बाइसेक्टर को आप मिलाओ, इसके एंगल के बाइसेक्टर को मिलाओ और इसके एंगल के बाइसेक्टर को मिलाओ, और जहां पर जिस बिंदु पर ये तीनों के तीनों मिलते हैं ना, जैसे एंगल ए का बाइसेक्टर ये था, एंगल बी का बाइसेक्टर ये था, एंगल सी का बाइसेक्टर ये था, तो जिस पॉइंट पर ये तीनों मिलेंगे उसे हम क्या कहते हैं, उस पॉइंट को हम इन सेंटर कहते हैं। उस पॉइंट को हम क्या कहते हैं दोस्तों, उस पॉइंट को हम इन सेंटर यानी अंतः केंद्र कहते हैं। और यहाँ पर जैसे मान लीजिए कि अगर मुझे बी आई सी का मान निकालना है, सपोज करो बी आई सी, तो अगर मुझे यहाँ पर बी आई सी का मान यहाँ निकालना है, अगर मुझे ये वाला एंगल निकालना है, तो ये वाला एंगल निकालने के लिए 90 में इसके पीछे वाले एंगल के आधे को जोड़ दो, यानी 90 plus angle A by two कर दो, यहाँ पे बात खत्म भाई।
ठीक है कि 90 में इसका पीछे, इसके पीछे कौन है? एंगल ए है ना, तो एंगल ए के आधे को जोड़ दीजिए, बात खत्म। उसी तरीके से अगर हम यहाँ ये वाला एंगल निकालना चाहते हैं तो 90 में इसके पीछे कौन है? बी है, तो 90 में बी के आधे को जोड़ दीजिए। अगर इधर वाला निकालेंगे तो इसके पीछे यानी सी को जोड़ दीजिए। इतनी बातें तो लगभग आपको पता ही होंगी। तो सबसे पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतीस देखिए जरा क्या कहा गया। तो क्वेश्चन नंबर उनतीस में हमारा यहाँ कहा गया ए बी सी नाम का एक हमारा त्रिभुज है, ठीक है। एंगल ए का मान हमारा कितना दे रखा है? तो एंगल ए का मान हमारा अठासी दे रखा है। हमसे कहा गया कि आई नाम का जो बंदा है वो इसका इंसेंटर है। ये जो आई है ये क्या है? हमारा इंसेंटर है, ठीक है। तो एंगल बी आई सी का मान बताइए। तो अभी मैंने कहा एंगल बी आई सी का जो मान होगा वो हमारा कितना होगा? तो 90 प्लस इसका आधा, तो 88 का आधा कितना हो जाएगा? 44, यानी कुल मिलाकर 134 हमारा करेक्ट आंसर है। कौन सा ऑप्शन है? तो ऑप्शन नंबर बी है। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 30 हमारा देखिएगा क्या है। सेम तरीके से यहाँ पर इन इक्विलेटरल triangle एबीसी, कैसा त्रिभुज है? इक्विलेटरल triangle है एबीसी का। तो ये हमारा हो गया ए, बी और सी, ठीक है। समबाहु त्रिभुज एबीसी में डी और ई क्रमशः एबी और एसी पर, डी जो है वो हमारा एबी पर है और ई जो है वो हमारा एसी पर इस प्रकार से स्थित है, ठीक है, कि एडी और सी जो है हमारा यहाँ पर, ये जो एडी हो गया और ये जो हमारा सी हो गया, ये दोनों के दोनों बराबर हैं। This AD and C is equal, ठीक है। फिर हमसे कहा गया बीई और सीडी, ठीक है। अगर हम बात करें यहाँ पर तो ये हमारा बी हो गया और ये हमारा क्या हो गया? सीडी हो गया, ठीक है। बिंदु एफ पर प्रतिच्छेदित करते हैं, किस पॉइंट पर ये दोनों के दोनों काटते हैं भाई? तो एफ नाम के पॉइंट पर ये दोनों के दोनों काटते हैं। सी एफ बी का माप बताओ यहाँ पे, C F B, C F और बी, यानी ये वाला एंगल हमें बताना है कि ये वाला एंगल हमारा कितना है। अब सबसे बड़ी बात, in equilateral triangle ABC D and E are point on the side A B और ए सी के ऊपर, ठीक है, इसका आधा इसके आधे के बराबर है। अब सबसे पहली बात, ये असल में आपको बहकाने की बात थी, इतनी सारी बातें। जैसे मानो मैं कहता हूं यार ये हमारा इक्विलेटरल triangle है और इक्विलेटरल triangle में हमसे कहा गया ये वाला पार्ट जो है ना आपके इस वाले पार्ट के बराबर होगा, ठीक है। अगर ये पार्ट हमारा इस पार्ट के बराबर होगा तो ये वाला पार्ट हमारा ऑटोमेटिक इस वाले पार्ट के बराबर हो जाएगा। यानी कहने का मतलब अगर हम देखते हैं यहाँ पर सी के सामने, तो सी के सामने का जो हमारा इन दोनों का रेशियो आने वाला है वही हमारा रेशियो इन दोनों के ऊपर भी आने वाला है मेरे भाई। जैसे मानो मैं अगर बात कर रहा हूँ, सपोज करो कि ये वन और थ्री के रेशियो में, एक एग्जांपल मैं कह रहा हूँ, तो ये भी हमारा वन और थ्री के ही रेशियो में आएगा। तो अगर ये वन और थ्री के रेशियो में है तो ये साइड भी हमारे क्या हो जाएंगे, उसी रेशियो में हो जाएंगे। हालांकि ऐसी संभावना नहीं होगी, मैं आपको बताता हूँ कैसे, ठीक है। आप मुझे एक बात बताओ, सबसे पहली बात यहाँ पर कि आपने यहाँ पर क्या सीखा, आपने यहाँ पर कहा कि सर देखो छोटी सी बात है कि ये हमारा इक्विलेटरल triangle है, इक्विलेटरल triangle है तो ये पूरा का पूरा साइड ये पूरे के पूरे साइड के बराबर है।
ये दोनों के दोनों साइड हमारे बराबर हैं, दोनों साइड बराबर है, एक टुकड़ा दूसरे के तो दूसरा टुकड़ा दूसरे के, और ये भी बीसी भी जो है ना, ये हमारे सारे बराबर हैं। सारे एंगल की अगर हम बात करेंगे यहाँ पर तो सारे के सारे हमारे 60 डिग्री होंगे। इस क्वेश्चन में थोड़ा सा जो एक पॉइंट मिसिंग है जो मुझे लगा डेटा में, वो ये लगा कि थोड़ा सा स्पेसिफिकेशन इन्हें और देना चाहिए था। सिर्फ इतना देकर ये नहीं छोड़ सकते हैं कि डी नाम का एक पॉइंट है, ई नाम का एक पॉइंट है, तो ये दोनों बराबर हों, ठीक है। अगर इस क्वेश्चन को थोड़ा सा और करेक्ट करें यहाँ पर, तो इन्हें बकायदा या तो ये कहना चाहिए कि सी डी हमारा मीडियन है और डी हमारा मीडियन है, और अगर उस बात पे नहीं कहा इन्होंने तो बहुत एक लंबा प्रूफ लग जाएगा ये साबित करने में कि ये डी मध्य बिंदु है और यहाँ पर ई मध्य बिंदु है, ठीक है। ये बहुत लंबा समय हमारा लेकर जाने वाला है, बहुत लंबा टाइम यहाँ पे, ठीक है। है तो इन सेंटर का ही क्वेश्चन यहाँ पे बहुत लंबा टाइम आपका लेकर जाएगा, क्योंकि ये वाला पार्ट इस वाले पार्ट के बराबर, ये पार्ट हमारा इस पार्ट के बराबर, आगे चल के दस ड्रामे होंगे तो जाके साबित होगा डी मिड पॉइंट है और ई मिड पॉइंट है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में एक तो ये रॉन्ग है, लेकिन अगर हम बात करते हैं थोड़ा इसका सही लैंग्वेज अगर हम सही करते हैं तो यहाँ पर क्या बन जाता है, यहाँ पर हमेशा बन जाता है कि ये जो हमारा इन सेंटर हो गया ना, ये हमारा जैसे मानो अगर कह देता कि डी हमारा एक तरीके से मिड पॉइंट है, ई हमारा मिड पॉइंट है, तो ये एंगल हमारा कितना होता है, साठ होता है। तो यहाँ पर ये वाला एंगल कितना हो जाता है, तो बोलते सर नब्बे प्लस साठ का आधा यानी तीस कितना हो जाएगा, एक सौ बीस करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर ए है, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतीस देखते हैं, इकतीस में क्या कहा है। Side A B and A C of a triangle A B C are produce to D N E, मतलब हमारे पास एक triangle है ऐसा ए बी सी नाम का, ठीक है, और यहाँ पर क्या कहा गया है, ये देखो एक्स सेंटर का क्वेश्चन होगा पक्का, जिस तरीके से लग रहा है, देखते हैं। तो त्रिभुज एबीसी की भुजाएँ ए बी और ए सी को क्रमशः डी और ई तक बढ़ाया गया है, ए बी को डी तक बढ़ाया गया है, ए सी को ई तक बढ़ाया गया है, ठीक है, यहाँ पे। उसके बाद हमसे क्या कहा गया है, सी बी डी, यहाँ पर सी बी डी यानी ये वाला एंगल हो गया हमारा, और यहाँ बी सी ई यानी ये वाला एंगल हो गया हमारा, मतलब ये इसका बाइसेक्टर है और ये हमारा इसका बाइसेक्टर है। इन दोनों को बिंदु P पर मिलाते हैं। एंगल A का मान हमें 78 दिया गया है, तो हमसे यहाँ पूछेगा पता है किसका मान, P का मान यहाँ कितना होगा, ठीक है। <clears throat> तो सबसे बढ़िया अगर हम छोटी सी बात यहाँ बताएँ तो आपको दो बातें सीखनी है। एक हमारा होता है इन सेंटर और दूसरा हमारा होता है एक्स सेंटर। इनका मतलब जो जीवन में है और एक्स का मतलब जो छोड़ के चला गया मेरे भाई, ठीक है। तो जैसे होता क्या है बच्चों, आप ऐसे समझो यहाँ पर कि ये आपका triangle हो गया, ठीक है। इस त्रिभुज के इसके अंदर वाला बाइसेक्टर और इसका अंदर वाला बाइसेक्टर, कहने का मतलब यहाँ पर क्या है, इस एंगल का बाइसेक्टर और इस एंगल का बाइसेक्टर,
ये जहाँ पर मिलेंगे उसको हम क्या कहेंगे, इन सेंटर कहेंगे। ये हमारा triangle एबीसी है तो कि जहाँ एंगल बी का बाइसेक्टर और जहाँ एंगल सी का, ठीक है, जहाँ ये दोनों के दोनों मिलेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, इन सेंटर हो जाएगा। अब उसके बाद यहाँ पर क्या होता है कि जैसे ये एंगल बी है तो ये इसका एक बाहर वाला भी कोण है, उसी तरीके से ये एंगल सी है तो एक इसका बाहर वाला भी कोण है, तो बाहर वाले का बाइसेक्टर और बाहर वाले का बाइसेक्टर मिलता है, उसे हम एक्स सेंटर कहते हैं, मानो एक्स नाम का। तो यहाँ क्या हो जाता है, तो सबसे पहले देखो अगर ए जो है, अगर ये तुम्हारा थीटा है तो सबसे पहली बात ये जो एंगल होगा वो होगा 90 प्लस थीटा बाई टू, और ये वाला जो एंगल होगा ये मेरे भाई हो जाएगा 90 माइनस थीटा बाई टू। और इसीलिए ऐसा भी होता है कि इन सेंटर और एक्स सेंटर को जोड़ने पे 180 डिग्री का हमारा क्या बनता है, कोण बनता है भाई। तो उसी तरीके से जैसे मानो हमसे कहा गया triangle एबीसी था, ये बी को हम इधर खींच दिए, सी को इधर खींच दिए, इसके बाहर वाले कोण का बाइसेक्टर यहाँ बना दिए, बाहर वाले कोण का बाइसेक्टर यहाँ बना दिए, ये मान बताओ तो क्या बोलोगे, एंगल बीपीसी का जो मान आएगा ना वो बराबर होगा 90 माइनस इसका आधा, 78 का आधा कितना हो जाएगा 39, यानी कुल मिलाकर कितना हो जाएगा 51 करेक्ट आंसर है। Option number A is the correct answer. आ जाओ चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक और बढ़िया सवाल, ये बताओ यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 32 क्या कहा गया, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। The in radius and circum radius of a right angle triangle is 3 and 12.5, the area of triangle is. किसी भी त्रिभुज का इन रेडियस और सरकम रेडियस देके आपसे क्षेत्रफल पूछा जा सकता है। अब सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं ये इन रेडियस और सरकम रेडियस होते क्या हैं और हम निकालते कैसे हैं। और पहली बात तो राइट एंगल triangle में हम इसे कैसे कैलकुलेट करते हैं, मतलब इक्विलेटरल triangle का अलग होता है और बाकी ट्रायंगल्स का अलग, लेकिन हम एक तरीके से अगर बात करें तो राइट एंगल triangle में हम इन रेडियस और सरकम रेडियस क्या निकालते हैं। तो जैसे मानिए राइट एंगल triangle हो गया आपका, ठीक है, इन रेडियस क्या हो जाता है समझो यहाँ पे, जैसे मानो अंदर इसके देखो ये राइट एंगल triangle है तो इसके में दो circle बैठ सकता है, एक इसके अंदर जो फिट किया जा सकता है और एक circle वो जो इसके बाहर फिट किया जा सकता है, समझना, एक इसके अंदर जो फिट किया जा सकता है, जो इसके पेट के अंदर फिट किया जा सकता है, ये देखो, ये देखो, तो दो प्रकार के circle यहाँ फिट हो गए। अंदर जो circle फिट होगा उसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं इन रेडियस, और बाहर जो circle फिट होता है ना इसे हम क्या कहेंगे, तो इसे हम कहेंगे भाई सरकम रेडियस। यहाँ पे हरा वाला क्या हो जाएगा सरकम रेडियस, और जो पिंक वाला है वो गुलाबी वाला है वो क्या हो जाएगा, इन रेडियस हो जाएगा। अब इन दोनों में क्वेश्चन कैसे आता है, ठीक है, ये इन circle हो गया और बाहर वाला सरकम circle हो गया, तो इस circle की जो रेडियस होगी उसे कहेंगे इन रेडियस, और ये जो बड़ा वाला circle है, बड़ा वाला circle का सेंटर यहाँ होता है और ये उसकी रेडियस होती है, तो इसकी जो रेडियस होती है इसे हम सरकम रेडियस कहते हैं। अब इन दोनों को निकालने का तरीका क्या होता है, तो जैसे मानो अगर हम इन रेडियस के बारे में बात करें और स्पेशली अगर हम राइट एंगल triangle के बारे में बात कर रहे हैं तो हमें बस इतना ध्यान रखना है मेरे भाई, आर एस बराबर कितना हो जाएगा टी के, यानी कहने का मतलब यहाँ पर कि इन रेडियस जो होता है डायरेक्ट तरीके से आप याद कर सकते हो एरिया बटे में सेमी पेरीमीटर के। एक तो मेरे भाई ये तरीका हो गया, ये किसी भी triangle में लागू होता है, इन रेडियस बराबर एरिया बटे में सेमी पेरीमीटर के, ठीक है। और दूसरा अगर थोड़ा सा इसको स्पेसिफाई करके लेके आएँगे तो राइट एंगल triangle में ये भी कह सकते हैं कि इन रेडियस बराबर perpendicular plus base minus hypotenuse upon two मेरे भाई, ये भी एक सीधा सीधा हम कह सकते हैं कि सर अगर किसी भी राइट एंगल triangle का इन रेडियस निकालना है तो परपेंडिकुलर बेस को जोड़ के हाइपोटेनस को घटा के आधा कर दीजिए, ठीक है। और दूसरा जो हो जाता है वो हमारा क्या होता है, वो होता है हमारा सरकम रेडियस भाई। सरकम रेडियस का मतलब क्या हो जाता है यहाँ पर, <clears throat> परित्रिज्या, परिकेंद्र, ठीक है। इन रेडियस का मतलब स्मॉल are, सरकम रेडियस का मतलब यहाँ पर जो है कैपिटल आर। कैपिटल आर की सीधी की सीधी वैल्यू जो होती है ना वो हाइपोटेनस का आधा हो जाता है यहाँ पे राइट एंगल triangle में। आप देखो ये पूरा का पूरा हाइपोटेनस है और ये जो हो जाएगा ना ये वाली वैल्यू, ये हमारा क्या हो जाएगा, तो ये हमारा यहाँ पर जो है ये हमारा सरकम रेडियस हो जाएगा, ठीक है। तो अगर हम इस सवाल में देखते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 32 में, तो क्वेश्चन नंबर 32 में इन रेडियस भी दिया है, सरकम रेडियस भी दिया है और राइट एंगल triangle का एरिया पूछा जा रहा है। तीन बार ये सवाल अब तक पेपर में आ चुका है। तो अगर हम बात करते हैं तो इन रेडियस की वैल्यू हमारी क्या होती है, perpendicular plus base minus hypotenuse upon two होता है। और अगर हम सरकम रेडियस की बात करते हैं तो उसकी वैल्यू सीधा हाइपोटेनस अपॉन टू होता है मेरे भाई। इन रेडियस की वैल्यू हमारी कितनी दी गई है दोस्तों, तो इन रेडियस की वैल्यू हमारी तीन दी गई है। तो बोलोगे सर यहाँ तीन बराबर P plus B minus H upon कितना हो जाएगा टू के, ठीक है। और यहाँ देखोगे तो तुम्हारा जो है सरकम रेडियस कितना दिया गया, सरकम रेडियस साढ़े बारह, साढ़े बारह बराबर हो जाएगा एच अपॉन टू के। तो यहाँ से हाइपोटेनस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, साढ़े बारह का दो गुना यानी पच्चीस हो जाएगा। तो हाइपोटेनस तुम्हारा कितना आ जाएगा, पच्चीस आ जाएगा। हाइपोटेनस कितना आ जाएगा, पच्चीस आ जाएगा। अब यहाँ देखो दो इंटू तीन तुम्हारा छः, ठीक है, बराबर परपेंडिकुलर प्लस बेस माइनस कितना हो जाएगा पच्चीस के। अगर मैं यहाँ पर इस पच्चीस को इधर लेके आ जाऊँ तो परपेंडिकुलर प्लस बेस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इकतीस, ठीक है। तो यहाँ से दो बातें सीखने को मिली। पहली, यहाँ सरकम रेडियस दिया गया था तो हाइपोटेनस निकाल लिया, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर हाइपोटेनस रख दिया तो परपेंडिकुलर प्लस बेस आ गया। अब अपने मन में एक ऐसा तुम राइट एंगल triangle इमेजिन करो जरा, जिसका हाइपोटेनस 25 हो और यहाँ पर इसके परपेंडिकुलर और बेस को जोड़ने पे तुम्हारा कितना आ जाए, इकतीस आ जाए। क्या कोई ट्रिपलेट याद आ रहा है? तो बोलोगे हाँ सर। तो वो ट्रिपलेट कौन सा है, सात चौबीस और इकतीस का ट्रिपलेट है। कितने का है, सात चौबीस और <clears throat> सॉरी सात चौबीस पच्चीस का, सात चौबीस इकतीस नहीं, सात चौबीस पच्चीस, कि भाई ये सात हो सकता है, ये चौबीस हो सकता है, ठीक है, ताकि सात और चौबीस को जोड़ेंगे तो इकतीस आएगा और सात चौबीस पच्चीस का हमारा ट्रिपलेट बनता है। तो यहाँ से हम एरिया निकाल पाएँगे सीधा सीधा साफ तौर पे। एरिया हमारा कितना हो जाएगा, हाफ इंटू बेस हमारा कितना है? सात है और यहाँ हमारा ये कितना है? चौबीस है। दो से काटेंगे बारह बार में, बारह सते कितना हो जाएगा? बारह सते चौरासी। करेक्ट आंसर है option number D for Devsena.
अब एक तो ये तरीका हो गया, ठीक है, यहाँ से हमने पूरा का पूरा आपको अच्छे वे में क्लियर भी कर दिया। दूसरा एक और भी तरीका है, ठीक है, दूसरा एक और भी तरीका है आपका एरिया निकालने का, और वो बताइए क्या है। सीधा एक शॉर्ट में याद कर सकते हो मेरे भाई फॉर्मूला यहाँ पर, और वो फॉर्मूला हमारे पास क्या है मैं आपको बता रहा हूँ। R square plus two R R, मैंने सीधा कहा है R square plus two R R. ये एरिया निकालने का सबसे शॉर्ट तरीका होता है। देखो सरकम, देखो छोटा इन रेडियस कितना है तीन, तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा नौ प्लस दो इंटू, ठीक है, साढ़े बारह इंटू कितना हो जाएगा तीन यहाँ पे, तो ये नौ हो जाएगा। साढ़े बारह का दो गुना पच्चीस, पच्चीस इंटू तीन पिछहत्तर, और पचहत्तर और नौ कितना हो जाएगा चौरासी। एक आपका ये भी तरीका है जिससे आप शॉर्ट में कर सकते हैं, ठीक है। तो R square plus two R R, ये आप सीधा का सीधा याद रखोगे, बहुत बेनिफिट होगा। आ जाओ चलो नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तैंतीस के बारे में। क्वेश्चन नंबर तैंतीस हमसे क्या कहा है, इन triangle एबीसी, एबी का मान है, एसी का मान है, बीसी का मान है, मीडियन का मान पूछा। अब देखो मीडियन निकालने का फॉर्मूला, ठीक है, मीडियन हम कैसे निकालेंगे भाई, मीडियन का फॉर्मूला क्या होता है और मीडियन आता कैसे है। असल में एक अपोलोनियस थ्योरम आपको पढ़ना है, और अपोलोनियस थ्योरम से जो है अपोलोनियस थ्योरम, और वहां से आपका जो है ये आएगा, लेकिन आपको उतना वो जानने की आवश्यकता नहीं है, मैं सीधा मीडियन निकालना बता रहा हूँ। जैसे मानो सबसे पहले मीडियन होता क्या है, मुझे लगता है इतना तो पढ़कर आए होगे। ये जैसे मानो triangle एबीसी हो गया आपका। अब triangle एबीसी में यहाँ से एक लाइन आपने डाला एडी नाम का, जिसने इसको आधे आधे में बांट दिया, तो उसे हम क्या कहेंगे, मीडियन कहेंगे कि एडी जो है इसने इसको आधे आधे में बांट दिया, ये हमारा एडी मीडियन हो गया। तो ये मेरे भाई एडी की वैल्यू तुम निकालोगे कैसे, पहले ये बताओ यहाँ पे। तो एडी की वैल्यू निकालने के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, तो हम बोलेंगे सर एडी की वैल्यू निकालना है तो पहले यहाँ लगा दीजिए हाफ, उसके बाद रूट अंडर, ठीक है। ये एडी वाला लाइन तुम्हारा किससे कनेक्टेड है, तो ये एडी वाला लाइन जो है ए से कनेक्टेड है, यानी ए का मतलब ए बी और ए का मतलब ए सी, ठीक है। तो ये जो एडी है ये हमारा एडी किससे कनेक्टेड है, ए बी हो गया और ए सी हो गया। तो अगर हम बात करेंगे यहाँ पर तो दोगुना हमारा हो जाएगा किसके, ए बी का स्क्वायर प्लस हमारा हो जाएगा दोगुना किसके, ए सी के स्क्वायर के, और माइनस करेंगे जिससे ये कनेक्टेड नहीं है, तो किससे कनेक्टेड नहीं है भाई, तो बीसी से नहीं है, तो यहाँ बीसी के स्क्वायर से। ये आपका मीडियन का फॉर्मूला हो जाता है। जैसे मानो एडी निकालना है तो दोगुना एबी का स्क्वायर, फिर हमारा दोगुना एसी का स्क्वायर माइनस हो जाएगा किसके, बीसी के स्क्वायर के, ठीक है। अब जैसे मानो इस triangle में आ गए आप, एबीसी में आ जाओ, यहाँ पे त्रिभुज एबीसी में आ गए, तो त्रिभुज एबीसी में अगर आप देखोगे यहाँ तो क्या हो जाएगा, तो एबीसी में कहा गया एबी का मान हमारा कितना है, तो एबी का मान हमारा छः है, एसी का मान हमारा कितना है, तो एसी का मान हमारा आठ है, बीसी का मान हमारा कितना है, नौ है। हमसे यहाँ एडी का मान पता किया गया है, तो हमसे यहाँ एडी का मान पता किया गया तो हमें यहाँ क्या होगा, ठीक है। अब समझना है यहाँ पे एडी की वैल्यू अगर पता करनी है तो सबसे पहले हाफ, उसके बाद क्या हो जाएगा रूट अंडर दो इंटू, ठीक है, किसका स्क्वायर, तो छः का स्क्वायर यानी छत्तीस, फिर उसके बाद दो इंटू
यहाँ पर आठ का स्क्वायर कितना हो जाएगा? चौंसठ माइनस यहाँ पर नौ का स्क्वायर कितना हो जाएगा? इक्यासी मेरे भाई। क्लियर है ये बात यहाँ पे? ठीक है, तो क्या बोलोगे? हाफ इंटू ये एडी जिससे कनेक्टर था तो इसके स्क्वायर का दो गुना, इसके स्क्वायर का दो गुना और इसके स्क्वायर का मात्र एक गुना, तो बराबर हाफ इंटू, ठीक है, ये हो जाएगा छत्तीस का दो गुना बहत्तर, चौंसठ का दो गुना एक सौ अट्ठाईस, ठीक है, तो ये हो जाएगा 200 और 200 में से इक्यासी चला गया तो कितना हो जाएगा 119, यानी 119 बटे रूट दो करेक्ट आंसर है। कौन सा ऑप्शन है? तो ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही उत्तर है भाई। अब आ जाओ 33 के बाद नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 34, माध्यिका निकालने का फॉर्मूला क्या कहा गया है। The circumcenter of a equilateral triangle is at a distance of 3.2 from the base of a triangle. What is the length of each altitude? Chotu question मगर मोटू क्वेश्चन। कहा गया एक समबाहु त्रिभुज का परिकेंद्र, मतलब the circumcentre of a equilateral triangle. ये हमारा एक इक्विलेटरल triangle है, ठीक है, ये हमारा क्या है? तो इक्विलेटरल triangle है। अब इक्विलेटरल triangle के पहले ही तो सरकम सेंटर और इन सेंटर के बारे में और इनके इन रेडियस के बारे में भी जान लेते हैं, क्या है क्या नहीं है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ समझना इन रेडियस के बारे में कि इन रेडियस हमारा क्या होता है, ठीक है, और उसके बाद अलग अलग triangle में उसका रोल क्या हो जाता है, और दूसरा हमारा सरकम रेडियस क्या हो जाता है, ठीक है। जैसे दुनिया में कोई भी triangle आप बना लीजिए, उसके अंदर बने circle का रेडियस, दुनिया में कोई भी triangle बना लीजिए उसके अंदर बने circle का रेडियस को हम क्या कहते हैं? इन रेडियस कहते हैं। और उसका इन इन रेडियस निकालने का सबसे एक ही फॉर्मूला होता है, और वो मेरे भाई ये होता है एरिया अपॉन सेमी पेरीमीटर। क्या हो जाता है? एरिया अपॉन मेरे भाई सेमी पेरीमीटर। ये सीधा सीधा आसान हिसाब किताब है भाई, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा? इन रेडियस हो जाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं सरकम रेडियस के बारे में। तो दुनिया के किसी भी triangle के बाहर अगर हम कोई circle बना ले तो उसे हम क्या कहेंगे? तो उसे हम यहाँ सरकम रेडियस कहेंगे। और सरकम रेडियस की वैल्यू क्या हो जाती है? तो वो हमारा हो जाता है A B C upon four del. Four del का मतलब मेरे भाई हो जाता है एरिया। समझ गए यहाँ पर ए बी सी अपॉन क्या हो जाता है? फोर डेल हो जाता है, यानी एरिया हो जाता है। अब दो अलग अलग तरह के triangle होते हैं, एक हमारा हो जाता है भाई इक्विलेटरल। तो इक्विलेटरल में यहाँ पर किसकी का क्या मान्यता होती है वो समझना। इक्विलेटरल का मतलब समबाहु त्रिभुज। तो समबाहु त्रिभुज में अंतः त्रिज्या जो होती है वो हमारा क्या हो जाता है? Side upon two root three. क्या हो जाता है? Side upon two root three. और जो सरकम रेडियस हो जाता है वो मेरे भाई क्या हो जाता है? तो वो हमारा हो जाता है साइड अपॉन रूट थ्री यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद इक्विलेटरल के बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो इक्विलेटरल के बाद यहाँ पर हमारा नेक्स्ट पॉइंट जो आ जाएगा वो हमारा आ जाएगा right angle triangle. Right angle triangle के बारे में बात करें
तो राइट एंगल triangle का जो इन रेडियस होगा perpendicular plus base minus hypotenuse upon कितना हो जाएगा? दो के। और यहाँ पर इसका जो हाइपोटेनस होगा एक तरीके से हो जाएगा बाई हाइपोटेनस का आधा। <clears throat> ठीक है? तो राइट एंगल triangle में in radius P plus B minus H upon two और राइट एंगल triangle में स्पेशल सरकम रेडियस हाइपोटेनस का क्या हो जाता है? आधा हो जाता है। ठीक है? अब जैसे मानो यहाँ सीधा का सीधा हम यहाँ क्वेश्चन पर आते हैं तो हमसे यहाँ क्या कहा गया? हमसे यहाँ कहा गया the circumcentre of equilateral triangle is at a distance of इतना from the base of a triangle अच्छा एक और चीज, अब जैसे मानो हम आ जाते हैं यहाँ पर एक तरीके से तो इक्विलेटरल triangle के बारे में, तो इक्विलेटरल triangle के बारे में थोड़ा सा पॉइंट यहाँ पर और जान लेते हैं। इक्विलेटरल triangle में हम जो है इन रेडियस और सरकम रेडियस के बारे में क्या क्या बातें कर सकते हैं। तो जैसे ये आपका एक इक्विलेटरल triangle है एबीसी नाम का, ठीक है। इस इक्विलेटरल triangle में एक छोटू circle अंदर बनता है, बड़ा वाला circle बाहर बनता है, ठीक है। ये जो लाइन होती है इस लाइन को हम एक तरीके से इसका मीडियन मान लो, एडी हमारा मीडियन है, ठीक है। जहां पर सारी की सारी माध्यिकाएं मिलती हैं उसे हम सेंट्रोइड कहते हैं। और इक्विलेटरल triangle में जो सेंट्रोइड होता है वहीं सेंटर होता है, वहीं सरकम सेंटर होता है, वहीं सब कुछ होता है मेरे भाई, यानी सारे के सारे सेंटर एक ही पॉइंट पर होते हैं। तो अगर हम यहाँ बात करते हैं तो जैसे मानो ये मेरा इन सेंटर है कह लो, सेंट्रोइड है कह लो, तो ये हमेशा इस तरीके से होता है कि ये दो और एक के अनुपात में होता है, क्योंकि आपको पता है सेंट्रोइड मीडियन को दो और एक के अनुपात में भाग करता है। तो ऊपर वाला जो होता है मेरे भाई उसे हम क्या कहते हैं, तो उसे हम सरकम रेडियस कहते हैं, और नीचे वाला जो होता है उसे हम क्या कहते हैं, इन रेडियस कहते हैं। इस बात को ध्यान रखना। इक्विलेटरल triangle में मीडियन को जब आप तोड़ते हो ना, तो मीडियन को जब आप तोड़ते हो तो देखो ये ऐसा बन जाता है कि यहाँ पर ये ये इन रेडियस हो गया और ये ऐसा बन जाता है जहां पर ये वाला क्या हो गया, सरकम रेडियस हो गया। क्लियर है? तो इसलिए नीचे वाला पार्ट इन रेडियस और ऊपर वाला पार्ट क्या हो जाता है, सरकम रेडियस हो जाता है। ठीक है। अब जैसे मानो यहाँ इस क्वेश्चन में कहा गया कि सबसे पहले आपके पास एक इक्विलेटरल triangle है, तो हमने कहा हाँ जी है, मान लीजिए ये हमारा इक्विलेटरल triangle हो गया ए बी और सी नाम का। फिर उसके मैं कहा the circumcentre of equilateral triangle is at a distance of 3.2। जैसे मानो ये हमारा है सेंटर, यही सरकम सेंटर है, यही ऑर्थो सेंटर है, यही सेंटर है, तो कहा गया ये जो सरकम सेंटर है, the circumcentre of equilateral triangle is at a distance of 3.2 from the base of triangle. हमसे कहा गया what is the length of each of it altitude, इस पूरे एल्टीट्यूड का मान यहाँ कितना है। तो ये भी कोई क्वेश्चन है, बताओ भाई। ये तुम्हारा 3.2 है, ये कितना होगा, तो हमेशा ध्यान रखना इसका दो गुना, वन और टू के रेशियो में कहा था ना, कहा था कि नहीं कहा था बताओ। तो तीन दशमलव दो का दो गुना कितना हो जाएगा, छह दशमलव चार। तो यहाँ पर अगर हम एल्टीट्यूड की बात यहाँ करते हैं तो एल्टीट्यूड की वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी, दोनों को जोड़ दीजिए, 9.6 आ जाएगा हमारा करेक्ट आंसर है। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर डी हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 35 में कहा गया त्रिभुज एबीसी में डी और ई क्रमशः भुजा बीसी और ईसी के मध्य बिंदु हैं। एडी और बी समकोण जी पर प्रतिच्छेद करते हैं। एडी का मान 18 है, बी का मान 12 है, तो डीसी की लंबाई कितनी होगी? सिंपल सा क्वेश्चन हमारे यहाँ पर कि in triangle A B C D and E are mid point of B C and A C. आ जाइए, तो अपने तरफ से कोई भी हमने triangle बना लिया, लीजिए ये हमारा triangle एबीसी हो गया। तो एबीसी में डी और ई जो है वो मिड पॉइंट है हमारे किसके, तो यहाँ पर जो है बीसी का मिड पॉइंट हमारा डी है और एसी का जो मिड पॉइंट है वो हमारा कौन है मेरे भाई, तो ई है। They are both mid point. फिर कहा गया एडी और बी इंटरसेक्ट करते हैं। अगर हम बात करते हैं हाँ, तो ये एडी मिड पॉइंट है मतलब मीडियन है, और ये बी भी मीडियन है, और ये कहाँ पर इंटरसेक्ट करते हैं, तो हमारे जी पर इंटरसेक्ट करते हैं। और सबसे बड़ी बात, ये दोनों के दोनों इंटरसेक्ट करते हैं 90 डिग्री पे। यहाँ पे क्वेश्चन में हमसे कहा गया है कि ये 90 डिग्री पर एक दूसरे को काटते हैं। एडी का मान अगर हम देखें तो एडी का पूरा का पूरा मान हमारा ये पूरा एडी जो है वो हमारा 18 है, ठीक है, और उसके बाद बी जो है वो हमारा 12 है। अगर हम यहाँ देखते हैं तो पूरा का पूरा बी हमारा कितना है, 12 है। क्वेश्चन में हमसे डीसी का मान पूछा गया है। देखिए अब यहाँ डीसी का मान जो है वो आप तभी बता पाएंगे जब सबसे पहले जो है आप यहाँ पर एक एक वैल्यूज इंडिविजुअल निकालना सीख जाएं कि यहाँ पर किसकी वैल्यू क्या है और कितनी है। समझ गए मेरी बात को यहाँ पे, ठीक है। जैसे डीसी का मान निकालने के लिए आपको यहाँ बीसी का मान पता होना ज़रूरी है, क्योंकि डी जो है वो मध्य बिंदु है। अगर मुझे डीसी निकालना है तो या तो मैं डीसी निकाल लूँ, नहीं तो मैं यहाँ पर जो है वो बीडी निकाल लूँ, बात हमारा एक ही पड़ेगा। क्वेश्चन में कहा गया ये दोनों माध्यिकाएं हमारी 90 पर काटती हैं, तो अगर हमारा ये कोण है तो ये भी कोण हमारा कितना है, 90 डिग्री है। जैसा कि आपको पता है कि एक triangle होता है और एक triangle में जब हम एक मीडियन ड्रॉ करते हैं तो जो सेंट्रोइड होता है हमारा वो हमेशा दो और एक के अनुपात में बांटता है। जो सेंट्रोइड होता है वो किस अनुपात में बांटता है, दो और एक के अनुपात में। तो तीन का मान जो है वो हमारा कितना दे रखा है, तीन का मान हमारा अठारह दे रखा है। तो तीन यूनिट का मान अगर हमारा अठारह है तो एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। तीन का मान अगर हमारा अठारह है तो एक का मान छः हो जाएगा, एक का मान छः हो जाएगा तो दो का मान कितना होगा, बारह, और एक का मान हमारा हो जाएगा छः। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो जो हमारा बी है, बी का मान हमारा कितना है, बारह है। तो हमारा बी भी जो है वो हमारा किस रेशियो में, दो और एक के अनुपात में बटा होगा, यानी तीन यूनिट का मान हमारा कितना है, तीन यूनिट का मान बारह है, तो एक यूनिट का मान हमारा कितना हो जाएगा, चार। तीन का मान बारह, एक का मान चार, दो का मान कितना हो जाएगा, आठ, और एक का मान हो जाएगा चार। ठीक है। <clears throat> अब आप मुझे एक बात बताओ जरा, इस वाले triangle में यहाँ पर आके देखना, तो इस वाले triangle में ये हमारा नब्बे डिग्री है और राइट एंगल triangle में आपको भी पता है मेरे भाई ये आठ हो गया और ये छः हो गया और नब्बे डिग्री हो गया, तो हाइपोटेनस कितना होगा, दस। तो ये आठ है और ये छः है, तो यानी इसका मतलब ये हमारा कितना हो जाएगा, आठ का स्क्वायर प्लस छः का स्क्वायर का क्या रूट, यानी हो जाएगा दस। चूंकि हमारा डी मिड पॉइंट है, मीडियन है, तो अगर ये दस है तो ये भी कितना हो जाएगा, दस, तो डीसी का मान कितना हो जाएगा, डीसी का मान हमारा दस हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं।
थर्टी सिक्स नंबर सवाल, थर्टी सिक्स में हमसे क्या कहा गया है? थर्टी सिक्स में हमसे कहा गया है एबीसी triangle में ए का मान दे रखा है, बी डी हमारा ए सी के ऊपर परपेंडिकुलर है, सी हमारा ए बी के ऊपर परपेंडिकुलर है, बी डी और ए सी पी पर प्रतिच्छेदित भी करते हैं, पीबीसी और पीसीबी के समद्विभाजक क्यू पर मिलते हैं, बी क्यू सी का माप कितना होगा? वेरी गुड क्वेश्चन। यहाँ पे <clears throat> तो बनाते हैं। हमने कहा सर देखिए इन triangle ए, उसके बाद यहाँ हो गया बी और फिर यहाँ पर हो गया सी। एंगल ए की वैल्यू हमारी कितनी है? तो एंगल ए की वैल्यू हमारी 66 है। उसके बाद हमसे कहा गया कि जो बी डी है वो हमारा परपेंडिकुलर है और किसके ऊपर है? तो ए सी के ऊपर है। जो हमारा एक तरीके से सी ई है मेरे भाई, ये सी हमारा परपेंडिकुलर है और ये किसके ऊपर है हमारा? तो ए बी के ऊपर है। दोनों परपेंडिकुलर हमने बना दिया। बी डी और हमारा ई सी जो है वो इंटरसेक्ट कर गए, कहाँ पे कर गए? तो पी पर कर गए भाई, ठीक है। कहा गया तो बाइसेक्टर ऑफ पीबीसी, तो बाइसेक्टर ऑफ पीबीसी यानी इसका जो कोण समद्विभाजक है वो यहाँ मिल रहा है, और उसी तरीके से पीसीबी इसका जो कोण समद्विभाजक है वो यहाँ मिल रहा है। किस पॉइंट पे? तो क्यू पॉइंट पे। तो हमसे यहाँ बी क्यू सी का मान पूछा गया है। जैसे मान लीजिए ये हमारा triangle है और triangle में आप लोगों को अभी मैंने सुबह में दोपहर में जो पढ़ाया था वो मैंने इन सेंटर पढ़ाया था। इन सेंटर क्या होता है? इन सेंटर वो पॉइंट होती है जहां पर सारे के सारे एंगल बाइसेक्टर जाकर मिलते हैं, और इन सेंटर का जब हमें एंगल निकालना होता है तो 90 प्लस ए बाई टू हो जाता है। उसी तरीके से हमें एक और बात ध्यान रखना है और वो है हमारा मेरे भाई एक तरीके से इन सेंटर। देखो तीन पॉइंट होते हैं। पहला पॉइंट हमारा हो जाता है इन सेंटर, मैं सारे यहाँ लिख रहा हूँ। फिर दूसरा पॉइंट हमारा हो जाता है एक तरीके से ऑर्थो सेंटर भाई, ठीक है। और तीसरा पॉइंट हमारा हो जाता है एक तरीके से सरकम सेंटर, ठीक। इन तीनों के बारे में क्वेश्चन अच्छा खासा <clears throat> सरकम सेंटर, ठीक है। अगर हम यहाँ देखें तो जैसे मानो इन सेंटर पर क्वेश्चन कैसे रहता है, तो जैसे मानो ये हमारा ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, जहाँ सारे के सारे एक तरीके से क्या मिल जाए, एंगल बाइसेक्टर मिल जाए, यानी ये सारे एंगल बाइसेक्टर मिल जाते हैं ना, तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम इन सेंटर कहते हैं। और अगर जैसे मानो ये पॉइंट हमारा आई है तो यहाँ पर एंगल बी आई सी का जो मान होगा वो बराबर होगा किसके, तो 90 plus angle A by two के। ये हमारा इन सेंटर हो जाता है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं ऑर्थो सेंटर के बारे में, तो ऑर्थो सेंटर में जहाँ सारे के सारे एल्टीट्यूड मिलते हैं ना, ये लंब हो गया, इसका यहाँ लंब हो गया, इसका यहाँ लंब हो गया, तो ये सारे के सारे जहाँ लंब मिलते हैं उसे हम, यानी परपेंडिकुलर जहाँ मिलते हैं उसे हम क्या कहते हैं यहाँ पर, तो उसे हम ऑर्थो सेंटर कहते हैं भाई। क्या कहते हैं, तो उसे हम ऑर्थो सेंटर कहते हैं। जैसे मानो यहाँ पर अगर पॉइंट ओ है तो एंगल बी ओ सी का मान हमेशा ध्यान रखना, कभी भी अगर ऑर्थो सेंटर पर वैल्यू तुम्हें निकालनी है तो बी ओ सी का जो मान होगा वो हमेशा कितना होगा, तो देखो 180 में से इसे घटा देना वो हो जाएगा, यानी 180 में से एंगल ए घटा देना वहीं आ जाएगा। जैसे मानो अगर एंगल ए का मान 10 है तो ये 170 होगा, 20 है तो 160 होगा, 30 है तो 150 होगा, इस तरीके से।
ठीक है, फिर उसके बाद हमारा आ जाता है सरकम सेंटर। सरकम सेंटर यहाँ पर क्या होता है, जहाँ सारे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, जैसे ये परपेंडिकुलर है और बाइसेक्टर भी है, ये हमारा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, ये हमारा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, मतलब जहाँ सारे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर लंब समद्विभाजक मिलते हैं ना, उसे हम क्या कहते हैं, तो उसे हम यहाँ पर सरकम सेंटर कहते हैं। और ये लंब समद्विभाजक जरूरी नहीं इस बिंदु से आए, कहीं से आ सकते हैं, ठीक है, यहाँ से भी आपको जा सकते हैं, कोई टेंशन की बात नहीं है, यहाँ से भी आपको आ सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो जहाँ पर ये मिलते हैं ना, जैसे मानो ये पॉइंट ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया और ये ओ हो गया, ठीक है, तो <clears throat> जिस पॉइंट पर ये मिल जाएंगे उस पॉइंट को हम क्या कहते हैं, उस पॉइंट को हम लंब समद्विभाजक कहते हैं। तो कभी भविष्य में अगर मान लो यहाँ पर BOC का तुम्हें मान निकालना पड़ जाए कि यहाँ BOC का मान कितना होगा, तो हमेशा ध्यान रखना एंगल ए का कितना हो जाएगा, एंगल ए का हमारा दो गुना हो जाएगा। क्लियर है ये बात? यहाँ पे कोई परेशानी की बात है तो ये हमारा ऑर्थो सेंटर हो गया और ये हमारा क्या हो गया, सरकम सेंटर हो गया। ठीक है, अब आ जाइए, तो ये क्वेश्चन पे आपको फोकस करना था कि ये क्वेश्चन में आपको दिया क्या है। तो जैसे मान लीजिए कि आपने कहा सर ये देखो ये हमारा 90 डिग्री का एक लाइन है और ये हमारा 90 डिग्री का एक लाइन है, यानी ये जो है ना मिलन स्थल है तो किसका है, एल्टीट्यूड का मिलन स्थल है। और जहाँ पर हमारे एल्टीट्यूड मिलते हैं, लंब मिलते हैं एक तरीके से, उसे हम क्या कहते हैं, ऑर्थो कहते हैं। और उसका एंगल पता करने के लिए पीछे वाले को 180 में से घटा दिया जाता है। यानी अगर ये हमारा 66 है तो अगर ये एंगल आपको पता करना है कौन सा एंगल BPC पहले पता करना है, तो 180 में से जो है आप यहाँ पर माइनस कर लो किसको, 66 को माइनस कर लो, तो कितना हो जाएगा मेरे भाई, 114 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 114। अब ये वाला एंगल आपका 114 आ चुका है, बाकी पूरी दुनिया को भूल जाओ, पूरी दुनिया ने क्या कहा क्या नहीं कहा, कोई फर्क नहीं पड़ता मेरे भाई यहाँ पे। अब आपको पता करना है यहाँ बी, क्यू और सी, तो मेरे भाई यहाँ देखना ज़रा, बी हो गया, क्यू हो गया, सी हो गया, यानी ये वाला एंगल ये बराबर होगा 90 प्लस, देखो अब क्या है, अब ये वाला जो लाइन है ना, ये वाला लाइन एंगल बाइसेक्टर है और ये वाला भी लाइन क्या है, एंगल बाइसेक्टर है, यानी ये क्या होगा, इन सेंटर होगा। तो इन सेंटर पर बना कोण हमेशा होता है 90 प्लस पीछे वाले कोण का आधा, यानी 90 प्लस बीपीसी का आधा। समझ गए यहाँ पे, 90 प्लस बीपीसी का क्या हो जाएगा, आधा। तो 90 में जो है आप यहाँ पर 114 के आधे को जोड़ दीजिए, यानी हो जाएगा 90 प्लस सत्तावन डिग्री और 90 प्लस सत्तावन एक सौ सैंतालीस आएगा। Correct answer option number C हो जाएगा। आ जाइए एक और क्वेश्चन हम आपको यहाँ पर एक और क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाते हैं, उसी टाइप का उसी मॉडल का यहाँ पर, ठीक है, उसी टाइप का उसी मॉडल का यहाँ पर एक देखिए बढ़िया तरीके से क्या कहा गया क्वेश्चन में। तो क्वेश्चन में यहाँ पर कहा गया है कि ए बी सी में एंगल ए का मान कितना है। तो जैसे मान लीजिए ये हमारा ए हो गया, ये हमारा बी हो गया और यहाँ पर ये सी हो गया। ए की वैल्यू हमारी कितनी है, तो ए की वैल्यू हमारी 50 है, ठीक है। बी ई और सी एफ जो है वो परपेंडिकुलर है। बी ई मान लो इसके ऊपर परपेंडिकुलर है, सी एफ जो है वो हमारा इसके ऊपर परपेंडिकुलर है। ये दोनों बातों को बड़े ध्यान से देखना।
ठीक है, अगर मानो ये दोनों परपेंडिकुलर है तो जहाँ पर भी अल्टीट्यूड मिलते हैं उस पॉइंट को हम क्या कहते हैं, ऑर्थो सेंटर कहते हैं। और अगर ऑर्थो सेंटर मेरे भाई हम कहते हैं तो ऑर्थो सेंटर की वैल्यू निकालने के लिए 180 में से इसे घटा देते हैं। ठीक है, एक बात मैं आपको ऐसे कह रहा हूँ। फिर उसके बाद यहाँ पर कहा गया B and C intersected H, तो यहाँ पर ये किस पॉइंट पर मिल रहे हैं, तो एच पर मिल रहे हैं। फिर कहा गया the bisector of H B C, यानी इसका बाइसेक्टर हो गया, और फिर एच सी बी यानी इसका बाइसेक्टर हो गया। ये दोनों के दोनों कहाँ पर मिलेंगे, तो दोनों को दोनों पी पर मिलेंगे। तो हमसे बी पी सी का मान पूछा जाएगा। तो आप मुझे बताओ यहाँ पर कि ये आधा हो गया और यहाँ पर ये आधा हो गया, ये बी पी सी का मान यानी ये वाला एंगल पूछा जाएगा, कैसे करोगे मेरे भाई बताओ। तो आप लोग आराम से होशियारी से कह दोगे कि सर देखो ये वाला जो है ये क्या है, ऑर्थो सेंटर है, तो इन दोनों का जोड़ 180 होगा, ये 50 है तो ये पक्का कितना होगा, 130 होगा सर। ठीक है, और उसके बाद ये वाला एंगल कितना होगा, तो बोलोगे सर 90 में यहाँ पर 130 के आधे को जोड़ दो यानी पैंसठ, तो आंसर कितना आ जाएगा 155 करेक्ट आंसर है। ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही उत्तर होगा। प्रिया कुमारी, शुभम मलदर, मनीष कुमार, बहुत शानदार। ठीक है, क्लियर है भाई, आ जाइए। <clears throat> चलिए तो क्वेश्चन नंबर एक थर्टी एट भी हम लोग देखते हैं। एक थर्टी एट भी हमारा सवाल है, ऐसा ही है। देखिए क्या कहा गया है, त्रिभुज एबीसी में यहाँ पर, ठीक है, बनाइए triangle यहाँ पे, ठीक है, ये हमारा हो गया त्रिभुज ए, फिर उसके बाद हो गया बी, फिर उसके बाद हो गया सी। त्रिभुज एबीसी में ए बी और सी से खींचे गए लंब, the perpendicular drawn from A B and C, एक से परपेंडिकुलर बनाया गया यहाँ पे, फिर उसके बाद यहाँ बी से परपेंडिकुलर बनाया गया, फिर उसके बाद यहाँ सी से परपेंडिकुलर बनाया गया, और कहा गया the perpendiculars drawn from A B and C meet the opposite side at D E N F. यहाँ पर इस पे मिल रहा है डी पे, फिर ये बी वाला ई पे और सी वाला कहाँ मिल रहा है, एफ पर मिल रहा है। फिर कहा गया A D B E N C F intersected point P. अगर हम बात करते हैं तो A D B E N C F ये किस पॉइंट पर मिल रहे हैं, पॉइंट नंबर पी पर मिल रहे हैं। हमसे क्वेश्चन में कहा है ई पी डी का मान, अगर हम देखते हैं तो ई पी और डी, यानी ये जो ई पी डी है ना, ये ई पी डी का वैल्यू हमारे सामने कितना है, तो 110 है। हमसे कहा है and the bisector of A and B meet at point Q, ठीक है, एंगल ए का बाइसेक्टर और एंगल बी का बाइसेक्टर कहीं क्यू नाम पर मिल रहा है, ठीक है, तो हमसे ए क्यू बी का मान पूछा गया। ये भी कोई क्वेश्चन है बताओ यार यहाँ पे, जिससे मानो हो सकता है ए का कोई बाइसेक्टर हो, ए का एंगल बाइसेक्टर हो, हो सकता है ये रहा हो, और बी का बाइसेक्टर हो सकता है ये रहा हो, और ये कहाँ पर मिले तो पॉइंट नंबर क्यू पर मिले, और हमसे यहाँ बोला जाए कि देखो ये पॉइंट पी तो ये रहा और ये पॉइंट क्यू रहा, तो बताओ यहाँ ये, ये एंगल कितने का है। अब एक छोटी सी बात मैं आपको समझाता हूँ, आप समझिएगा, ठीक है। यहाँ पर ये एंगल बाइसेक्टर है, बढ़िया बात है। मैं वही वाला क्वेश्चन जो आप पीछे बना रहे थे ना, वही वाला क्वेश्चन है।
पहली बात देखो, ये लाइन हो गया और ये लाइन हो गया, ये दोनों के दोनों क्या हैं आपके, तो एल्टीट्यूड हैं, है एल्टीट्यूड आपके। यानी अगर ये 110 है तो आप ऐसे भी कह सकते हो, छोड़ो, आप ऐसे भी कह सकते हो सर ये 90 है और ये 90 है और ये 110 है, तो ये वाला कोण ऑटोमेटिक एंगल सी निकाल लो, एंगल सी निकाल लोगे हो जाएगा, कोई दिक्कत कोई फ़र्क आ, मतलब कोई परेशानी आपको नहीं आने वाली है, ठीक है। एल्टीट्यूड से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो देखो यहाँ पर टोटल सम जो होगा वो चारों का कितना होगा, 360। ये आपका बना देगा कितना, नब्बे और नब्बे एक सौ अस्सी, तो ये अगर 110 है तो ये कितना होना चाहिए, 70 होना चाहिए, क्योंकि इन दोनों का जोड़ अगर 180 है तो इन दोनों का भी जोड़ हमारा 180 होगा, यानी सी का मान हमारा कितना आ जाएगा, 70। अब आप अगर देखोगे तो एंगल ए का बाइसेक्टर और एंगल बी का बाइसेक्टर जहाँ मिलेंगे, तो यहाँ जहाँ पर भी बाइसेक्टर मिलते हैं, यानी अगर हम बात करें तो एंगल ए हो गया, क्यू हो गया, बी हो गया, तो जहाँ भी बाइसेक्टर मिलते हैं वो क्या होता है, 90 प्लस इसके पीछे जो कोण है, समझ रहे हो मेरी बात को, ये जो बाइसेक्टर है, ये जो पॉइंट है, ये जो लाइन है, ये किसका बाइसेक्टर है, पूरे के पूरे एंगल ए का बाइसेक्टर है। आपको ये बात समझना पड़ेगा, ये पूरा एंगल ए का बाइसेक्टर है और ये पूरा एंगल बी का बाइसेक्टर है। ऐसा नहीं है कि ये हमारा ए बी और ई यानी इस रेखा का बाइसेक्टर है, नहीं, पूरे का बाइसेक्टर है। तो अगर ये एंगल ए का बाइसेक्टर है, अगर ये एंगल बी का बाइसेक्टर है, तो इसके पीछे जो लेंगे वो हम एंगल नंबर सी को लेंगे, यानी इसके आधे को लेंगे, 70 का आधा कितना हो जाएगा, 35 हो जाएगा, जोड़ोगे तो 125 आएगा। ऑप्शन नंबर जो सी है वो हमारा क्या है, करेक्ट आंसर है। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 39 नंबर क्या कहा है, एस और टी जो है वो पॉइंट है हमारा किस पे, पी क्यू पे और पी आर पे। अगर हम यहाँ देखते हैं respectively triangle P Q R के, तो ये हमारा triangle पी हो गया, क्यू हो गया और आर हो गया, ठीक है। हमसे कहा गया है एस और टी ऐसे बिंदु हैं जो पी क्यू आर की क्रमशः पी क्यू और पी आर की भुजाओं पर इस तरह से स्थित हैं। तो अगर हम बात करते हैं तो पी एस को पी आर के साथ गुना करने पर क्या मिला है, P Q into P T मिला है। ये हमारा पहला स्टेटमेंट है, ठीक है। तो क्वेश्चन में कहा गया S and T are point on P Q, S हमारा इसके ऊपर पॉइंट है और टी जो है वो हमारा पी आर के ऊपर पॉइंट है, ठीक है। फिर ये स्टेटमेंट हमारी दी गई है, एंगल क्यू का मान जो है वो हमें दिया गया है कि ये 96 है। उसके बाद हमसे कहा गया है पी एस टी, देखो <clears throat> असल में यहाँ पर ये एंगल का साइन है कि एंगल पी एस टी जो है वो बराबर है P R Q plus thirty four. तो एक काम करते हैं, पी आर क्यू को हम थीटा मान लेते हैं, लेट पी आर क्यू ये जो है हमारा कितना मान लेते हैं, थीटा मान लेते हैं। तो P S T, P S T की वैल्यू की अगर हम बात करें तो ये हमारा कितना हो जाएगा, थीटा प्लस थर्टी फोर हो जाएगा। समझ गए बात को? तो जैसे ये आपका रिलेशन दिया गया है, अब इस रिलेशन में आप अगर देखेंगे तो जैसे मानो पी एस को यही रखो और यहाँ पी क्यू को क्या हो, नीचे लेके आ जाओ, तो P S upon P Q बराबर हो जाएगा किसके, यहाँ पी टी को यही रखो और पी आर को नीचे लेके चले जाओ। तो बोलोगे सर छोटा डिवाइडेड बाई बड़ा बराबर छोटा डिवाइडेड बाई किसके, बड़े के।
और जब ऐसी कहानी होती है तो आप मुझे खुद बताइए कि जब ऐसी कहानी होगी तो इसका मतलब ये दोनों क्या हो जाएंगे, पैरेलल हो जाएंगे। भाई रेशियो तो यहाँ पर तभी बराबर होता है ना, देखो जैसे ये छोटा बटे में बड़ा, छोटा बटे में बड़ा, अगर बराबर है तो यानी ये दोनों क्या हो जाएंगे, पैरेलल। और अगर ये दोनों पैरेलल हो जाएंगे it means ये बोथ एंगल जो होंगे वो हमारे क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो इसलिए 96 जो होगा वो बराबर होगा थीटा प्लस 34 के, ठीक है। तो एंगल की अगर आप बात करते हो तो कुल मिलाकर कितना हो जाएगा, बासठ डिग्री, ये हमारा क्या है, करेक्ट आंसर है। लेकिन हमसे कौन सा एंगल की पूछा है भाई, तो हमसे यहाँ पर क्यू, पी और आर पूछा है कि क्यू पी आर का मान कितना है। तो कोई टेंशन नहीं है, आराम से हो सकता है। थीटा का मान कितना है, बासठ। अगर थीटा का मान बासठ है तो ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, सिक्सटी टू, ये नाइन्टी सिक्स है तो ये भी कितना हो जाएगा भाई, तो नाइन्टी सिक्स हो जाएगा। तो ये एंगल निकाल सकते हैं, ठीक है। इन दोनों को जोड़िए और एक सौ अस्सी में से घटा दीजिए। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एंगल क्यू, पी और आर की जब वैल्यू निकालनी है तो एक सौ अस्सी में से आप माइनस कर दीजिए, किसको, इन दोनों को, ठीक है। तो नौ छः पंद्रह, एक सौ अंठावन को माइनस कर देंगे आप यहाँ पे, तो कितना आंसर आ जाएगा, बाईस आ जाएगा। बाईस हमारा करेक्ट आंसर है। चालीस नंबर सवाल में हमसे कहा गया ए बी सी में एंगल ए का मान एक सौ पैंतीस है, ए सी का मान हमें फाइव रूट टू दिया है, ए बी का मान सेवन दिया है, ई और एफ जो है वो मिड पॉइंट है ए सी और ए बी के, तो हमारा ई एफ का मान कितना है। ज़रा समझिए, ये कुल मिलाकर हमारा क्या हो गया, इन triangle ए बी सी, ये हमारा ए हो गया, बी हो गया और सी हो गया। एंगल ए का मान कितना हो गया, एंगल ए का मान हमारा एक सौ पैंतीस हो गया, ठीक है। ए सी की वैल्यू हमारी कितनी हो गई, तो ए सी का वैल्यू हमारा पाँच रूट दो हो गया, ठीक है। ए बी का मान हमारा कितना हो गया, सात हो गया, ठीक है। ई और एफ जो है वो हमारे ए सी के और ए बी के मिड पॉइंट है। अगर हम ए सी की बात करते हैं तो ये हमारा एफ ई है, ठीक है, और अगर हम ए बी के मिड पॉइंट करते हैं तो ये हमारा एफ है। साफ लफ्ज़ों में क्वेश्चन का है कि E and F are mid point of A C and A B respectively. हमसे यहाँ ई एफ का मान पूछा गया कि ये ई एफ का मान कितना होगा। ये भी कोई सवाल है बताओ, ठीक है, छोटा सा क्वेश्चन है यार ये, ठीक है। आप मुझे बताओ कि ई जो है वो इसका मिड पॉइंट है और एफ जो है वो इसका मिड पॉइंट है। तो मैंने पहले भी कहा है कि जब भी एक triangle आप बनाते हैं, ये वाली रेखा अगर इसकी मध्य बिंदु है और ये पॉइंट अगर इसका मध्य बिंदु है तो ये पूरी जो लाइन होगी वो इसका क्या होगा, आधा होगा। होगा कि नहीं होगा, यानी बीसी का आधा हमारा क्या हो जाएगा, एफ ई हो जाएगा। तो मुझे पहले बीसी निकालना होगा और उसका आधा कर देंगे तो क्या आ जाएगा, एफ ई। अब बीसी निकालने के लिए आपको कौन सा यूज़ करना पड़ेगा, तो बीसी निकालने के लिए आपको कॉस थीटा वाला फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा। तो अगर आप यहाँ देखेंगे तो कॉस हमारा कितना हो गया, कॉस 135, ठीक है, वो बराबर हो जाएगा किसके, मानो इसको एक्स के, तो कॉस 135 बराबर हो जाएगा सेवन का स्क्वायर प्लस यहाँ पाँच इंटू पाँच पच्चीस इंटू दो पचास हो जाएगा, यहाँ माइनस एक्स स्क्वायर और डिवाइडेड बाई कितना, डिवाइडेड बाई दो into seven into five root two. समझ गए यहाँ पे।
ठीक है, इससे क्या पता चल जाएगा, बी सी का मान पता चल जाएगा। कॉस 135 की value minus one upon root two होती है, पढ़ाई था अभी पिछले क्लास में ही शाम को निकाल के बताया था, ये दोनों खत्म। सात इंटू पाँच पैंतीस इंटू दो सत्तर, यहाँ आ जाओगे तो माइनस सत्तर हो जाएगा, बराबर यहाँ सात का स्क्वायर उनचास, ठीक है, उनचास और पचास कितने हो गए तुम्हारे फोर्टी नाइन और ये नाइन्टी नाइन माइनस एक्स का स्क्वायर। अगर यहाँ तुम लेकर आ जाओगे तो एक्स का स्क्वायर यहाँ आ जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा one sixty nine, further x की वैल्यू कितनी आ जाएगी तेरह, और अगर एक्स की वैल्यू मेरे भाई तेरह आ जाएगी तो उस केस में तुरंत यहाँ पर जो है एफ ई का मान अगर बात करोगे तो एफ ई जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ये तेरह है तो ये तेरह का आधा हो जाएगा, ठीक है, यानी कितना हो जाएगा तो साढ़े छः करेक्ट आंसर है, option number A is the correct answer. आ जाओ क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखो, फोर्टी वन क्या कहा है, इन द गिवन फिगर, ठीक है, यहाँ पर ए बी और सी हो गया और उसके बाद ए ई और डी हो गया, सिमिलर triangle है, ऑलरेडी कह दिया कि दोनों triangle हमारे क्या हैं, सिमिलर हैं। उसके बाद यहाँ कहा है कि इनका जो पेरीमीटर का रेशियो है हमारा, पेरीमीटर का जो रेशियो है बड़े वाले का सात यूनिट है, छोटे वाले का तीन यूनिट है। यानी यहाँ पर अगर हम बात करें तो बड़े वाले का पेरीमीटर सात है तो छोटे वाले का पेरीमीटर तीन है। जो रेशियो हमारा पेरीमीटर का होता है वही रेशियो हमारे साइड का भी होता है। तो हम ऐसा कह सकते हैं बड़े वाले की साइड अगर सात है तो छोटे वाले की साइड कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी। बड़े वाले की रेशियो अगर सात है तो छोटे वाला तीन, बड़ा वाला सात है तो छोटे वाला तीन, बस रेशियो मैं बता रहा हूँ। उसके बाद कहा गया <coughs> ए बी का मान चौबीस है, ये पूरा का पूरा हमारा ए बी कितना है तो ट्वेंटी फोर है मेरे भाई, समझिएगा इस बात को। और ये पूरा का पूरा हमारा ए सी कितना है तो यहाँ पर ये कहा गया है ट्वेंटी फाइव है, ठीक है। और साथ में बी सी की वैल्यू इन्होंने सात दे दी है, बहुत शानदार सात दे दिया इन्होंने। तो इन्हें जो है वो quadrilateral का यानी इस quadrilateral का पेरीमीटर चाहिए। अब अगर इस quadrilateral का पेरीमीटर चाहिए तो यहाँ पर इसकी भुजा, इसकी भुजा, इसकी भुजा और इसकी भुजा तो इन्हें बताना पड़ेगा। जब तक ये चारों भुजाओं नहीं निकालोगे पेरीमीटर बता पाओगे नहीं बता पाओगे। एक चीज़ हमारे फ़ायदे में थी वो ये थी कि इनका पेरीमीटर का रेशियो सेवन रेशियो थ्री था, तो मैंने कहा था बड़े वाले की वैल्यू अगर सात है तो छोटे वाले की तीन होगी, यानी ये दो वैल्यू तो मेरे हाथ में है। अब जो मुझे पता करना है पेरीमीटर निकालने के लिए वो मुझे क्या पता करना है, एक तो मुझे यहाँ ई बी का मान पता करना है और दूसरा मुझे यहाँ पर डी सी का मान पता करना है। अब सबसे पहले अगर मुझे ई बी का मान निकालना है तो मैं क्या कहूँगा, मैं कहूँगा भाई देखो ये पूरी की पूरी लंबाई कितनी है, चौबीस है, और ये चौबीस जो है वो ऐसे समझ लो कि ये छोटा वाला पार्ट तीन है और पूरा का पूरा पार्ट सात है मेरे भाई, यानी ये थ्री और फोर के रेशियो में। आप ऐसे समझो जैसे मैं आपको समझाता हूँ, ये देखो, ये छोटा वाला तीन है और बड़ा वाला सात है, तो यहाँ छोटा वाला तीन होगा और बड़ा वाला कितना होगा, सात होगा। तो सिर्फ ये पार्ट कितना होगा, तो ये पार्ट आपका चार यूनिट होगा। ये पार्ट तीन यूनिट और ये पार्ट सात यूनिट, यानी ये पार्ट कितना होगा, चार यूनिट होगा, यानी थ्री और फोर के रेशियो में होंगे, थ्री और फोर के रेशियो में होंगे। तो मैं भी वही बात कह रहा हूँ कि ये छोटा वाला पार्ट थ्री पार्ट और ये होगा हमारा फोर पार्ट, ये दोनों इस अनुपात में हमारे बैठे होंगे। यानी हम कहेंगे जो ये चौबीस है ये टोटल कितने की वैल्यू है, सेवन पार्ट्स की वैल्यू है, और मुझे यहाँ पर कितने की वैल्यू निकालनी है, तो फोर पार्ट्स की वैल्यू निकालनी है। समझ गए यहाँ पे, कोई टेंशन की बात है, ठीक है। तो अगर हम टोटल पेरीमीटर निकालते हैं तो हम सीधा सीधा पेरीमीटर ही बोलते हैं यहाँ पे कि हमें जो पेरीमीटर निकालना है वो किसके बराबर होगा। तो पेरीमीटर का मतलब हमारा हो जाएगा ईडी, फिर उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा बीसी, ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा हमारा ईबी, ठीक है, और फिर उसके बाद मेरे भाई यहाँ पर हो जाएगा डीसी के। मैं अगर यहाँ देखूँ तो जो मेरा ईडी का मान है वो मेरा कितना है, तीन है। फिर मैं यहाँ बीसी का मान देखता हूँ सात है। फिर मुझे इसकी वैल्यू देखनी है, तो मैंने क्या कहा, ये चौबीस पूरा कितने का भाग है, तो चौबीस हमारा सात यूनिट का वैल्यू है, और मुझे इसमें कितने का मान निकालना है, तो मुझे इसमें चार यूनिट का मान निकालना है। उसी तरीके से अगर मैं सी डी की बात यहाँ करता हूँ तो ये जो हमारा सी डी हो गया, ये इसकी वैल्यू निकालनी है। पूरा पार्ट हमारा कितना है, तो पूरा पार्ट हमारा पच्चीस है, और ये पच्चीस हमारा कितने का मान है, तो पच्चीस जो है वो हमारा थ्री प्लस फोर, क्योंकि देखो ये हमारा तीन और चार के अनुपात में है, तो ये भी हमारा तीन और चार के ही अनुपात में होगा, इस बात को ध्यान रखना। तो पच्चीस पूरे सात का मान है, मुझे चार का मान निकालना है। <clears throat> तो पच्चीस पूरे सात का मान है, मुझे कितने का मान निकालना है, चार का। सात और तीन दस हो गया, ठीक है। चौबीस का चार गुना छियानवे और पच्चीस का सौ गुना सौ, यानी वन नाइन्टी सिक्स अपॉन कितना हो जाएगा, one ninety six upon seven, ठीक है। सत्तर में इतना जोड़ दोगे तो कितना आ जाएगा तुम्हारा यहाँ पर two sixty six upon seven correct answer है। पेरीमीटर ऑफ इतना, ये सारे के सारे ऑप्शंस गलत हैं। टू सिक्सटी सिक्स सात के इक्कीस, हाँ सही है, तो हो जाएगा आपका ये काट लो यहाँ पर सात का तीन गुना इक्कीस और सात आठ छप्पन थर्टी एट आंसर आएगा, option number D for Devsena, ठीक है। हालांकि यहीं पर काट सकते थे, एक काम करो ना यहीं पर काट लो, मुझे लगा सारे आंसर्स गलत हैं। सात का दो गुना चौदह, सात आठ छप्पन, अट्ठाईस और दस कितना हो जाएगा, अड़तीस हो जाएगा, करेक्ट आंसर है भाई। तो अड़तीस जो आ जाएगा वो हमारा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला सवाल 42 नंबर क्वेश्चन हम लोग यहाँ देखते हैं। 42 नंबर क्वेश्चन में हमसे क्या कहा गया, ज़रा देखिए यहाँ पे। 42 नंबर क्वेश्चन में देखिए आप लोग 42 में क्या कहा है। कहा गया है तो गिवन फिगर में बीएसी का मान हमारा देखो, जो जो वैल्यू दिया है बीएसी, बीएसी की वैल्यू हमारी कितनी दी है, तो बीएसी का मान हमारा 32 दिया है।
उसके बाद हमसे कहा है ए सी ई का मान हमारा 98 है, तो हमारा ए हो गया, सी हो गया, ई हो गया, इसकी वैल्यू हमारी कितनी है, तो इसकी वैल्यू हमारी 98 है। फिर उसके बाद बी एफ डी का मान हमारा कितना है, तो हमने कहा बी हो गया, एफ हो गया, डी हो गया, ये वैल्यू हमारी एक तरीके से आ जाएगी आपको 42 के करीब में, ठीक है। फिर उसके बाद हमसे यहाँ क्वेश्चन में कहा गया है इसका सात गुना इसका छः गुने के बराबर है, तो ज़रा अगर हम यहाँ से देखें तो हम यहाँ कहेंगे सर ए बी सी और डिवाइडेड बाई, देखो ए बी सी और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, एंगल सी जी ई जो होगा वो बराबर होगा किसके, सिक्स अपॉन सेवन के। बत्तीस है, अंठानवे है, बयालीस है। उसके बाद यहाँ पर कहा गया है कि बी डी एफ एक राइट एंगल है, तो बी डी एफ एक राइट एंगल है, ये भी हमसे कहा गया। साथ में इस वाले स्टेटमेंट को देखो तो ए बी सी और नीचे उसके सी जी मैं लेकर आ गया हूँ, सिक्स अपॉन सेवन है, यानी मैं ये कहूँगा कि यहाँ पर ये सिक्स अपॉन सेवन, चलो ठीक है। अब थोड़ा हम लोग देखते हैं हमसे क्वेश्चन में किसका मान पूछा है, एक्स प्लस वाई का मान पूछा है। अच्छा सवाल दिख रहा है, बढ़िया एकदम पतंगा वतंगा बना रखा है। हमने कहा यार देखो ये तुम बात को समझो, ये तुम्हारा नब्बे है और अगर ये तुम्हारा नब्बे है ना तो इसका मतलब त्रिभुज में बाकी दोनों को जोड़ने पर नब्बे आना चाहिए। ये बयालीस है, इसका मतलब ये कितना होना चाहिए, तो अड़तालीस होना चाहिए। समझ गए यहाँ पे, यानी ये कितना हो जाएगा तो फोर्टी एट हो जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ बात करते हैं सवालों को लेकर, कैसे है क्या है, ठीक। ये बयालीस है तो ये कितना हो जाएगा, अड़तालीस हो जाएगा। अब ज़रा एक और बात पे आना, x की वैल्यू आपकी तुरंत निकल जाएगी। कैसे निकल जाएगी मैं आपको भी बताता हूँ। आप ये देखो ये 32 है, तो अगर आप 98 में से 32 घटाओगे तो ये x हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये एक्सटीरियर एंगल है और एक्सटीरियर एंगल जो हो जाता है वो बराबर होता है sum of interior opposite angle. तो यानी मुझे x की वैल्यू निकालनी है तो अंठानवे में से कितना माइनस करना होगा, तो अंठानवे में से मुझे बत्तीस माइनस करना होगा, यानी अगर हम बोलेंगे तो 68 हो जाएगा मेरे भाई, ठीक है। आठ में से दो गया तो छः हो गया आपका, और नौ से तीन छः, सिक्सटी सिक्स हो जाएगा, सॉरी। तो यहाँ x का वैल्यू कितना आ जाएगा, 66 आ जाएगा। अब उसके बाद अगर मान लीजिए हमें y की वैल्यू निकालनी है, y की वैल्यू आप और कैसे निकाल सकते हैं, ठीक है। तो आप ज़रा इस बात को समझिए, क्वेश्चन में आपसे कहा है ए बी सी छः है तो सी जी हमारा सात है, यानी अगर हम बात करते हैं ए बी और यहाँ पर जो है वो कहाँ सी कहाँ गया ये, यानी ये जो है ना ये अगर हमारा छः यूनिट है, यानी अगर मान लीजिए ए बी सी अगर हमारा छः यूनिट है तो सी जी हमारा सात यूनिट है। ए बी और सी कितना आ गया भाई 66, यानी यह सवाल में छः का मान जो है वो हमारा दे रखा है 66 दे रखा है, तो सात का मान कितना हो जाएगा 77 हो जाएगा। यानी अगर हम बात करते हैं तो सी हो गया, जी हो गया और ई हो गया, ये हमारा कितना हो जाएगा मेरे भाई, तो ये हमारा 77 हो जाएगा। कितना हो जाएगा तो 77 हो जाएगा। तो यहाँ पर जैसा कि आपने जाना कि ये एंगल आपका कितना हो गया 66 हो गया, तो 6 का मान 66 तो 7 का मान 77, तो ये 77 हो गया।
अब अगर मेरे भाई ये यहाँ पर 77 हो गया तो ये 98 और ये 78 है तो y का मान कितना आ जाएगा? तो इन दोनों को जोड़ के 180 में से घटा दो। आठ सात पंद्रह और नौ सात सोलह और एक सत्रह, एक सौ पिचहत्तर, यानी ये वैल्यू कितनी आ जाएगी तो पाँच आ जाएगी। जैसे ये 98 है, ये 77 है तो ये हमारा है। असल में ये x हमारा पूरा है मेरे भाई। तो अगर आप बात करते हो ना, जब आप x plus Y को बात करते हो तो x में ये टोटल कवर हो जाता है, यानी 48 प्लस सिक्सटी सिक्स आपका दोनों कवर हो जाता है तो 48 प्लस सिक्सटी सिक्स आपका दोनों हो जाएगा और y के जगह पर आपका कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। साठ चालीस सौ सौ और एक सौ चौदह और पाँच हमारा कितना हो जाएगा, एक सौ उन्नीस। करेक्ट ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सी जो है वो बिल्कुल हमारा करेक्ट है। आ जाओ चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला सवाल हम देखते हैं, अगला सवाल हमसे क्या कहा है। अगला सवाल में हमसे क्वेश्चन में कहा है कि इन triangle एबीसी, देखिए ये भी क्वेश्चन बढ़िया क्वेश्चन है और सही से देखेंगे अगर आप यहाँ पे तो triangle एबीसी में ए बी, बी सी और ए सी का लेंथ पाँच बारह तेरह और पाँच बारह तेरह देखते आपको मन में आ जाना चाहिए राइट एंगल triangle होगा, ठीक है। D is the mid point of A B, E is on A C and F is on B C. A E का मान ढाई है, बी एफ का मान डेढ़ है, तो हमसे डी एफ का मान पूछा है। वेरी ऑनेस्ट क्वेश्चन, ऑनेस्ट का मतलब बढ़िया क्वेश्चन, ठीक है। जैसे मानो यहाँ पर क्वेश्चन में क्या कहा है, सारा खेलिए फिगर का है। अब बोलोगे सर आपने राइट एंगल triangle ही क्यों बनाया भाई, पाँच बारह तेरह देखकर भी अगर कोई राइट एंगल triangle ना बनाए तो फिर तो ख़त्म है ना कहानी, बनाना तो पड़ेगा ना भाई। तो ए बी सी में ए बी, बी सी और ए सी की लंबाई पाँच बारह और तेरह, ए हो गया, बी हो गया और सी हो गया। तो ए बी सी में ए बी, बी सी और ए सी, ए बी की लंबाई हमारी कितनी हो गई, एक मिनट, ए बी सी को मानो, नीचे वाले को मानो, ए बी तुम्हारा कितना हो गया तो पाँच हो गया। बी सी का मान कितना है तो यहाँ बी सी का मान बारह है। एक मिनट यहाँ पे ऐसे बना ले क्या figure, A B, B C, A C, A B का मान पाँच है, बी सी का मान बारह है, उसके बाद ए सी का मान तेरह है। लो भाई फिगर अब करेक्ट हो गया हमारा, ठीक है। ए बी का मान पाँच, बी सी का मान बारह, ए सी का मान हमारा तेरह, सारी वैल्यू लिखी। ए बी का मध्य बिंदु जो है वो कौन है, डी है। इसका मिड पॉइंट यहाँ पर कौन है, डी है। अगर मानो यहाँ पर डी नाम का पर्सन कोई है जो इसका मिड पॉइंट है मेरे भाई, इसका मतलब अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो ये वैल्यू हमारी ढाई हो जाएगी और ये वैल्यू मेरी ढाई हो जाएगी, क्योंकि पूरा का पूरा पाँच है उसमें ये ढाई और ढाई दोनों हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर क्या कहा गया है, तो ई जो है वो ए सी पर है और एफ जो है वो बी सी पर है। ई नाम का पॉइंट जो है वो ए सी पर है और एफ नाम का जो पॉइंट है वो हमारा बी सी पर है, बट इनके बारे में ये मिड पॉइंट है ये चर्चा नहीं की गई है।
उसके बाद हमसे यहाँ कहा गया ए का मान हमारा ढाई है। अगर हम देखें तो ए से लेकर ई तक का मान ढाई है। अब आप लोग मुझे बताइए ये तेरह है और ये ढाई है, पूरी की पूरी लंबाई तेरह और तेरह में अगर ये ढाई है तो यानी बचा हुआ लेंथ हमारा कितना है, तो बचा हुआ लेंथ हमारा साढ़े दस है। उसी तरीके से अगर हम देखते हैं बी एफ का मान हमारा डेढ़ है और अगर हमारा बी एफ का मान अगर हमारा डेढ़ है तो पूरी की पूरी लंबाई बारह है, इसमें ये डेढ़ है, तो यानी बाकी जो बची लंबाई है वो कितनी है मेरी, तो साढ़े दस है। ठीक है, जैसे ये पाँच था तो ढाई और ढाई हो गया, ये ढाई दिया था तो साढ़े दस हो गया, ये डेढ़ दिया था तो ये साढ़े दस हो गया। क्वेश्चन में हमसे डी ई एफ का मान पूछा गया है, यानी अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो डी हमारा कहाँ मौजूद है, ये डी ई और एफ, यानी ये वाली वैल्यू हमसे पूछी गई है कि ये वाली वैल्यू हमारी कितनी है। ठीक है भाई, बताएंगे, कोई टेंशन की बात नहीं है, डी एफ का मान बताएंगे और तरीके से बताएंगे कि इसकी वैल्यू कितनी है। पहले उसके बातें थोड़ी सी चंद बातें जान लेते हैं। फिलहाल तो आपको पाँच, बारह और तेरह देखकर समझ में आ गया होगा कि ये एक राइट एंगल triangle है, इसमें तो ज़्यादा सोचने और विचारने की बात यहाँ पर है नहीं। ठीक है, तो जैसे मान लीजिए आपने क्या बना लिया, इसे राइट एंगल triangle बना लिया। उसके बाद मैं अपने मन से, अपने इच्छा से, अपने एक तरीके से मैं इसको मान लेता हूँ कि भाई ये टू थीटा है, मैं अपने मन से मान रहा हूँ। तो अगर मानो ये नब्बे है और ये टू थीटा है तो ये मेरा कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर ये नाइन्टी माइनस टू थीटा हो जाएगा। सीधी सी बात है, तभी तो त्रिभुज के तीनों कोनों का जोड़ हमारा एक सौ अस्सी होगा होगा। ठीक है, अब आ जाइए इस वाले लाइन में, ये आपका ढाई है और ये भी आपका ढाई है, समझ रहे हैं मेरी बात को यहाँ पे आप, यानी ये दोनों के दोनों रेखाएं क्या हैं, बराबर हैं। और अगर दोनों के दोनों रेखाएं बराबर हैं इसका मतलब ये दोनों कोण भी हमारे बराबर होंगे। ठीक है, तो आप मुझे बताइए एक बात, ये टू थीटा है तो बाकी दोनों का जोड़ कितना होगा, तो बोलोगे one eighty minus two theta. समझ गए यहाँ पे, क्योंकि एक त्रिभुज का तीनों कोनों का जोड़ टू थीटा होता है, सॉरी एक सौ अस्सी होता है, और अगर ये टू थीटा है तो यानी इन दोनों को जोड़ने पे कितना आएगा, one eighty minus two theta. ये दोनों के दोनों मेरे बराबर हैं, यानी इसके आधे होंगे तो इसका आधा कितना होगा, तो इसका आधा ये नाइन्टी माइनस थीटा होगा और ये भी हमारा नाइन्टी माइनस थीटा होगा। क्लियर है ये बात यहाँ पे। जैसे ये नब्बे था तो नब्बे था तो इसे मैंने टू थीटा मान लिया तो ये नाइन्टी माइनस टू थीटा हो गया। ये टू थीटा आया, इस triangle में बात करते हैं तीनों का जोड़ एक सौ अस्सी है तो ये टू थीटा है तो ये one eighty minus two theta होंगे, आधा आधा किया तो इतना आ गया। उसी तरीके से अगर मैं यहाँ बात करता हूँ तो समझिएगा ज़रा, इन तीनों triangle में यानी इन तीनों एंगल्स को जोड़ने पे कितना आना चाहिए, एक सौ अस्सी। एक सौ अस्सी में ये अगर नाइन्टी माइनस टू थीटा है तो यानी इन दोनों को जोड़ने में कितना आएगा, तो इन दोनों को जोड़ने पे नाइन्टी प्लस मेरे भाई टू थीटा आ जाएगा।
इन दोनों को जोड़ने में कितना आएगा, 90 प्लस टू थीटा। ये साढ़े दस है तो ये भी साढ़े दस होगा, यानी बोथ आर इक्वल. और अगर बोथ इक्वल है तो मेरे भाई ऐसे समझ लो यहाँ पे कि ये 90 प्लस टू थीटा है तो ये दोनों 90 यहाँ पर सॉरी ये 90 माइनस टू थीटा है तो ये 90 प्लस टू थीटा होगा और 90 प्लस टू थीटा का आधा आधा होंगे, यानी ये 45 प्लस थीटा होगा और ये भी हमारा कितना होगा, तो ये भी मेरे भाई 45 प्लस थीटा होगा। समझ गए यहाँ पे? <clears throat> कोई टेंशन की बात है तो बताओ। मान लो इस एंगल को x मान लो ज़रा एक पल के लिए। अब ज़रा यहाँ पर जो काले कलर से मैं ड्रॉ करूँगा देखना, एक सीधी रेखा पर तुम्हारा जो कोण बनता है वो कितने का बनता है, 180 का बनता है। 180 में पहला वाला पार्ट तुम्हारा कितना है, 45 प्लस थीटा। यहाँ पर जो तुम्हें पता करना है उसको तुमने x मान लिया है, और ये वाला पार्ट तुम्हारा कितना है तो बोलोगे 90 माइनस थीटा है। तीनों को जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, 180 आ जाएगा भाई। तीनों को जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, 180 आ जाएगा। ये दोनों तुम्हारे ख़त्म हो जाएंगे और साफ तौर पर 9 और 4 35, यानी x की वैल्यू जो है वो हो जाएगी 180 माइनस नब्बे और 45 यानी 135 के करीब में। साफ तौर पर x का मान तुम्हारा 45 आ जाएगा। ये करेक्ट आंसर है भाई। तो कौन सा ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर जो सी है वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, तो ये एक बहुत ही शानदार, ज़बरदस्त और जिंदाबाद क्वेश्चन था। यहाँ पे आप इस तरीके से इस सवाल को बना सकते थे। ठीक है, यहाँ पर एक और ट्रिक आप कर सकते हैं और वो यहाँ पर ये कर सकते हैं कि अपने हिसाब से यहाँ थीटा को कुछ भी मान लें। यकीन मानिए आप यहाँ पर अपने हिसाब से थीटा को कुछ भी मान लेंगे ना तब भी आपकी वैल्यू आ जाएगी। जैसे मैं इस क्वेश्चन को अगर बनाऊँ ना तो मुझे यहाँ पर साफ तौर पे दिख रहा है कि ये क्वेश्चन जैसे कंसेप्ट मैंने आपको कभी भी बताया नहीं और <clears throat> अभी तक तो खैर उसकी आवश्यकता पड़ी नहीं, इसलिए मैंने बताया नहीं। एक होता है कि जब triangle का मात्र एक ही एंगल दिया गया होता है तो बाकी दोनों में आप फ्री होते हैं कुछ भी मानने के लिए। जैसे मैं इस क्वेश्चन को रिडिज़ाइन करके आपको एक और शॉर्ट तरीका बताता हूँ तो ये सारे कन्फ्यूजन्स आपके माइंड से क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, अगर मैं यहाँ बात करूँ तो क्या-क्या मुझे मिटाना पड़ेगा, ये सारा हटाना पड़ेगा। ठीक है, उसके बाद ये सारा कबाड़ा, मतलब ये सारे थीटा वीटा वाले जितने भी मान है ना, ये सारे हटाने पड़ेंगे। कुछ चीज़ें मैं बना के आपको दे रहा हूँ, देखते चलो। जैसे मानो ये पॉइंट एफ था, यहाँ पॉइंट था, यहाँ पॉइंट था, ये साढ़े दस था हमारा तो ये भी हमारा साढ़े दस था, और ये हमारा ढाई था तो ये भी हमारा ढाई था। हमेशा जैसे इस बात को ध्यान रखना, मान लो यहाँ पर x और y की वैल्यू को अगर आप पाँच कहते हो, मैं पहले भी कहता हूँ, तो इसका मतलब कोई फिक्स नहीं है। जैसे x की वैल्यू को वन लोगे तो y फोर होगा, x को दो लोगे y तीन होगा, यहाँ तीन लोगे ये दो होगा, मतलब दे आर नॉट फिक्स मेरे भाई।
तो अगर ये फिक्स नहीं है तो उस केस में आप क्या करोगे, उस केस में आप फ्री हो कुछ भी एंगल मानने के लिए। तो जैसे मानो ये 90 है तो आपको यहाँ ए का और यहाँ सी का कुछ फिक्स नहीं है, लेकिन इतना ज़रूर पता है कि ए प्लस सी बराबर कितना होगा 90। अब आपको अगर ए प्लस सी बराबर होगा मेरे भाई 90 के ना, तो आप ए को कुछ भी मान लो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ए को ज़ीरो मान लो, ए को 90 मान लो, ए को कुछ भी मान लो कोई फ़र्क, जैसे एक्स प्लस वाई बराबर 90 है तो उसी तरीके से ए प्लस सी बराबर 90 है, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा यहाँ पे। तो आपने कहा सर इसको आसान भाषा में करने के लिए एक काम करते हैं, मैं क्या करता हूँ इसको ज़ीरो डिग्री मान लेता हूँ। मान लो मैं समझा रहा हूँ ज़ीरो डिग्री, उसके बाद इस triangle में आ जाओ ज़रा। तो इस triangle में मेरे भाई अगर आ जाओगे तो आप क्या कहोगे, ये वाली लेंथ और ये वाली लेंथ दोनों के दोनों बराबर है। त्रिभुज के तीनों कोनों का जोड़ 180 होता है। ये हमारा ज़ीरो है, इसका मतलब ये दोनों का सम कितना होगा 180, और इन दोनों का सम 180 होगा, इसका मतलब ये हमारा 90 होगा, तो ये हमारा कितना हो जाएगा 90 हो जाएगा। <clears throat> ठीक है, आ जाओ भाई, ये तुम्हारा 90 है और ये तुम्हारा ज़ीरो है, इसका मतलब ये वाला एंगल तुम्हारा कितना होगा, तो बोलोगे सर 90, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोनों का जोड़ 180 होता है। मैंने इसको ज़ीरो माना तो ये 90, 10 मानूँगा तो 80, 20 मानूँगा तो 60, ऐसे करके समझना, ठीक है। अब उसके बाद मैं तुम्हें क्या कहना हो, मान लो ये 90 है, ये साढ़े दस है और ये साढ़े दस का मतलब ये दोनों के दोनों बराबर होंगे, तो बोलोगे हाँ सर। यानी अगर ये 90 है तो ये कितना कितना होगा, तो बोलोगे सर ये 45 और 45 होगा, तो हाँ सर। तो बस निकल नहीं गया ये बीच वाला पार्ट। बताओ त्रिभुज की एक सीधी रेखा पर कोण कितना होता है, 180 होता है। ये 90 और 45 है यानी 135 है, और अगर ये 135 है तो बीच वाला कितना हो जाएगा, 45 हो जाएगा। आप यहाँ कुछ भी वैल्यू पुटिंग ले सकते हैं, कोई नेसेसरी नहीं है। ज़ीरो के जगह 100 मान लो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। 100 मानोगे तो ये 40 और 40 हो जाएगा, ठीक है, ये तुम्हारा माइनस दस हो जाएगा। तो अपने हिसाब से कुछ भी वैल्यू ले सकते हो, मतलब यहाँ कोई भी लिमिटेशन, कोई भी बाउंडेशन आपके ऊपर नहीं है। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ देखिए 44 नंबर क्वेश्चन क्या कहा गया। कहा गया एबीसी एक राइट एंगल triangle है। जैसे मानो ये हो गया, ये हो गया, ये बी हो गया और ये सी हो गया। तो ABC right angle triangle है, एंगल ए जो है वो हमारा 90 है, एडी जो है वो हमारा परपेंडिकुलर है, और किसके ऊपर परपेंडिकुलर है तो बीसी के ऊपर। कहा गया है एसी और एबी, जैसे एसी जो है वो एबी का दो गुना है, तो अगर मैं एबी को एक्स मानता हूँ तो एसी मेरा कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। तो इस हिसाब से मेरा बीसी कितना हो जाएगा, ये एक्स है और ये टू एक्स है, तो ये कितना हो जाएगा, रूट फाइव एक्स हो जाएगा। मैं बस अभी इतना लिख रहा हूँ यहाँ पे। तो इसका वैल्यू एक्स माना, इसका वैल्यू टू एक्स माना, ये तुम्हारा फाइव एक्स आ गया। तुमसे यहाँ किसका मान पूछा गया, बी डी का। याद करो एकदम भोर भोर में, सुबह सुबह में जो है वो एकदम सुबह सुबह का मतलब शाम को जब पढ़ाए थे तो एक प्रॉपर्टी राइट एंगल triangle का याद दिलाए थे। और क्या याद दिलाए थे कि अगर आपको ए बी का स्क्वायर निकालना है, ए बी का स्क्वायर निकालना है तो बी डी इंटू क्या करना पड़ेगा, बी सी करना पड़ेगा। याद आ रहा है कि नहीं याद आ रहा है बताओ, तो बोलोगे हाँ सर। तो ए बी का स्क्वायर का मतलब क्या होता है, ए बी का स्क्वायर का मतलब एक्स का स्क्वायर होता है। बी डी की बात करें तो बी डी हमें नहीं पता है, और बी सी की बात करते हैं मेरे भाई तो बी सी हमारा रूट अंडर फाइव एक्स है। एक्स से हमारा एक्स खत्म हो जाएगा तो सीधा सीधा हम बोलेंगे एक्स अपॉन रूट फाइव बराबर हो जाएगा किसके, तो एक्स अपॉन रूट फाइव बराबर हो जाएगा हमारे बी डी के। अब आप बोलोगे सर ऐसा तो कोई ऑप्शन ही नहीं मैच कर रहा है, बताइए ऐसा तो कोई ऑप्शन ही नहीं मैच कर रहा है यहाँ पर, ठीक है, कि बी डी की value x upon root five. तो भाई देखो जो बी डी है वो सारे ऑप्शंस में बी सी के तुलना में दिया गया है, किसमें दिया गया, बी सी में। तो एक काम करो बी सी की वैल्यू रख दो, बी सी की वैल्यू कितनी है, रूट फाइव एक्स है, तो यहाँ रखना जरा, तो बोलोगे सर ये तो root five x upon two आ गया। इसी तरीके से इसमें रखोगे, इसी तरीके से इसमें, इसमें रखना एक बार, तो बोलोगे sir root five x upon five है ये, और अगर हम देखें तो रूट फाइव इसे कितनी बार में कटेगा, रूट फाइव बार में, यानी ये एक्स अपॉन रूट फाइव आ गया। मेरे बी डी का मान एक्स अपॉन रूट फाइव और इस ऑप्शन का मान एक्स अपॉन रूट फाइव, यानी यही ऑप्शन सही है।
क्वेश्चन नंबर 45 देखते हैं पहले, क्वेश्चन नंबर 45 क्या है और क्वेश्चन नंबर 45 से आगे बढ़ते हैं। त्रिभुज एबीसी में अगर हम देखें यहाँ पर तो ये जो हमारा triangle एबीसी है, इस triangle एबीसी की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो ए बी सी हो गया, डी जो हो गया वो ए सी नाम पर एक पॉइंट हो गया, D is a point on A C such that A D to D C three ratio four. A D और डी सी का अनुपात कितना है, तीन और चार का है। ए डी बी का मान अगर हम बात करते हैं बच्चे तो ए डी बी का मान हमारा कितना हो जाएगा, ए डी बी का मान हमारा 40 डिग्री हो जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें ए सी बी का मान तो ए सी बी का मान हमारा कितना हो जाएगा, ए सी बी का मान हमारा 30 डिग्री हो जाएगा। ए बी की वैल्यू की बात करते हैं तो ए बी की वैल्यू हमारी 21 हो जाएगी। बी सी की वैल्यू की बात करते हैं, बी सी हमारा 28 हो जाएगा। तो क्वेश्चन में हमसे कहा गया find angle A B and C, कि एंगल ए बी सी का मान कितना है। अब जैसा कि अगर आप यहाँ देखेंगे तो छोटी सी बात को मेरी देखिए, इसकी वैल्यू 23 है, इसकी वैल्यू 28 है, उसके बाद ये 3 है और ये 4 है। आप लोगों को मैंने एंगल बाइसेक्टर में क्या बता रखा है, एंगल बाइसेक्टर में मैंने एक बात बता रखा है कि जैसे मानो अगर सामने वाले से मैंने एक एंगल बाइसेक्टर बनाया है तो अगर ये 3 और 4 के अनुपात में है तो ये भी हमारे 3 और 4 के अनुपात में होंगे। या फिर हम ऐसा कह सकते हैं कि अगर यहाँ पर इन दोनों का रेशियो और इन दोनों का रेशियो सेम हो जाए तो जो लाइन खींची गई है वो क्या कहलाता है, एंगल बाइसेक्टर कहलाता है, कोण समद्विभाजक कहलाता है। ठीक है, समझ में आ गया मेरी बात को यहाँ पे। तो अगर आप यहाँ गौर से देखेंगे तो जैसे ये रेशियो थ्री और फोर का है और सात को अगर हम काटते हैं तीन से और सात को काटते हैं चार से तो ये भी रेशियो हमारा थ्री और फोर का होने वाला है। इसका मतलब यहाँ पर ये जो लाइन है, ये लाइन हमारी क्या है, तो ये रेखा हमारी एंगल बाइसेक्टर है। समझ गए, ये रेखा हमारी क्या है, तो ये रेखा हमारी एंगल बाइसेक्टर है मेरे भाई। अब अगर ये लाइन एंगल बाइसेक्टर है, इसका मतलब क्या होगा, ये दोनों कोण हमारे बराबर हो जाएंगे।
ठीक है। अब ज़रा समझना, ये वाला जो triangle है डी बी और सी, तो डी बी सी का ये जो हमारा क्या है, तो ये एक्सटीरियर एंगल है, बाहर वाला कोण है, और बाहर वाला कोण जो होता है बराबर होता है अंदर दोनों कोणों के जोड़ के, यानी जो 40 होगा बराबर होगा 30 प्लस 10 डिग्री के, यानी यहाँ 30 और 10 मिलकर कितना बनाएंगे 40। अब चूंकि ये एक एंगल बाइसेक्टर है और ये एंगल बाइसेक्टर है मेरे भाई, तो अगर ये 10 है तो ये भी हमारा कितना होगा, ये भी हमारा 10 हो जाएगा। तो टोटल एंगल एबीसी का मान कितना होगा, टोटल एंगल एबीसी का मान जो है वो हमारा 20 डिग्री हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 46 को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 46 क्या है, तो सबसे पहले मैं आपको इस पूरे सवाल को समझा दूं। तो पूरे सवाल में ऐसा दिया गया है कि देखो ये एक triangle है और ये triangle तुम्हारा आइसोस्केलेस triangle है, सम द्विबाहु त्रिभुज है, दिया गया है आपको यहाँ पे। दूसरा वाला भी जो triangle है ये भी आपका एक आइसोस्केलेस triangle है, समद्विबाहु त्रिभुज है। In the given figure P Q R and A J B are two isosceles triangle. उसके बाद जी जो है वो हमारा सेंट्रोइड है, सेंट्रोइड जानते हैं केंद्रक कौन से वाले का, तो पी क्यू आर का ये सेंट्रोइड, ठीक है। उसके बाद हमसे कहा गया ये रेखा इसके पैरेलल है और ये रेखा इसके पैरेलल है, ठीक। पूरे के पूरे triangle पी क्यू आर का मान हमें दिया गया कितना है, तो 108 सेंटीमीटर स्क्वायर है एरिया, यानी पूरा बड़ा वाला triangle का एरिया कितना है, 108 है। उसके बाद हमसे यहाँ पर कहा गया क्यू आर, ये क्यू आर का मान हमारा कितना है, तो क्यू आर का मान हमारा 18 है, ये भी हमसे कहा गया है, ठीक है। तो हमसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ये जो ट्रेपीजियम आप देख रहे हैं पी जी ए और क्यू, इस ट्रेपीजियम की जो ये हाइट होगी ना, ये हाइट हमारी कितनी होगी, आप ये हाइट बता दो। What is the height of trapezium P G A Q. ये क्वेश्चन आपको लगा के जाना चाहिए अपने मेंस के लिए, बहुत ही बढ़िया सवाल आप इसे कह सकते हैं। तो असल में यहाँ पर इसकी हाइट हम निकालेंगे कैसे, वो देखिए जरा। जैसे मान लीजिए आपने क्वेश्चन देखा, अब यहाँ पर हमें एक एक छोटी छोटी बातों को फॉलो करना है, बाकी मेरे ऊपर छोड़ दो। <clears throat> 108 एरिया हो गया आपका, ठीक है, और 108 एरिया होने के बाद क्या हो गया मेरे भाई, तो नीचे वाले बेस की वैल्यू कितनी दे रखी है, तो 18 दे रखी है। इंपॉर्टेंट डेटा अपने काम का हमें निकालना है। देखो ये पूरा का पूरा वैल्यू आपको कितना दिया गया था, ये पूरा का पूरा वैल्यू आपको 18 दिया गया था, दिया गया था ना, ठीक है। ये कैसा triangle है ये बताओ, आइसोस्केलेस triangle है, है, ठीक है। ये आपका क्या है, तो सेंट्रोइड है। अगर आप कोई भी triangle बच्चे देखते हो तो जो सेंट्रोइड होता है वो triangle को किस अनुपात में बांटता है, तो 2 और 1 में। ये सरकम रेडियस होता है, ये इन रेडियस होता है, होता है कि नहीं, तो बोलोगे हाँ सर। यानी ये रेशियो हमारा 2 और 1 का अनुपात में होगा, ठीक है। अच्छा, ये लाइंस आपके पैरेलल हैं, तो अगर ये पैरेलल लाइन है तो जिस अनुपात में ये दोनों होंगे उसी अनुपात में ये भी आपके होने वाले हैं। बस इतना बताइए पहले, तो बोलेंगे हाँ सर। रेशियो तो हमारा कॉमन ही होने वाला है, रेशियो में कहीं पर कोई बदलाव नहीं आएगा।
ठीक है। पूरा हमारा पी क्यू आर पूरे triangle का एरिया कितना है? 108। तो आधे triangle का एरिया कितना होगा? क्योंकि एरिया आधा आधा में बढ़ जाएगा, आइसोस्केलेस triangle है, तो यानी इसका एरिया 54 होगा। ये पूरा एरिया 54 है, समझिएगा मेरी बात को, ठीक है। तो आप यहाँ से क्या कर लेंगे, आप यहाँ से हाइट निकाल लेंगे कि भाई in triangle P Q O, in triangle P Q O जो हमारा एरिया दे रखा है वो कितना दे रखा है, तो एरिया हमारा दे रखा है 54। तो अगर हम एरिया की बात करेंगे तो हाफ इंटू, ठीक है, क्या कहोगे, क्यू ओ कहोगे भाई, और इंटू कितना कहोगे, पी ओ कहोगे, बराबर हो जाएगा चौवन के। तो बोलोगे sir half into Q O का मान हमारा कितना है, पूरी वैल्यू 18 है, तो ये क्यू ओ का मान हमारा कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा, और पी ओ का मान नहीं पता, खत्म करते हैं चौवन। 9 से हमने काटा 6 बार में, पूरा का पूरा पी ओ का मान निकल के आ गया कितना, 12। अब आपके पास अपॉर्चुनिटी है, क्या है कि ये पूरा का पूरा पीओ कितना है, 12 यूनिट है, यानी ये तीन पार्ट जो है वो 12 के बारे में बता रहे हैं। तो अगर ये तीन भाग 12 के बारे में बता रहे हैं तो एक भाग कितने के बारे में बता रहा है, एक भाग 4 के बारे में, तो यानी ये कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा। और यहाँ दो भाग कितने के बारे में बता रहा है, तो दो भाग हमारा 8 के बारे में बता रहा है। इससे क्या हो गया, मेरी इसकी भी हाइट निकल गई और मेरी इस वाले पार्ट की भी हाइट निकल गई। हालांकि उस आठ की कोई आवश्यकता नहीं है, फर्जी डेटा है, आप उसे छोड़ भी दोगे तब भी आपका कुछ नहीं जाएगा। उसी तरीके से आप यहाँ पर भी देखो मेरे भाई, तो ये पूरा का पूरा 18 था, यानी ये हमारा कितना हो जाएगा 9। इस 9 के कितने टुकड़े करने हैं, तीन। तीन टुकड़ों का मान 9 है, एक टुकड़ा का मान कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा यहाँ पे, और दो टुकड़े का मान हो जाएगा 6। वापस मैं कह रहा हूँ इस 6 की कोई आवश्यकता नहीं है, आप इधर इसे मिटा दो, इधर इस 8 को मिटा दो, कोई नीड नहीं है। अब आप मुझे बताओ अगर ये 3 है और ये 4 है तो ये कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा। हो जाएगा भाई, बताइए, ठीक है। अब देखिए जैसे ये एक पार्ट 3 है तो टोटल पार्ट हमारा कितना है, 3 का 3 गुना 9 है ना। जैसे छोटे वाले triangle की भुजा अगर एक यूनिट है तो बड़े वाले का उसका 3 गुना है। उसी तरीके से ये जो जी सी ए जी है ना, <clears throat> अगर इस ए जी को आप देखोगे तो ये छोटे वाले का एक तरीके से हाइपोटेनस है, तो बड़े वाले का हाइपोटेनस कितना होगा, 5 का 3 गुना 15 हो जाएगा। चलो ठीक है। अब उसके बाद मुझे बताओ यहाँ पर ये एक ट्रेपीजियम है, ठीक है, इस ट्रेपीजियम का हमारे पास दोनों पैरेलल साइड आ गया, तो हाँ जी आ गया, ठीक है। अगर इसका एरिया दिया गया हो तो इसकी हाइट निकाल सकते हैं। अब इस ट्रेपीजियम की एरिया निकालनी है, ट्रेपीजियम की एरिया कैसे निकालेंगे ये बताइए। तो इस पर्टिकुलर ट्रेपीजियम का एरिया निकालने के लिए पूरे एरिया में से पी क्यू ओ में से इस छोटे वाले के एरिया को माइनस कर दो। तो यहाँ सीधा सीधा बोलना कि area of trapezium, area of trapezium यहाँ पर कौन सा? P Q O G, P Q O G बराबर होगा किसके? पूरे पी क्यू ओ के, पूरे यहाँ पर triangle पी क्यू ओ में से माइनस कर दो यहाँ पर जी ए ओ के, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो जी ए ओ को माइनस कर दो तो पी क्यू ओ यानी पूरा का पूरा एरिया कितना हो जाएगा, पूरा का पूरा एरिया पी क्यू ओ का आपने देखा था चौवन है और इसका एरिया हाफ इंटू इसका बेस तीन इंटू कितना हो जाएगा चार, यानी यहाँ पर आ जाएगा इसका एरिया अड़तालीस। अब यहाँ देखेंगे तो आप बोलेंगे सर ट्रेपीजियम का एरिया निकल के आ गया, अड़तालीस निकल के आ गया सर, अड़तालीस एरिया है, पैरेलल साइड्स की वैल्यू दी है, हाइट तो निकाल ही लोगे ना भाई। तो वही बात है कि देयरफॉर आप बोलोगे सर एरिया बराबर क्या होता है, एरिया बराबर half into sum of parallel sides, पाँच जमा पंद्रह इंटू डिस्टेंस बिटवीन देम, यानी हाइट हो जाएगा। एरिया की वैल्यू अड़तालीस है और हाफ इंटू पैरेलल साइड्स का सम कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा और इंटू कितना हो जाएगा एच, दो से दो खत्म, अड़तालीस को दस से भाग किया, फोर पॉइंट एट हमारा करेक्ट आंसर आ गया है। अगले सवाल पर आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। In the given figure P Q R is isosceles triangle in which P Q जो है वो हमारा पी आर के बराबर है। ये जो पी क्यू है हमारा ये पूरा का पूरा पी आर के बराबर है, मतलब पूरा पी क्यू और पी आर बराबर है। उसके बाद हमसे कहा है पी एस और पी टी बराबर है, ये पी एस और हमारे पी टी जो हैं ये भी दोनों बराबर हैं। एंगल टी एस आर का मान हमारा कितना दे रखा है, बीस दे रखा है। तो हमसे यहाँ क्यू पी एस का मान पूछा गया, क्यू पी एस का मान हमारा कितना होगा। यानी अगर हम बात करते हैं क्यू पी और एस, यानी ये वाली वैल्यू कितनी होगी। टेंशन की कोई बात नहीं है, ये भी एक अच्छा सवाल है, इसको अच्छे से ही निपटाएंगे हम लोग और कोई बात नहीं है। आप मुझे बताइए अगर ये आपको 20 डिग्री है तो एक पल के लिए अगर आप इसे x मान लेंगे तो कुछ बुराई है? तो बोलेंगे नहीं, x छोड़िए आप इसे थीटा मान लीजिए। मान लीजिए ये आपका 20 और ये थीटा है, तो ये जो बाहर में जो कोण बनता है बच्चे, ये बाहर वाला कोण क्या होता है, इन दोनों के जोड़ के बराबर। 20 है और थीटा है तो ये कितना हो जाएगा हमारा 20 प्लस थीटा हो जाएगा। बोलो तो अगर ये 20 है और ये थीटा है तो ये बाहर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 20 प्लस थीटा हो जाएगा। ठीक है, कितना हो जाएगा भाई, 20 और प्लस थीटा हो जाएगा। चलिए अब अगर मान लीजिए ये और ये दोनों के दोनों भुजाएं बराबर हैं, ये दोनों के दोनों भुजाएं क्या हैं, बराबर हैं, क्वेश्चन में दिया गया है। तो अगर ये दोनों भुजाएं बराबर हैं तो अगर ये मेरा 20 प्लस थीटा है तो ये वाला भी एंगल मेरा कितना हो जाएगा, 20 प्लस थीटा हो जाएगा। हो जाएगा, समझ रहे हैं ना बात आप लोग। अब ज़रा देखिए तो ये पूरा का पूरा जो हमारा लाइन है, ये लाइन हमारा क्या है, पी आर है, और ये पूरा का पूरा जो लाइन है हमारा ये पी क्यू जो है ये बराबर है। और अगर ये दोनों भुजाएं बराबर हैं तो इनके द्वारा बना कोण भी बराबर होगा। बताओ कोई दिक्कत की बात है तो कि ये हमारा अगर थीटा है तो ये भी हमारा कितना हो जाएगा, ये भी हमारा थीटा हो जाएगा।
ठीक है, अब ज़रा पॉइंट को समझना, मुझे ये वाला एंगल निकालना है, तो इस वाले एंगल को निकालने के लिए मुझे यहाँ पर इस triangle के पास आना पड़ेगा और इस triangle में आके हमसे ये कहना पड़ेगा कि देखो अगर मैं तुम्हारे एक्सटीरियर वाले एंगल में से इस वाले एंगल को माइनस कर दूं तो तुम्हारा ये वाला एंगल मिल जाएगा। ये पूरा एंगल कितना है तो बोलोगे सर ये 40 प्लस थीटा है, 40 प्लस थीटा में से थीटा माइनस कर दो तो ये वैल्यू कितनी निकल के आ जाएगी, 40 निकल के आ जाएगी, यानी करेक्ट आंसर कितना है तो ऑप्शन नंबर बी है भाई। आ जाइए क्वेश्चन नंबर 49 देखते हैं क्या कहा गया क्वेश्चन नंबर 49 में। तो क्वेश्चन नंबर 49 में हमसे कहा गया कि इन triangle ABC, ये हमारा एक triangle है और इस triangle का मान क्या है तो ए हो गया, बी हो गया और सी हो गया। इस triangle ABC में डी और ई जो है वो AC और BC के ऊपर पॉइंट है। AC के ऊपर पॉइंट हमारा डी है और BC के ऊपर जो पॉइंट है वो हमारा क्या है, ई है। कहा गया D and E are point on the side AC and BC respectively such that D is parallel to AB। अगर हम बात करते हैं तो जो हमारा डी है ये हमारा ए बी के पैरेलल हो जाएगा। ठीक है, F is a point on C। अगर हम बात करते हैं तो ये पूरा का पूरा सी है, यहीं पर कोई F नाम का बंदा है और F एक पॉइंट है C के ऊपर। उसके बाद हमसे क्वेश्चन में यहाँ कहा गया कि C का मान जो है वो हमारा कितना है, C का मान जो है वो हमारा 18 है। CF का मान हमारा कितना है, CF का मान हमारा 7.5 है। ठीक है, तो हमसे यहाँ BC का मान पूछा गया है कि BC की वैल्यू हमारी कितनी होगी, BC की वैल्यू जो होगी वो हमारी कितनी होगी, आप मुझे यहाँ पर ये बताइए कि what is the value of BC। असल में ये डबल सिमिलैरिटी के ऊपर क्वेश्चन है मेरे भाई यहाँ पे। ठीक है कि डबल सिमिलैरिटी आप इसमें लगाते हैं, एम्प्लाई करते हैं। ठीक है, अब डबल सिमिलैरिटी का कंसेप्ट आपको कैसे आता है वो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा। कैसे यहाँ पर एक फोटो मैं बना के आपको बताता हूँ, और आज के बाद जीवन में जब भी देख लेना ना, मतलब कहते हैं ना यहाँ पे कि <clears throat> यहाँ पे चोर आ, क्या बोलेंगे, मैं आपको ऐसे समझा लो कि ए बी सी है कि जहाँ पर एक तरीके से ऐसे कहावत हमारे यहाँ कही जाती है, शायद आप भी सुने होंगे कि अगर आप समंदर को देखते हैं और जहाँ पानी एकदम शांत है, यूँ समझ लो सबसे ज़्यादा गहराई वहीं पर है। ठीक है, यानी शांत पानी का मतलब क्या हो गया कि सबसे ज़्यादा गहराई है। उसी तरीके से geometry में भी अगर आप देखेंगे और स्पेशली अगर आपको एक triangle के अंदर ऐसा एक एन देखने को मिल जाए, triangle के अंदर एक ऐसा एन देखने को मिल जाए ना, इसका मतलब वहां पर डबल सिमिलैरिटी लगाई गई है। triangle के अंदर एन का मतलब क्या हो गया, डबल सिमिलैरिटी लगाई गई है, जहां पर साफ लफ्जों में कहता है कि ये वाली रेखा इसके पैरेलल है और ये वाली रेखा आपकी इसके समानांतर है। ठीक है, उस केस में कैसे होता है समझो। उस केस में जैसे मैं आपको बताऊं तो मानो यहाँ पर ये वाला पार्ट अगर वन है और ये वाला पार्ट यहाँ टू है, अगर ये दोनों वन और टू के रेशियो में है तो सबसे पहले छोटा वाला triangle पकड़ा जाता है। छोटा वाला triangle पकड़ा जाता है तो कौन से पॉइंट्स को आप यहाँ पर, जैसे मानो ये डी हो गया और ये मानो ई हो गया, तो छोटा वाला triangle ए डी सी आप लेते हैं, उसमें अगर आप देखेंगे ये वन और टू के रेशियो में है और ये रेखा पैरेलल है, तो ये भी आप इसको वन और टू का ही रेशियो बना लेते हैं। किस रेशियो को बना लेते हैं आप इन्हें, तो वन और टू के रेशियो में बना लेते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद अगर आप यहाँ देखेंगे तो मैंने अभी आपको क्या समझाया, मैंने अभी आपको ये समझाया कि ये बीच वाले लाइन पर आप फोकस मत करो, ये बीच वाले लाइन की कोई आवश्यकता नहीं है। अभी जो फोकस करनी है आपको, बस यहाँ पर ये देखो, जैसे बीच वाले में इस पर फोकस ही मत करो ये क्या है क्या नहीं, सिर्फ इस पर इतना फोकस करो कि भाई ये वन और टू के रेशियो में है तो ये भी वन और टू के ही रेशियो में होगा। उसके बाद अगर हम यहाँ पर आते हैं और अगर हम यहाँ देखते हैं तरीके से, कायदे से यहाँ पे, तो जैसे मानो यहाँ पर ये जो है ना ये triangle है। अब इस triangle की अगर हम बात करते हैं तो ये triangle में अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो ये वाला जो लाइन है अब इस वाले लाइन के हमारे पैरेलल है, तो ये छोटा पार्ट हमारा वन है। देखो ये वन और टू था, इसके कारण ये वन और ये टू हो गया। अब अगर हम बात करते हैं triangle ए, बी और सी में, जहां पर आपका ये मान लीजिए कि डी ई नाम का या डी जी नाम का कोई लाइन है, डी जी नाम का लाइन, अगर ये लाइन इसके पैरेलल है, ये वन और टू के रेशियो में है ना, तो इसका मतलब ये हमारे कितने हो जाएंगे वन में, और ये कितना हो जाएगा इसका दो गुना हो जाएगा। तो अक्सर ऐसे केस में या तो इसकी वैल्यू देता है, इसकी वैल्यू देता है, या दोनों की वैल्यू देता है। जैसे कल के दिन यहाँ ये कह देता कि ये दस है, ठीक है, तो ये दस हो जाता तो ये बीस हो जाता, यानी एक का मान अगर तीस है, अगर एक का मान तीस है तो दो का मान कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा। तो हमें यहाँ जब भी मैंने क्या कहा कि एक triangle बनाओ और उसके अंदर ऐसा आपको एन दिख जाए ना, तो पहले जिस अनुपात में ये दोनों है उसी अनुपात में ये दोनों हो जाएंगे, और जिस अनुपात में ये होंगे उसी अनुपात में, जैसे छोटा वाला वन, ये वाला दो, यहाँ से छोटा वाला पूरा वन और ये वाला कितना हो जाएगा दो। ये इसी तरीके से हमारी चीज़ें चलती हैं। तो हमने यहाँ पर वही बात कहा कि भाई ये फोकस करना है आपको। जैसे अगर आप यहाँ देखोगे तो साफ लफ्ज में क्वेश्चन में कहा है कि जो आपका ये डी एफ है वो हमारे पैरेलल है, और किसके पैरेलल है, तो D F is parallel to A B, ठीक है। और उसके बाद कहा गया ये लाइन इसके पैरेलल है, आपको एक एन दिख गया और वो भी उल्टा वाला एन दिख गया, ये सारी बातें दे रखी हैं। अब ये देखो ये साढ़े सात है और ये पूरा का पूरा अठारह है, इसी हमारा अठारह दे रखा है। अठारह में से साढ़े सात अगर आप निकालोगे तो कितना हो जाएगा, साढ़े दस हो जाएगा। आप इन दोनों का जरा रेशियो देखो एक बार, इन दोनों के अगर आप रेशियो को देखोगे ना भाई, तो रेशियो देखोगे तो क्या बोलोगे, बोलोगे सर अगर पंद्रह से काटते वन पॉइंट फाइव से पाँच बार में और पंद्रह से काटेंगे सात बार में वन पॉइंट फाइव से, यानी ये दोनों पार्ट के रेशियो हमारे कितने हैं, पाँच और सात में है। तो अगर हम triangle ए, ई और सी में देखेंगे, ये पाँच पार्ट है और ये सात पार्ट है, तो यानी ये भी हमारा फाइव रेशियो किस में हो जाएगा, फाइव रेशियो सेवन में हो जाएगा। ये पाँच और सात के अनुपात में है तो ये भी पाँच और सात के अनुपात में हो जाने वाले हैं। अब ज़रा हम अगर ये आ जाते हैं छोटे से वाले पॉइंट पे, अब हम triangle ए, बी और सी में देखते हैं। ये वाली लाइन जो है मतलब हमारी कौन सी डी ई, ये पैरेलल है हमारे किसके, तो पैरेलल है हमारे ए बी के। यानी अगर हम ये रेखा को इस रेखा के पैरेलल बनाते हैं तो उसके बाद यहाँ पर ये जो है अगर देखो फाइव है और ये अगर सेवन पार्ट है तो ये भी हमारा फाइव हो जाएगा और ये भी हमारा सेवन हो जाएगा। यानी यहाँ पर ये हमारा कितना हो जाएगा फाइव पार्ट और ये वाला पार्ट पूरा कितना हो जाएगा सेवन पार्ट। ये पाँच और सात के अनुपात में है तो ये भी पाँच और सात के हमारे अनुपात में हो जाने वाले हैं। ठीक है, समझ में आ गया बात यहाँ पे। अब अगर आप बोलोगे तो बोलोगे सर देखो पाँच की वैल्यू यहाँ पर कितनी है, अठारह है, तो सात का मान कितना होगा। तो असल में अगर मुझे बीसी की वैल्यू निकालनी है तो मैं यहाँ क्या कहूँगा, मैं यहाँ कहूँगा देखो पाँच यूनिट की वैल्यू कितनी है, अठारह है, यानी ये जो अठारह दिया गया है ये अठारह कितने की वैल्यू है, तो पाँच यूनिट की वैल्यू है। और मुझसे आप क्या चाहते हैं, बी का मान चाहते हैं। अगर मुझसे बी का मान चाहते हैं तो मैं सात से मल्टीप्लाई करूंगा, और मुझसे अगर पूरा बीसी का मान चाहते हैं तो सात प्लस पाँच यानी बारह यूनिट से मल्टीप्लाई होगा। समझ गए यहाँ पे, ठीक है। बारह अठे छियानवे, उसके बाद यहाँ क्या हो जाएगा, बारह बारह नौ इक्कीस, इक्कीस दशमलव छः, इक्कीस दशमलव छः का मतलब हो जाएगा तैंतालीस दशमलव दो, यानी हमारा पूरा का पूरा आंसर कितना आ जाएगा फोर्टी थ्री पॉइंट टी। इससे मल्टीप्लाई करके भाग से कर देना, फोर्टी थ्री पॉइंट टू आने वाला है, ऑप्शन नंबर बी आने वाला है। अगला सवाल हम यहाँ देखते हैं क्वेश्चन नंबर पचास, ये भी हमसे एक बढ़िया ही क्वेश्चन पूछा गया है, ज़रा इसको भी देखिए। आ जाओ, क्वेश्चन में दिया गया है दिए गए फिगर में हम अगर बात करते हैं तो पी डी क्यू यानी ये वाला जो एंगल है, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर है। आप देखिए, सॉरी बराबर नहीं है, माफ़ करिएगा, यहाँ पे कहा गया कि ये वाला एंगल यानी मान लेते हैं इसको अल्फा और ये वाला एंगल मान लेते हैं बीटा। ठीक है, तो क्वेश्चन में कहा गया है यहाँ पर क्वेश्चन में पी डी और क्यू हो गया और साथ में हमारा पी हो गया, बी हो गया और ए हो, इन दोनों को जोड़ने में हमारा कितना आ रहा है, एक सौ अस्सी आ रहा है। ठीक है, हमसे यहाँ पर किसका मान पूछा गया है, तो हमसे यहाँ पर ये पूरा का पूरा ए डी का मान पूछा गया है। और कब पूछा गया यहाँ पे, अगर बी सी का मान हमारा अठारह दे रखा है, यानी अगर हम बात करें ये पूरा का पूरा बी सी जो है अगर हमारा अठारह दे रखा है तो हमसे यहाँ पर पूरा का पूरा ए डी का मान पूछा गया है कि भाई तुम ए डी का मान बता दो। क्या इसके अलावा कुछ और यहाँ पर जानकारी दी गई है, तो जी हाँ बिल्कुल, जैसे डी पी का मान दिया गया है, डी पी का मान हमारा कितना है, तो अगर हम बात करते हैं तो जैसे डी पी हो गया, ये वैल्यू हमारी नौ है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं ए पी और पी सी, ठीक है, ए पी और पी सी का रेशियो है कि ये ए पी है और ये पी सी है यहाँ पे, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा चार और तीन के रेशियो में ये दोनों हो जाने वाले हैं। देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये तो पता है कि नौ है, मुझे सिर्फ यहाँ पर इसकी वैल्यू निकालनी है। आपको यहाँ ए डी का मान निकालना है, तो मैंने कहा ना दो तरीके हैं, एक इसको बाकायदा हम सॉल्व करेंगे और दूसरा यहाँ पर थोड़ा सा अपने दिमाग का प्रयोग करेंगे। ठीक है, मुझे अगर पूरा का पूरा एडी का मान पता करना है तो एडी का मान पता करना है यानी दो टुकड़ों का मान पता करना है, यानी मेरा इसका मान तो पता है कि ये वैल्यू कितनी है, नौ है, तो मुझे इसकी वैल्यू देखनी है। ठीक है, साथ में अगर देखोगे तो ये जो एपी आएगा ये आपका चार का मल्टीपल है, चार के रेशियो में कहा गया ना ये फोर रेशियो थ्री में, यानी ये चार का मल्टीपल है। तो अगर हम मेरे भाई जितने भी मेरे पास ऑप्शंस हैं उन सब ऑप्शंस में से अगर मैं नौ को घटा दूं तो क्या बच जाएगा, जैसे ये सारी ये सत्रह किसकी वैल्यू है, तो ये सत्रह पूरी की पूरी एडी की वैल्यू है। इस एडी में से नौ घटा देंगे तो मात्र ये बच जाएगा, और ये जो भी ऑप्शन में बचेगा उसमें वो कितना आंसर किसका मल्टीपल होना चाहिए, चार का मल्टीपल होना चाहिए।
होना चाहिए ना। तो मैंने यहाँ पर तुरंत दिमाग लगाया, मैंने कहा यार सत्रह में से नौ घटा दो, आठ आ जाएगा, ठीक है। अट्ठारह में से नौ घटा दो, नौ आ जाएगा। पंद्रह में से तुम नौ घटा दो, छः आ जाएगा। सोलह में से नौ घटा दो, सात आएगा। इनमें से चार का मल्टीपल कौन है? ऑप्शन नंबर ए है, यानी यही आंसर होगा। बस बात खत्म। सॉल्व करना बाद की बात है, सिमिलैरिटी लगाना बाद की बात है। हम ऐसे भी तो सवाल को कर सकते हैं ना भाई कि आप सोचो ना, this A P is a multiple of four, चार के मल्टीपल में नौ जोड़ने पर यहाँ हमारा ऑप्शन आएगा, तो अपने ऑप्शन में से नौ घटा देंगे तो वो चार का मल्टीपल होगा। सत्रह में से नौ घटा दिया, आठ आ गया जो कि चार का मल्टीपल है भाई, तो यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, बस बात खत्म। ठीक है, अब आपको डिटेल में जाना है तो मैं डिटेल में भी जाने का एक तरीका बताता हूँ, वो आप कैसे जा सकते। जैसे मैंने यहाँ देखा कि ये अल्फा और बीटा है, इन दोनों का जोड़ 180 है, तो मैंने कहा भाई देखो ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, तो अगर हम बात करते हैं एंगल ए बी सी और उसके बाद यहाँ पर जो है, ठीक है, या मैं ऐसे कह लेता हूँ, सबसे बढ़िया आप यहाँ समझना, छोटी सी बात है, ठीक है, कि मेरे भाई यहाँ पर इन दो एंगल को जोड़ने पे 180 आता है। मुझे इन दो एंगल से मतलब नहीं है, असल में मुझे इस triangle और इस triangle में रिलेशन ढूंढना है। अगर मैं रिलेशन नहीं ढूंढूंगा ना तो मेरे लिए बहुत नुकसान की चीज़ें हो जाने वाली है। तो मैंने कहा यार तू अल्फा है ना, तो एक काम कर, इसको हम क्या बनाते हैं, इसको हम 180 माइनस अल्फा बनाते हैं। क्या बनाते हैं, तो 180 माइनस अल्फा बनाते हैं। या वो छोड़िए, उससे अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप ऐसा लिख सकते हैं बहुत ही शानदार तरीके से कि देखो जैसे क्वेश्चन में हमें दिया गया है और क्वेश्चन में अल्फा बीटा को भी हटा देते हैं हम लोग यहाँ पे। क्वेश्चन में मात्र हमें क्या दिया गया है, तो क्वेश्चन में हमें कहा गया ए बी और मान लो पी, तो यहाँ कहा गया एंगल ए हो गया, बी हो गया और पी हो गया, और प्लस हमारा हो जाएगा पी डी क्यू, ये हो जाएगा पी डी और क्यू, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा पी हो गया, डी हो गया, क्यू हो गया, इसकी वैल्यू कितनी है, 180 है। कितनी है मेरे भाई, तो 180 है। अब अगर हम बात करते हैं इसी 180 के बारे में, तो इस 180 को यहाँ पर हटा देते हैं। क्यों, मैं बताता हूँ। आप ये देखो, ये एक स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन है कि नहीं, तो बोलोगे हाँ। इस स्ट्रेट लाइन में ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये भी दोनों तो 180 है, यानी कहने का मतलब एंगल हमारा P हो गया, D हो गया, C हो गया, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर PDQ हो गया, तो ये हो जाएगा P हो जाएगा, D हो जाएगा, Q हो जाएगा, ये भी तो हमारा 180 है, यानी ये भी 180 और ये भी 180। क्वेश्चन में दिया गया था ये दोनों का सम 180 और लीनियर पेयर के माध्यम से मुझे पता है ये दोनों का सम 180, तो मेरा PDQ और ये दोनों खत्म हो जाएंगे। तो मैं यहाँ बोलूँगा ABP बराबर है PDC के, यानी ABP, यानी अगर हम बात करते हैं तो ये वाला एंगल बराबर हो जाएगा हमारे किसके, PDC के, यानी वाला एंगल के, यानी अगर ये अल्फा है तो ये भी मेरा कितना हो जाएगा, अल्फा हो जाएगा। समझ गए, ये दोनों एंगल मेरे क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे।
अब अगर ये दोनों एंगल बराबर हो जाएंगे तो मैं इन दोनों triangle में बड़े प्यार से सिमिलैरिटी ढूंढ सकता हूँ। बोलोगे गुरुदेव कैसे? देखो सिमिलैरिटी का मतलब कोई भी दो कोण को बराबर करना होता है, होता है ना यहाँ पे। तो जैसे मानो ये अगर अल्फा है तो ये भी हमारा अल्फा हो जाएगा, ये अगर मान लीजिए यहाँ पर बीटा है तो ये भी हमारा कितना है, बीटा है। क्यों? वर्टिकली अपोजिट से। तो अगर एक अल्फा दूसरा अल्फा, एक बीटा दूसरा बीटा, तो तीसरा भी ऑटोमेटिक बराबर, और अगर तीसरा बराबर है तो मेरे भाई यहाँ पर क्या कहेंगे, हम बोलेंगे कि भैया तुम दोनों क्या हो गए, सिमिलर हो गए, तुम दोनों क्या हो गए, समरूप हो गए। ठीक है, कोई टेंशन की बात यहाँ पे बोलोगे नहीं। अब जैसे समरूप हो गए तो सिमिलैरिटी को लिखते कैसे हैं, समझना मेरी बात को। तो आप बोलोगे सर देखो मेरे अल्फा के आगे, इसके अल्फा के आगे क्या है, तो इसके अल्फा के आगे एपी है, तो यहाँ एपी लिख लो, और यहाँ नीचे वाले triangle में अल्फा के आगे क्या है, थ्री है, तो वो लिख लो। समझ गए? ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो जैसे ये अल्फा के आगे ये रहा, बीटा के आगे ये रहा, और ये तीसरा वाला एंगल है, समझ गए। अब तीसरे वाले एंगल के आगे अगर आप बात करो तो क्या है आपका, बीपी है। सबके सामने लिखते चलो, सिमिलैरिटी का मतलब रेशियो लिखना होता है। इसके अल्फा के आगे एपी है तो इसके अल्फा के आगे क्या हो गया, पीसी यानी तीन हो गया। उस तरीके से इसके बीटा के आगे क्या है, तो इसके बीटा के आगे आपका एबी है, ठीक है। तो यहाँ इसके बीटा के आगे क्या हो गया, सीडी हो गया भाई। उसके बाद यहाँ अगर हम बात करते हैं इसका थर्ड एंगल, थर्ड एंगल के सामने हमारा बीपी हो गया, यहाँ पर कितना हो गया, तो बीपी हो गया भाई, ठीक है। यहाँ पर इसके थर्ड एंगल के आगे हमारा क्या हो गया, तो पीडी हो गया, यानी पीडी की वैल्यू कितनी है, तो नौ है। यहाँ पर हमें इस्तेमाल करना चाहिए था, हमें ये तीन नहीं लेना था। असल में अगर हम यहाँ देखते तो ये फोर रेशियो थ्री था, ये कितना था, तो फोर अपॉन थ्री था मेरे भाई। मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूँ, दोबारा से यहाँ सिमिलैरिटी मैं आप लोगों के सामने लिख देता हूँ। इसके अल्फा के आगे चार है तो इसके अल्फा के आगे तीन होगा, यानी चार और तीन। इसके बीटा के आगे ए बी है तो इसके बीटा के आगे हमारा सी डी हो जाएगा। इसका जो थर्ड एंगल बच गया, इस थर्ड एंगल के सामने हमारा क्या है, बीपी है, और ये थर्ड एंगल के सामने हमारा क्या हो जाएगा, पीडी, यानी पीडी का मतलब कितना हो गया, नौ। यहाँ से सीधा आप बीपी का मान निकाल सकते हैं। आप ऐसे कह सकते हैं सर ये तीन का हमारा तीन गुना है तो ये चार का तीन गुना कितना हो जाएगा, बारह। तो साफ तौर पे आप यहाँ से क्या बोलेंगे, आप यहाँ बोलेंगे सर बीपी का मान कितना हो जाएगा, बीपी का मान हमारा बारह हो जाएगा। कितना हो जाएगा सर, बारह हो जाएगा। क्या बीपी का वैल्यू निकालने से आपको कोई स्पेशल बेनिफिट मिलने वाला है? ठीक है। अब उसके बाद अगर हम आ जाते, चलो देखते हैं यहाँ पर बीपी का मान निकालने से कुछ फायदा है या नहीं है। अब अगर हम क्वेश्चन में देखते हैं, जैसे मानो ये हमारा कितना हो गया, बारह हो गया, ये बारह है हमारा और ये पूरा अठारह है, तो यानी ये हमारा छः हो गया, वही वाली बात है, ठीक है। तो ये बीपी हमारा कितना आ चुका है, बीपी हमारा बारह आ चुका है, और ये हमारा कितना आ चुका है, पीसी हमारा, पीसी हमारा छः आ चुका है।
अब अगर हम आ जाते हैं अपने सवाल में, ये बी बी सी की कोई आवश्यकता नहीं है, इसको तो आप कोई कंसिडर नहीं करो तो बेहतर है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब वापस से हम यहाँ पर आ जाते हैं तो ज़रा हम गौर से देखेंगे सवाल में। तो जैसा कि मैंने आपसे कहा यहाँ पर पूरे के पूरे लाइन में देखो, ये हमारा किस रेशियो में है, तो ये हमारा जो है <clears throat> पूरा का पूरा बीपी हमारा आया था, ठीक है। और बीपी की वैल्यू हमारी कितनी थी, तो बीपी की वैल्यू हमारी आ गई बारह। देखो तीन का ये तीन गुना नौ है तो चार का तीन गुना बारह। क्वेश्चन में हमसे पूरा बीसी का मान अठारह दिया गया था और ये हमारा बारह था, तो ये वैल्यू हमारी छः आ गई। अब वापस उसी तरीके से कई सारे तरीके, देखो इसके दोनों साइड पता है और इसमें आपको एक साइड पता है तो आप दूसरे की वैल्यू निकाल लोगे। ये देखो तीन का दो गुना कितना है, छः है, तो यहाँ चार का दो गुना कितना हो जाएगा मेरे भाई, आठ हो जाएगा। चार का दो गुना कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। उस आधार पर आप आंसर दे पाओगे। दोबारा से मैं यहाँ बता देता हूँ, दोबारा से मेरी बातों को समझ लीजिएगा बड़े ध्यान से यहाँ पे, ठीक है। ये वैल्यू बारह आई और ये वैल्यू बारह आई तो ये कितना हो गया छः, ये तीन का दो गुना छः है तो यहाँ चार का दो गुना आठ हो जाएगा और आठ प्लस नौ हमारा कितना आ जाएगा, सत्रह आ जाएगा। ये हमारा करेक्ट आंसर है। तो यहाँ से हम quadrilateral की शुरुआत करते हैं, ठीक है। quadrilateral के बारे में उम्मीद करते हैं कि कुछ चीज़ें आप लोगों को पता होंगी मेरे भाई यहाँ पर कि quadrilateral होता क्या है, ठीक है, और कैसे इसके ऊपर सवाल बनते हैं, पेपर में कैसे सवाल पूछे जाते हैं, सौ बातें मेरे भाई। तो दुनिया में कोई भी अगर मान लीजिए कि कोई भी यहाँ पर जो है polygon ऐसा है जिसके हमारे चार साइड हैं ए बी सी डी नाम का, तो उसे हम क्या कहते हैं, quadrilateral कहते हैं। एक quadrilateral जो होता है उसके कई सारे टाइप हो जाते हैं। स्क्वायर भी एक quadrilateral है, रेक्टेंगल भी एक quadrilateral है, रोम्बस भी quadrilateral है, ट्रेपीजियम भी quadrilateral है, यानी कई सारे हमारे जो हैं सारे के सारे quadrilateral के टाइप हैं। आगे चल के धीरे धीरे देखेंगे कि कैसे भुजा के आधार पे, कैसे कोण के आधार पे हम क्वाड्रिलेटरल्स को बांटते हैं। तो यहाँ पर मैंने क्या कहा, यहाँ पर मैंने कहा कि यार ये quadrilateral कोई भी चार साइड को जोड़ दो तो quadrilateral बन जाता है। quadrilateral का एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी हो जाता है कि अगर quadrilateral में सभी साइड्स के मिड पॉइंट्स को जोड़ोगे, सबके क्या जोड़ोगे, सबके मिड पॉइंट्स को जोड़ोगे, तो सबके मिड पॉइंट्स को यहाँ जोड़ने में क्या हो जाएगा, जो अंदर बनेगा ना, मान लीजिए यहाँ पर, तो ये हमारा जो पी क्यू आर एस बनेगा, ये पी क्यू आर एस क्या हो जाएगा, पी क्यू आर एस हमारा पैरेललोग्राम हो जाएगा, ठीक है। तो पी क्यू आर एस यहाँ क्या हो जाएगा, पैरेललोग्राम। तो कभी भी किसी भी quadrilateral के मिड पॉइंट्स को जोड़ने पे क्या मिलता है हमें, पैरेललोग्राम मिलता है। अब आ जाओ इस क्वेश्चन में हमसे क्या कहा है वो जरा हम देखते हैं। क्वेश्चन में हमसे कहा है कि एक हमारे पास quadrilateral है और quadrilateral का नाम क्या है, ए बी सी डी करके है। मान लेते हैं कोई भी अजीबो गरीब quadrilateral आप बना लिया करो। उसके बाद कहा गया कि एंगल सी का मान हमारा 72 है और यहाँ पर जो है एंगल डी का मान हमारा कितना है, तो एंगल डी का मान हमारा 28 है। हमसे कहा गया कि यार एंगल ए का बाइसेक्टर हो गया, ये देखो इसका कोण समद्विभाजक, और एंगल बी का बाइसेक्टर हो गया, इसका कोण समद्विभाजक। ये दोनों के दोनों कहाँ मिलते हैं, तो दोनों के दोनों हमारे ऊपर मिलते हैं। तो हमसे एंगल ए ओ बी का मान, यानी हमसे इसका मान पूछा गया कि ये वैल्यू हमारी कितनी होगी।
ठीक है, अब यहाँ पर इस quadrilateral के छोटे से प्रॉपर्टी को एक हम आपको समझाते हैं कि असल में quadrilateral में होता क्या है। जैसे मान लीजिए quadrilateral की सबसे बड़ी बात करें तो दुनिया का आप कोई भी quadrilateral बना लो, कोई भी quadrilateral फर्क नहीं पड़ता यहाँ पे। ये हमारा हो जाएगा ए, ये हमारा हो जाएगा बी, ये हमारा हो जाएगा सी और ये हो जाएगा हमारा डी। तो ये quadrilateral A B C D है। अगर मैं मानो यहाँ पर इस एंगल के बाइसेक्टर को बनाता हूँ और यहाँ पर इस एंगल के बाइसेक्टर को यहाँ ले जाके जोड़ता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर जो बीच में एंगल बनेगा ना ये कितना होगा, ये आपको सीखना ज़रूरी है। आप प्रूफ कर लेना अपने आप में या कोई भी वैल्यू लेके सेटिस्फाई कर लेना, मैं प्रूफ बता देता हूँ। ये एंगल अगर मानो यहाँ पर जो बनेगा वो कितना बनेगा, तो सीधा सीधा बोलोगे सर यहाँ जो एंगल बनेगा वो बनेगा angle C plus angle D का आधा। सीधी सी बात है भाई यहाँ पर, यानी बीच में जो कोण बनेगा ना तो इसके पीछे कौन है, डी है, और इसके पीछे कौन है, सी है, दोनों को जोड़ के आधा कर दो तो वो यहाँ बीच में एंगल बनने वाला है। ये quadrilateral के बाइसेक्टर्स के प्रॉपर्टी होते हैं कि अगर इसके बाइसेक्टर को जोड़ोगे और इसके जोड़ोगे तो बाकी जो दो कोण बच गए उनको जोड़ के आधा कर दो, यहाँ पर वही कोण बनने वाला है। तो क्या मुझे अब बताने की ज़रूरत है यहाँ पर कि यहाँ हमारा एंगल ए ओ बी कितना होगा, बताओ बताओ, बताने की ज़रूरत है नहीं ना। क्या हो जाएगा, दोनों को जोड़ के आधा, तो 28 प्लस बहत्तर और बट्टे में कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो बोलोगे सर आंसर कितना आएगा, 50। यही हमारा करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर सी जो है, चलो कहीं घूमने चले, इज द करेक्ट आंसर है। आ जाइए, ये हमारा quadrilateral हो गया ए बी सी डी करके। अब ये A B C D quadrilateral की बात करते हैं तो ई जो है, E is a point in the interior of quadrilateral such that D and C are bisector of angle D. अगर मान लीजिए ई नाम का कहीं पर कोई भी बिंदु है जहां ये डी जो हो जाएगा ये एंगल डी का बाइसेक्टर हो जाएगा और जो सी है हमारा वो एंगल सी का बाइसेक्टर हो जाएगा, कि D E and C are bisector of D and C respectively. और फिर हमें बी का मान दिया गया और बी का मान कितना दिया गया, तो बी का मान हमारा 82 दिया गया है। साथ में एंगल डी ई सी का मान हमें दिया गया 80 दिया गया भाई, और हमसे यहाँ किसका मान पूछा है, ए का मान पूछा है, बताओ कितना होगा। अब यहाँ ए का मान बताना है तो मैंने क्या कहा, ये बीच वाला कोण इन दोनों के जोड़ का आधा होता है, यानी अगर हम बात करते हैं तो ये जो 80 हो जाएगा ये हमारा बराबर होगा किसके, तो x plus eighty two by two के मेरे भाई, ठीक है। हालांकि यहाँ सीधा सीधा आंसर आप लोग दे सकते हैं, ऑनेस्टली बताऊं तो। अब एक बच्चा होगा जो यहाँ पर ये सॉल्व करेगा, अच्छा 80 बराबर x प्लस ये बाई टू, फिर यहाँ दो से ले जाएगा 160 बनाएगा, बराबर करेगा x प्लस एटी टू के, फिर उसके बाद तब जाकर इसके अंदर से 160 में से इसे माइनस करेगा तो 78 बराबर x। भाई इतना नहीं करना होता पेपर में, इतना समय है वाकई में आपके पास। आप ये बताइए बीच वाला औसत है, अगर हम बात करें यहाँ एवरेज का कंसेप्ट लगा लो ना यार, एवरेज का कंसेप्ट लगा लोगे कुछ बिगड़ जाएगा, दुनिया उजड़ जाएगी, नहीं होगा ना कुछ भी। यहाँ पे क्या है, छोटी छोटी चीज़ों पर ध्यान देना होता है। ये बीच वाला एवरेज है, एवरेज है यहाँ पर, ये हमारा औसत से कितना ज़्यादा है दो, तो ये हमारा औसत से दो कम होगा भाई, 78 होगा, बात खत्म यहाँ पे। अगर ये औसत से तीन ज़्यादा होता तो औसत से तीन कम, पाँच ज़्यादा होता पाँच कम।
तो सीधा सा आंसर देना होता है, इसमें छोटे छोटे कैलकुलेशंस नहीं करने होते। अस्सी से दो ज़्यादा, अस्सी से दो कम, आंसर कितना आ जाएगा? सीधा सेवेंटी एट, बात खत्म। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। 53 नंबर सवाल देखते हैं क्या कहा गया है 53 नंबर क्वेश्चंस को। कहा गया है ए बी सी डी एक quadrilateral है, तो सबसे पहले हमने एक quadrilateral यहाँ बना लिया, कोई भी quadrilateral आप यहाँ बना लो, ए हो गया, फिर उसके बाद बी हो जाएगा, फिर सी हो गया और फिर डी हो गया। ये quadrilateral है मेरे भाई, जिसमें डायगोनल बी डी की वैल्यू की अगर हम बात करते हैं, पूरा का पूरा बी डी हमें दे रखा है और ये कितना दे रखा है चौंसठ। एक हमसे कहा कि ए एल नाम का जो है इसके ऊपर परपेंडिकुलर है और A L perpendicular on B C और दूसरा हमारा हो जाएगा C M perpendicular on B D, दोनों यहीं पर होगा। ए एल की वैल्यू हमें दे रखी है तेरह दशमलव दो और सी एम की वैल्यू हमें दे रखी है कितना हो जाएगा तेरह दशमलव दो ये है। सी एम की वैल्यू जो है वो हमारा सोलह दशमलव आठ है। पक्का त्रिभुज का क्षेत्रफल पूछा होगा, जी हाँ बिल्कुल त्रिभुज का क्षेत्रफल पूछा है, ठीक है। किसी भी quadrilateral का एरिया, जैसे ये कोई quadrilateral स्पेसिफाइड नहीं है कि ये पैरेललोग्राम है, ट्रेपीजियम है, रोम्बस है, फलाना फलाना क्या है, कोई स्पेसिफिकेशन नहीं है। तो आज के बाद याद कर लो जीवन में कि कभी भी अगर मान लो दुनिया का कोई भी quadrilateral का एरिया निकालोगे तो जैसे मानो ये quadrilateral आपका क्या हो गया, ए बी सी डी हो गया ना, ठीक है। अब ये A B C D quadrilateral में मुझे एरिया निकालना है, तो यहाँ पर क्या होता है, कोई भी एक डायगोनल दे दिया जाता है और इस डायगोनल पर ऐसे दो परपेंडिकुलर गिरा दिए जाते हैं, ऐसे समझ लीजिए। <clears throat> और आपसे कहा जाता है कि यहाँ पर जो एरिया ऑफ quadrilateral होगा, यानी यहाँ ए बी सी डी का जो क्षेत्रफल होगा वो मेरे भाई कितना होगा। तो आप इसको ए बी सी डी को ए बी सी डी लेके मत चलो, आप इसको दो अलग अलग triangle लेके चलो। ये मेरा एक अलग triangle है, ऊपर वाला एक अलग triangle है, यानी पूरे quadrilateral का एरिया निकालना है तो मुझे यहाँ पर ए बी डी का एरिया और प्लस यहाँ पर बी सी डी का दोनों का एरिया निकालना है। ए बी डी का एरिया कैसे निकालेंगे, तो हाफ इंटू, अगर आप देखोगे तो ये बी डी आपका क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा, और इंटू यहाँ अगर बात करते हैं तो मानो ये एच वन हो जाएगा और ये आपका एच टू हो जाएगा, तो हाफ इंटू ये एच वन हो जाएगा। दूसरे वाले का एरिया कैसे निकालोगे, तो बोलोगे हाफ इंटू बी डी और इंटू कितना हो जाएगा, एच टू हो जाएगा मेरे भाई। यानी इसका area half into base into height, इसका एरिया हाफ इंटू बेस और इंटू कितना हो जाएगा हाइट, दोनों का हमने लिख दिया। अगर हम देखते हैं तो हाफ इंटू यहाँ पर क्या हो जाएगा, बी डी हो जाएगा, और यहाँ बात करते हैं तो बोलेंगे sir H one plus H two ये हमारी वैल्यू हो जाएगी। यानी आज के बाद अगर कभी भी किसी भी quadrilateral का चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालना होगा तो हाफ कर देना, उसके डायगोनल को मल्टीप्लाई कर देना और उसके ऊपर जो दोनों परपेंडिकुलर्स हैं उन्हें आप क्या करना, जोड़ देना मेरे भाई। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो हमें अगर मान लीजिए एरिया निकालना है तो एरिया निकालने के लिए क्या करेंगे, हाफ इंटू यहाँ पर दोनों परपेंडिकुलर्स को जोड़ दो, सोलह और तेरह उनतीस, और ये हो जाएगा हमारा तीस, और इंटू उसके बाद यहाँ पर बी डी की वैल्यू, बी डी की वैल्यू कितनी दे रखी है मुन्ना, तो बी डी की वैल्यू तुम्हारी जो है क्वेश्चन में कहा गया चौंसठ दे रखा है, तो चौंसठ लिख लो यहाँ पे।
ठीक है भाई, दो से काट लोगे कितनी बार में, बत्तीस बार में, बत्तीस तीन के छियानवे, नौ सौ साठ करेक्ट आंसर आ जाएगा सीधा। ठीक है, तो एक बेसिक क्वेश्चन था हमारा ये quadrilateral के ऊपर। आ जाओ चलो क्वेश्चन नंबर 54 पर चलते हैं और क्वेश्चन नंबर 54 हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 54 क्या है। क्वेश्चन नंबर 54 में कहा गया है area of a quadrilateral A C D is 36 centimetre. तो यहाँ पर जो है ये हमारा quadrilateral हो गया ए सी डी और ई, और इस पूरे quadrilateral का एरिया हमें कितना दे रखा है, तो 36 सेंटीमीटर स्क्वायर हमें दे रखा है। बी जो है वो मिड पॉइंट है किसका, तो बी जो है वो मिड पॉइंट है हमारे एसी का। अगर हम बात करते हैं तो बी जो है वो हमारा मिड पॉइंट हो गया किसका, पूरा का पूरा एसी का। हमसे यहाँ पर कहा गया है ये triangle है बच्चे, find the area of triangle A B E, ठीक है, ये वाले पार्ट का एरिया कितना होगा। और कंडीशंस दिए गए हैं, कंडीशंस क्या दिए गए हैं वो भी देख लीजिए। तो कंडीशन दिया गया है कि भाई ये जो तुम्हारा एसी है ना ये पैरेलल है, और किसके पैरेलल है, तो पहली बात तो तुम्हारे डी के, और दूसरा ये जो तुम्हारा बी है ना ये पैरेलल है तुम्हारे किसके, तो इसके। यानी एक तरीके से अगर हम बात कर ले तो एक छोटा सा पैरेललोग्राम बनाने की यहाँ पर कोशिश की गई है, छोटी सी कोशिश है बेचारों की, देखते हैं सक्सेसफुल हो पाता है नहीं हो पाता है। तो जैसे आप ऐसे समझो, मान लो ये हमारे दो पैरेलल लाइन है, जैसे मैं इस फिगर को थोड़ा सा और सही बनाऊँ तो, और ये दो पैरेलल लाइन में हमसे क्या कहा गया कि ये तो एक तुमने ज्वाइन कर लिया है, यहाँ पर ये पूरे लाइन का एक मिड पॉइंट है, यहाँ पर इसके साथ इसको ज्वाइन किया गया है, ठीक है। ये जैसे आपको पैरेलल दिख रहा है वैसे ही एक और पैरेलल यहाँ भी बनाया गया है, और आपसे यहाँ पर मात्र पूछा जा रहा है कि ये वाला एरिया जो होगा वो कितना होगा। आगे चल के यही क्वेश्चन ट्रेपीजियम में भी बनता है। ट्रेपीजियम में क्या होता है, ट्रेपीजियम में ऑलरेडी ये दोनों रेखाएं पैरेलल होती हैं। ट्रेपीजियम के सबसे लॉन्गर साइड के मिड पॉइंट को एक से जोड़कर और उसके बाद रेशियो पूछा जाता है। ये तो दुनिया का सबसे आसान क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। तो इसीलिए मैं इस फिगर को बदल के थोड़ा सा ट्रेपीजियम वाला ही फिगर बना देता हूँ। मंगल भवन मंगल हारी, ये लो भाई हो गया, ठीक है। अब इस ट्रेपीजियम की बात कर लेते हैं तो ये हमारा क्या हो जाएगा, quadrilateral ए सी डी हो जाएगा ना, और ये हमारा हो जाएगा ए सी डी और ई, और यहाँ बी इसका मिड पॉइंट है। पहले हमें इससे ज्वाइन करना है और फिर उसके बाद हमें इसी पार्ट का एरिया बताना है। बताओ जल्दी से, ये पार्ट का एरिया बताना है। अब यहाँ पर क्या होता है, छोटू छोटू कह रहा हूँ <laughs> ठीक है, यहाँ पर ऐसा हो जाता है मेरे भाई, समझना मेरी बात को, ठीक है, कि अगर आप जब भी देखोगे ना, जैसे ये ट्रेपीजियम आपने बनाया, ये रेखा इसके पैरेलल हो जाती है, ठीक है, उसके बाद इसके मिड पॉइंट से जब आप यहाँ लेकर आते हो तो ये हमारा क्या बन जाता है, तो ये ऑटोमेटिक मेरे भाई ये इसके पैरेलल है, ये एक पैरेललोग्राम हो जाता है, ये triangle हो जाता है। तो यहाँ पर अगर आप मान लीजिए बच्चे कि सबसे पहले तो अगर आप इस लाइन को ज्वाइन करते हैं, क्या करते हैं, इस लाइन को ज्वाइन करते हैं, तो ये अपने आप में क्या हो जाएगा, ये अपने आप में एक पैरेललोग्राम हो जाएगा, हो जाएगा।
और पैरेललोग्राम का जो डायगोनल होता है ना, वो आधे आधे एरिया में बांटता है। यानी अगर इसका एरिया वन यूनिट है तो मेरे भाई इसका भी एरिया कितना हो जाएगा, वन यूनिट हो जाएगा। समझ गए मेरी बात को? ठीक है। अब आ जाइए आप यहाँ पर, ये एक आपको एक तरीके से क्या हो गया, पैरेललोग्राम ही मान लीजिए आप इसे, या quadrilateral मान लीजिए। ये quadrilateral में ये वाली भुजा इस वाले भुजा के बराबर है। समझ रहे हैं बात को? ठीक है, कोई टेंशन की बात है। जैसे ये एक पैरेललोग्राम था, ये वन और वन के रेशियो में था, वैसे ही अब ये भी एक पैरेललोग्राम आपका बन जाता है और ये भी किस रेशियो में हो जाता है, तो वन और वन के रेशियो में हो जाता है। या अगर मान लीजिए अगर आप इसको पैरेललोग्राम कंसिडर नहीं भी करना चाहते हैं, उस केस में आप यहाँ पर ये बड़े प्यार से बोल सकते हैं कि देखो ये तो पैरेललोग्राम है, ये फिक्स है कि ये वन और वन के रेशियो में है। दूसरा आप यहाँ ये कह सकते हो कि देखो ये हमारी दो पैरेलल लाइंस हैं और ये पैरेलल लाइन में अगर इस triangle का एरिया हमारा कितना हो जाएगा, वन यूनिट हो जाएगा, ठीक है, तो उसी तरीके से हमारा ये वाला भी एरिया कितना हो जाएगा, वन यूनिट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये हमारा क्या है, मिड पॉइंट है। तो इसीलिए सबसे बढ़िया मुझे जो लगता है वो ये रहता है, आप ऐसे याद कर लो कि भाई ये पैरेललोग्राम था तो ये वन और वन के रेशियो में, और ये पैरेललोग्राम था तो ये भी वन और वन के रेशियो में, यानी टोटल कितने भाग में बढ़ जाते हैं, तीन में। तो हमने कहा ये वन हो गया, ये भी हमारा वन हो गया और ये भी हमारा कितना हो गया, तो वन हो गया। तीनों पार्ट हमारे वन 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 के रेशियो में आ गए। हमसे यहाँ पर quadrilateral का पूरा एरिया दे रखा है छत्तीस। अब जो छत्तीस है वो कितने का भाग है, तीन का मान है, और हमसे यहाँ कितने का वैल्यू निकालना है, वन का निकालना है, यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा करेक्ट आंसर, क्योंकि तीन से जब आप काटोगे तो कितनी बार में जाएगा, बारह बार में। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला सवाल हम लोग देखते हैं यहाँ पर क्या कहा गया। In square P Q R S, ये देखिए एक स्क्वायर हमारा हो गया पी क्यू आर एस, ठीक। अब इस पी क्यू आर एस में यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो मान लीजिए टी नाम का कोई पॉइंट हम यहाँ ले रहे हैं और क्वेश्चन में हमसे यहाँ पर कहा गया टी को यहाँ पे कि यहाँ पर जो है आपका टी क्यू आर, अगर आप देखो यहाँ पर टी हो गया, क्यू हो गया और ये आर हो गया। ये जो triangle है हमारा ये क्या है, इक्विलेटरल triangle है। और क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है पीटीएस का मान हमसे पूछा गया है कि पीटीएस का मान हमारा कितना होगा। ध्यान रखिएगा, मैं बार बार कह रहा हूँ they are not straight lines, ये अलग लाइन है, ये अलग लाइन है, यहाँ पे कभी भी किसी को भी वर्टिकली अपोजिट नहीं कह सकते हैं। अब उसके बाद अगर हम यहाँ देखते हैं तो सबसे पहले जैसे मानो यहाँ से आप इस लाइन को ड्रॉ करो यहाँ पे, तो एंगल आपका कितना हो जाएगा, तो आप साफ तौर पर बोलोगे सर ये एंगल हमारा साठ है, उसके बाद यहाँ पर ये वाला भी एंगल हमारा चूंकि इक्विलेटरल है तो साठ हो जाएगा, ठीक है, ये हमारा कितना हो जाएगा पैंतालीस हो जाएगा, ये हमारा कितना हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। आप चाहो तो ये एक्सटीरियर ज़रूर निकाल सकते हो कि एक्सटीरियर आपका कितना आएगा, तो बोलोगे सर ये हमारा साठ और पंद्रह यानी हमारा पिचहत्तर होगा, लेकिन इसके एक्सटीरियर से आपका इस एंगल का क्या लेना देना है ये बताइए, कोई मतलब बनता है यहाँ पे?
क्या मतलब बनता है? तो देखो, जैसे मानो आपने यहाँ साठ कहा तो ये एंगल आपका कितना हो जाएगा? तीस हो जाएगा ना, क्योंकि पूरा का पूरा कितना बनता है? नब्बे बनता है। और अगर इक्विलेटरल triangle है तो यानी तीनों साइड्स हमारे बराबर हैं। यानी यहाँ पर अब देखते चलो छोटी छोटी बात है, ज़बरदस्त क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है। आप यहाँ पर ये देखो, जैसे ये जो साइड है वही मेरा ये भी साइड है मेरे भाई। अब अगर ये मेरा तीस हो गया, ठीक है, तो इसका मतलब ये दोनों साइड बराबर है, तो ये दोनों एंगल भी हमारे क्या हो जाएंगे? बराबर हो जाएंगे। ठीक है, ये दोनों एंगल भी हमारे क्या हो जाएंगे? बराबर हो जाएंगे। तो मैंने जैसे कहा यार ये तीस है और ये इक्विलेटरल triangle है। इक्विलेटरल triangle का मतलब ये वाली भुजा, ये वाली भुजा और ये वाली भुजा बराबर है, और ये भुजा और ये भी भुजा बराबर, तो इसका मतलब ये दोनों कोण भी हमारे बराबर हो जाएंगे। तीस हो जाएगा तो इन दोनों का सम डेढ़ सौ, डेढ़ सौ का मतलब ये हमारा हो जाएगा पिछहत्तर और ये हमारा हो जाएगा भाई पिछहत्तर। ठीक है, उसी तरीके से मैं अगर यहाँ बात करूं तो यहाँ पूरा कोण बनेगा नब्बे का, ये साठ है तो ये हमारा कितना हो जाएगा? तीस हो जाएगा। अगर ये ए सेंटीमीटर है तो ये भी ए सेंटीमीटर, और अगर ये है तो ये भी है, यानी ये दोनों बराबर, तो इसका मतलब ये भी दोनों जो इनके कोण होंगे ये क्या होंगे? बराबर होंगे। यानी अगर ये तीस है तो ये पिछहत्तर और ये पिछहत्तर, यानी कितना हो जाएगा? पिछहत्तर। अब आप मुझे बताओ एक सीधे पॉइंट पर कितने का कोण बनता है? तो एक सीधे पॉइंट पर पूरा का पूरा तीन सौ साठ का कोण बनता है, और अगर तीन सौ साठ का कोण बनता है तो हम यहाँ क्या बोलेंगे? एक्स प्लस पचहत्तर पचहत्तर हो जाएगा हमारा डेढ़ सौ, प्लस हमारा कितना हो जाएगा? साठ, बराबर हो जाएगा किसके? तीन सौ साठ के भाई। तो यहाँ पर सीधा एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा? तीन सौ साठ में से पहले साठ घटा दो तीन सौ, तीन सौ में से डेढ़ सौ घटा दो डेढ़ सौ, करेक्ट आंसर आएगा। क्या आंसर आएगा? ऑप्शन नंबर डी आएगा। आ जाओ चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पचपन के बाद अगला सवाल हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर छप्पन। बढ़िया क्वेश्चन है। Inside square A B C D B is equilateral triangle, और यहाँ पर यह भी एक अच्छा क्वेश्चन बन जाता है। देखो स्क्वायर में है ना अच्छे अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं, मजा आता है स्क्वायर बनाने में। ये देखिए, ये हमारा जैसे मान लीजिए ए बी सी डी हो गया, ठीक है, ए बी सी डी हो गया यहाँ पे, और कहा गया बी ई सी एक इक्विलेटरल triangle है। यहाँ देखो बी ई सी एक इक्विलेटरल triangle है, और क्वेश्चन में कहा गया यदि सी ई और बी डी ओ पर इंटरसेक्ट करते हैं, यार ये ठीक है, एक वर्ग A B C D, B E C एक समबाहु त्रिभुज है, बी ई सी एक समबाहु त्रिभुज है, मानो यहाँ पर ई नाम का कोई पॉइंट हो। फिर क्वेश्चन में हमसे ये भी कहा गया है कि यहाँ पर जो सी है और आपका बी डी है, ये इंटरसेक्ट करते हैं ओ पे। मानो अगर ई नाम के पॉइंट को यहाँ लेते हैं तो ये हमारा सी हो गया और ये हमारा बी डी हो गया, ये कहाँ इंटरसेक्ट करेंगे? ये हमारा इंटरसेक्ट करेंगे ओ पे।
ये ऐसा क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे, ठीक है। <clears throat> ज़बरदस्त क्वेश्चन है गुरुजी, बिल्कुल मेरे भाई। अब ये क्वेश्चन देखो, एक स्क्वायर ए बी सी डी है आपके पास, उसके बाद बी हो गया, ई हो गया, सी हो गया, एक इक्विलेटरल triangle भी है। साथ में यहाँ पर यह भी कहा गया कि सी हो गया और बी डी हो गया, ये कहाँ पर काट रहे हैं, तो ओ पर काट रहे हैं। तो हमसे यहाँ पूछा गया बी ओ सी का मान, यानी इसका मान हमसे पूछा गया है। तो अगर हम यहाँ देखते हैं कि जो हमारा सी ई हो गया और जो हमारा बी डी हो गया ओ पर, तो पहली बात ज़रा एंगल्स के बारे में जानना, तो ये एंगल कितना हो जाएगा 60, ये तुम्हारा एंगल कितना हो जाएगा मेरे भाई 60, और ये भी तुम्हारा एंगल पूरा का पूरा कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर पूरा एंगल हमारा हो जाएगा कुल मिलाकर 60 डिग्री सर, क्योंकि इक्विलेटरल triangle है। है। अब उसमें यहाँ पर आप अगर छोटी सी बात को समझेंगे तो ये आपका बीडी पूरा का पूरा क्या है भाई, डायगोनल है, और अगर ये विकर्ण है तो विकर्ण है तो ये कोण हमारा कितना बनाएगा, 45 बनाएगा, और अगर ये 45 बनाएगा तो ये हमारा कितना हो जाएगा, 15 हो जाएगा, क्योंकि पूरा का पूरा 60 है। अब बच्चा बच्चा भी यहाँ पर ये बात बता देगा कि सर ये वाला बाहर वाला जो एंगल है ना, ये बाहर वाला ये कितना है। तो भाई ज़रा इस triangle में आप यहाँ देखिए ज़रा गौर से, तो आप यहाँ क्या बोलेंगे, exterior angle is equal to sum of interior opposite angle, 60 15 कितना हो जाएगा, 75 हो जाएगा। करेक्ट आंसर कितना, ऑप्शन नंबर बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, 57 पे क्या कहा है, एक स्क्वायर ए बी सी डी में ए सी और बी डी जो है ऊपर इंटरसेक्ट करते हैं, तो यहाँ कहा गया इन स्क्वायर ए बी सी डी, अगर हम गौर से देखें तो यहाँ पे इन स्क्वायर ए बी सी डी यहाँ पे ए हो गया, फिर बी हो गया, फिर उसके बाद यहाँ सी हो गया और फिर हमारा डी हो गया। तो डायगोनल सबसे पहले तो यहाँ पर ए सी और दूसरा हमारा कौन है, तो बी डी है। ये दोनों के दोनों कहाँ पर इंटरसेक्ट करते हैं, तो ऊपर करते हैं। फिर उसके बाद कहा गया angle bisector of C A B, यानी सी ए बी, यानी इसका एंगल बाइसेक्टर, ठीक है, और किसका कहा गया मीट्स बी डी, ठीक है, यानी इसका जो एंगल बाइसेक्टर है, जो कौन समद्विभाजक है मेरे भाई यहाँ पर, तो इसका एंगल बाइसेक्टर जो है कहाँ मिलता है, बी डी को मिलता है, और बी डी को किस पॉइंट पर मिलता है, तो एफ पर। उसके बाद हमसे क्या कहा गया, बी सी वाले का देखो, बी सी को कहाँ पे मिलेगा ये, तो ये यहाँ पे, एक सेकेंड भाई, यहाँ पे इसको यहाँ एफ पर मिलता है और इसको यहाँ क्या मिलता है, जी पर मिलता है। तो ये जो एंगल बाइसेक्टर है हमारा यहाँ पर एफ पे मिल रहा है और ये जी पर मिल रहा है। तो क्वेश्चन में कहा गया O of G, O F और सी जी का मान जो होगा, ये ओ एफ का मान और भाई सी जी का मान कितना होगा। असल में हमारे पास स्क्वायर है, डायगोनल भी हमारे कहाँ इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ऊपर कर रहे हैं, ठीक है। ये हमारा क्या है, तो हमारा एंगल बाइसेक्टर है, समझ रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। और हमसे जो है यहाँ पर ओ एफ का मान पूछा गया है और किसका मान पूछा गया है मेरे भाई, तो और हमारा सी जी का मान पूछा गया। हमने कहा ठीक है हम बताते हैं।
जैसे मानो मैं इस ए बी को एक पल के लिए दो सेंटीमीटर ले लेता हूँ, मान लो इसकी लंबाई हम दो ले लेते हैं, तो ये भी हमारा पूरा का पूरा दो हो जाएगा, कोई टेंशन की बात है। और जैसा कि आपको पता है यहाँ पर कि ये जैसे मानो triangle है, ये अगर दो हो गया, ये जैसे मानो ए हो गया, और अगर ये ए हो गया तो डायगोनल कितना होता है, तो डायगोनल इसी का रूट दो गुना यानी रूट टू ए हो जाएगा। तो बस यहाँ पर वही बात है, अगर ये दो है और ये दो है तो इसका मतलब ये पूरा कितना हो जाएगा, रूट टू हो जाएगा। अब स्क्वायर के बारे में कुछ बातें जान लो पहले, कि जैसे मानो स्क्वायर बनाते हो, स्क्वायर के बारे में ये हमारा ए बी सी डी नाम का एक स्क्वायर हो गया। सारी प्रॉपर्टी यहाँ लिख दे रहा हूँ। पहली बात यहाँ पर डायगोनल, डायगोनल जो होते हैं वो एक दूसरे को बराबर बराबर भागों में काटते हैं, समझ गए मेरी बात को। दूसरा बात, जो यहाँ कोण बनता है ये तुम्हारा कितने का बनता है, पैंतालीस, और ये कितना बन जाता है, पैंतालीस। इसी के कारण यहाँ कितने का कोण बनता है, नब्बे का। ये चारों पार्ट्स आपस में बराबर होते हैं, ये पार्ट, ये पार्ट, ये पार्ट, ये पार्ट, पैंतालीस पैंतालीस नब्बे। यानी एंगल भी जो होता है ना, पहली बात यहाँ एंगल भी बाइसेक्ट होता है, और दूसरी बात डायगोनल भी जो होते हैं वो भी क्या होते हैं, बाइसेक्ट होते हैं। ठीक है, क्लियर है ये बात यहाँ पे? आ जाओ चलो। तो अगर हम यहाँ समझें तो जैसे ये हमारा, अच्छा एक और बात डायगोनल के बारे में बात कर रहा हूँ, जैसे मानो ये अगर ए हो गया तो ये पूरा का पूरा कितना हो जाता है, ये पूरा का पूरा रूट टू ए हो जाता है। तो मैंने यहाँ पर कहा अगर ये दो है तो हमारा पूरा का पूरा ए सी कितना हो जाएगा, तो ए सी हमारा हो जाएगा इसी का रूट टू टाइम्स, यानी दो रूट दो हो जाएगा। रूट दो कितनी बार, दो बार। रूट दो अगर दो बार है तो एक बार देखो ये ओ जो है वो मिड पॉइंट का काम करता है, ये पूरा टू रूट टू है, इसका मतलब ये रूट टू है हमारा और ये कितना है, तो ये हमारा रूट टू हो जाएगा। अब उसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो ज़रा देखना, ये एक triangle पर आ जाओ, ये ये एक triangle पर आ जाओ। इस triangle में अगर हम बात करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एंगल बाइसेक्टर। एंगल बाइसेक्टर हो जाएगा तो यानी यहाँ पर आप लोग याद करो, आज से हज़ार साल पहले, हज़ार साल पहले क्या कहा गया था कि अगर कोई एंगल बाइसेक्टर होगा तो जिस अनुपात में ये दोनों होंगे उसी अनुपात में हमें इन दोनों को भी करना है। ठीक है, तो यानी अगर हमारा रूट टू और टू है, अब रूट टू और टू का रेशियो क्या होता है बताओ, रूट टू का और टू का रेशियो क्या होता है, रूट टू इसे कितनी बार में, खुद को वन बार में काटेगा, इसे रूट टू बार में। यानी यहाँ पर अगर बात करें तो ये रूट टू और टू है तो ये भी हमारा डायगोनल हमारा दो रूट दो हो जाएगा। और डायगोनल अगर हमारा दो रूट दो हो जाएगा मेरे भाई, ठीक है, तो यानी दो रूट दो का मतलब आधा इसके पास आधा इसके पास, यानी एक रूट दो इसके पास एक रूट दो इसके पास। ठीक है, जैसा कि आपने पढ़ा है कि अगर मान लीजिए कोई triangle और बाइसेक्टर होता है तो बाइसेक्टर जो होता है, जैसे मानो ये अगर वन और थ्री के रेशियो में है तो नीचे वाला बेस भी किस रेशियो में रहता है, वन और थ्री के रेशियो में रहता है। तो अगर हम देखें तो ये दोनों किस अनुपात में है, तो बोलोगे सर रूट टू और टू हमारा यहाँ पर ये किस रेशियो में है, तो वन और रूट टू के रेशियो में है। अगर ये वन और रूट टू के रेशियो में है तो ये जो बेस होंगे ना इनके, ये भी वन और रूट टू के रेशियो में होंगे।
लेकिन अगर आप ध्यान देंगे तो दे ये रेशियो है भाई, वैल्यू नहीं है। वैल्यू निकालना है तो वैल्यू निकालना है तो कैसे निकालोगे, क्या बोलोगे, ओ एफ। क्या बोलोगे मेरे भाई, ओ एफ। सबसे पहले देखो तो बोलोगे भाई देखो सर ये एक स्क्वायर होता है और स्क्वायर में जो होते हैं ये सारे अपने आपस में बराबर होते हैं। ये अगर रूट टू है तो ये भी रूट टू होगा। ये पूरे का मान मुझे पता है रूट टू है और उस रूट टू को इस रेशियो में बांटा गया है तो एफ का मान निकाल सकते हैं। तो हाँ जी, यानी ये पूरा का पूरा रूट टू है और रूट टू कितने की वैल्यू है, तो वन प्लस रूट टू की वैल्यू है। और मुझे उसमें कितने का मान निकालना है, तो मुझे उसमें ओ एफ का मान निकालना है, यानी वन का मान मुझे निकालना है। अगर मुझे बी एफ का मान निकालना होता मैं रूट टू से गुना करता। अभी तक सिर्फ मेरे पास ओ एफ का मान आया है। अब आ जाइए, ये जो रेखा है ना ये आपका एंगल बाइसेक्टर है, और अगर ये एंगल बाइसेक्टर है तो वही बात है कि एक एंगल बाइसेक्टर अगर वन और टू के रेशियो में बांटता है साइड्स को तो नीचे भी वन और टू के रेशियो में बांटेगा। ये हमारा पूरा का पूरा दो है और ये अगर आप देखोगे ना यहाँ पे ये पूरा का पूरा मेरे भाई बड़ा वाला, तो ये दो है और ये कितना है तो टू रूट टू है। यानी अगर ऊपर वाला पार्ट करेंगे तो दो रूट दो हो जाएगा और नीचे वाला पार्ट करेंगे दो हो जाएगा, यानी असल में ये रूट टू और वन के रेशियो में है, यानी ये रूट टू और ये वन। तो मेरे भाई ये भी किस रेशियो में होगा, तो बोलोगे सर ये आपका आ जाएगा रूट टू, रेशियो कितना आ जाएगा वन के। यानी अगर हम यहाँ बात करते हैं किसके बारे में, अगर हम सीजी के बारे में बात करते हैं तो हम सीजी कैसे निकालेंगे, हम बोलेंगे जो ये दो दिया गया है ना, ये दो आपका रूट टू प्लस वन का मान है। कितने का मान है, तो रूट टू प्लस वन का मान है, और मुझे इसमें किसका मान चाहिए, तो मुझे इसमें रूट टू का मान चाहिए। समझ में आ गया। अब क्वेश्चन में कहा गया आप इन दोनों का रेशियो ले लीजिए, ले लीजिए मेरे भाई रेशियो यहाँ पे। जब आप इन दोनों का रेशियो लेंगे तो इससे हमारा ये खत्म, रूट टू से हमारा ये खत्म, आंसर वन और टू आ जाएगा। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर है। खुश रहिए भाई। क्वेश्चन नंबर 58 को देखते हैं। अब देखिए 58 के बाद से आपको क्या पढ़ना है, 58 में आपको पढ़ना है रोम्बस। अब रोम्बस असल में होता क्या है उसके बारे में समझते हैं। तो रोम्बस के बारे में अगर हम जानकारी जानें तो देखो रोम्बस एक ऐसा quadrilateral होता है जिसके चारों साइड जो होते हैं वो क्या होते हैं, बराबर होते हैं। अगर हम यहाँ बात करते हैं रोम्बस के बारे में तो जैसे मानो ये हमारा रोम्बस हो गया, ठीक है। रोम्बस की पहली बात, रोम्बस एक ऐसा पैरेललोग्राम आप कह सकते हो, quadrilateral ना कह के थोड़ा सा स्पेसिफाई करोगे तो कहोगे सर ये एक ऐसा पैरेललोग्राम है जिसके चारों साइड क्या है, बराबर है। मतलब ये भी हमारा ए है, ये भी हमारा ए है, ये भी हमारा ए है और ये भी हमारा क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। इसके अलावा जो रोम्बस की सबसे खूबसूरत बात है हमारी, वो हमारी यहाँ पर ये है कि रोम्बस जब काटता है ना तो रोम्बस पूरा का पूरा 90 डिग्री पर काट देता है, और 90 डिग्री पर काटने के साथ साथ इसके जो डायगोनल होते हैं वो भी बराबर होते हैं। जैसे ये पूरा अगर डी वन लेंथ का है तो ये हमारा डी वन बाई टू हो जाता है, ये हमारा डी वन बाई टू हो जाता है। इसी तरीके से ये अगर डी टू लेंथ का है तो ये डी टू का आधा इतना पार्ट हो जाएगा और ये हमारा डी टू का आधा पार्ट हो जाएगा।
ठीक है, रोम्बस की एरिया के बारे में अगर आप बात करेंगे यहाँ पर, तो रोम्बस का एरिया दो तरीके से लिखा जा सकता है यहाँ पे मेरे भाई। ठीक है, अगर आप रोम्बस के एरिया की बात करोगे, सबसे पहला तो यहाँ पर ये हो जाएगा कि half D one D two आप इसे कह सकते हो सीधा सीधा कह के, या फिर आप ऐसा भी कह सकते हो ए स्क्वायर और यहाँ बीच में angle between them sine theta. तो जनरली अगर हम बात करें तो दो रिलेशन आपको रोम्बस में याद रखना होता है। पहला इन दोनों का और साइड का रिलेशन, यानी कहने का मतलब यहाँ पर यह है डी वन बाई टू का होल स्क्वायर, ठीक है, और प्लस यहाँ पर डी टू बाई टू का होल स्क्वायर, और यहाँ पर जो हो जाएगा ये हमारा बराबर हो जाएगा किसके, साइड के होल स्क्वायर के। और दूसरा जो हमें याद रखना है मेरे भाई, वो यहाँ पर रोम्बस में याद रखना है कि जो एरिया हो जाएगा वो हो जाएगा half D one D two के, ये हमारा क्षेत्रफल हो जाएगा। ठीक है, ये हमारा क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल हो जाएगा। तो हमें इन्हीं चीज़ों का आगे चल के इस्तेमाल करना है और सवाल हमें इसी के आधार पर बनाने हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 58 देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 58 क्या कहा गया। एक रोम्बस के दोनों डायगोनल हैं जिसका लेंथ 4 और 12 भी है और हमसे उसका एरिया पूछा गया। अगर आप ये रोम्बस मानते हैं तो रोम्बस में यहाँ पर दोनों डायगोनल कितना दिया गया, रोम्बस के दोनों डायगोनल एक का लेंथ 4 है और दूसरे का लेंथ क्या है तो 12 है। कोई टेंशन की बात नहीं है। सबसे पहले आप यहाँ ये समझिए कि अगर ये आपका रोम्बस है, पहला वाला डायगोनल पूरा 4 का है यानी ये 2 हो जाएगा और ये 2 हो जाएगा, और अगर ये 12 है तो यानी ये हमारा 6 हो जाएगा और ये हमारा कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा। डायगोनल फिर अच्छा ये सब तो जरूरत भी नहीं है लिखने की यार, क्योंकि बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है पहला वाला, परिभाषा के ऊपर आधारित है, जहां साफ लफ्जों में पूछा गया क्षेत्रफल बताइए, तो क्षेत्रफल हमारा half into product of diagonal होता है, यानी हाफ इंटू कितना हो जाएगा 4 और इंटू कितना हो जाएगा 12। ये बस मैंने एक समझाने के लिए यहाँ पर लिखा हुआ है। ठीक है, तो 24 हमारा आ जाएगा। कई बार बेसिक फॉर्मूले पर भी क्वेश्चन पूछ लेता है, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कहा गया, what is the area of rhombus whose side is 10 centimetre and smallest diagonal is 12 centimetre. ठीक है, तो हम यहाँ देखते हैं, जैसे मानिए रोम्बस का हमसे क्या पूछा गया, क्षेत्रफल, तो ये हमारा पूरा का पूरा रोम्बस हो गया। साइड हमारी कितनी है, तो साइड हमारी 10 है, और सबसे छोटी डायगोनल हमारी कितनी है, 12 है। जैसे मानो यहाँ पर ये दो डायगोनल होंगी, एक ये इसको मान लेते हैं छोटा वाला, तो दूसरा वाला बड़ा वाला होगा। ये पूरा का पूरा 12 है। अगर मानो ये 12 है, इसका मतलब ये 6 है और ये भी कितना है, 6 है। बीच में जो कोण होता है वो कितना होता है मेरे भाई, 90 डिग्री का होता है। और अगर 90 डिग्री का ये कोण होता है तो आप मुझे बताओ 10 6 के साथ ट्रिपलेट में कौन आता है, तो 10 6 के साथ हमारा ट्रिपलेट में 8 आ जाता है। कौन आता है मेरे भाई, 8 आ जाता है। तो इसीलिए हम यहाँ सीधा एरिया लिख सकते हैं, और एरिया कैसे लिखेंगे, तो हाफ इंटू पहला डायगोनल, पहला डायगोनल हमारा कितना है, 12 है, और दूसरे डायगोनल की बात करते हैं तो जैसे 8 और 8 कितना हो जाएगा, 16 हो जाएगा। 2 से हम काटेंगे 6 बार में, 16 का 6 गुना कितना हो जाएगा, 96। Correct answer option number C है, ये बिल्कुल सही उत्तर है। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, अगले सवाल पर बढ़ते हैं। अगला सवाल और देखते हैं क्या कहा गया, the two diagonal of a rhombus are respectively 14 and 48, the perimeter of rhombus is equal to.
एक रोम्बस के दोनों डायगोनल हमें दे दिए गए हैं और उसका पेरीमीटर पूछा गया है। ये भी बहुत हल्का सवाल है, लाइट वेटेड क्वेश्चन है जिसे हम कह सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 65 से आप लोगों को तगड़े लेवल के सवाल देखने को मिलेंगे। 65 से लेकर 10 सवाल खतरनाक लेवल के हैं, बढ़िया लेवल के हैं, वो मज़ा आएगा आपको यहाँ पे। तो कहा गया दोनों यहाँ पर डायगोनल जो है वो कितने के हैं, 14 और 48 के हैं। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो इनके डायगोनल के बारे में, तो पहला डायगोनल हमारा 14 है, यानी ये 7 है तो ये कितना हो जाएगा 7, और दूसरा डायगोनल हमारा 48 है, 48 का मतलब ये 24 हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा 24 हो जाएगा। ये हमारा बीच में कितने का कोण है, 90 का कोण है। क्वेश्चन में हमारा पेरीमीटर पूछा गया है, तो पेरीमीटर निकालने के लिए जो है हमें सबसे पहले ये साइड निकालना बहुत ज़रूरी है कि ये साइड कितना होगा। आप बताइए 90 डिग्री का कोण है, ये 7 है, ये 24 है, तो ये कितना हो जाएगा 7, 24 और 25 का क्या बनता है ट्रिपलेट। इतना तो बताने की ज़रूरत नहीं है कि ट्रिपलेट कैसे बनेगा, बोलो। और अगर आपका ट्रिपलेट से 25 आ जाएगा तो देयरफॉर जो पेरीमीटर होगा वो कितना होगा, वो पेरीमीटर हमारा 25 का 4 गुना, यानी हमारा हो जाएगा 100 करेक्ट आंसर है। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो डी होगा वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 61 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 61 में हमसे क्या कहा गया वो देखिए। कहा गया दिए गए चित्र में ई ए डी एफ, यहाँ अगर हम बात करते हैं ई हो गया, उसके बाद ए हो गया, डी हो गया, एफ हो गया, एक रेक्टेंगल है, ए बी और सी नाम का एक triangle है। ए का मान हमारा 22 हो गया है, सी एफ का मान हमारा 16 हो गया है, बी एफ का मान जो हो गया वो हमारा कितना हो गया, बी एफ का मान यहाँ पर हमारा कुल मिलाकर 2 हो चुका है। इसके बाद यहाँ बात करते हैं तो क्वेश्चन में हमसे कहा है find the length of line joining the mid point of A B. जैसे मानो ये हमारा ए बी है तो ये ए बी का मिड पॉइंट है, और उसके बाद अगर हम बात करते हैं बी सी तो ये बी सी का मिड पॉइंट है। तो इस लाइन को यहाँ जोड़ने में इसकी जो वैल्यू आएगी ये वैल्यू हमारी कितनी होगी, हमसे ये कहा गया। तो जैसे इस सवाल में हमसे क्या क्या कहा गया है, दिए गए फोटो में बाहर वाला जो है वो रेक्टेंगल है, अंदर वाला हमारा triangle है। ए ई का मान हमारा 22 दिया गया है, बी ई का जो मान है वो हमारा 6 दिया गया है, इसका मान हमारा 16 है, इसका मान हमारा 2 है। और हमसे क्वेश्चन में पूछा क्या है, तो हमसे यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है length of line joining the mid point of A B and B C, यानी यहाँ पर इसका कि ए बी का देखो, ए बी का जो मध्य बिंदु है और बी सी का जो मध्य बिंदु है, यानी मुझे इस लाइन की वैल्यू बताओ। अब देखो यार ये मिड पॉइंट है तो पक्का इसके यहाँ पर पैरेलल होगी, कोई टेंशन की बात नहीं, और नहीं भी होगी तो क्या फ़र्क पड़ता है, इसकी लेंथ निकाल के इसकी आधी की जा सकती है। यानी अगर मुझे एसी का मान पता है ना तो मैं एसी का सीधा का सीधा क्या कर दूंगा, आधा कर दूंगा। अब अगर आप देखो तो एसी की वैल्यू निकालोगे कैसे, तो मैं बताता हूँ कैसे निकालोगे। ये रेक्टेंगल है पूरा का पूरा 22 है और 22 में ये आपका 16 है तो ये कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा। ठीक है, ये पूरी की पूरी वैल्यू आपकी 8 है तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, 8 हो जाएगी, हो जाएगी ना। ठीक है, अब उसके बाद आपको पता है चूंकि ये रेक्टेंगल एक आयत है तो यहाँ 90 का कोण बनेगा। ये हमारा 6 है और ये हमारा 8 है, तो 8 6 और 10 का क्या बन जाता है, ट्रिपलेट बन जाता है, तो कितना हो जाएगा, 10 हो जाएगा। और 10 का मेरे भाई आधा ये कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा। तो सीधा आंसर कितना आएगा, ऑप्शन नंबर जो बी है वो हमारा करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात यहाँ करते हैं। क्वेश्चन नंबर 62 में कहा गया एक पैरेललोग्राम हमारा ए बी सी डी है, एक साइड ए बी की 24 है, दूसरी ए डी की 16 है। इस तरीके से करके हमारा क्वेश्चन दिया गया है। तो सबसे पहले हम यहाँ क्या बना लेते हैं, तो सबसे पहले हम यहाँ पर पैरेललोग्राम बना लेते हैं। इस पैरेललोग्राम की अगर हम बात करते हैं तो ये पैरेललोग्राम हमारा क्या है, ए बी सी डी है। एक साइड ए बी की वैल्यू हमारी कितनी है, तो ए बी की वैल्यू हमारी 24 है। दूसरी साइड ए डी का अगर मान हम बात करते हैं तो ए डी का मान हमारा 16 है। तीसरी साइड ए बी हो गया हमारा यहाँ पर और सी डी हो गया, इन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस दे रखा है वो हमारा 10 है। तो पक्का यहाँ दूसरे वाले के बीच का डिस्टेंस पूछा होगा कि यहाँ पर इस पैरेलल लाइन के बीच में और इस पैरेलल लाइन के बीच में जो हमारा डिस्टेंस है वो डिस्टेंस कितना होगा। बच्चों हमेशा याद रखना, एक टेली, टेलीग्राम कह रहा हूँ मैं, एक पैरेललोग्राम में यहाँ पर जो है जो एरिया हम निकालते हैं वो कैसे निकलता है। तो यहाँ पर अगर मान लीजिए कि कोई भी हमारे पास एक पैरेललोग्राम है, समचतुर्भुज है, तो यहाँ इसका एरिया निकालने का एक तरीका है। जैसे ये हमारा ए बी सी डी हो गया, कितना हो गया हमारा ए बी सी डी हो गया। तो A B C D parallelogram में अगर मान लो कि आपका ये बेस है और यहाँ पर इसकी वैल्यू एक्स है, इसका हमारा हाइट एच वन है और इसकी वैल्यू हमारी हाइट एच टू है, ठीक है। तो एक बहुत ही प्यारा रिलेशन होता है। और क्या होता है, जैसे पैरेललोग्राम का एरिया डिपेंड करता है बेस इंटू हाइट पे, तो हम यहाँ क्या कह सकते हैं, हम यहाँ कह सकते हैं अगर इसका एरिया निकालना है तो एक्स इंटू एच वन कर लो, या फिर इसका एरिया इसके बराबर भी होगा और वो होगा वाई इंटू एच टू के, ठीक है। यानी अगर आप इसे बेस लेंगे तो ये हाइट हो गया और इसे बेस लेंगे तो ये हाइट हो गया, दोनों हमारे क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं। तो अक्सर यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है, उस प्रॉपर्टी के आधार पर आप आंसर दे सकते हैं कि सर जैसे यहाँ पर क्या हो गया, तो बोलोगे सर 24 अगर ये बेस ले रहे हैं तो हाइट हमारा कितना हो गया, 10 हो गया, और ये जैसे मानो 16 है तो ये भी 16 हो जाएगा और ये हमारा एक्स हो जाएगा। तो अगर हम यहाँ 16 बेस लेंगे तो हमारा हाइट कितना हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। 8 से आपका दो बार में, 8 से आपका तीन बार में, 2 से आपका पाँच बार में, तो बच्चों कुल मिलाकर x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 15 आ जाएगी। ये आपका करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर जो सी हो जाएगा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ छोटी सी बात को हमें सीखना है, कभी भी पैरेललोग्राम में अगर ऐसा क्वेश्चन आए तो बेस इंटू हाइट बराबर बेस इंटू क्या कर लेते हैं, हाइट कर लेते हैं, वो हमारा सीधा तरीका हो जाता है वैल्यू निकालने का, ठीक है। आ जाइए, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं 63 नंबर पे। एक समलंब चतुर्भुज की समांतर भुजाएं 20 और 10 सेंटीमीटर हैं, इसके गैर समांतर भुजाएं एक दूसरे के बराबर हैं। यदि इसका क्षेत्रफल 180 वर्ग सेंटीमीटर है तो प्रत्येक गैर समांतर भुजा की लंबाई ज्ञात करें। The parallel side of a trapezium are, यहाँ पे।
एक ट्रेपीजियम है हमारा ए बी, उसके बाद यहाँ सी हो गया और उसके बाद यहाँ पर क्या हो गया, डी हो गया। पैरेलल साइड में हमारा एक साइड हमारा 10 है, सॉरी माफ़ करिएगा 10 तो छोटा वाला होगा, 10 हमारा ऊपर वाला मान लेते हैं और नीचे वाले को 20 मान लेते हैं। उसके नॉन पैरेलल जो साइड है ना, ये दोनों के दोनों क्या है हमारे इक्वल हैं। उसके बाद हमसे उसका एरिया भी कहा गया कि उसका एरिया हमारा 180 है पूरे का, तो हमसे नॉन पैरेलल की वैल्यू पूछी गई है, नॉन पैरेलल की वैल्यू कितनी होगी। अब असल में आपको यहाँ पर ट्रेपीजियम के बारे में भी काफ़ी सारी बातें आज हम बताते हैं। एक पूरा का पूरा आप यहाँ लिख सकते हैं ट्रेपीजियम, ट्रेपीजियम हो गया हमारा। और ट्रेपीजियम के बारे में एक नहीं दो नहीं कई सारे पॉइंट आपके बनते हैं, आपको परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से सब जानना बहुत ज़रूरी है। तो जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ एक ट्रेपीजियम बनाया, यह हमारा क्या है, ट्रेपीजियम है। ट्रेपीजियम में ये दो साइड्स हमारे पैरेलल होते हैं और ये दोनों हमारे पैरेलल नहीं होते हैं। ये हमारा हो गया ए बी और ये हो गया हमारा सी डी, ठीक है, समझिएगा मेरी बात को। अगर हम ट्रेपीजियम के बारे में सबसे पहला पॉइंट जो जाने वो ये जानेंगे कि इसका एरिया कितना है। तो इसका एरिया हो जाता है हमारा half into sum of parallel sides, यानी A B into C D and into distance between them. जैसे मानो इसके बीच की जो दूरी है अगर एच है तो इंटू हमारा हो जाएगा एच, यानी एक ट्रेपीजियम का जो एरिया होगा वो half into sum of parallel side into distance between them हो जाएगा। इस बात को ध्यान रखो। अब ट्रेपीजियम में जनरली जो होते हैं ये दोनों साइड हमारे बराबर नहीं होते हैं, लेकिन अगर ये दोनों साइड बराबर हो जाते हैं तो उसे हम आगे चल के आइसोस्केलेस ट्रेपीजियम कहते हैं। अच्छा, ट्रेपीजियम में और क्या-क्या पॉइंट हम सीख सकते हैं, तो और पॉइंट हमारे पास सीखने के लिए कई सारे पॉइंट हैं ऐसे तो। जैसे मानो ट्रेपीजियम में सबसे मज़ेदार क्वेश्चन नंबर 65 के बाद आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पर हम इस तरीके से जो है अगर हम दो लाइनें खींच दे तो यहाँ हम सिमिलैरिटी का बहुत अच्छा खेल खेल लेते हैं और यहाँ हम एरिया का प्रोडक्ट भी जो है वो बराबर कर लेते हैं कि A one into A two बराबर A three into A four इस तरीके से करके। और भी हमारे कई पार्ट्स हो जाते हैं। अगर आगे चल के देखोगे अगर ये आइसोस्केलेस ट्रेपीजियम हो जाता है, इन दो खंडों का क्षेत्रफल बराबर है, इन दो खंडों का क्षेत्रफल जो हो जाएगा वो अलग रहेगा, ये हमेशा दो बराबर। तो जैसे मानो मैंने आइसोस्केलेस ट्रेपीजियम का एक जिक्र किया, तो आइसोस्केलेस ट्रेपीजियम का मतलब यहाँ पर क्या होता है, आइसोस्केलेस ट्रेपीजियम का मतलब ये होता है कि ये भुजा और ये भुजा क्या हो गई, बराबर हो गई। उस स्थिति में क्या-क्या भाई वैल्यू निकल के आ जाते हैं वो भी समझ लो। तो अगर मेरे भाई ये दोनों भुजा बराबर हो गई तो जैसे मानो मैंने यहाँ से कोई लाइन खींचा, ठीक है, और मैंने यहाँ से हाइट खींचा, तो ऑटोमेटिक ये भी दोनों क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं। अब ये दोनों साइड बराबर, ये भी दोनों बराबर और ये भी दोनों बराबर, तो ये दोनों के दोनों जो होते हैं वो क्या साबित हो जाते हैं, तो कॉन्ग्रुएंस हो जाते हैं मेरे भाई, यानी ये दोनों के दोनों सर्वांगसम हो जाते हैं कि ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट क्या हो रहा है, कॉन्ग्रुएंस है, सर्वांगसम है, ठीक है। इनका दोनों का जो क्षेत्रफल है वो हमारा क्या हो जाता है, बराबर हो जाता है। आप अगर काट के लेके आओगे इस वाले पोर्शन को लाके इधर उल्टा चिपकाओगे तो एक रेक्टेंगल और एक स्क्वायर बन सकता है, ऐसी भी संभावना होती है, या एक बड़ा सा रेक्टेंगल बन सकता है, वो भी हो सकता है।
तो एरिया हम उसी के आधार पर जो है वो यहाँ जस्टिफाई करते हैं और भी चीज़ों को हम देख रहे होते हैं। मैं ऐसे बहुत ज़्यादा नहीं बता पाऊँगा, क्वेश्चन के माध्यम से बहुत ज़्यादा चीज़ें क्लियर कर पाऊँगा। ट्रेपीजियम में जो सबसे मज़े की बात होती है वो एक और होती है, अगर आप साइड्स के बारे में आगे चल के जानोगे तो वो आप अभी जान लो ज़्यादा बेहतर है। जैसे ट्रेपीजियम के बारे में यहाँ पर ये हो जाता है कि अगर मान लीजिए हमने यहाँ पर क्या किया, हमने यहाँ पर जो है वो ए बी सी डी नाम का कोई ट्रेपीजियम बनाया। अब ये ए बी सी डी नाम के ट्रेपीजियम में अगर मान लीजिए हमने यहाँ पर कोई भी रेखा एक खींची यहाँ से, और वो हमने खींची यहाँ पर ई एफ के नाम का, और इस ई एफ ने जो है यहाँ पर एम और एन के रेशियो में बांटा है, तो हम इस ई एफ की वैल्यू कैसे निकालेंगे? तो इस ई एफ की वैल्यू हम यहाँ पर निकालेंगे मेरे भाई, वो हो जाएगा एम इंटू ए बी, ठीक है, क्या हो जाएगा M into A B plus N into C D, कितना हो जाएगा N into C D divided by कितना हो जाएगा, divided by M plus N हो जाएगा। ये अक्सर ऐसा कहा जाता है। आप इसे ए कह सकते हो, आप इसे बी कह सकते हो, और ऐसे भी कह सकते हो सर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन है यहाँ पर चीज़ों को लेकर। ये सारा कुछ लिखने की ज़रूरत ना पड़ के आप ये भी कह सकते हो sir M A plus N B और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, डिवाइडेड बाई हमारा एम प्लस एन हो जाएगा। डिवाइडेड बाई हमारा कितना हो जाएगा तो एम प्लस एन हो जाएगा। ये भी ट्रेपीजियम की एक बहुत खूबसूरत प्रॉपर्टी हो जाती है। अगर यहाँ पर एक छोटा सा पॉइंट हम जान लें, अगर हम ये साबित करते हैं कि ई और एफ साबित नहीं, अगर ये दिया गया हो कि अगर ई और एफ जो है वो आपके मिड पॉइंट्स हैं, मध्य बिंदु है मेरे भाई ना, बीच की रेखाएँ हैं उस केस में, तो उस केस में अगर आपको यहाँ ई एफ की वैल्यू निकालनी है तो ई एफ की वैल्यू जो होगी वो दोनों को जोड़ के आधा हो जाएगा, यानी ए प्लस बी बाई कितना हो जाएगा तो A plus B by two हो जाएगा। ठीक है, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है पेपर में, ध्यान रखना। अब उसके बाद ट्रेपीजियम में एक और क्वेश्चन आता है, वो भी बहुत फेमस क्वेश्चन है, वो भी हम आपको बता देते हैं। ट्रेपीजियम में जैसे एक और क्वेश्चन आपका ये आ गया कि अगर मान लीजिए आपके पास एक ए बी सी डी नाम का ट्रेपीजियम है, समलंब चतुर्भुज है यहाँ पे, और ये ट्रेपीजियम में जैसे ये इसका विकर्ण हो गया और ये इसका विकर्ण हो गया, यानी दोनों इसके डायगोनल हो गए। और यदि हम इसके डायगोनल के इस पॉइंट को लेते हैं और इसके डायगोनल के इस पॉइंट को लेते हैं, और ये कौन सा पॉइंट है, तो यहाँ ई जो है वो इस डायगोनल का मिड पॉइंट है और एफ जो है वो इस डायगोनल का मिड पॉइंट है। तो उस केस में मेरे भाई ये जो ई एफ की वैल्यू आप निकालोगे तो ई एफ की वैल्यू कितनी होगी, A B minus C D का आधा, कितना हो जाएगा, A B minus C D का क्या हो जाएगा, तो आधा हो जाएगा। क्लियर है भाई यहाँ पे। तो ये तीन पॉइंट्स हैं आपके। पहले तो ये रेशियो के ऊपर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, दूसरा आपका यहाँ पर ये बीच वाली रेखा की पूछ ली जाती है अगर मिड पॉइंट है तो, और तीसरा इस डायगोनल के बारे में क्वेश्चन आपसे कर लिया जाता है। ठीक है, अब हम आते हैं ट्रेपीजियम के बारे में सीधा सीधा सवाल पे। इस ट्रेपीजियम की हमारी पैरेलल साइड्स की वैल्यू दे दी गई है, कहा गया ये दोनों के दोनों हमारे क्या हैं, बराबर हैं, एरिया भी हमें दे दिया गया है, तो नॉन पैरेलल साइड की वैल्यू कितनी होगी। अब सबसे पहले ये हमारा क्या हो जाएगा, हाइट।
पैरेलल साइड 20 भी है, 10 भी है, नॉन पैरेलल साइड इक्वल भी है। एरिया हमारा कितना है, 180 है। What is the length of non parallel side. अब एरिया की बात हम करते हैं, एरिया हमारा कितना हो जाएगा, एरिया हमारा 180 हो जाएगा। एरिया की बात करोगे तो क्या हो जाएगा, half into sum of parallel side, यानी सम ऑफ पैरेलल साइड कितना हो जाएगा, तो 20 प्लस 10 हो जाएगा और इंटू डिस्टेंस बिटवीन देम बराबर हो जाएगा किसके, 180 के। आप सीधा सीधा यहाँ पर है ना सारी बातें लिख सकते हो कि सर हाफ इंटू बीस जमा दस हमारा तीस हो गया, इंटू हमारा एच हो गया, बराबर हो गया किसके, 180 के। 30 का यहाँ छः गुना, हाइट जो आ गई वो कितनी आ गई, छः इंटू दो बारह आ गई। अब आपकी हाइट जैसे मानो बारह आ चुकी है, तो आपसे हाइट नहीं पूछा इसने, इसने पूछा है यहाँ पर कि then what is the length of non parallel side. अब आप मुझे एक बात बताओ, ये हाइट आपकी कितनी निकल के आ गई, तो बोलोगे सर हाइट तो मेरी बारह निकल के आई है। तो यहाँ पर देखते चलो ज़रा, ये हाइट आपकी बारह निकल के आई, यहाँ से भी जब आप लाइन खींचोगे तो ये भी आपका बारह का ही होगा। ये वैल्यू अगर दस की है ना मेरे भाई, तो अगर ये वैल्यू दस की है तो ये वैल्यू भी आपकी कितनी होगी, दस की। अब टोटल वैल्यू बीस थी, बीस में ये दस हो गया, तो मैंने क्या कहा था, ये दोनों क्या होते हैं, बराबर होते हैं। मैंने कहा था ना ये दोनों क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं। हालांकि मेरा फोटो सही नहीं है बनाने का, बट आप समझ सकते हैं मेरी बात को। तो पूरा बीस है जिसमें ये दस है, यानी बाकी दोनों का जोड़ हमारा दस है, और बाकी जोड़ों का जोड़ होने का मतलब यहाँ पर ये पाँच है और ये भी कितना है, पाँच है। अब ये राइट एंगल triangle है, ये पाँच है और बारह है, तो हमारा ये वाला वैल्यू कितना हो जाएगा, तेरह, यानी नॉन पैरेलल साइड की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर आएगा। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ए बी सी डी एक quadrilateral है, तो सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं क्या समझते हैं। यहाँ पर ए बी सी और डी, ठीक है। तो ए बी सी डी जो है वो एक हमारा quadrilateral है, जहाँ पर ए बी और सी डी जो है वो दोनों पैरेलल हैं। ई और एफ जो है वो डायगोनल्स के मिड पॉइंट है, ये एक डायगोनल हो गया और ये एक डायगोनल हो गया, और इन दोनों डायगोनल के मिड पॉइंट है। ई जो हो गया वो हमारा इसका मिड पॉइंट है और यहाँ पर एफ जो है हमारा इसका मिड पॉइंट है। और यहाँ पर क्वेश्चन में क्या कहा गया हमसे, यहाँ पर ए बी का मान जो है वो अठारह है और सी डी का मान यहाँ पर कितना है, तो छः है, ठीक है। तो ई एफ का मान हमारा कितना हो जाएगा, ई एफ की वैल्यू बताओ। तो मैंने आपको अभी एक पॉइंट पढ़ाया कि देखिए जब डायगोनल के मिड पॉइंट के बारे में पूछेगा ना, तो डायगोनल के मिड पॉइंट को बारे में जब पूछेगा तो सिंपल आंसर देना है, इस साइड में से इस साइड को घटा दो, अठारह में से छः घटा दो, बारह, और बारह का आधा हमारा कितना हो जाएगा, बारह का आधा हमारा छः हो जाएगा, जो कि हमारा छः जो है वो क्या है, करेक्ट आंसर है। चलिए तो 65 नंबर क्वेश्चन को देखिए क्या कहा गया है। कहा गया है यहाँ पर ए बी सी और डी जो है वो एक स्क्वायर है। उसके बाद कहा गया है डी सी और ओ जो है वो हमारा एक इक्विलेटरल triangle है। एडी का मान हमारा 100 है। अगर हम बात करते हैं ये एडी के बारे में तो इसकी वैल्यू हमारी 100 दी गई है। और हमसे यहाँ बी ओ सी का क्षेत्रफल पूछा गया है कि इसकी वैल्यू हमारी कितनी है। अगर हम यहाँ बात करते हैं इसके बारे में तो हम कैसे बनाएंगे समझो। सबसे पहले तो ये एक इक्विलेटरल triangle है।
अगर ये इक्विलेटरल triangle है तो इसके सारे एंगल कितने कितने के होने वाले हैं, साठ, साठ और ये कितना हो जाएगा साठ। पूरा कोण नब्बे का है, उसमें साठ है तो ये कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा भाई, ठीक है। अगर हम इसे बात करते हैं यहाँ पर तो उसके बारे में हमें चर्चा भी नहीं करनी है, let it as it is be. इस स्क्वायर की साइड हमारी सौ है तो ज़रा ये सोचो ये वैल्यू तुम्हारी कितनी हो जाएगी, सौ हो जाएगी। और चूंकि ये इक्विलेटरल triangle है तो ये भी तुम्हारा कितने का होगा, तो सौ का होगा मेरे भाई, ठीक है। ये भी तुम्हारा कितने का होगा, सौ का होगा। अब याद करो आज से हज़ार साल पहले मैंने पढ़ाया था, और मैंने पढ़ाया था कि कभी भी जीवन में अगर तुम्हें किसी भी त्रिभुज का क्षेत्रफल पता करना हो तो क्षेत्रफल कैसे पता करते हो वो देखो। तो आप यहाँ बोलोगे सर यहाँ पर इन triangle, ठीक है, यहाँ पर बी ओ सी, अगर हम बात करते हैं triangle बी ओ सी का, तो triangle बी ओ सी में हम एरिया कैसे पता करेंगे ये बताओ। तो triangle बी ओ सी की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो एरिया पता करने के लिए सीधा बोलेंगे सर एरिया बराबर, आप ही ने पढ़ाया था सर, क्या पढ़ाया था, half into side into side into sine of angle between them, यानी हाफ इंटू हंड्रेड और इंटू हंड्रेड और इंटू यहाँ पर बीच में एंगल कितना है थर्टी डिग्री है, तो यहाँ साइन थर्टी का हम इस्तेमाल करेंगे मेरे भाई। बहुत ही क्लियर लफ्जों में यहाँ पर सीधा समझ जाना है आपको। तो ये हो जाएगा पचास, पचास को यहाँ गुना करोगे तो पाँच हज़ार हो जाएगा और साइन थर्टी का मान तुम्हारा आधा होता है, यहाँ से काटोगे तो पच्चीस सौ बारह में करेक्ट आंसर है। कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल सही उत्तर है भाई। क्वेश्चन नंबर 66 देखो, क्वेश्चन नंबर 66 हमसे क्या कहा है, कहा गया है दो सिमिलर triangle है और कौन कौन से हैं, तो बी हो गया, सी हो गया, ए हो गया, यानी यहाँ पर बी सी ए हमारा एक triangle हो गया, ठीक है। दूसरा अगर हम बात करते हैं यहाँ पर सी डी ए हो गया, सी डी और ए हो गया, ये दो triangle हो गए हमारे, इनको ज्वाइन किया गया और एक quadrilateral बनाया गया। एसी का मान हमारा कितना है, तो एसी का मान हमारा 24 है, एडी का मान कितना है 18 है, सीडी का मान हमारा 12 है। हमसे यहाँ ट्रेपेजॉइड का पेरीमीटर पूछा गया कि ट्रेपेजॉइड का जो पेरीमीटर है वो हमारा कितना होगा, यानी कहने का मतलब ट्रेपेजॉइड कह लो, ट्रेपीजियम कह लो, समलम चतुर्भुज कह लो, यानी कहने का मतलब मुझे यहाँ पर ये साइड और ये साइड दिया गया है, आप बस इसको पता करिए ये कितना है और इसे पता करिए ये कितना है, और उसके बाद यहाँ चारों को जोड़ के आंसर बता दीजिए। अब आप मुझे बताइए ये सिमिलैरिटी यहाँ क्यों दिया गया है, इसीलिए दिया गया ना ताकि आप इसका इस्तेमाल कर पाओ। समझो यहाँ इस्तेमाल नहीं करोगे क्या फ़ायदा है, यानी यहाँ अगर बीसी लोगे तो यहाँ कितना लेना पड़ेगा, सीडी लेना पड़ेगा। तो बहुत ही क्लियर वे में समझो यहाँ कैसे लिखोगे, तो बोलोगे बीसी और सीडी की जगह कितना लिख लोगे मेरे भाई, तो बारह ले लोगे, बराबर हो जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ आखिरी के दो शब्द सी ए लोगे तो वहाँ कितना लेना पड़ेगा, डी ए। सी और ए लोगे अगर मानो तो सी ए की वैल्यू तुम्हारी कितना दी गई है, तो सी ए, सी ए का मतलब यहाँ चौबीस दिया गया है, तो उसके बाद यहाँ तुम क्या लोगे, डी और ए लोगे, डी ए का मान कितना दिया गया अठारह, ये बराबर हो जाएगा मेरे भाई थर्ड, यानी बी और ए, यानी बी ए और तुम्हारा हो जाएगा सी ए, यानी ए बी और ए सी क्या हो जाएगा मेरे भाई, तो यहाँ पर हम लिखेंगे थर्ड वाले में कौन सा, तो ए बी है यहाँ पर, तो ए बी लिख लेंगे, और उसके नीचे मेरे भाई कौन है, ए सी है, तो ए सी हमारा कितना है बताना, ए सी की वैल्यू हमारी चौबीस है, तो यहाँ चौबीस लिख देंगे।
हमने कुछ नहीं किया है, बस जो सिमिलैरिटी यहाँ दी गई थी ना, उसी के आधार पर हमने रेशियो लिखा। जो ट्रायंगल्स दिए गए थे उसी के आधार पर हमने रेशियो लिखा। अब एक बार इन दोनों को बराबर करोगे तो बीसी का मान और एक बार इन दोनों को बराबर करोगे तो एसी का मान। तो पहले यहाँ पर इन दोनों की बात हम चर्चा चलाते हैं, समझना। यहाँ पर ये बारह का डेढ़ गुना है, यहाँ पर अट्ठारह, समझे? तो यहाँ कौन सी संख्या का डेढ़ गुना चौबीस हो जाएगा, दिमाग लगाओ जरा, ठीक है। वन पॉइंट फाइव यानी ये तीन की वैल्यू है, चौबीस तो दो का मान यानी यहाँ सोलह होगा पक्का, कंफर्म कर लो। यहाँ पर कितना आएगा, बीसी का मान सोलह आ जाएगा। हालांकि आप यहाँ पर थोड़ा सा कच्चे हो सकते हैं, इस पॉइंट पे थोड़ा समझने की ज़रूरत होती है। तो जैसे मानो अगर मैं इन पॉइंट्स को यहाँ पर सॉल्व करूँ, मेरे यहाँ लिखूँ, तो मैं यहाँ सीधा बोलूँगा सर बीसी की वैल्यू निकालनी है, बारह इंटू चौबीस बटे अठारह लो, सीधी सी बात है, बारह इंटू चौबीस और बट्टे में कितना हो जाएगा अठारह। तो यहाँ छः से दो बार में, छः से तीन बार में, तीन से आठ बार में, आखिर आ ही गया आपका सोलह। और मैं ऐसे भी कह रहा था सोलह कैसे, जैसे यहाँ बारह का डेढ़ गुना है, यानी यहाँ पर अगर ये तीन यूनिट है तो ये दो यूनिट है, तो अगर ये तीन यूनिट है तो ये दो यूनिट हो जाता, ठीक है। उसी तरीके से अब यहाँ पर आ जाते हैं, आप ऐसे समझिए, नौ यहाँ पर छः का तीन गुना और छः का चार गुना, ये तीन यूनिट है तो ये चार यूनिट है, तो तीन यूनिट का मान अगर चौबीस है, एक यूनिट का मान आठ, तो चार यूनिट का मान बत्तीस, यानी ए बी का मान बत्तीस आएगा। हालांकि फिर भी कैलकुलेट करना है तो इन दो को साइड में लेके ए बी भी कैलकुलेट कर लो। तो क्या बोलोगे, बोलोगे सर चौबीस बटे में अठारह बराबर हो जाएगा किसके, ए बी और बट्टे में कितना हो जाएगा अठारह के भाई, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं, सॉरी चौबीस के यहाँ पर नीचे कितना है भाई, चौबीस है, यहाँ चौबीस लिख लो। आप काटोगे छः से तीन बार में तो हम काटेंगे छः से चार बार में, तीन से हमारा कटेगा आठ बार में, आठ इंटू चार तब भी बत्तीस आएगा, तो ए बी का मान हमारा कितना आ जाएगा, बत्तीस आ जाएगा। अब असल में हमसे पेरीमीटर पूछा गया है, परिमाप पूछा गया है, ठीक है। तो अगर हमसे परिमाप पूछा गया, पेरीमीटर पूछा गया, तो पेरीमीटर का मतलब क्या होगा, सबको यहाँ पर जोड़ देना, यानी यहाँ पर अठारह और बारह कितने हो गए मेरे भाई, तो अठारह बारह हमारे तीस हो गए, और उनके बाद ये दोनों की वैल्यू ए बी और बी सी की वैल्यू, तो ए बी और बी सी की वैल्यू बत्तीस और सोलह हमारा कितना हो गया, अड़तालीस हो गया, चालीस और अड़तालीस हमारा कितना आ गया, अठहत्तर। ऑप्शन नंबर जो सी है वो हमारा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात यहाँ करते हैं, अगला सवाल देखते हैं। कहा गया एक समलंब पी क्यू आर एस में पी क्यू जो है वो आर एस के हमारा क्या है, पैरेलल है। तो सबसे पहले यहाँ पर एक समलंब चतुर्भुज हम बनाते हैं। इस समलंब चतुर्भुज में पी क्यू आर एस दोनों पैरेलल हो जाएंगे। पी एम की वैल्यू, एम आर की वैल्यू, क्यू एम की वैल्यू, एम एस की वैल्यू दे रखी है और पी क्यू की वैल्यू छत्तीस यूनिट है, एस आर की वैल्यू हमसे पूछा है। एक ट्रेपीजियम हमारा पी क्यू आर एस है, ठीक है। उसमें हमसे कहा गया कि देखो भैया ये जो आपका एक तरीके से पी है, कि यहाँ पे ये हमारा पी हो गया, क्यू हो गया, ये हमारा आर हो गया और ये हमारा एस हो गया, ठीक है। तो जो हमारा पी क्यू होता है वो हमारा आर एस से पैरेलल होता है, होता है मेरे भाई यहाँ पे। साथ में दोनों के दोनों जो डायगोनल होते हैं वो हमारे एम पर मिलते हैं, ठीक है। ये दोनों के दोनों डायगोनल हमारे कहाँ पर मिलते हैं, तो एम नाम के पॉइंट पर मेरे भाई मिलते हैं।
क्वेश्चन में हमसे क्या कहा गया तो क्वेश्चन में पीएम का मान ए माइनस सोलह कहा गया ये पीएम की वैल्यू हमारी कितनी होगी? तो पीएम की वैल्यू हमारी ए माइनस सोलह हो जाएगी। उसके बाद अगर हम बात करते हैं एमआर की वैल्यू हमारी कितनी होगी तो टू ए माइनस पंद्रह हो जाएगी। ठीक है, उसके बाद क्यूएम की वैल्यू की बात करें तो क्यूएम की वैल्यू कितना हो जाएगा तो बारह हो जाएगा। एमएस की वैल्यू की बात करते हैं तो एमएस की वैल्यू हमारी हो जाएगी भाई ए माइनस ट्वेंटी। अब हमसे पी क्यू का मान छत्तीस यूनिट दे रखा है, यानी ये पूरा का पूरा छत्तीस, और हमसे एस आर का मान पूछा है कि एस आर का मान कितना होगा। अब क्या होता है कि अगर हम ट्रेपीजियम के बारे में सबसे पहले अगर हम जानकारी प्राप्त करते हैं तो ट्रेपीजियम में अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जैसे मानो ये दो हमारे डायगोनल हो गए। इसमें क्या होता है कि जैसे ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर क्योंकि ऑल्टरनेट एंगल हो गया, और ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर क्योंकि ऑल्टरनेट हो गया, और यहाँ तीसरा वाला ऑटोमेटिक वर्टिकली हमारे किसके बराबर, तीसरे के बराबर। तो ये जो दो हमारे triangle हो जाते हैं ना, ये सिमिलर हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, समरूप हो जाते हैं, ठीक है। और ये समरूप हो जाते हैं तो इनके कारण हम कई सारे यहाँ पर जो है वो कंडीशंस लगा सकते हैं। तो चलो यहाँ पे तो मैंने यहाँ क्या कहा, जैसे मानो ये एंगल अगर मेरा अल्फा है तो ये भी मेरा अल्फा हो जाएगा, ये मेरा बीटा है यहाँ पर तो ये मेरा कितना हो जाएगा, बीटा हो जाएगा, और ये मेरा गामा है तो ये भी मेरा कितना हो जाएगा, गामा हो जाएगा। इस तरीके से मैंने सभी चीज़ें कर ली। इस अल्फा के सामने यहाँ पर क्या है तो एस आर है, और एस आर यहाँ पर कितनी वैल्यू है तो एस आर की वैल्यू ए माइनस ट्वेंटी है, तो यहाँ लेना पड़ेगा। उसके बाद इस अल्फा के सामने कितना है तो यहाँ बोलोगे सर कि ये बारह है तो बारह यहाँ लेना पड़ेगा, ठीक है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो इसमें बीटा के सामने कितना है तो टू ए माइनस पंद्रह है, तो यहाँ टू ए माइनस पंद्रह लेना पड़ेगा, और यहाँ बीटा के सामने कितना है, ए माइनस सोलह है, तो ए माइनस सोलह लेना ही पड़ेगा आपको। यानी आप यहाँ पर एक तरीके से रेशियो ले सकते हैं प्रॉपर तरीके से, और आप यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं। ए माइनस ट्वेंटी को ए माइनस सोलह के साथ गुना करेंगे तो ये ए माइनस ट्वेंटी को अगर हम ए माइनस सोलह के साथ गुना कर रहे हैं यहाँ पे, उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो बारह इंटू टू ए माइनस पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। अगर हम यहाँ सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर और उसके बाद माइनस सोलह ए, और यहाँ हो जाएगा माइनस बीस ए और प्लस हमारा हो जाएगा तीन सौ बीस, बराबर हो जाएगा किसके, तो बराबर हो जाएगा बारह दूनी चौबीस ए और माइनस पंद्रह इंटू बारह एक सौ अस्सी के, ठीक है। क्लियर है ये बात यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो ये हमारा हो जाएगा ए स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद अगर हम यहाँ बात करेंगे तो माइनस सोलह माइनस बीस ये हमारा कितना हो जाएगा छत्तीस, और छत्तीस के साथ इस चौबीस को लेकर आऊँगा, छत्तीस चार चालीस और बीस साठ, यानी माइनस हो जाएगा हमारा सिक्सटी है। इस एक सौ अस्सी को इधर लेके आएंगे तो प्लस हमारा कितना हो जाएगा पाँच सौ हो जाएगा, बराबर हो जाएगा किसके, जीरो के।
अगर आप यहाँ देखोगे तो दो ऐसी संख्या जिन्हें जोड़ने पे साठ आ जाए और गुना करने पे पाँच सौ, कौन सी है? तो पचास और दस, ठीक है। और पचास और दस यानी अगर हम बात करेंगे तो वो दो ऐसी संख्या कौन सी होगी? तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस पचास और हो जाएगा माइनस दस, गुना करने पे हमारा माइनस माइनस गुना करने पे प्लस का पाँच सौ और जोड़ने पे माइनस का साठ। ए स्क्वायर के कोफिशिएंट से भाग करोगे फायदा है नहीं कोई फायदा करने का, और लास्ट में इसकी साइन को बदल देना यानी दस और यहाँ पर ये ले लेना, यानी कहने का मतलब ये पचास और दस हो सकते हैं। अब ये पचास और दस यहाँ पर हो सकते हैं, तो जैसे मानो किसी के मन में अगर यहाँ पर ये विचार आ जाए कि ए की वैल्यू को हम दस ले लेंगे तो दस नहीं ले सकते हो, क्योंकि दस में से सोलह घटाओगे नेगेटिव आएगा, यानी ये वैल्यू संभव नहीं है। अगर ये वैल्यू संभव नहीं है तो कौन सी वैल्यू संभव है? पचास है, ठीक है। और अगर ये हमारा पचास है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा मेरे भाई, बहुत तरीके से आप समझना, फिर ये ट्रेपीजियम की पूरी की पूरी कहानी बदल जाएगी और इस ट्रेपीजियम की कुछ कहानी बदल के कुछ इस प्रकार आ जाएगी जो मैं यहाँ पे आपके सामने दूसरे कलर से लिख रहा हूँ। तो पहले यहाँ पर जैसे क्या हो गया, हमने यहाँ नोट कर, आ, नोट कह रहे हैं, हम यहाँ लिखना शुरू करेंगे, समझना शुरू करेंगे। पचास हो गई वैल्यू, तो पचास में से बीस जाएगा तो ये वाला पार्ट कितना आ जाएगा, तीस आ जाएगा। थोड़ा सा बड़ा और आवश्यकता है, ठीक है। यहाँ पर ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो तीस हो जाएगी। अगर ये पचास है तो पचास का दो गुना सौ और सौ में से पंद्रह जाएगा तो कितना हो जाएगा, पिचासी हो जाएगा। यहाँ पे पचास है तो पचास में से सोलह चला जाएगा तो कितना हो जाएगा, चौंतीस हो जाएगा। यहाँ पे पचास है और पचास यहाँ, ये तो इसकी बारह है तो बारह ही रहने दो। हमेशा इस बात को ध्यान रखना, जिस तरीके से आपने यहाँ सिमिलैरिटी लगाया था ना, वही सिमिलैरिटी आपकी यहाँ भी लगनी थी, आपको बस रेशियो पता करना था। जैसे मेरे कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि ये अल्फा है आपका और यहाँ पर ये अल्फा है, इस अल्फा के आगे कितना है, तो इस अल्फा के आगे आपका बारह है। समझ रहे हो मेरी बात को कि इस अल्फा के आगे कितना है, बारह है, तो इस अल्फा के आगे कितना है, तीस है। उसी तरीके से अगर हम बात करते हैं यहाँ पर इसके सामने हमारा ये रेखा है और उसके बारे में कहा गया कि PQ की वैल्यू कितनी है, छत्तीस है। तो वर्टिकली अपोजिट के सामने अगर यहाँ छत्तीस है तो इसके वर्टिकली अपोजिट के सामने कितना होगा, तो उसे x मान लो। यहाँ बारह का तीन गुना छत्तीस है तो तीस का तीन गुना कितना हो जाएगा, नब्बे हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। चलिए आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ बात करते हैं। अगला सवाल 68 नंबर क्वेश्चन देखिए। 68 नंबर क्वेश्चन यहाँ पर क्या कहा गया, कहा गया एक समचतुर्भुज ABCD के विकर्ण AC और BD हैं जो कि बिंदु O पर एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करते हैं। ABO और CDO के परिमाप का योग 240 है, ABO का क्षेत्रफल 540 सेंटीमीटर है, तो समलंब चतुर्भुज की भुजाओं की लंबाई हमारा ज्ञात करो यहाँ पर कि इसकी वैल्यू हमारी कितनी होगी। ठीक है, <clears throat> अब यहाँ समझते हैं। ठीक है, आ जाओ यहाँ पे।
तो ये हमारा एक तरीके से क्या हो गया, रोम्बस हो गया क्वेश्चन में, सॉरी माफ करिएगा, ए सी और बी डी जो है वो डायगोनल है एक रोम्बस के। तो पहले यहाँ पर हम एक रोम्बस देख रहे हैं, ये समझिए यहाँ पे। तो ये हमारा हो गया ए बी और सी और डी। ए बी सी डी हमारा क्या है, तो एक रोम्बस है, ठीक है। उसके बाद हमसे कहा गया कि ये हमारा ए सी डी और ये हमारा क्या हो गया, बी डी हो गया, ये उसके डायगोनल है, विकर्ण है, ठीक है। उसके बाद यहाँ कहा गया ये सारे के सारे किस पॉइंट पर काट रहे हैं, तो सारे के सारे ओ पॉइंट पर काट रहे हैं। फिर कहा गया the sum of perimeter of A B, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ए बी ओ, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर सी डी ओ यानी सी डी ओ, इनका पेरीमीटर का जो सम है ना वो एक तरीके से कितना दे रखा है, 240। तो मेरे मन में यहाँ पर ख्याल आया, मैंने कहा यार एक काम करो, ये तुम्हारा रोम्बस है तो यानी ये x होगा तो ये भी कितना होगा, x होगा, ये तुम्हारा y होगा तो ये भी कितना होगा, y होगा। और मान लेते हैं साइड को यहाँ पर कि साइड हमारा a है तो ये भी हमारा कितना है, a है। क्वेश्चन में यहाँ पर इन दो त्रिभुजों का यहाँ एक तरीके से आपको पेरीमीटर दे रखा है कि इन दोनों का पेरीमीटर कितना है, इस triangle में, इस triangle में। तो अगर इसके पेरीमीटर को जोड़ोगे x plus y plus a और इसके पेरीमीटर को x plus y plus a, यानी x plus y plus a कितनी बार आएगा, दो बार। तो x plus y plus a का जो दोगुना होगा वो हमारा किसके बराबर होगा, तो वो हमारा बराबर होगा 240 के। दो से काटोगे तो कितनी बार में जाएगा, 120 बार में जाएगा। उसके बाद हमसे क्या कहा गया है, एरिया कहा गया है। एरिया हमारा कितना है, ए बी ओ का। अगर आप देखोगे ए बी और ओ का, तो अगर हम यहाँ एरिया की बात करते हैं, area of triangle A B O, तो ये हमारा एरिया हमारा कितना है, तो एरिया हमारा हो जाएगा 540। कितना हो जाएगा मेरे भाई, 540। ये हमारा कितना होता है, 90 होता है। तो एरिया की वैल्यू की बात करते हैं तो क्या हो जाएगा, half into x into y, यानी हाफ एक्स वाई की वैल्यू हमारी कितनी है, हाफ एक्स वाई की वैल्यू हमारी 540 है। तो एक्स वाई का मान हमारा कितना होगा, एक्स वाई का मान 540 का दोगुना 1080 हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा एक्स वाई का मान आ गया यहाँ पर। उसके बाद x plus y plus a की वैल्यू हमारी आ गई यहाँ पर, और हमसे कहा गया length of side of rhombus. कुछ रिलेशन आपको नजर आ रहा है कि आप यहाँ पर जो है वो रिलेशन एक तरीके से कर सकते हैं, कुछ यहाँ रिलेट कर पाएंगे आप चीज़ों को लेकर, नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो कर सकते हैं, देखो एक तो x plus y plus a की वैल्यू है, एक एक्स वाई की वैल्यू है। अगर थोड़ा सा आप यहाँ रिलेशन देखेंगे ना, थोड़ा सा ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा मैं इसे छोटा कर रहा हूँ थोड़ा सा, ठीक है। तो थोड़ा सा रिलेशन की अगर हम यहाँ बात करते हैं तो समझना मेरे भाई, क्वेश्चन में यहाँ पर आप और रिलेट कैसे कर पाओगे। x plus y plus a का भी मान दे दिया और एक्स वाई का भी मान दे दिया। रिलेशन ये होता है x square plus y square बराबर हो जाता है हमारे किसके, तो यहाँ मैं आपको सारे रिलेशन लिख रहा हूँ कि सर एक्स स्क्वायर जो होता है ना, जनरली अगर हम बात करें यहाँ पर x square plus y square जो होगा वो बराबर हो जाएगा हमारे किसके, ए स्क्वायर के। ये तो आपको पता है x square y square a square के बराबर। अगर मैं यहाँ थोड़ा सा अगर कुछ मतलब थोड़ा तिकड़मबाजी यहाँ करने की कोशिश करूँ यहाँ पे, तो मैं यहाँ क्या कह सकता हूँ, इसे होल स्क्वायर बना सकता हूँ।
होल स्क्वायर बनाने के लिए मुझे यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, तो इसी चीज़ को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, x प्लस वाई का whole square minus two x y बराबर हो जाएगा किसके, तो बराबर हो जाएगा मेरे भाई ए स्क्वायर के। क्लियर है ये बात यहाँ पे। अब अगर आप यहाँ देखेंगे तो आप यहाँ पर x प्लस वाई के जगह क्या लिखना पसंद करेंगे, x प्लस वाई के जगह 120 माइनस ए लिखना पसंद करेंगे। यानी असल में आप बोलेंगे 120 माइनस ए का होल स्क्वायर माइनस दो इंटू एक्स वाई की वैल्यू कितनी है 1080, और ये बराबर हो जाएगा किसके, ये बराबर हो जाएगा हमारे ए स्क्वायर के। ये बराबर हो जाएगा हमारे किसके, ए स्क्वायर के, क्योंकि हम यहाँ पर कोई वैल्यू खुद से नहीं मान सकते, एज्यूम नहीं कर पाएंगे यार दो कौन सी ऐसी वैल्यू है जिन्हें गुना करने पे इतना आ जाए और ये सब चीज़ें हो हमारी। तो हम यहाँ ये ज़रूर लिख सकते हैं कि x प्लस वाई की वैल्यू 120 माइनस ए है और एक्स वाई की वैल्यू हमारी इतनी हो गई, इस तरीके से करके। अगर हम एक एक स्टेप करके चलें तो फिर मेरे भाई एक लंबा क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन सकता है, ठीक है, एक लंबा अच्छा खासा क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन सकता है और हमें उसे सॉल्व करना पड़ेगा। कोई बात नहीं, हम यहाँ सॉल्व करेंगे, ठीक है। मैंने कहा था शुरू में ही कि यहाँ से थोड़े से अच्छे सवाल आपको मिलने शुरू हो जाएंगे। तो क्वेश्चन हमारा क्या था, तो क्वेश्चन हमारा ये था 120 माइनस ए का होल स्क्वायर, तो यहाँ मैं लिख रहा हूँ आपको कि 120 माइनस ए का होल स्क्वायर, उसके बाद हमारा कितना है, उसके बाद हमारा 1080 का दो गुना हज़ार यानी दो हज़ार इक्कीस सौ साठ हो जाएगा, और ये बराबर हो जाएगा किसके, तो ये बराबर हो जाएगा मेरे भाई ए स्क्वायर के। किसके बराबर हो जाएगा, तो ए स्क्वायर के। लो मेरे भाई स्क्वायर कर लो, इसका स्क्वायर करोगे तो 12 का स्क्वायर एक सौ चौवालीस डबल जीरो, ए का स्क्वायर करोगे ए स्क्वायर हो जाएगा, और बारह दूनी चौबीस यानी दो सौ चालीस ए हो जाएगा। माइनस करोगे इक्कीस सौ साठ बराबर हो जाएगा तुम्हारे ए स्क्वायर के, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर खत्म है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो 14,400 में से 2160 को अगर माइनस कर दो, 14,400 में से आप यहाँ 2160 को माइनस करो और यहाँ 12,240 आपका आ गया है, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया, और ये बराबर हो जाएगा हमारे किसके, तो ये बराबर हो जाएगा 240 ए के भाई। खत्म हो गया तरीके से। आप यहाँ देखोगे तो जैसे मानो अगर आप 24 से पहले तो 12 से काट लो, 12 से एक बार में और 12 से दो बार में और 12 से दो बार में इक्यावन बार में कट गया। ए का मान सीधा का सीधा कितना आ गया, ए का मान हमारा इक्यावन आ गया। क्या क्वेश्चन में हमसे पूछा गया था मेरे भाई, तो क्वेश्चन में अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो इस सवाल में हमसे पूछा गया था length of side of rhombus, और वो हमारा आया कितना है, इक्यावन आया है। क्या कहा गया, ए बी सी डी एक रेक्टेंगल है जिसका वर्टिसेस जो है वो उसी ऑर्डर में लिया गया। देखो, a point M is mark on diagonal B D such that B M और एम डी का जो रेशियो है वो 4 और 9 का है। What is the ratio of area of A B M to area of A B C D. अब ये देखो एरिया का रेशियो पूछा गया।
ठीक है, तो <clears throat> हमने यहाँ पर कहा कि भाई ए बी सी डी क्या हो गया, तो ए बी सी डी हमारा रेक्टेंगल हो गया। ये ए बी सी डी क्या हो गया हमारा, तो ए बी सी डी एक रेक्टेंगल हो गया, और जिसके वर्टिसेस उसी ऑर्डर में point M is mark on diagonal B D. अगर हम ये बी डी डायगोनल के बारे में बात करें तो एम नाम का पॉइंट हमारा यहाँ पर यही है। उसके बाद कहा गया है यहाँ पर सच that B M और एम डी, अगर हम बात करें तो बी एम हो जाएगा हमारा चार और एम डी हो जाएगा हमारा कितना, तो नौ हो जाएगा। What is ratio of area of A B M, अगर हम यहाँ बात कर रहे हैं ए बी एम की वैल्यू, ठीक है, इसका एरिया कितना होगा यहाँ पे, और उसके बाद यहाँ पर ए बी सी डी का एरिया कितना हो, ठीक है, तो ये चार और नौ के रेशियो में है, तो एरिया भी हमारा कितना हो जाएगा, चार और नौ के रेशियो में हो जाएगा, क्योंकि जिस अनुपात में बेस होता है उसी अनुपात में हमारा एरिया भी हो जाता है। अब जैसा कि हमने देखा ये तेरह भाग है या तेरह यूनिट है, तो अगर रेक्टेंगल का एक डायगोनल इधर तेरह बना रहा है तो इधर भी कितना यूनिट होगा, तेरह यूनिट होगा। क्वेश्चन में हमसे किसका कहा गया, तो पहले यहाँ पर ए बी और एम यानी कितना चार, और उसके बाद ए बी सी डी यानी तेरह और तेरह कितना हो जाएगा छब्बीस। अगर हम इनका रेशियो देखेंगे तो दो अनुपात तेरह हमारा करेक्ट आंसर आएगा। कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो हमारा करेक्ट आंसर है। ठीक है, चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्तर, बहुत ही बढ़िया सवाल, एक और प्यारा क्वेश्चन, कैसे बनाएंगे आप यहाँ देखिए। कहा गया है यहाँ पर one of the four angle of a rhombus is theta, if length of each side of rhombus is a centimetre, find the square of sum of diagonal. बढ़िया क्वेश्चन है, पेपर में रिसेंट में पूछा गया कि अगर आपके पास एक रोम्बस है, मान लीजिए ऐसा, और इस रोम्बस में आपको यहाँ पर यह कहा गया है कि one of the four angle of a rhombus, इन चारों में से कोई भी एक एंगल, जैसे मानो हमारा ये थीटा हो गया, ठीक है, हर एक साइड का जो लेंथ है ना वो हमारा कितना है, ए है। तो उसके बाद हमसे यहाँ कहा गया find the square, find the square of sum of its diagonal. पहले यहाँ पर किया गया देखो find the square of sum of diagonal, यानी डायगोनल का सम का स्क्वायर करना है, डायगोनल का सम निकालो और उसका स्क्वायर करो, ना कि उसका स्क्वायर करके सम करो, दोनों में फर्क है यहाँ पे। तो इनका सम निकाल के उसका स्क्वायर करना है, यानी D one plus D two का होल स्क्वायर हमसे पूछा गया है। ठीक है, हिंदी में भी देख लीजिए यहाँ पर, इनके विकर्णों के योग का वर्ग, यानी विकर्णों के योग का वर्ग निकालना है। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर आप रिलेशंस को समझना शुरू करें कि आप यहाँ रिलेशन निकालते कैसे हैं। जैसे मान लीजिए कि आपने यहाँ पर कहा कि सर पहला वाला डायगोनल मेरा डी वन है, तो ये हमारा डी वन बाई टू हो जाएगा, डी टू बाई टू हो जाएगा। इसी कारण अगर मैं यहाँ इस triangle में बात करूँ तो ये मेरा डी वन बाई टू है और ये मेरा डी टू बाई टू है। पहली बात तो यहाँ पे, तो मैं यहाँ पहला रिलेशन जो बोलूँगा वो ये बोलूँगा डी वन बाई, यहाँ पे समझना मेरी बात को, ठीक है, यहाँ पर क्वेश्चन में कि इस triangle में यहाँ पर पाइथागोरस लगाने के बाद डी वन बाई टू का मेरे भाई होल स्क्वायर और जमा डी टू बाई टू का whole square, D two by two का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर बराबर हो जाएगा किसके, तो बराबर हो जाएगा हमारे ए स्क्वायर के।
यानी परपेंडिकुलर बेस का स्क्वायर हाइपोटेनस के क्या हो जाएगा, बराबर। अगर हम यहाँ देखेंगे तो हम यहाँ क्या बोलेंगे, डी वन का होल स्क्वायर प्लस यहाँ डी टू का होल स्क्वायर, ठीक है, इसके नीचे भी फोर आता है, इसके नीचे भी फोर आता है, इकट्ठा करके हमने उधर भेज दिया तो ये हमारा फोर ए स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, समझ गए यहाँ पर आप। उसके बाद अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो दूसरा रिलेशन जो आपने पढ़ा है वो मेरे भाई आपने क्या पढ़ा, दूसरे रिलेशन के अगर मैं बारे में बात करूँ, थीटा यहाँ क्यों दिया गया है, क्या ज़रूरत है थीटा की, क्या इसका कुछ उपयोग होना जाना है या नहीं होना जाना है, ये बताओ। तो फिर वही वाली बात आ जाती है, डायगोनल वाला और एरिया वाला रिलेशन। याद करो यहाँ पे, अगर जैसे मान लो एरिया आप बोलते हो तो एरिया रोम्बस का कैसे निकालते हो, तो बोलते हो सर रोम्बस का एरिया जो होता है वो हमारा हो जाता है half into D one into D two, ठीक है, और उसके बाद नॉर्मल जो एरिया होता है वो हमारा हो जाता है हाफ इंटू, समझ में आया बात, हाफ तो ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है, ये भी साइड है ये भी साइड है, तो A into A into sine theta. तो अगर हम यहाँ लिखे तो हम ये कह सकते हैं ए स्क्वायर साइन थीटा, समझ रहे हो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर साइन थीटा हो जाएगा। तो <clears throat> यहाँ से आपने क्या सीख लिया, यहाँ पर half into D one into D two बराबर ए स्क्वायर साइन थीटा, यहाँ से आपका आ जाएगा डी वन जमा या डी वन डी टू आ जाएगा, डी वन डी टू की वैल्यू हमारी हो जाएगी two A square sine theta, two A square कितना हो जाएगा साइन थीटा। ये आपका रिलेशन नंबर टू आ गया। अब आप मुझे एक बात बताओ, D one plus D two का होल स्क्वायर निकालना है और यहाँ पर इसका होल स्क्वायर किसके बराबर होता है, तो आपको भी ये बात पता है कि अगर मुझे D one plus D two का होल स्क्वायर निकालना है तो इसका होल स्क्वायर का मतलब क्या हो जाएगा, डी वन का स्क्वायर प्लस यहाँ पर डी टू का स्क्वायर और प्लस यहाँ पर two D one D two हो जाएगा भाई। बहुत ही क्लियर बात है। D one plus D two का जो होल स्क्वायर है वो हमारा किसके बराबर है, तो फोर ए स्क्वायर के बराबर है, और यहाँ डी वन डी टू का दोगुना यानी इसका दोगुना, इसका दोगुना का मतलब four A square sine theta है। आप यहाँ कॉमन कितना ले सकते हैं, तो आप यहाँ पर फोर ए स्क्वायर कॉमन ले सकते हैं। अगर आप यहाँ फोर ए स्क्वायर कॉमन ले लेंगे तो हो जाएगा वन प्लस साइन थीटा, जो कि हमारा करेक्ट ऑप्शन है। कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा बिल्कुल करेक्ट है। आ जाइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब यहाँ से आपका polygon शुरू हो जाता है। यहाँ से क्या शुरू हो जाता है, polygon शुरू होता है। जैसा कि मैंने आपको कहा था कि आज चाहे कितना भी क्यों ना बच जाए, लेकिन हम सबसे पहले quadrilateral ख़त्म करेंगे और उसके बाद हम यहाँ polygon ख़त्म करेंगे, ताकि कल से हम लोग circle शुरू कर सकें। अब यहाँ पर polygon अगर शुरू हो गया तो polygon के बारे में चंद बातें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। polygon का मतलब यहाँ पर हो गया जिसमें बहुभुज हो गए, एक तरीके से यहाँ कई सारी भुजाएं हो गई हमारे यहाँ पे। तो polygon का मतलब जैसे मानो क्या है, तो जैसे एक triangle भी अपने आप में क्या है, polygon है, समझ गए, ठीक है। polygon में यहाँ पर एक हो जाता है, एक उसका अंदर का एंगल हो जाता है, एक उसका बाहर का एंगल हो जाता है। अंदर वाले को इंटीरियर कहते हैं, बाहर वाले को एक्सटीरियर एंगल बोलते हैं।
अंदर वाले सभी इंटीरियर एंगल का भी सम निकाल सकते हो, बाहर वाले भी सभी एक्सटीरियर एंगल का सम निकाल सकते हो, इनका एरिया भी कैलकुलेट कर सकते हो, इनके में नंबर ऑफ डायगोनल भी कैलकुलेट कर सकते हो। कई सारी बातें यहाँ पर दी गई होती हैं जो एक तरीके से आप यहाँ पर यूटिलाइज कर पाते हैं। फॉर्मूला बुक में मैंने पूरा इसका बढ़िया तरीके से चार्ट बना रखा है, आप फॉर्मूला बुक जब देखेंगे तो पूरा अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। मैं चाहता हूँ एक बार थोड़ा सा आप लोग यहाँ देख ले फॉर्मूला बुक को, ठीक है। काफ़ी चीज़ें मैंने लिखी हैं, उतना मैं अगर यहाँ लिखने लगा ना तो काफ़ी समय हमारा चला जाएगा, फ़ायदा यहाँ पर होगा नहीं। तो एक बार मैं यहाँ देख लेता हूँ, अगर मुझे फार्मूला बुक यहाँ मिल गई, ठीक है, तो मैं यहाँ पर जो है वहीं से आप लोग को क्लियर करा दूंगा, ठीक है। ये लो भाई, ये जैसे मानो फॉर्मूला बुक है आपकी, और इस फॉर्मूला बुक में जब आप देखेंगे ना तो पूरा तरीके से मैंने पूरा का पूरा polygon पढ़ा रखा है, और पढ़ा कह रहा हूँ सॉरी <laughs> इसमें मैंने पूरा मेंशन कर रखा है polygon के बारे में, उसका इंटीरियर एंगल, एक्सटीरियर एंगल और हर कुछ यहाँ पे बहुत ही डिटेल वे में, ठीक है। ये फॉर्मूले आपको सारे के सारे polygon वाले याद करने हैं। मैं जितने में लिखवाऊंगा समय हमारा बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाएगा, तो इसीलिए मैंने कहा कि यार यहाँ पर बना देते हैं ताकि आप लोग जो है वो देख लेंगे और शिक्षा दीक्षा इससे जो है वो हासिल कर लेंगे, ठीक है। तो अपन आते हैं polygon, polygon circle आ गया, आजा आजा polygon आजा भाई, हाँ दुख गया यार। देख रहे हो यहाँ से ये polygon स्टार्ट हो गया आपका, यहाँ पर काइट हो गया, और काइट के बाद यहाँ से आपका पूरा का पूरा polygon स्टार्ट हो गया। फॉर्मूला बुक में जितने भी फॉर्मूले होते हैं ना polygon के सारे मैंने लिखे हैं। सबसे पहला फॉर्मूला जो है आप यहाँ देखो तो sum of all internal angle of a polygon n minus two into one eighty, यानी कोई भी polygon है, जैसे मान लीजिए एक रेक्टेंगल है, उसके सभी के अंदर कोनों का जोड़ कितना होगा, n minus two into one eighty, ठीक है। सभी के सभी बाहर वाले कोण का जोड़ कितना होगा, कोई भी polygon हो, रेक्टेंगल हो, पेंटागन हो, हेक्सागन हो, हेप्टागन हो, कोई भी polygon हो, बाहर वाले का जोड़ कितना होगा, 360 होगा। अगर आप कोई भी polygon का इंटरनल एंगल निकालना चाहते हैं, कोई एक इंटरनल एंगल, तो ये पूरा सम है, इस सम को एन से नंबर ऑफ साइड से डिवाइड कर दो तो एक एंगल की वैल्यू आ जाएगी। उसी तरीके से अगर आप कोई एक एक्सटीरियर एंगल निकालना चाहते हो तो ये पूरा का पूरा सम है, इसको यहाँ पर एन से भाग कर दो तो आपका एक्सटीरियर एंगल निकल के आ जाएगा। साथ में अगर हम बात करते हैं polygon के डायगोनल के बारे में तो उसका नंबर ऑफ डायगोनल कितना होता है, n into n minus three by two हो जाता है मेरे भाई, ठीक है। उसके बाद अगर हम एरिया के बारे में करें तो n square by four into cot one eighty one eighty by n, ये हमारा फॉर्मूला हो जाता है।
अगर नंबर ऑफ साइड को यहाँ तीन रखोगे तो आपका यहाँ पर इक्विलेटरल triangle का एरिया निकल जाएगा root three by four A square. Number of side को फोर रखोगे तो यहाँ पर स्क्वायर का एरिया निकल जाएगा ए स्क्वायर। तो ये हमारा इसका फॉर्मूला हो जाता है। पेरीमीटर तो पता ही है आपको, एन इंटू ए हमारा हो जाता है। इसके बाद और भी यहाँ पर जो है काफ़ी चीज़ें मैंने दे रखी है। एक और प्यारा सा रिलेशन दे रखा है कि number of side in a regular polygon बराबर 360 अपॉन एक्सटर्नल एंगल सीधा का सीधा कह सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर इसकी ज़रूरत भी नहीं है। और बाकी एक आधा रिलेशन मैंने और दे रखा है, ये पॉइंट यहाँ पर जो मुझे लगता है बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, हाँ पढ़ सकती है कहीं पर तो वो अलग बात है। तो polygon के बारे में और ज़्यादा यहाँ कुछ लिखने से आवश्यकता है कि जो मैंने बताया उन चीज़ों को आप लोग याद कर लो ताकि आपको फ़ायदा पहुँचा पाए, ठीक है, समझ गए। तो यहाँ पर polygon के बारे में हम क्या बोलेंगे, तो गिवन इन फार्मूला बुक, पूरा का पूरा बढ़िया डिस्क्रिप्शन दे रखा है फार्मूला बुक में यहाँ पर, ठीक है, तो आपको वहीं से कर लेना है। चलिए आ जाइए नेक्स्ट, यहाँ बात कर रहे हैं polygon के बारे में। तो क्या कहा गया, the sum of internal angle of a polygon is इतना नंबर ऑफ साइड। सभी अंदर के कोनों का जोड़ का हमारा जो होता है वो 1440 होता है। तो नंबर ऑफ साइड हमारे कितने हैं? पहली बात, sum of internal angle of a polygon जो होता है वो n minus two into one eighty होता है, और n minus two into one eighty की वैल्यू हमारी कितनी हो जाती है, 1440 हो जाती है। जीरो से जीरो खत्म, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करेंगे यहाँ पर तो हमारा छः से कितनी बार में, तीन बार में, और छः से दो बार में, और चार बार में, तीन से हमने काटा आठ बार में। तो यहाँ पर सीधा n minus two की वैल्यू कितनी आ जाएगी, n minus two की वैल्यू आठ, तो n की वैल्यू हमारी हो जाएगी दस। ये हमारा करेक्ट आंसर है। n की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दस हो जाएगी। ऑप्शन नंबर जो सी है वो हमारा करेक्ट आंसर है भाई। आ जाओ, the each internal angle of a regular polygon is 144 number of side. प्रत्येक इंटरनल एंगल हमें दे रखा है 144 का और नंबर ऑफ साइड पूछा है। ईच इंटरनल एंगल की अगर हम बात बोले तो ईच इंटरनल एंगल कितना हो जाता है, तो n minus one eighty upon n हो जाएगा हमारा, ठीक है। और ये हमारा कितना दे रखा है, तो ये हमारा एक तरीके से 144 दे रखा है। अगर कोई बच्चा इस तरीके से नंबर ऑफ साइड को निकालना चाहता है तो वो गलत है। आज के बाद जीवन में कभी भी ध्यान रखना, ऐसा निकाल सकते हो, मैंने मना नहीं किया, बट यहाँ बहुत समय वेस्ट होगा, फायदा कुछ भी नहीं है। आज के बाद कभी भी किसी भी polygon में अगर आपको उसको नंबर ऑफ साइड निकालना है ना, आप उसका एक्सटर्नल एंगल निकाल लीजिए, बाहर वाला कोण निकाल लीजिए और उसके बाद 360 से भाग कर दीजिए, सबसे आसान है। तो जैसे मानो क्या होता है कि यहाँ पर इंटरनल एंगल दे रखा है 144, अगर एक कोई भी polygon है, जैसे मानो एक triangle ही हो गया मेरे भाई यहाँ पर, तो अगर अंदर वाला कोण दे रखा बाहर वाला निकाल लो ना 180 से माइनस करके, तो अगर यहाँ पर आप एक्सटर्नल एंगल निकालोगे तो एक्सटर्नल एंगल कितना हो जाएगा, तो यहाँ साफ तौर पे 180 में से इसे माइनस करो, 180 में से इसे माइनस करोगे सीधा सीधा 36 आ जाएगा। कितना आ जाएगा भाई, 36 आ जाएगा। और कभी भी याद रखना कि नंबर ऑफ साइड अगर आपको निकालना है तो नंबर ऑफ साइड बराबर 360 को सीधा का सीधा एक्सटर्नल एंगल से भाग करेंगे 36 से, नंबर ऑफ साइड आ जाएगा। नो टेंशन, झंझट खत्म भाई।
सेम तरीके से यहाँ कहा गया एक रेगुलर polygon के पास 16 साइड है तो यहाँ measure of each internal angle कितना होगा, ईच इंटीरियर एंगल कितना होने वाला है अगर उसके पास 16 भुजाएँ हैं। भाई फॉर्मूला हर किसी को पता है और क्या पता है कि प्रत्येक इंटरनल एंगल कितने का होगा। तो अगर हम ईच इंटरनल एंगल के बारे में बात करें तो ईच इंटरनल एंगल हमारा हो जाता है n minus two into one eighty और अपॉन कितना हो जाता है, एन हो जाता है। एन की वैल्यू 16 है, 16 में से 2 जाएगा 14 और 14 इंटू एक सौ अस्सी डिवाइडेड बाई यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा एन की वैल्यू 16। ठीक है, अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर 4 का कितना हो जाएगा, 4 का 4 गुना हो जाएगा और यहाँ 4 का 4 गुना 16 पच्चे बीस, दो से काटोगे दो बार में, दो से काटोगे सात बार में, सात पच्चे पैंतीस, सात चौके अट्ठाईस, तीन सौ पंद्रह बट्टे में कितना हो जाएगा दो, तो यहाँ एक सौ संतावन हो जाएगा तुम्हारा, एक सौ संतावन यानी तीन सौ चौदह सही एक बटे दो। करेक्ट ऑप्शन कितना हो जाएगा, option number B for Baahubali. आ जाइए 74 में देखिए क्या कहा गया है, how many diagonal are there in a twelve sided polygon. एक बारह भुजाओं वाला polygon में यहाँ पर कितने डायगोनल हमारे हो सकते हैं। तो कभी भी अगर हम डायगोनल के बारे में बात करें तो नंबर ऑफ डायगोनल कितना होगा, n into n minus three by two मेरे भाई। तो हमारा यहाँ कितना है भाई, बारह हो गया, बारह में से तुम्हारा तीन चला गया तो नौ हो गया, बट्टे में आ जाएगा दो, दो से काटो छः बार में, कुल मिलाकर कितना हो गया चौवन हो गया करेक्ट आंसर। यानी कितने डायगोनल हो सकते हैं भाई, तो यहाँ पर चौवन हो सकते हैं, option number B. Next question की बात करते हैं, पिछहत्तर नंबर सवाल देखिए, पिछहत्तर नंबर क्वेश्चन हमसे क्या कहा है। पिछहत्तर नंबर सवाल में कहा है अगर प्रत्येक इंटरनल एंगल इतना है तो what is the sum of number of diagonal and number of side. ये पिछली बार के मेंस का क्वेश्चन है कि अगर आपका प्रत्येक अंदर का कोण इतना है, इंटरनल एंगल हमारा यहाँ पर इतना है, ठीक है, तो हमसे यहाँ पर कहा गया what is the sum of number of diagonal and number of side, यानी डायगोनल और साइड के बारे में हमारा जो सम है वो हमारा क्या होगा बताओ। तो हर एक इंटरनल एंगल दे रखा है और हमसे यहाँ पूछा है, तो पहली बात इंटरनल दे रखा है तो क्या करो, एक्सटर्नल निकालो। और एक्सटर्नल कैसे निकालोगे मेरे भाई, तो बहुत आसान तरीके से 180 में से यहाँ पर माइनस करो कितने को, 180 में से माइनस करो 128 सही चार बटे सात को, पता है कितना आएगा। आप ऐसे समझ लो कि आप यहाँ पर 180 में से एक सौ उनतीस माइनस कर रहे हो, 180 में से कितना माइनस कर रहे हो, एक सौ उनतीस माइनस कर रहे हो, तो कुल मिलाकर 51 आ जाएगा। यानी यहाँ लिखोगे 51 और सात में से चार माइनस करो यानी तीन बटे सात, यानी आपका प्रत्येक एक्सटर्नल एंगल इतने का हो जाएगा। और ये जो वैल्यू है वो हमारी कितनी हो जाएगी, तीन सौ सत्तावन तीन यानी तीन सौ साठ बटे सात के। तो यानी आपका जो है एक्सटर्नल एंगल हमारा इतने का आने वाला है। अब एक्सटर्नल एंगल हमारा इतने का आएगा तो नंबर ऑफ साइड हम कैसे निकालेंगे, तो बोलेंगे यार टोटल कितना है 360 है और उसको मुझे भाग करना है कितने से, तो बोलोगे 360 बट्टे में कितना सात, ये बट्टे का सात हमारा ऊपर चला जाएगा, तो नंबर ऑफ साइड हमारे कितने आ जाएंगे, नंबर ऑफ साइड हमारा सात आ जाएगा।
क्वेश्चन में कहा गया नंबर ऑफ डायगोनल और नंबर ऑफ साइड यहाँ दोनों का सम बताना है। ठीक है भाई, सम बताना है तो हम किसका किसका सम बताएंगे, हम सम बताएंगे डायगोनल का और साइड का। डायगोनल की बात करते हैं तो बोलेंगे sir n into n minus three, सात में से तीन गया चार डिवाइडेड बाई टू, और साइड की बात करेंगे सात, दो से काटो दो बार में, सात का दो गुना चौदह और सात हमारा कितना हो जाएगा इक्कीस। करेक्ट आंसर है option number D for Devsena. Next question की बात करते हैं, 76 नंबर सवाल देखते हैं क्या कहा गया। कहा गया the sum of internal angle of a regular polygon is 1260, यानी सभी एंगल्स का सम 1260 दे रखा है। What is the difference between external angle and internal angle of a polygon, यानी बाहर वाले कोण और अंदर वाले कोण का अंतर क्या है। तो भाई पहले भुजा का पता होना बहुत जरूरी है, तो पहले दिया क्या है, जो दिया उसी का फॉर्मूला लगा दो, यानी sum of internal angles of a polygon. तो भैया फॉर्मूला भी उसी का लगाओ। फॉर्मूला क्या लगाओगे, n minus two into one eighty, ये हमारा हो जाता है इंटरनल एंगल का सम, और ये वैल्यू दे रखी है 1260 तुम्हारी, लपेट दो यहाँ पे, लो छः से तुम काटोगे 18 से सीधा काटो, तो यहाँ पर तुम्हारा कितनी बार में कटेगा, सीधा सात बार में। एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो जमा सात यानी नौ आ जाएगा। अब तुम्हारी एन की वैल्यू मान लो नौ आ जानी है, तो क्वेश्चन में कहा है difference between external and internal angle, तो मेरे भाई सबसे पहले तो आप यहाँ पर एन की वैल्यू आई, तो सबसे पहले एक्सटर्नल निकाल लीजिए, 360 और बट्टे में कितना हो जाएगा, तो बट्टे में एन, यानी यहाँ पर जो है प्रत्येक एक्सटर्नल कितने का हो जाएगा, 40 का। प्रत्येक एक्सटीरियर अगर 40 का होगा तो इंटीरियर हमारा कितने का होगा, 180 में से इसे घटा दो यानी 140 हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा एक्सटर्नल, ये हमारा इंटरनल। अगर हम यहाँ डिफरेंस की बात करते हैं तो डिफरेंस हमारा 140 में से 40 का कितना आ जाएगा, 100 आ जाएगा। करेक्ट आंसर है option number B for Baahubali जो होगा बिल्कुल सही उत्तर होगा। हर एक एक्सटर्नल एंगल का वैल्यू दे दिया गया है और हमसे ratio of number of diagonal number of side पूछा है। ये क्वेश्चन आप कर सकते हैं, ये मुझे कराने की जरूरत नहीं है। एक्सटर्नल दिया गया है, नंबर ऑफ साइड निकाल लोगे और साइड से यहाँ पर डायगोनल साइड का रेशियो जो है वो ले लोगे भाई। 78 नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कहा गया। A1 और A2 दो रेगुलर पॉलीगन्स है। The sum of all of internal angle A1 का 180 दे रखा है और each internal angle of A2 exceed it external angle by 132, sum of number of side of A1 and A2 कितना होगा। तो <clears throat> यहाँ पर हमसे कहा गया है, सवाल देखिए कि A1 और A2 दो रेगुलर polygon है, sum of all the internal angle of A1, A1 के सभी अंदर के कोनों का जोड़ 1080 है। Each internal angle of A2 exceed external angle by 132, sum of number of side of A1 and A2 निकाल लो भाई। यहाँ पे जैसे अगर बात करते हैं A1 A2 है ना, तो यहाँ पर the sum of all internal A1 की बात करो, A1 में क्या दे रखा है, तो A1 में सभी के अंदर के कोनों का जोड़ है, यानी अगर हम बात करें तो n minus two into one eighty है और ये वैल्यू हमारे किसके बराबर है, तो ये वैल्यू हमारे बराबर है 1080 के।
ठीक है, तो अगर हम यहाँ काटते हैं तो 18 से कितनी बार में जाएगा, 6 बार में, तो यहाँ इसके नंबर ऑफ साइड कितने आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ क्वेश्चन में कहा है each internal angle of A two exceed its external angle. अगर हम बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर ए टू का प्रत्येक इंटरनल एंगल उसके एक्सटर्नल से इतना बड़ा है, यानी अगर हम बात करते हैं ए टू के बारे में, तो ए टू के बारे में क्या कहा गया कि इसके इंटरनल में से अगर इसके एक्सटर्नल को घटाओगे तो वैल्यू तुम्हारी कितनी आ जाएगी, 132 आ जाएगी। और आपको भी यहाँ पर पता है कि इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों का जोड़ अगर आप करोगे तो कितना आ जाएगा, 180। तो लो मेरे भाई, इनका यहाँ पर जोड़ हो जाएगा 180 के करीब में। ठीक है, यहाँ पर कहा गया नंबर ऑफ साइड, तो भाई पहले इसका एक्सटर्नल निकाल लो। याद है ए प्लस बी और ए माइनस बी दिया हो तो यहाँ पर ए की वैल्यू निकालनी है, दोनों को घटा के आधा। इसमें से जब इसे घटाओगे तो तुम्हारा कितना आ जाएगा 48, और 48 का आधा कितना हो जाएगा, 48 का आधा हमारा 24 हो जाएगा। तो नंबर ऑफ साइड कैसे निकालेंगे, तो नंबर ऑफ साइड हम निकालने के लिए 360 को भाग कर देंगे 24 से। 24 का यहाँ पर एक गुना 24 हो जाएगा और यहाँ 5 बार में इसके नंबर ऑफ साइड कितने आ गए 15, और यहाँ पर नंबर साइड 15 आ गया तो ये 8 और ये 15 मिलकर टोटल सम कितना हो जाएगा, 23 हो जाएगा। आ जाओ चलो क्वेश्चन नंबर 79 के बारे में बात करते हैं। अब यहाँ से हमारा शुरू होगा किसका दौर, अब हमारा circle का दौर यहाँ से शुरू होगा। ठीक है, तो यहाँ से हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं, circle यानी वृत्त। और circle के ऊपर काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आपके पेपर में आते हैं, आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे काफ़ी प्रॉपर्टीज़ हैं circle की जो बहुत बच्चे भूल जाते हैं। मेरा मानना है कि नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि ये जो है <clears throat> आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण साबित हो जाता है। ठीक है, आ जाइए, अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 79 के बारे में, तो क्वेश्चन नंबर 79 को देखिए क्या कहा गया है। A circle with centre O has a radius of 15 centimetre, ठीक है, D is a point on the circle such that a 24 centimetre long chord AB is bisected by OD at point C, find the length of CD। मुझे बताने की ज़रूरत शायद यहाँ नहीं है कि circle का सरकमफेरेंस क्या होता है, एरिया क्या होता है, रेडियस क्या होता है, ये सब बातें <clears throat> आप लोग तो जानते ही होंगे। ठीक है, सीधा सवाल पर आते हैं। एक circle का हमारा सेंटर कितना है, तो circle का सेंटर हमारा O है, उसके खुद की रेडियस 15 है हमारा। D is a point on a circle such that a 24 centimetre long chord AB is bisected by OD। एक हमारा जैसे मानो ये लॉन्ग कॉर्ड है हमारा और इसका नाम क्या है, AB है, ठीक है, और ये हमारा बाइसेक्ट हो जाता है किससे, तो हमारा OD से बाइसेक्ट हो जाता है। कि D is a point on the circle such that a 24 centimetre long chord AB is bisected by OD at a point C। हमसे यहाँ पर कहा गया find the length of CD, ये CD की वैल्यू बताइए, CD की वैल्यू कितना होगा। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा हमारा कितना है, तो ये पूरा का पूरा हमारा AB जो है वो हमारा पूरा का पूरा 24 है। इस 24 में अगर हम बात करते हैं तो ये हमारा 12 है, और यहाँ पर भी इसे अगर हम बात करें तो ये 12 है हमारा, और ये भी हमारा कितना हो जाएगा, 12 हो जाएगा।
क्योंकि बच्चों कभी भी इस बात को ध्यान रखना, circle में अगर आप कॉर्ड बनाते हो और सेंटर वाला जो रहता है अगर उससे बाइसेक्ट कर रहा है, यानी कितने में भाग रहा है, आधे आधे पॉइंट, आधे आधे में जो है इसे बांट रहा है, और कोण भी कितने का बना रहा है तो नब्बे का बना रहा है। उसके बाद हमारी जो रेडियस है वो हमारा कितना है, पंद्रह है। तो अगर हम यहाँ बात करते हैं तो रेडियस हमारा कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। पाइथागोरस के ट्रिपलेट तो आप लोग अच्छे तरीके से जानते होंगे, बताने की ज़रूरत है नहीं। अगर बारह है पंद्रह है तो यानी हमारा ये वाला जो पार्ट है ओ से लेकर सी तक का, ये पार्ट हमारा कितना होगा, तो बोलोगे सर नौ बारह पंद्रह का ट्रिपलेट बनता है, यानी ये हमारा नौ हो जाएगा। तो जैसा कि आपको पता है कि ये पूरा का पूरा ओडी जो है ये रेडियस है, ये अगर पंद्रह है तो ये भी पंद्रह होगा। इस पूरे पंद्रह में ये वैल्यू नौ है तो सी डी का मान कितना हो जाएगा, छः। यानी अगर आपको सी डी निकालना है तो आप यहाँ पर ओडी में से जो है ओसी को माइनस कर देंगे, यानी कुल मिलाकर पंद्रह में से नौ को माइनस कर दीजिए, आंसर आपका कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा। ऑप्शन नंबर जो डी है देवसेना वाला, वो करेक्ट आंसर होगा। अस्सी नंबर क्वेश्चन में यहाँ पर कहा गया है the radii of two concentric circle with centre O R twenty six and sixteen, यानी कहने का मतलब दो कंसेंट्रिक circle है, एक थोड़ा छोटू circle है और एक थोड़ा हमारा बड़ा circle है, और इन दोनों circle का जो रेडियस है हमारा दे रखा है भाई, समझ गए। कहा गया है यहाँ पर कि दोनों circle का रेडियस बड़े वाले का छब्बीस है, छोटे वाले का सोलह है। Chord A B of larger circle is tangent to smaller circle at C. बड़े वाले का जो कॉर्ड है ना, ये जो आप कॉर्ड बनाओगे ए बी बड़े वाले का, ये छोटे वाले circle को सी पर टच करेगा। देखो यहाँ साफ तौर पे कहा है chord A B of larger circle is tangent to smaller circle at T and A D is diameter. अगर हम बात करते हैं तो मान लेते हैं यहाँ पर कि ए डी जो है वो हमारा क्या है, डायमीटर है। हमसे यहाँ पर सी डी का मान पूछा गया कि सी डी का मान कितना होगा, ये क्वेश्चन में आपसे यहाँ पूछा गया। और मैं मानता हूँ इस क्वेश्चन को कि ये बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, इसे कम से कम दो स्टार तो मिलने चाहिए इसके क्यूटनेस की वजह से। हमने यहाँ पर कहा कि देखिए ये circle का मान लीजिए सेंटर होगा दोनों वाले circle का, ठीक है। अब समझिएगा सेंटर से अगर हम यहाँ पर लाइन खींचते हैं तो सबसे पहली बात ये इसको बाइसेक्ट करता है आधे आधे में, ठीक है, यानी ये जो पॉइंट हो जाएगा ये हमारा क्या हो जाएगा, मिड पॉइंट हो जाएगा। उसके बाद कहा गया है दोनों का रेडियस, यानी यहाँ बड़े वाले का जो ये रेडियस है हाइपोटेनस है हमारा, ये हमारा छब्बीस है मेरे भाई, और इसका जो रेडियस है वो हमारा कितना है, सोलह है। तो अगर हम एसी की बात करते हैं तो एसी का बात हमारा क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस के स्क्वायर में से इसके स्क्वायर को घटा दो, छब्बीस के स्क्वायर में से सोलह के स्क्वायर को मेरे भाई माइनस कर दो। पहले छब्बीस से सोलह माइनस करोगे दस, और छब्बीस और सोलह जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, बयालीस हो जाएगा, ठीक है। अगर आप यहाँ देखोगे तो दस जो हो जाएगा वो दो इंटू पाँच है और बयालीस जो हो जाएगा वो दो इंटू मेरे भाई इक्कीस है। तो यहाँ दो देखो कितनी बार आ गया है, तो आप बोलोगे सर दो हमारा जो है इसका रूट जब करोगे तो इसका रूट करने पे दो आपका बाहर आ जाएगा और एक सौ पाँच आपका भीतर रह जाएगा। इस तरीके से आप यहाँ सेटअप कर सकते हैं। या ऐसे भी कह लीजिए कि चार सौ बीस है तो चार सौ बीस हमारा चार इंटू एक सौ पाँच हो जाएगा, चार का रूट हमारा दो हो जाएगा और ये हमारा एक सौ पाँच हो जाएगा।
तो मैंने आपसे वही कहा कि देखो ये 16, सॉरी ये 26 है और ये 16 है, तो एसी का मान कितना आ जाएगा, एसी का मान दो रूट एक सौ पाँच। और अगर यहाँ पर ये दो रूट एक सौ पाँच है तो ये भी हमारा कितना हो जाएगा, दो रूट एक सौ पाँच। अब फिलहाल हम आपका फोकस थोड़ा सा जो है वो हम आपको बड़े लेवल पे लेके जाना चाहते हैं। आपने अभी triangle पढ़ के आए हो <clears throat> और वहाँ आपने सिमिलैरिटी पढ़ा है बहुत तरीके से। जब वहाँ सिमिलैरिटी पढ़ा है तो आपको पता है कि ये वाला जो लाइन है ये यहाँ नब्बे का कोण बनाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये जो है ना सी, ये हमारा मिड पॉइंट है। तो अगर ये लाइन हमारा मिड पॉइंट है और साथ में अगर ये नब्बे का कोण बनाएगा तो मैंने कहा यहाँ पर ये वाला लाइन इस लाइन के क्या हो जाएगा, पैरेलल। पैरेलल नहीं भी रहे कोई फर्क नहीं पड़ता। मान लो यहाँ पर जब हम इसे ज्वाइन करेंगे तो इतना पता है कि अगर हमारा ये सी मिड पॉइंट है ना, यानी यहाँ पर छोटे वाले की लेंथ का दोगुना बड़े वाले का लेंथ है, तो यहाँ ये सोलह है तो सोलह का दोगुना हमारा कौन हो जाएगा, सोलह का दोगुना हमारा बत्तीस ये हो जाएगा। ये मिड पॉइंट है, आधे आधे में बांटता है, तो छोटे वाले का दोगुना बड़ा वाला, छोटे वाले का दोगुना हमारा कौन हो जाएगा, बड़ा वाला हो जाएगा। रेशियो जो है वो हमारे सिमिलर हो जाएंगे बहुत ही तरीके से। बोलोगे सर ऐसा क्यों हुआ, ये सिमिलर क्यों हो गया? मेरे भाई देखो ये नब्बे डिग्री है, ये भी नब्बे डिग्री होगा। बोलोगे सर ये नब्बे क्यों होगा, कारण है यहाँ पे ये बड़ा वाला पूरा का पूरा circle है, ये डायमीटर है, तो एक सेमी circle में जो एंगल होता है वो हमेशा नब्बे डिग्री का बनता है। तो नब्बे और नब्बे बराबर हो जाएंगे, इसलिए ये लाइन इस लाइन के पैरेलल हो जाएगा, पैरेलल हो जाएगा तो सिमेट्रिक, सिमेट्री कह रहा हूँ, सिमिलर हो जाएंगे, और सिमिलर हो जाएंगे तो जैसे ये मिड पॉइंट है यानी छोटे वाले का बड़ा डबल है, उसी तरीके से इसका बड़ा यहाँ बत्तीस हो जाएगा। अब ज़रा सवाल में अगर आप देखो तो ये बत्तीस पता है, दो रूट एक सौ पाँच पता है, हमें किसका वैल्यू निकालना है, सी डी का। तो आप बोलोगे सर सी डी हमारा हाइपोटेनस है और हाइपोटेनस की वैल्यू निकालने के लिए रूट अंडर इसका स्क्वायर है, इसका स्क्वायर करोगे तो तुम्हारा हो जाएगा कितना, दो का स्क्वायर चार और इसका स्क्वायर एक सौ पाँच, यानी चार इंटू एक सौ पाँच हो जाएगा। और प्लस यहाँ पर इसका स्क्वायर करोगे तो बत्तीस का स्क्वायर दो दूनी चार, तीन दूनी छः दूनी बारह, और यहाँ पर ठीक है दस हो जाएगा, एक हज़ार चौबीस हो जाएगा भाई। अब अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो ये आपका <clears throat> चार सौ बीस और ये चार सौ बीस में हज़ार चौबीस को अगर आप जोड़ देते हैं तो कुल मिलाकर हो जाएगा चौदह सौ चौंसठ। कितना हो जाएगा, चौदह सौ चौंसठ। अब ये चौदह सौ चौंसठ जो है वो हमारा किसका परफेक्ट स्क्वायर है, तो चौदह सौ चौंसठ हमारा थर्टी एट का परफेक्ट स्क्वायर है। थर्टी एट से जो है हम इसकी वैल्यू निकाल लेंगे, ठीक है। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल यहाँ देखते हैं, अगला सवाल हमसे क्या कहा गया, ये लीजिए, ठीक है। क्वेश्चन में कहा गया है, समझिएगा मेरी बात को, यहाँ पर मैं आपसे कह रहा हूँ कि एसी बी द डायमीटर, मान लीजिए ये हमारा पूरा का पूरा एसी डायमीटर है, ओ नाम का बंदा circle पे सेंटर है। क्वेश्चन में कहा गया यहाँ पर देख लीजिए एक एक पॉइंट, मान लीजिए कि ओ एक वृत्त का केंद्र है, एसी इसका व्यास है, बीडी एक जीवा है जो एसी को ई पर काटती है। मान लीजिए ये हमारी बीडी हो गई और ये हमारी जीवा हो गई, जिसने यहाँ पर कहाँ काटा है तो ई पर काटा है मेरे भाई।
उसके बाद क्वेश्चन में कहा है बिंदु ए को बी से डी पर मिलाया जाता है, ए से बी को मिलाया जाता है यहाँ पे और ए से डी को भी मिलाया जाता है। उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन में कहा है यदि बी ओ सी का मान 50 है, अगर आप यहाँ देखेंगे तो ये हमारा ओ है, तो हमारा क्वेश्चन में कहा है बी ओ सी का मान, ये वैल्यू हमारी कितनी है, तो ये वैल्यू हमारी 50 है। और उसके बाद क्वेश्चन में कहा है ए ओ डी का मान हमारा 110 है, ये हमारा ए हो गया, ओ हो गया, डी हो गया, इसकी वैल्यू हमारी 110 है। तो क्वेश्चन में हमसे फाइनली किसका मान पूछा है, बी ई सी का मान, यानी इसका मान पूछा है। तो बहुत आसानी तरीके से हम यहाँ बना सकते हैं, देखते चलिए, ठीक है। आप समझिएगा बात को, यहाँ पे जो जो लिखूंगा उस पर फोकस आपको करना है। तो आपने यहाँ पर कहा सर देखो ये 110 डिग्री है, अगर ये 110 डिग्री है इसका मतलब इन दोनों का जोड़ कितना होगा, 70 डिग्री होगा। 70 का मतलब यहाँ पर ये दोनों कितने होंगे, तो बोलोगे सर ये 35 डिग्री होगा और ये हमारा कितना होगा, 35 डिग्री होगा, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ और समझिए छोटी सी बात को यहाँ पे, हालांकि इसकी 35 की जरूरत नहीं थी, आप यहाँ पर ऐसा भी कर सकते थे मेरे भाई, बहुत ही प्यार तरीके से आप ऐसा भी कर सकते हो यहाँ पे कि सर जैसे ये 110 है तो ये हमारा कितना हो जाएगा, 70 हो जाएगा। ये हमारा कितना हो जाएगा 70, क्योंकि एक सीधी रेखा पर जो कोण बनता है वो 180 का बनता है। अब ये जो है हमारा सेंटर है ओ नाम का, ये हमारा क्या हो गया तो रेडियस हो गया, और ये भी हमारा क्या हो गया तो रेडियस हो गया, हो गया ना सर, ठीक है। अब ऐसे समझ लो यहाँ पे मेरे भाई कि ये पूरा का पूरा क्या है 120 है। अब अगर ये पूरा का पूरा 120 है और ये दोनों के दोनों रेडियस हैं, दोनों के दोनों बराबर हैं, तो ये 120 है तो बाकी दोनों का जोड़ हमारा कितना होगा, 60 होगा। उस 60 में मेरे भाई ये हमारा 30 हो जाएगा और ये हमारा कितना हो जाएगा तो 30 हो जाएगा। अब एक तरीके से अगर आप यहाँ पर देखो ना तो इस वाले triangle में देखो, जो मैं थोड़ा सा डार्क ब्लू कलर से बना रहा हूँ, ये वाला triangle. अब इस वाले triangle में अगर आप देखेंगे ना तो आप बोलेंगे सर ये बाहर वाला एंगल है, बाहर वाला एंगल बराबर होता है अंदर के दोनों जोड़ के, यानी ये जो एंगल होगा ना हमारा ये बराबर होगा 50 प्लस 30 यानी 80 के। साफ तौर पर आंसर आ जाएगा, शॉर्ट में आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर जो ए होगा वो करेक्ट आंसर होगा। आ जाइए 81 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। 82 नंबर सवाल हम लोग देखते हैं। 82 नंबर सवाल में हमसे क्या कहा है, कहा गया है कि ओ केंद्र वाले एक वृत्त में एसी और बीडी दो जीवाएं हैं, एसी और बीडी आगे बढ़ाने पर ई पर मिलते हैं। ठीक है, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि एक circle है जिसका हमारे पास जो सेंटर है वो क्या है, और एसी और बीडी दो कॉर्ड हैं जो ई पर मीट करते हैं। प्यारा क्वेश्चन है यहाँ पे, हो सकता है एसी नाम का एक ऐसा कॉर्ड हो और बीडी नाम का एक ऐसा कॉर्ड हो, समझिएगा। ये हमारा एसी हो गया, एक यहाँ पर जीवा, दूसरा हमारी जीवा बीडी हो गई, और दोनों के दोनों कहाँ मिलते हैं, ई पर। तो ओ केंद्र वाले वृत्त में एसी और बीडी दो जीवाएं हैं जो कि आगे बढ़ाने पर ई पर मिलते हैं। ए बी यदि एक व्यास है, अगर हम बात करते हैं ए बी हमारा डायमीटर है, हालांकि हमने थोड़ा सही नहीं बनाया, हमने थोड़ा इसे ऐसे और बनाना था यहाँ पे इस तरीके से ले जाके, तभी हम यहाँ पर ए बी को डायमीटर साबित भी कर पाएंगे, नहीं तो उसके शकल सूरत से लगेगा ही नहीं कि ए बी हमारा डायमीटर है।
तो क्वेश्चन में कहा गया ए सी हो गया, बी डी हो गया, सारे के सारे मिल रहे हैं, ये डायमीटर है तो इसका सेंटर कितना होगा, ओ हो जाएगा मेरे भाई। अब क्वेश्चन में अगर आप देखेंगे तो ए ई बी का मान हमारा 36 दे रखा है, ए हो गया, ई हो गया, बी हो गया, इसकी वैल्यू हमारी कितनी है, तो मेरे भाई इसकी वैल्यू हमारी बड़े प्यार से बड़े आराम से 36 हमें दिया गया है। और हमसे किसका मान पूछा गया, डीओसी का माप हमसे पूछा गया है कि भाई आप डीओसी का माप बता दीजिए। हमने कहा ठीक है हम बताते हैं ना डीओसी का माप, यहाँ पे क्या परेशानी की बात क्या है ये बताओ पहले, कोई टेंशन की बात नहीं है, <coughs> कोई दिक्कत की बात यहाँ पर नहीं है। अब समझिए यहाँ पर आंसर आप कैसे देते हैं। तो आप यहाँ पर समझते हैं कि सर ये हमारा क्या है, तो ये हमारा सेंटर है, और अगर ये हमारा सेंटर है तो ये भी हमारा रेडियस है, ये भी हमारा रेडियस है, ये भी हमारा रेडियस है और ये भी हमारा रेडियस है। ये सारे के सारे जो है मेरे क्या है, रेडियस है। जो फोटो दिया गया इसके आधार पर तो आप यहाँ सोचो अगर कुछ बन जाए, संभावना हो तो पॉसिबल नहीं है। आप अगर देखो तो 36 और यहाँ पर कुछ 180 वाला रिलेशन मत लगा लेना, ऐसा करोगे तो सवाल नहीं बन पाएगा। तो देखो इसका एक ट्रिक भी होता है, मैंने कई बार आप लोगों को डिस्कस भी किया है। एक तो आप यहाँ पर बेसिक से बना लोगे, दूसरा सीधा सीधा अगर मान लीजिए एंगल सीओडी पूछा जाए ना, तो मैंने कई बार बता रखा है यहाँ पे कि एंगल सीओडी जो हो जाएगा वो साफ तौर पर यहाँ पर जो है एंगल अगर हम सीओडी की बात करें, आपका जो मॉक टेस्ट वाला किताब है उसमें भी मैंने दे रखा है कि अगर सीओडी निकालना है तो 180 में से इसका दोगुना घटा दो, यानी दो इंटू आप 36 घटा दो, तो यहाँ पर 180 में से बहत्तर घटा दो, आंसर कितना आ जाएगा, 108 आ जाएगा। करेक्ट आंसर है। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करो, 83 नंबर क्वेश्चन हम देखते हैं। 83 नंबर सवाल भी हम कर सकते हैं। क्या कहा गया है, केंद्र ओ और 13 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त में केंद्र के दोनों ओर समांतर जीवाएँ खींची जाती हैं। यदि एक जीवा की लंबाई 10 है और दूसरे जीवा की जीवाओं के बीच की दूरी 17 सेंटीमीटर, तो दोनों जीवाओं की लंबाई में अंतर ज्ञात करिए। ऐसा क्वेश्चन आपके पेपर में हमेशा आता है जहाँ पर आपको एक तरीके से एक circle दे दिया जाएगा, उस circle में यहाँ पर दो कॉर्ड दे दिए जाएँगे और हमेशा उनके बीच वाला डिस्टेंस वाला रिलेशन आपसे पूछा जाता है। यहाँ पर कहा गया क्वेश्चन में, ठीक है, कि एक हमारा circle है, समझते चलिएगा, जैसे जैसे कह रहा है मैं वैसे वैसे बना रहा हूँ। केंद्र ओ, ठीक है, in a circle with centre O, इसका सेंटर कहाँ पर है, तो इसका सेंटर ओ पर है। रेडियस हमारा तेरह है, दो पैरेलल कॉर्ड बनाए गए वो भी डिफरेंट साइड में, ऐसा नहीं है कि दोनों कॉर्ड को जो है वो हमने एक साइड बनाया। तो हमने यहाँ पर क्या कहा, हमने यहाँ पर कहा कि दो पैरेलल कॉर्ड हमने बना दिया। तो अगर हम बात करते हैं एक कॉर्ड की लंबाई दस है और दूसरे कॉर्ड की जो लंबाई है वो सत्रह है, तो मान लेते हैं ये हमारा ए बी हो जाएगा और दूसरा हमारा कॉर्ड हो जाएगा हमारा सी डी। पहले कॉर्ड की लंबाई हमारी दस है और दूसरे कॉर्ड की देखो यहाँ साफ तौर पे कहा है, in a circle with centre O and radius thirteen, two parallel chord are drawn on different side, length of one chord is ten. मान लीजिए पहले कॉर्ड की लंबाई हमारी दस है and distance between the two chord, और इन दोनों के बीच में जो दूरी है ना वो हमारा कितना है, तो सत्रह है।
उसके बाद सवाल में हमसे यहाँ पर कहा क्या है, देन फाइंड द डिफरेंस, यानी दोनों कॉर्ड के यहाँ पर <clears throat> लेंथ का डिफरेंस बताओ। तो डिफरेंस तो हम तब बताएंगे जब दूसरे कॉर्ड की लंबाई पता होगी। तो आ जाइए, circle का रेडियस हमसे कितना दिया गया, तो circle का रेडियस मेरे भाई तेरह दिया गया है। यहाँ पर कितना दिया गया, तेरह दिया गया। अब यकीन मानो, मेरी एक बात मानोगे, ठीक है, मैं आपको एक छोटी सी बात यहाँ बताता हूँ। कई लोग यहाँ पर पता है क्या करते हैं, कई लोग यहाँ पर जो है ना इस पूरे लंबाई को सत्रह कहा गया है, तो कई लोग यहाँ पर ये करते हैं कि इसे x मानते हैं, इसे सत्रह माइनस एक्स मानते हैं। इतना कुछ करने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले तो यहाँ पर ये दस था, और अगर ये दस है तो इसका मतलब ये हमारा पाँच हो गया और ये पाँच हो गया। अब ये पाँच है और ये तेरह है तो ये हमारा कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। अगर ये बारह है तो ये हमारा कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। और अगर ये पाँच है तो ये हमारा तेरह है तो ये कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। ये बारह तो हमारा ये भी कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। दोबारा से रिपीट कर देता हूँ, पूरी लंबाई दस थी, ये जो हमारा एक तरीके से सेंटर से जो लाइन जाता है आधे आधे में बांटता है, यानी पाँच पाँच में बांटता है। तेरह है पाँच है तो कितना हो जाएगा, बारह, ठीक है। और ये तेरह है पाँच है तो ये कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। इस पूरे कॉर्ड की लंबाई हमारी कितनी आ गई, पूरे कॉर्ड की लंबाई चौबीस आ गई। और इस पूरे कॉर्ड की लंबाई कितनी थी, दस थी, यानी डिफरेंस कितने का, चौदह का। करेक्ट आंसर है चौदह, ऑप्शन नंबर जो बी है वो हमारा करेक्ट आंसर। ये भी क्वेश्चन सेम तरीके से है, आसान है, आप इसे भी कर सकते हैं। देख लीजिए यहाँ पर सवाल के बारे में अगर हम चर्चा करें तो बहुत ज़्यादा यहाँ बहुत बड़ा क्वेश्चन नहीं है, आसान लफ्ज़ों में यहाँ पर कहा गया है पी क्यू और आर एस एक वृत्त की दो समानांतर जीवाएं हैं। अगर हम बात करते हैं, अच्छा ठीक है, जिन्हों की लंबाई चौदह और अड़तालीस है, केंद्र ओ के एक ही तरफ स्थित है, ये दोनों एक ही साइड में है, ऐसा नहीं कि एक इधर है और दूसरा हमारा अपोजिट साइड है, नहीं, दोनों के दोनों एक ही दिशा स्थित हैं। तो एक हमारा ये कॉर्ड हो गया, दूसरा हमारा ये कॉर्ड हो गया, और इसे हम मान लेते हैं सेंटर कि P Q and R S are two parallel chord, यानी नीचे वाला जो हो गया छोटा वाला है तो ये पी क्यू हो जाएगा, ऊपर जो है वो बड़ा वाला है तो ये हमारा कितना हो जाएगा आर एस। ऐसे बना लेते हैं भाई कि ये हमारा पहला कॉर्ड पी क्यू हो गया जिसकी लंबाई हमारी चौदह है, दूसरा वाला कॉर्ड हमारा आर एस हो गया जिसकी लंबाई हमारी कितनी है तो अड़तालीस है भाई। और <clears throat> उसके बाद कहा गया lie on same side of centre O, distance between the chord, इन दोनों के बीच की दूरी हमें कितनी दी गई है, तो इन दोनों के बीच की दूरी यहाँ पर जो है, यानी इन कॉर्ड्स के बीच की दूरी जो है वो भी दी गई है और वो हमारा कितना है तो सत्रह है। तो हमसे circle का रेडियस पूछा गया है, कोई बात नहीं हम रेडियस बताएंगे। आप ऐसे समझिए यहाँ पर दूसरा वाला जो कॉर्ड है ये हमारा चौदह है और ये पूरा का पूरा कितना अड़तालीस है, ये हमारा सेंटर है, ठीक है। तो यहाँ पर जब आप सेंटर से आप यहाँ पर जब लकीर खींचते हैं और सेंटर से जब यहाँ लाइन खींचते हैं, ये दोनों के दोनों क्या हैं आपके रेडियस ही तो हैं, यानी दोनों के दोनों बराबर ही हैं, समझ रहे हैं मेरी बात को। उसके बाद आप यहाँ पर देखिए तरीके से थोड़ा सा काफ़ी चीज़ें आप निकाल सकते हैं।
डिस्टेंस बिटवीन the chord भी सत्रह दे रखा है, जो कि हमारा है। और ये पूरा का पूरा अड़तालीस है तो यहाँ पर कितना हो जाएगा? चौबीस हो जाएगा और ये भी हमारा हो जाएगा चौबीस। ये हमारा चौदह है तो ये हमारा सात हो जाएगा और सात हो जाएगा। अब मेरे मन में कुछ ख्याल आ रहा है, मैं आपको बताऊँ यहाँ पर ख्याल क्या आ रहा है। मैं छोटी छोटी चीज़ें देख के है ना यहाँ अपना दिमाग लगाना शुरू कर रहा हूँ, आपको भी पेपर में ऐसे करना है। आप यहाँ देख रहे हैं कि जैसे मानो इस पॉइंट को हम एक्स कहते हैं, आप यहाँ देख रहे हो कि ये जो पी एक्स है वो सात है और साथ में आप ये भी देख रहे हो कि मानो यहाँ पर आर वाई जो है वो हमारा चौबीस है। तो सात और चौबीस से कोई ट्रिपलेट बनता दिखता है आपको, नजर आता है कोई? तो बोलोगे सर सात चौबीस और पच्चीस का आता है। तो सात चौबीस और पच्चीस का जब ट्रिपलेट नजर आता है तो क्यों ना ऐसा कर लें कि जैसे मान लीजिए ये चौबीस है तो हम ऐसे मान लेते हैं कि ये पच्चीस है, एक बार देख लेंगे वेरीफाई करके, और अगर मान लो ये पच्चीस है तो ये हमारा कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। अब समझना मेरी बात को, ये आपका कितना हो गया तो ये आपका सात हो गया, ये कितना हो गया चौबीस हो गया, इस हिसाब से हाइपोटेनस कितना आ गया पच्चीस, और यहाँ पर पच्चीस और पच्चीस दोनों बराबर हैं, सेटिस्फाई कर गए कि नहीं कर गए, तो बोलोगे हाँ सर कर गए। तो बस मेरे भाई यही बात था कि सोचने वाली बात थी, दिमाग दौड़ाने वाली बात थी, क्योंकि इन्हें हमेशा जीवन भर ट्रिपलेट रहना है, ट्रिपलेट नहीं रहे तो इनकी खैर नहीं है, वो वाली बात हो जाती है। ठीक है, तो 24 दिया गया था, उसके आधार पर हमने जज किया कि भाई हाइपोटेनस 25 होगा और ये 25 होगा तो ये 7 होगा। उसी तरीके से यहाँ पर अगर वो 25 था तो ये भी 25 होगा। ठीक है, या फिर ऐसे कह लो यहाँ पर कि ये 7 और ये 17 यानी 24 है और 24 है 7 है तो 25 होगा और 25 होना भी चाहिए, वेरीफाई हो गया। क्वेश्चन में हमसे यहाँ पर कहा है what is the radius of the circle, सीधा रेडियस आपको कितना दिख रहा है 25, करेक्ट आंसर कितना आएगा 25 आएगा। ऑप्शन नंबर जो सी है वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल एक और बढ़िया क्वेश्चन है, क्या कहा गया ए बी ओ केंद्र वाले वृत्त के लघु वृत्त खंड में एक जीवा है। अगर हम बात करें तो A B is a chord to a minor circle, ये देखो यहाँ पे कि A B is a chord on a circle in minor segment with centre O, A B एक कोई कॉर्ड है छोटे वाले सेगमेंट में है। C is a point on minor arc of the circle between point A and B, the tangent to the point A and B meet at point P. A C B का मान हमें दे रखा है तो ए पी बी का मान कितना है ये पूछा है। पेपर में एक ये भी अपने आप में बहुत ही प्यारा सवाल पूछा गया था आज से कुछ हजार साल पहले, ठीक है, और वो कैसे था देखिए यहाँ पर। तो क्वेश्चन में हमसे यहाँ ये कहा गया पहली बात कि ए बी आपका एक कॉर्ड है, ये जो आपका ए हो गया और ये जो आपका बी हो गया, ये हमारा क्या है कॉर्ड है, एक जीवा है। तो ये भी एक कॉर्ड है माइनर सेगमेंट में और यहाँ पर ओ सेंटर पे। फिर कहा गया C is a point in minor arc of the circle, C जो है यहाँ पे, सॉरी माफ करिएगा, सी जो होगा यहाँ पर होगा कि सी एक पॉइंट है जो हमारा ए और बी के बीच में मौजूद है। उसके बाद यहाँ पर क्या कहा गया है, The tangent to the point at A, यानी ए पर एक टेंजेंट बनाया गया है, उसके बाद बी पर एक टेंजेंट बनाया गया है, और ये दोनों टेंजेंट की यहाँ पर कहानी क्या है? तो अगर हम बात करते हैं दोनों टेंजेंट, टेंजेंट का मतलब क्या होता है? स्पर्श रेखा, ठीक है। तो एक इसकी स्पर्श रेखा ये है और इसकी स्पर्श रेखा ये है, और दोनों की जो स्पर्श रेखा है ना, यहाँ पर साफ तौर पे कहा है the tangent at A and B meet at point P, किस पॉइंट पर मिल रहे हैं? तो पॉइंट पी पर मिल रहे हैं। क्वेश्चन में हमारा ए सी बी का मान हमारा दिया गया है भाई, और ए सी बी का मान कितना है? तो ए सी बी का मान हमारा 102 है, और हमसे ए पी बी का मान हजार परसेंट पूछा गया होगा। जी हाँ, वही पूछा है। तो हम एक काम करते हैं, हमें पता है ये सेंटर होगा। बहुत लोग यहाँ पर ऐसे उटपटांग रिलेशन निकाल देते हैं, 102 है तो सीधा 78 बोल देते हैं, आंसर आ जाएगा। घर की खेती आंसर आएगा। किसी भी चीज़ में कहीं पर भी एक तरीका होता है, बिना तरीके के कोई भी चीज़ नहीं की जाती है। उदाहरण के तौर पे अगर हम बात करें तो जैसे मान लो दोस्तों, आप यहाँ पर कोई भी circle बनाते हैं, तो जब आप कोई भी circle बनाते हैं ना, तो इसकी दो प्रॉपर्टी होती है। पहली प्रॉपर्टी नंबर वन यहाँ पर क्या हो जाता है, प्रॉपर्टी नंबर वन ये हो जाता है कि circle में अगर आप यहाँ पर जो है कहीं पर भी दो पॉइंट लेते हैं या चारों पॉइंट लेते हैं, तो पहली बात इन दोनों का जो सम होता है वो कितना होता है, 180। इसे अल्फा कहेंगे, बीटा कहेंगे, तो circle में आमने सामने किसी भी दो एंगल का जोड़ जो होगा वो 180 होगा। इसे हम साइक्लिक quadrilateral भी कहते हैं, ठीक है। दूसरा जो पॉइंट आप पढ़ते हैं वो circle में क्या पढ़ते हैं, दूसरा जो पॉइंट आप पढ़ते हैं वो ये पढ़ते हैं कि अगर सेंटर है तो सेंटर पर अगर मान लो यहाँ पर अल्फा का कोण बन रहा है, या ऐसे कह लो यहाँ पे, ठीक है, कि अगर सरकमफेरेंस पर अल्फा का कोण बन रहा है तो सेंटर पर आजीवन कितना बनेगा, टू अल्फा बनेगा, ठीक है। तीसरा पॉइंट अगर हम आपको और बताएं तो आप ऐसा कह सकते हो, ठीक है, जो तीसरा पॉइंट है आपका वो ये है कि अगर पड़ोसी के साथ रिलेशन निकालना है, यानी बाहर वाले एंगल के साथ रिलेशन निकालना है, तो आप यहाँ वो रिलेशन सेंटर के साथ ही बना पाओगे, ठीक है। जैसे मानो अगर यहाँ कहा गया ये एंगल अल्फा है और ये एंगल बीटा है, दोनों के बीच में रिलेशन बताओ, तो सीधा बोलोगे सर अल्फा प्लस बीटा बराबर कितना हो जाएगा, 180 यहाँ पे, ठीक है। लेकिन ये जो बाहर वाला एंगल है ना, हमेशा जीवन भर सेंटर वाले के साथ ही बनाएगा, ना इसके पीछे के साथ बनाएगा ना किसी और के साथ बनाएगा। क्यों? क्योंकि ये हमारा 90 होता है, ये 90 होता है, 180 होते हैं, quadrilateral के चारों का सम 360 होता है, ये दोनों 180 तो ये भी दोनों कितने हो जाएंगे, 180 हो जाएंगे। तो अलग अलग हमारे पॉइंट हैं जो हमें सीखने थे। अब यहाँ पर हम आते हैं सवाल में, तो हमने यहाँ पर कहा कि देखो तुम्हें बाहर वाला एंगल निकालना है और बाहर वाले को निकालने के लिए सेंटर वाले की जरूरत है। बिना सेंटर वाले के आप काम कर ही नहीं पाएंगे, आगे बढ़ ही नहीं सकते हैं, ठीक है। तो आपने कहा भाई मुझे ए ओ बी निकालना पड़ेगा, इसको निकालने के लिए ए ओ बी निकालना आवश्यक है। अब ज़रा आ जाइए, circle में ही आप घूम रहे हैं तो circle पे ज़रा घूमिए, तो ये एंगल आपका 102 दिया गया है। इससे कोई भी दुनिया का डायरेक्ट रिलेशन नहीं बना है जो आपको ए ओ बी निकाल दे, है ही नहीं मेरे भाई, डायरेक्ट रिलेशन नहीं है।
आप अगर देखेंगे तो जैसे ये 102 है तो हम यहाँ पर पीछे एक एंगल बनाएंगे, ठीक है। मैंने जैसे कहा ना अपोजिट एंगल का सम 180 होता है, सबसे पहला पॉइंट ही मैंने कहा था कि दोनों पॉइंट का जोड़ 180 होता है। तो बस मेरे भाई यूं समझ लीजिए कि जैसे हमारा ये 102 है तो ये वाला एंगल हमारा कितना हो जाएगा, 78 हो जाएगा भाई, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ कहा है सेंटर वाला जो एंगल होगा हमेशा इसका दोगुना, यानी यहाँ पर जो हो जाएगा एक सौ छप्पन। और अगर सेंटर वाला एंगल इसका दोगुना है यानी यहाँ पर एक सौ छप्पन है, तो आपको भी पता है अच्छे से कि एक सौ छप्पन, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ए पी और बी क्या हो जाएगा, ए पी और बी ये हमारा हो जाएगा 180 के, तो कुल मिलाकर एंगल ए हो जाएगा, पी हो जाएगा, बी हो जाएगा। 180 में से इसे घटा दो कितना हो जाएगा, 24 हमारा करेक्ट आंसर है। कितना ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो बिल्कुल सही उत्तर है भाई, ठीक है। आ जाइए चलिए तो क्वेश्चन नंबर 86 चलते हैं सीधा। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। क्या कहा गया वो देखिए कि एक circle को इंस्क्राइब किया गया है triangle एबीसी के अंदर जो एबी बी सी सी को पी क्यू आर पे टच करता है। मान लीजिए ये हमारा पूरा का पूरा क्या है, तो circle है भाई, ये पूरा हमारा क्या है, circle है, और इस सॉरी triangle है, और इस triangle के अंदर हमने बना दिया गोल गोल circle, समझ गए। और क्वेश्चन में क्या कहा है जरा वो भी देखिए, एक एक चीज जैसे जैसे सवाल में कहा गया वैसे वैसे अपन करते चलेंगे, ठीक है। बिल्कुल सवाल बनाना जिम्मेदारी है हमारी। लीजिए बहुत बढ़िया फिट हो गया हमारा ये circle. तो कहा गया circle is inscribe in triangle ABC, ये हमारा triangle एबीसी है, इसके अंदर हमने circle को फिट कर दिया है। और ये हमारा एबी को, बीसी को और एसी को कहाँ पर टच करता है भैया, इसको यहाँ पी पे, इसको यहाँ पे क्यू पे और इसको यहाँ पे आर पे। ए बी माइनस बी सी की वैल्यू हमारी चार है, ए बी माइनस ए सी की वैल्यू हमारी दो है, और पूरा का पूरा पेरीमीटर जो है वो हमारा बत्तीस है। तो चलो एक काम करते हैं, मान लेते हैं हम बीसी को वाई मान लेते हैं। बीसी को हम कितना मान लेते हैं, बीसी को पूरा का पूरा हम मेरे भाई वाई मान लेते हैं, ऐसे समझ लो, या जो डेटा दिया गया उसको एक बार हम लोग लिख लेते हैं। तो क्वेश्चन में हमारा जो डेटा दिया गया सबसे पहले हम यहाँ लिखते हैं। तो क्वेश्चन में कहा गया ए बी में से बी सी को घटाने पे कितना आ रहा है, चार आ रहा है। दूसरा जो डेटा कहा गया वो हमें कहा गया है कि ए बी में से अगर हम यहाँ पर ए सी को घटाते हैं तो ये हमारा दो आ रहा है। और तीसरा डेटा पूरा का पूरा पेरीमीटर ही हमें भाई साहब दे दिया, और पेरीमीटर कितना है तो बत्तीस है। पेरीमीटर का मतलब A B B C A C, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो ए बी हो जाएगा, बी सी हो जाएगा और ए सी हो जाएगा। और ये वैल्यू कितनी है दोस्त, तो ये वैल्यू तुम्हारी बत्तीस है। एक काम करो, तीनों को लिख दिया तुमने तो बोलोगे हाँ सर। अब तीनों को जोड़ो, माइनस बी सी से माइनस प्लस बी सी खत्म, ए सी से ए सी खत्म, क्या बच गया तीन बार ए बी। अगर ए बी का तीन गुना, ए बी का तीन गुना कितने के बराबर है, तो बत्तीस और चार छत्तीस और दो हमारा अड़तीस के। तो उसके बाद यहाँ पर ए बी की वैल्यू जो हो जाएगी वो हमारी कितनी हो जाएगी, अड़तीस बटे तीन हो जाएगी। ये हमारा ए बी का मान हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन में यहाँ कहा गया ए सी का मान बताइए, ए सी का मान कितना होगा, ठीक है भाई, ए सी का भी मान बता देंगे। इस लाइन में देखो तो ए बी की वैल्यू आ गई है, ए बी की वैल्यू आ गई है तो ए सी की वैल्यू बताई जा सकती है।
ठीक है, आपके पास ए बी का वैल्यू आ गया तो क्या आप ए सी का बता सकते हैं कि नहीं? तो बोलेंगे हाँ गुरुदेव। तो बस तुरंत यहाँ पर क्या करोगे, ए सी की वैल्यू मतलब ए बी में से दो घटा दीजिए, तो यहाँ पर इस ए बी में से जो है दो माइनस कर दो, ये तुम्हारा ए सी का वैल्यू आ जाएगा, यानी इसमें से दो माइनस करना है। तो हम यहाँ बोलेंगे सर अड़तीस बटे तीन में से जो है वो हम यहाँ पर दो घटाना चाहते हैं। कितना घटाना चाहते हैं? दो घटाना चाहते हैं, ये हमारा एसी का मान आ जाएगा। तीन का दो गुना छः, यानी एसी की वैल्यू जो आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, बत्तीस बटे तीन। करेक्ट आंसर है option number B for Baahubali. ठीक है, तो तुरंत इसमें से दो घटा दिया, यहाँ पर अड़तीस में से कितना गया, छः आ जाएगा बत्तीस बटे तीन जो है वो हमारा बिल्कुल भी सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला सवाल हम लोग देखते हैं क्या कहा गया 87 में। पी क्यू आर में एक वृत्त, ठीक है, क्या कहा गया, a circle is inscribed in triangle P Q R touching the side Q R, P R and P Q at point S U and T respectively. P Q की वैल्यू क्यू आर प्लस फाइव है, उसके बाद यहाँ पर पी क्यू की वैल्यू पी आर प्लस टू है, पेरीमीटर हमारा दिया गया है बत्तीस, तो हमसे पी आर का मान पूछा है। हमने कहा हम ये भी सवाल बना सकते हैं। तो सबसे पहले ये triangle हमने देखा मेरे भाई, और triangle में हमसे क्या कहा है, तो triangle में हमसे यहाँ पर कहा है कि ये triangle का नाम हमारा कितना है, पी क्यू आर है। ये triangle हमारा कितना हो जाएगा, पी क्यू और आर हो जाएगा। इस triangle पी क्यू आर में अगर हम बात करते हैं तो एक circle को मेरे भाई फिट कर दिया गया। ये हमारा circle है और circle इसके अंदर पूरा का पूरा क्या है, तो फिटेड है तसल्ली से, कोई टेंशन की बात नहीं है। तो circle is inscribe in triangle P Q R touching the side Q R, ठीक है, एट एस। उसके बाद पी आर को कहाँ पे टच कर रहा है, तो यू पे, और पी क्यू को कहाँ पे टच कर रहा है, तो मेरे भाई टी पे टच कर रहा है। क्वेश्चन में कहा है कि पी क्यू का जो मान है क्यू आर से पाँच ज़्यादा है। देखते चलिए यहाँ पर लिख लीजिए कि जो पी क्यू का मान है ना वो हमारा क्यू आर से कितना ज़्यादा है, तो क्यू आर से हमारा पाँच ज़्यादा है। नेक्स्ट अगर बात करते हैं तो यही पी क्यू का जो मान है वो हमारा पी आर से दो ज़्यादा है, ठीक है। और उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो पेरीमीटर पूरा का पूरा दे रखा है। पेरीमीटर का मतलब P Q plus Q R plus R S, तो यहाँ हो जाएगा पी क्यू और प्लस हमारा क्यू आर हो जाएगा और प्लस हमारा आर एस हो जाएगा भाई, ठीक है, या सॉरी पी आर हो जाएगा, एस कहाँ से आ गया, पी क्यू क्यू आर और पी आर, यहाँ पे पी क्यू क्यू आर और पी आर, ये सारी की सारी वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, बत्तीस के। मैंने कई बार आप लोगों को समझाया है एक छोटी सी बात, और वो बात मैंने क्या समझाया कि देखो अलग अलग वेरिएबल एग्जामिनर का काम है देना, आप उसे अलग अलग वेरिएबल के तौर पे ट्रीट मत करना, बहुत शॉर्ट में आप उसे लेके जा सकते हो। जैसे आप यहाँ क्यू आर के स्थान पर भी पी क्यू के साथ रिलेशन दे सकते हो, यहाँ पी आर के स्थान पर भी पी क्यू के साथ रिलेशन दे सकते हो, और यही रिलेशन को मेंटेन करके चलना। जैसे यहाँ पी क्यू है तो पी क्यू लिखो, यहाँ क्यू आर है तो क्यू आर को क्या लिख सकते हो, पी क्यू माइनस फाइव, तो यहाँ पर लिखो मेरे भाई पी क्यू माइनस फाइव यहाँ पे।
उसके बाद पी आर को क्या लिख सकते हो, पी क्यू माइनस टू, तो यहाँ पर पी क्यू माइनस टू लिख दो। ये वैल्यू तुम्हारी कितने की आ जानी है, बत्तीस की। अब देखोगे यहाँ तो एक पी क्यू, दो पी क्यू, तीन पी क्यू, तो यहाँ पर तीन पी क्यू, ठीक है। माइनस सात को उधर जोड़ोगे तो बत्तीस और तुम्हारा सात कितना हो जाएगा, कुल मिलाकर यहाँ थर्टी नाइन हो जाएगा। तीन से काटोगे मुन्ना तो तुम्हारा तेरह बार में, तो पी क्यू का मान कितना आ गया, तेरह आ गया। लेकिन क्या हमसे पी क्यू का मान पूछा है, नहीं, पी आर का मान पूछा है। तो पी आर का मान पूछा है तो वापस से वही बात कि पी आर की वैल्यू कितनी होगी, पी क्यू में से दो माइनस कर देते हैं, यानी तेरह में से दो माइनस कर देते हैं, ग्यारह जो होगा वो हमारा करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी। चलो कहीं घूमने चलें इज द करेक्ट आंसर हो जाएगा भाई, ठीक है। तो नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चन है यहाँ पर जो आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। आ जाइए अगला सवाल, हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 88 पर। क्या कहा गया क्वेश्चन नंबर 88 पर कहा गया है, from an external point A two tangent A B and A C have been drawn to a circle touching the circle at B and C respectively. P and Q are on the point A B and A C respectively such that P Q touches the circle at R. If A B की वैल्यू दे रखी है, ए पी का मान दे रखा है, ए क्यू का मान दे रखा है, तो हमसे पी क्यू का मान पूछा है। ये भी क्वेश्चन कई बार आपके पेपर में पूछा जाता है। क्वेश्चन में फिगर कैसे बनता है, तो ऐसे कि आपने यहाँ पर एक circle बना लिया, उसके बाद कहा गया एक एक्सटर्नल पॉइंट ए से, मानो एक बाहर वाला पॉइंट है ए से, दो टेंजेंट बनाया, ये रहा पहला टेंजेंट और उसके बाद यही पॉइंट से जो है आपने दूसरा टेंजेंट बनाया इसी पॉइंट से, और ये रहा आपका दूसरा टेंजेंट। टेंजेंट का मतलब स्पर्श रेखा हो गई। तो कहा गया two tangent A B and A C has been drawn, यानी यहाँ से आपका एक ने आपने ए बी बना दिया, दूसरा आपने ए सी बना दिया। फिर उसके बाद यहाँ पर कहा है touching the circle at B and C, P और क्यू जो है पॉइंट है बी और ए सी के ऊपर, इस तरीके से कि जो पी क्यू है ना वो टच कर रहा है circle को आर पे, यानी वो ये वाला लाइन होता है कि यहाँ पर ये वाला लाइन, ये तीसरा वाला लाइन के बारे में चर्चा किया जाता है कि ए बी पर एक पॉइंट पी और ए सी पर एक पॉइंट क्यू, साफ तौर पे कि ये हमारा पी हो गया और ये हमारा क्यू हो गया, और ये circle को कहाँ पे टच कर रहा है, तो मेरे भाई आर पर टच कर रहा है। उसके बाद ए बी का मान हमारा कितना दिया है, तो कुल मिलाकर ए बी का जो मान है वो हमारा ग्यारह दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करते हैं तो ए पी का मान हमारा कितना दिया गया है भाई, तो ए पी का मान हमारा सात दिया गया है। ए क्यू का मान कितना दिया गया है, तो नौ दिया गया है, और हमसे पी क्यू का मान पूछा है। अब इस सवाल को ठीक है <clears throat> कैसे बनाया जाए बताओ। अब हमने यहाँ पर कहा कि चलो ठीक है थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं। आपको एक छोटी सी चीज़ पता है कि अगर मान लीजिए आप कोई circle बनाते हैं और बाहर वाले पॉइंट से यहाँ पर दोनों पे लेकर आते हैं, ठीक है, तो मेरे भाई ये दोनों टेंजेंट की जो दूरी होती है बराबर होती है, इस बात को समझिएगा। तो जैसे मान लो कि ये ग्यारह है और ये सात है, इसका मतलब ये कितना है, चार है। और अगर इसका मतलब चार है मेरे भाई तो इसका मतलब यहाँ पर ये हो गया कि देखो ये पॉइंट से यहाँ तक की दूरी भी चार और यहाँ से यहाँ तक की भी दूरी भी कितनी हो जाएगी, चार हो जाएगी भाई। क्लियर है ये बात, यहाँ पे कोई दिक्कत की बात है, आ जाओ चलो।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात यहाँ पर, क्योंकि देखो एक पॉइंट से circle पर डाले गए टेंजेंट बराबर लेंथ के होते हैं। अब आ जाओ पॉइंट नंबर ए पे। पॉइंट नंबर ए से ये पूरा का पूरा टेंजेंट देखो कितना है, 11। तो पॉइंट नंबर ए से ये पूरा का पूरा टेंजेंट कितना हो जाएगा, ये भी हमारा 11 हो जाएगा। ये पूरी लंबाई 11 है तो ये पूरी लंबाई भी कितनी हो जाएगी, 11। उस 11 में ये हमारा 9 है तो ये हमारा कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा, यानी ये कितना हो जाएगा, 2। और अगर ये 2 है तो मेरे भाई डेफिनेटली ये भी हमारा कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा। इसीलिए अगर हम PQ की बात करते हैं तो PQ का मान हमारा 4 जमा 2 यानी कुल मिलाकर 6 होगा। ये हमारा करेक्ट आंसर है, option number D for Devsena. अगला सवाल हमारा सेम तरीके से कि in a circle with centre O, P A X and P B Y are the tangent to a circle at point A and B from external point P. Q is any point on the circle such that QAX is equal to 59, QBY is equal to 72. What is the measure of AQB? ऐसा भी क्वेश्चन आता है पेपर में, परेशान नहीं होना है, बनाना है। तो यहाँ पर कहा गया सबसे पहले ये आपका circle है, देखिए ठीक है, ये आपका क्या हो गया, circle हो गया। और circle में हमारा सेंटर क्या हो गया, तो circle में हमारा सेंटर O हो गया। पी ए एक्स और पी बी वाई टेंजेंट है circle का ए और बी पे। जैसे मानो ये पॉइंट पी है, तो अगर आप यहाँ देखोगे तो ये आपका पी ए एक्स हो गया और ये आपका पी बी वाई हो गया। क्लियर है ये बात, यहाँ देख लीजिए। थोड़ा circle वा छोटा बना देते हैं, बहुत ज़्यादा बड़ा बन गया है, ठीक है, बहुत ज़्यादा बड़ा बन गया, फ़ायदा नहीं है। तो यहाँ देखिए, ठीक है, तो क्वेश्चन में यहाँ कहा है कि circle का सेंटर हमारा O है, उसके बाद ये हमारा P हो गया, A हो गया और ये हमारा X हो गया। नेक्स्ट हमारा हो गया P, B और Y, कितना हो गया यहाँ पर P, B और Y, ये दोनों के दोनों टेंजेंट हैं पॉइंट नंबर A पे और P पे, ठीक है। Q is a point on the circle such that Q A X is equal to 59। Q यार कहीं एक पॉइंट है, ठीक है, और यहाँ पर मानो, चलो मान लेते हैं Q नाम का पॉइंट यहाँ पर है, तो क्यू ए एक्स यानी ये एंगल हमारा कितना हो जाएगा, तो 59 हो जाएगा भाई। उसके बाद यहाँ पर क्यू बी वाई नाम का पॉइंट, ये हमारा एंगल कितना हो जाएगा, तो 72 हो जाएगा, ठीक है। और हमसे यहाँ कहा गया है ए क्यू बी का मान, बहुत ही फेमस सवाल है, ठीक है। अब यहाँ पर प्रॉपर्टी क्या याद रखना है वो समझो। तो यहाँ पर मैं कह रहा हूँ कि ये प्रॉपर्टी की बात अगर करूँ तो जैसे मानो circle है, अब circle की एक बहुत ही खूबसूरत प्रॉपर्टी है एकदम आप लोगों की तरह, ठीक है। और यहाँ पर क्या है, ये टेंजेंट है हमारा। इसमें क्वेश्चन क्या कहा जाता है circle में वो समझना कि जैसे मान लो हमने यहाँ पर क्या कर लिया, ऐसे कॉर्ड बना लिए, एक तरीके से आप ऐसे कह लो हमने triangle बना लिया। अब इसमें जो क्वेश्चन आता है ना भाई, वो ऐसे आता है कि जैसे मानो एक circle है यहाँ पे, ठीक है।
और ये circle के अंदर ऐसे मान लीजिए कि आप इसे कह लो triangle कह लो कॉर्ड कह लो, कुछ भी कह लो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर मानो कल के दिन इससे एंगल अल्फा है ना, तो मेरे भाई यहाँ पर ये भी एंगल हमारा कितना हो जाएगा, अल्फा हो जाएगा। और अगर ये एंगल हमारा बीटा है तो ये भी एंगल हमारा कितना हो जाएगा, बीटा हो जाएगा। बोलोगे सर ऐसा कैसे हो गया? तो इसे हम कहते हैं ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम। क्या कहते हैं? ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम कहते हैं। इसे प्रूफ करने के लिए मैं एक काम करता हूँ, एक छोटा सा एग्जांपल आपको यहाँ पर दे रहा हूँ, आप समझ जाएंगे। कोई वैल्यू लेकर ही हम प्रूफ कर देते हैं ताकि चीज़ें आपको क्लियर हो जाएं। मान लीजिए यहाँ पर एक लाइन है और मैं यहाँ क्या कह रहा हूँ कि ये मेरा एक कॉर्ड है, ठीक है, और ये कॉर्ड यहाँ पर circle में, जैसे मानो फिलहाल के लिए तो यहाँ आप देखो, जैसे मानो इसने यहाँ कितने का एंगल बनाया, तो इसने यहाँ पर सपोज करो 20 का एंगल बनाया, तो हमारा ये वाला एंगल भी 20 आना चाहिए, लेकिन वो हम कैसे लेकर आएंगे? तो हमने यहाँ कहा यार ये हमारा है ना सेंटर है मान लेते हैं, और सेंटर से जो है हमारा एक तरीके से जो 90 जो कोण बनता है वो पूरा का पूरा कितना बनता है, तो सेंटर से जो हमारा कोण बनता है पूरा बनता है। जैसे मानो ये 20 है तो ये कितना बनेगा 70, क्योंकि सेंटर से जब हमारा टेंजेंट पर आप को, कोण बनाते हैं तो 90 का कोण बनता है। ये 20 है तो ये हो जाएगा 70। अब चूंकि ये रेडियस है तो ये 70 है तो ये भी कितना हो जाएगा 70 हो जाएगा। तो 70 और 70 140, 140 है तो ये कितना हो जाएगा 40 हो जाएगा। तो पीछे 40 का हमेशा कितना होगा आधा होगा, क्योंकि अगर कोई कॉर्ड सेंटर पर 40 का कोण बना रहा है तो हमेशा सरकमफेरेंस पे उसका आधा बनाएगा, इसलिए ये 20 जो होता है ये 20 के बराबर हो जाता है। इसे हम यहाँ पर कहते हैं ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम। तो इसमें याद करने का तरीका कैसे होता है, बहुत बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो याद करने का तरीका ऐसे है, जैसे मानो ये कॉर्ड है, अब ये जो कॉर्ड है ना, इस कॉर्ड ने इस टेंजेंट के साथ, इस कॉर्ड ने इस टेंजेंट के साथ अगर माइनर सेगमेंट में एंगल बनाया है तो यही कॉर्ड इसी टेंजेंट के साथ मेजर सेगमेंट में भी उतने ही का एंगल बनाएगा। समझ गए बात को यहाँ, या ऐसा कह लो इस चाप के चलते कोण हमारा इतने का बना है तो मेजर सेगमेंट में जो है ये हमारा इतने का ही एंगल बनेगा। इसको कहते हैं ऑल्टरनेट सेगमेंट। तो सेम तरीके से अगर मान लीजिए हम यहाँ पर इसे ज्वाइन कर देते हैं, तो जैसे ये हमारा 59 था तो इसे छोड़ के यहाँ पर ये वाला एंगल कितना हो जाएगा 59 हो जाएगा। ये हमारा 72 था तो ये वाला एंगल हमारा कितना हो जाएगा 72 हो जाएगा, क्योंकि अपने इसके वाले के सामने वाले, अपने 180 वाले के सामने वाले हो गया मेरे भाई यहाँ पर। अब अगर मान लो यहाँ थीटा है तो इन तीनों का जोड़ 180 आना चाहिए, तो थीटा जमा बहत्तर और जमा 59, तीनों को जोड़ने पे कितना आना चाहिए 180, ठीक है। तो यहाँ थीटा की बात करते हैं तो कितना हो जाएगा 180 में से आप यहाँ दोनों को घटा दीजिए, यहाँ 131, तो कुल मिलाकर थीटा का मान जो है वो हमारा 49 आएगा। ये हमारा करेक्ट आंसर है। कौन सा ऑप्शन है? तो ऑप्शन नंबर जो डी होगा बिल्कुल सही उत्तर होगा।
आ जाओ, अगला सवाल देखते हैं, अगला सवाल करते हैं। ए और बी केंद्र ओ वाले वृत्त पर स्थित बिंदु पी से पी ए एम और पी बी एन क्रमशः ए और बी पर वृत्त के स्पर्श रेखाएँ हैं। दीर्घ चाप ए बी पर बिंदु क्यू इस प्रकार स्थित है कि क्यू ए एम का मान अंठावन, क्यू बी एन का मान पचास है, ए पी बी का मान कितना होगा? बना सकते हैं आप इस सवाल को, कोई टेंशन की बात नहीं है, कोई परेशानी की बात नहीं है। मान लीजिए हमने यहाँ circle बना लिया, पॉइंट ए और B are on the circle with centre P A M and P B N. मानो यहाँ पे कि यहाँ पर जो है ए हो गया हमारा circle पे और यहाँ पर बी हो गया हमारा circle पे। तो क्वेश्चन में कहा गया है यहाँ पर पॉइंट पी ए एम, ठीक है, स्ट्रेट लाइन बनबे नहीं करता है ससुरा, बताओ ऐसा काम हो गया। तो जैसे मानो यहाँ पर ये लाइन एक बना दिया और दूसरा यहाँ पर ये लाइन एक बना दिया। <clears throat> तो क्वेश्चन में हमारा हो गया ए और ये हमारा हो गया बी। बोला गया है ना यहाँ पर पी ए एम, यहाँ पर ये पॉइंट हो गया पी ए एम हो गया और पी बी एन हो गया दोस्त, ठीक है। ये दोनों के दोनों टेंजेंट हो गए यहाँ पे ए और बी पे, पी से। क्यू जो है एक मेजर आर्क में है, जैसे ये छोटू आर्क है हमारा, तो बड़े वाले आर्क में कहीं पर क्यू स्थित है, मान लेते हैं यहाँ पर। क्वेश्चन में हमारे क्यू ए एम का मान दे रखा है, कितना हो जाएगा तो अंठावन, बुझे कि नहीं बुझे बताओ। और दूसरा हमारा हो जाएगा Q B N, Q B N का मान कितना हो जाएगा पचास, ठीक है। नेक्स्ट हमसे यहाँ पर कहा है कि ए क्यू बी का मान नहीं, इस बार ए क्यू बी नहीं पूछा, इस बार तो ए पी और बी का मान हमसे पूछा है भाई, यानी ये वाला एंगल हमसे पूछा है। तो आप यहाँ बोलोगे सर सबसे पहले देखो ये वाला एंगल हम कैसे निकालेंगे। याद करो आज से हजार साल पहले क्या पढ़ाए थे, पढ़ाए थे क्या पढ़ाए थे बताना। तो बोलोगे सर देखिए आप एक चीज़ पढ़ाए थे, और क्या पढ़ाए थे समझिएगा यहाँ पर। तो सबसे पहले अभी जस्ट पढ़ा है पॉइंट नंबर वन कि जैसे ये आपका 58 है तो ये भी वैल्यू 58 हो जाएगी, हो जाएगी यहाँ पे। उसी तरीके से अगर आप यहाँ देखेंगे तो जैसे मानो ये 50 है तो ये देखो ये 58 है तो ये भी 58 हो जाएगा, ऑल्टरनेट सेगमेंट। ये 50 है तो ये भी 50 हो जाएगा, और उस केस में यहाँ पर ये एंगल कितना हो जाएगा 180 में से दोनों को घटा दो। तो इतना तो आप समझदार हो, समझ सकते हो। तो यहाँ पर सीधा का सीधा ये सब ना लिखने के बजाय आप यहाँ पर सीधा का सीधा क्या लिख सकते हो, सर इस एंगल को निकालना है तो 180 में से इन दोनों को घटा दीजिए, यानी 180 में से कितना घटा दीजिए 108 घटा दीजिए, तो यानी बहत्तर हो जाएगा। अब ये एंगल बहत्तर हो गया हमारा। अब ये जो बाहर वाला एंगल है ये कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले आप ये quadrilateral देखो, कौन सा ए क्यू बी और पी, और इस quadrilateral में चारों एंगल का जो सम हो जाएगा हमारा कौन कौन सा, तो यहाँ पर एंगल क्यू ए पी यानी ये वाला एंगल, तो ये वाला एंगल कितना होगा, अगर ये 58 है तो ये वाला एंगल हमारा कितना हो जाएगा, तो ये हमारा एंगल 122 हो जाएगा, प्लस ये वाला एंगल कितना हो जाएगा तो बहत्तर हो जाएगा, प्लस ये वाला एंगल कितना हो जाएगा 130 हो जाएगा, और प्लस एंगल P हमारा मान लेते हैं x, और ये सब बराबर हो जाएगा किसके 360 के, क्योंकि एक चतुर्भुज के चारों कोनों का जोड़ 360 होता है। तो ये हमारा टोटल आ गया, देखो ये अंठावन है तो हम बात करेंगे तो ये हमारा 122 हो जाएगा,
ठीक है, ये हमारा बहत्तर हो गया, ये हमारा 130 हो गया। बस भैया जोड़ लीजिए, चारों कोण का एंगल 60 आना चाहिए। आपने कहा 130 और 70 200, 200 और यहाँ पर जो है आ, टोटल 320, 320 और 324, तो x का मान जो हो जाएगा वो 360 में से 324 माइनस कर दीजिए तो यहाँ करेक्ट आंसर कितना आ जाएगा, 36 आ जाएगा। सही ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन नंबर जो सी है वो हमारा करेक्ट आंसर है। अगला सवाल कहा गया, a circle is inscribed in a quadrilateral A B C D touching the side. सबसे पहले तो एक यहाँ quadrilateral बना लीजिए, कोई भी अपने मर्जी के हिसाब से, ठीक है, और इसके बाद इसके अंदर एक circle को बिठा दीजिए। लीजिए भाई, ये circle आपका बैठ गया, फिट हो गया इसके अंदर, ठीक है। तो क्वेश्चन में कहा गया a circle is inscribed in a quadrilateral A B C D. एक यहाँ पर चतुर्भुज के भीतर एक क्या है, तो चतुर्भुज के भीतर हमारा एक वृत्त है, ठीक है। और ये circle ए बी को कहाँ पे टच करता है, तो ए बी को पी पे टच करता है। दूसरा हमारा जो है ये बी सी को कहाँ पे टच करता है, क्यू पे टच करता है। तीसरा हमारा जो है ये सी डी को कहाँ पे टच करता है, तो आर पे टच करता है। फिर ये हमें कहाँ टच करता है, तो एस पर टच करता है। क्वेश्चन में यहाँ पर ए एस का मान दिया गया है, देखो तो क्वेश्चन में ए एस की वैल्यू आपको कितनी दी है, तो छः दी है। बी सी का मान आपको दिया गया है पूरा का पूरा, ये पूरा का पूरा बी सी आपको कितना दिया गया है, तो पूरा का पूरा बी सी आपको बारह दिया गया है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो सी आर का मान आपको कितना दिया गया है, तो सी आर का मान आपको पाँच दिया गया है। आपसे यहाँ पर ए बी का मान पूछा है। अब इस सवाल को भी काफ़ी शॉर्ट में आप यहाँ कर पाएंगे। मैंने कहा ना छोटी छोटी बातें होती हैं जो आपको समझना होता है। फिलहाल साइक्लिक quadrilateral की दो कहानी होती है, वो भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जैसे साइक्लिक quadrilateral में यहाँ पर एक पॉइंट जो है पेपर में जो पूछा जाता है वो क्या है, मान लीजिए कि ये आपका एक साइक्लिक quadrilateral है, ठीक है, और साइक्लिक quadrilateral में क्या होगा, आपने एक circle ऐसा बना दिया, हालांकि ऐसा बनेगा नहीं, ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा इसको और सही कर देता हूँ मैं। तो पेपर में जो पूछा जाता है वो कौन सा पॉइंट पूछा जाता है वो ध्यान रखो, और इसके अंदर आपने circle लगा दिया। अब circle लगाओगे तो जैसे ये एक पॉइंट है और यहाँ से दो टेंजेंट आ गए हैं, तो मानो इसकी वैल्यू ए है तो ये भी कितना हो जाएगा ए, ये बी हो जाएगा तो ये भी बी, ये सी हो जाएगा तो ये भी सी, और ये डी हो जाएगा मेरे भाई तो ये भी डी हो जाएगा। तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी जो बनकर निकलकर जो आती है वो ये आती है कि अपोजिट साइड का जो सम होता है ना वो बराबर होता है। कहने का मतलब जैसे ए बी हो गया और हमारा सी डी हो गया, ये हमारा जो ए बी हो गया और सी डी हो गया, इन दोनों का जो सम होता है वो बराबर होता है A D plus B C के। इस बात को ध्यान रखना, और नहीं यकीन आए तो यहाँ पर इनके टुकड़ों को बराबर करके देख लो। जैसे ए बी का मान ए प्लस डी है, देख लो यहाँ पे, और यहाँ सी डी का मान कितना हो जाएगा,
तो सी डी का मान तुम्हारा बी प्लस सी हो जाएगा। तो यहाँ देखो तो ए बी सी और डी हमारा चारों का चारों मौजूद है। अब इसमें आ जाते हैं तो ए डी की वैल्यू, ए डी की वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी, तो ए डी की वैल्यू हमारी ए प्लस बी हो जाएगी और बी सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो सी प्लस डी हो जाएगी। तो वही बात मैंने आपको कहा कि साइक्लिक quadrilateral में एक महत्वपूर्ण पॉइंट रहता है, अपोजिट साइड का सम जो होता है इन अपोजिट साइड के सम के हमेशा बराबर होता है। ठीक है, कहीं पर इसका यूटिलाइजेशन हम कर सकते हैं, कहीं पर हमारा नहीं। जैसे मानो एक छोटा सा क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ, सिर्फ छोटा सा क्वेश्चन, और मैंने यहाँ कहा कि देखो यार एक quadrilateral है, इस quadrilateral के अंदर हमारा यहाँ पर circle है, इसकी वैल्यू 10 है, इसकी वैल्यू 15 है, यहाँ पर इसकी वैल्यू 12 है, जल्दी से बताओ इसका मान कितना होगा। आप यहाँ क्या कहोगे, आप कहोगे सर इन दोनों का सम हमारा इन दोनों के सम के बराबर, 10 जमा 15 25 है, तो 12 के साथ कितना जोड़ेंगे, तो 12 के साथ तुरंत बोलोगे सर कि 12 के साथ तुरंत यहाँ 13 को जोड़ दीजिए, यानी ये वैल्यू कितना हो जाएगा, तो 13 हो जाएगा। समझ गए यहाँ पे। तो अब आ जाते हैं हम अपने क्वेश्चंस पर, इसकी आवश्यकता हमें है। अब जैसे देखो यहाँ पर छोटी-छोटी बातों को समझो, क्या कहा गया है, तो ये टेंजेंट है, अगर ये 6 है तो ये भी हमारा कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा भाई। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर ये देखो ये टेंजेंट है हमारा, तो ये 5 है तो ये भी हमारा कितना हो जाएगा, तो ये भी हमारा 5 हो जाएगा। 12 में अगर ये 5 है तो ये कितना है 7, और अगर ये 7 है तो ये कितना हो जाएगा, 7 हो जाएगा। हमसे यहाँ पर ए बी का मान पूछा गया है, तो ए बी का मान जो पूछा गया है 7 जमा 6 यानी 13 हो जाएगा, तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो 92 नंबर क्वेश्चन, 92 नंबर सवाल में क्या कहा है, और tangent is drawn from a point P to a circle. ठीक है, यहाँ पे <clears throat> क्या कहा गया है देखिएगा बड़े ध्यान से। क्वेश्चन में यहाँ पर है कि पॉइंट पी से एक टेंजेंट बनाया गया है। ठीक है, a tangent is drawn from point P to a circle which meet the circle at T, PT दी है। फिर एक सेकेंड भी बनाया गया है circle पे ए और बी पे। अच्छा ये वाला प्रॉपर्टी है। इस क्वेश्चन के पहले आपको थोड़ा सा हम प्रॉपर्टी के बारे में रूबरू करा देते हैं, जिसके बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है पेपर में। असल में तीन तरह का सवाल पूछा जाता है, वो दोनों ध्यान रखना है। तीनों circle की प्रॉपर्टी जो हो गई, टेंजेंट और सेकेंट और कॉर्ड वर्ड का सारा रिलेशन, वो सारा का सारा आपको ध्यान रखना है। जैसे मान लीजिए एक circle है, बाहर एक बंदा है और वो पी बैठा हुआ है, इसने यहाँ पर दो जगह जो है, यहाँ पे ऐसे कह लो कि जैसे मानो एक circle है और पहले दो कॉर्ड है, यहाँ पे एक circle हो गया हमारा और इसके अंदर दो कॉर्ड हो गए, एक ए बी नाम का, दूसरा सी डी नाम का। ये हम यहाँ लिख देते हैं, ए बी हो जाएगा और हमारा सी डी हो जाएगा, और ये कहाँ मिल रहे हैं, पी पे मिल रहे हैं। ये हमारे दोनों कॉर्ड हैं। अब अगर हम बात करते हैं तो जैसे मानो एक कॉर्ड हो जाएगा और एक तुम्हारा क्या हो जाएगा, तो एक तुम्हारा टेंजेंट हो जाएगा। या ऐसे कह लो, इसे कॉर्ड ना कह के आप इसे सेकंड कह सकते हो। ठीक है, ये सेकंड ही है और ये हमारा पी हो जाएगा, ए हो जाएगा और मेरे भाई बी हो जाएगा, और ये कौन सा पॉइंट हो जाएगा, तो मानो सी हो जाएगा।
तीसरा जो हो जाएगा वो यहाँ पर ये हो जाएगा कि दोनों के दोनों हमारे क्या हो, तो सेकंड ही हो यहाँ पे। जैसे ये पी हो गया, ए हो गया, बी हो गया और यहाँ सी हो गया और ये डी हो गया। यानी कहने का मतलब यहाँ पर क्या है कि यहाँ दोनों कॉर्ड अंदर बाइसेक्ट कर रहे हैं, यहाँ पर क्या है ये दोनों का मिलन बाहर हो रहा है, और यहाँ पर क्या है एक सेकेंड और एक टेंजेंट और पॉइंट पी पर मिल रहे हैं। तीनों में एक ज़बरदस्त तरीके से जो है यहाँ पर एक रिलेशन हमारा दिया गया है। तो मैंने यहाँ पर क्या कहा, मैंने यहाँ पर कहा कि वो रिलेशन हम कैसे पता करेंगे। कुछ मत करो, जैसे तुम्हारा ए बी और सी डी है तो यहाँ पर आप चारों को लिख दो। क्या करो मेरे भाई, तो यहाँ पर ए बी सी डी जो है वो चारों को आप यहाँ पर लिख दो। ये आपका ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया और डी हो गया। और सबकी दोस्ती है ना, देखो ए बी आकर पी से दोस्ती करता है, बी भी आके पी से, सी भी आके पी से और डी भी आके पी से, तो सबकी दोस्ती पी से करा दो, सारे के सारे दोस्ती करेंगे मेरे भाई, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो साथ में रहते हैं, साथ में कौन है, ए बी है, तो इनको बैंडेज लगा के चिपका दो। ये ए बी वाला साथ में है तो इसे बैंडेज लगाओ, सी डी वाला एक ही लाइन में है तो बैंडेज लगाओ और बराबर कर दो। ये सीधा का सीधा एक खूबसूरत प्रॉपर्टी निकल के आ गया, खूबसूरत मेरे भाई। इसलिए ऐसा कहा भी जाता है कि P A into P B बराबर P C into P D, साफ लफ्जों में P A into P B बराबर P C into P D. अब जैसे ये अंदर वाले प्रॉपर्टी के लिए सेटिस्फाई कर रहा है, सेम ये बाहर वाले के लिए भी करेगा। यहाँ पर भी चार लोग हैं, ए हो जाएगा, बी हो जाएगा, सी हो जाएगा, डी हो जाएगा। हर किसी की दोस्ती पी से होनी ज़रूरी है, तो पी ने हर किसी के साथ दोस्ती कर ली, ठीक है। जो एक साथ वाले लोग थे, ए भी एक साथ वाला था तो ए और बी वाले को गुना, और जो एक साथ वाले थे सी डी एक साथ वाला था गुना बराबर। यानी यहाँ लिखने का जो फॉर्मूला होगा ना, दोनों केस में सेम होगा, बस यहाँ पर दोनों के जो फिगर्स हैं वो हमारे अलग अलग हो जाएंगे। यहाँ पर इंटरसेक्शन अंदर की तरफ होगा और वहाँ पर इंटरसेक्शन या ज्वाइनिंग बाहर की तरफ होगा, लेकिन जो फॉर्मूला हमारा रहेगा वो सेम रहेगा। अब यहाँ पर भी सेम काम होने जाता है। यहाँ पर आप कैसे लिखते हैं, तो यहाँ पर ऐसे भी, और कई बार इसे पॉइंट टी नाम दे दिया जाता है सी के जगह, इसीलिए ऐसा भी लिखा जाता है कि P A into P B. यहाँ पर देखो तो बोलोगे sir P A into P B बराबर हो जाएगा किसके, तो बराबर हो जाएगा P T into P T के, यानी पी टी स्क्वायर के। और ये बहुत फेमस प्रॉपर्टी है circle की अपने आप में कि जो हमारा पी टी का स्क्वायर होता है बराबर होता है पी ए इंटू किसके, तो पी ए इंटू मेरे भाई पी बी के। यहाँ पर क्लियर है। अब ये जो क्वेश्चन है 92 नंबर क्वेश्चन, ये इसी प्रॉपर्टी के ऊपर है और पेपर में आपका पूछा जाता है। और क्या कहा गया है ज़रा देखिए, तो साफ लफ्ज़ों में कहा जाता है कि देखिए एक circle है आपका, यहाँ पे क्या कहा गया, a tangent is drawn from a point P. Point P से आपने क्या कहा, एक टेंजेंट बनाया circle पे, जो कहाँ पे मीटअप करेगा, तो मान लीजिए यहाँ पर टी नाम के पॉइंट पर मीट करेगा, या इसको आप ऊपर भी बना सकते हैं कि मान लीजिए ये टी नाम के पॉइंट पर मीट करेगा। फिर उसके बाद यहाँ पर कहा गया सेकंड पी ए बी, जैसे मानो ये सेकंड हो गया आपका, ये ए पर काट रहा है और ये बी पर काट रहा है।
ठीक है, तो a secant P A B intersect the circle at A and B. यदि हमारा पी ए का मान कितना है, सात है, यदि हमारा पी ए का मान कितना है, सात है, तो हमसे यहाँ पर कहा गया है कि पूरा का पूरा ये ए बी कॉर्ड का मान कितना होगा, ज़रूर बताएंगे। पहले यहाँ पी टी की वैल्यू देखो, तो पी टी की वैल्यू तुम्हारी टेन पॉइंट फाइव है। तो मैंने आपसे क्या कहा, मैंने आपसे कहा कि देखो पी टी का जो स्क्वायर होगा बराबर हो जाएगा किसके, पी ए इंटू मेरे भाई पी बी के यहाँ पर। ठीक है, तो पी टी का स्क्वायर की अगर हम बात करते हैं तो पी टी का स्क्वायर हमारा कितना हो जाएगा, पी टी का स्क्वायर हो जाएगा टेन पॉइंट फाइव इंटू यहाँ पर टेन पॉइंट फाइव। ठीक है, पी ए की वैल्यू हमारी कितनी होगी, तो सात होगी, और पी बी का वैल्यू नहीं पता है तो इसे हम ऐसे रहने देते हैं। दशमलव हटाएंगे तो कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। यहाँ दशमलव हटाएंगे तो कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। अगर आप इनकी कटिंग करो तरीके से तो कैसे हो जाएगा, पाँच से काटोगे दो बार में, पाँच से काटोगे इक्कीस बार में, पाँच से काटोगे दो बार में, पाँच से काटोगे इक्कीस बार में, सात से तुम्हारा कट जाएगा तीन बार में, तिरसठ बटे चार। ठीक है, तो टोटल आपका आ जाएगा सिक्सटी थ्री अपॉन फोर, ये आपका हो जाएगा पीबी का वैल्यू। ठीक है, अब उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो पीबी का जो मान है एग्जैक्ट वो कितना आएगा, चार से पंद्रह बार में और चार सत्ते अट्ठाईस, फिफ्टीन पॉइंट सेवन फाइव हमारा आ जाएगा। कितना आ जाएगा, पंद्रह दशमलव सात पाँच। अब ये पंद्रह दशमलव सात पाँच तो ये हमारा पूरा वैल्यू आ गया है। हमसे यहाँ पर किसका मान पूछा गया है, हमसे ए बी का मान पूछा गया है। तो ए बी का मान बताने के लिए ये हमारा पंद्रह दशमलव सात पाँच में से हमें कितना माइनस करना होगा, सात माइनस करना होगा। पंद्रह में से सात गया तो आठ दशमलव सात पाँच जो है ये हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर जो बी है वो हमारा बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल 93 नंबर क्वेश्चन पर चलते हैं। क्या कहा है, chord A B and C D of a circle intersect externally at P. मान लीजिए ये हमारा circle है और इसके दो कॉर्ड हैं, पहला तो ए बी नाम का और दूसरा हमारा सी डी नाम का। ये हो गया ए बी नाम का और दूसरा हमारा हो गया सी डी नाम का, और सारे के सारे कहाँ पर इंटरसेक्ट करते हैं, पी पर करते हैं। यदि हमारा ए बी का मान दिया गया है और ए बी का मान हमारा कितना दिया गया है, तो ए बी का मान हमारा सात दिया गया। उसके बाद हमारा सी डी का मान कितना दिया गया है, एक दिया गया है। पी डी का मान हमारा कितना दिया गया, पाँच दिया गया। तो हमसे पी बी का मान पूछ रहा है कितना होगा, एक्स। बताइए यहाँ पर साफ लफ्जों में क्या रखा है, पी ए इंटू पी बी बराबर P C into P D के, यानी यहाँ पर पी ए हो जाएगा इंटू हमारा पी बी बराबर हो जाएगा किसके बराबर हो जाएगा, पी सी इंटू यहाँ पर किसके, तो पी डी के। अगर हम देखते हैं तो पी ए का मान हमारा कितना होगा, तो पी ए का मान हमारा सेवन प्लस एक्स होगा। पी बी का मान हमारा कितना होगा, तो पी बी का मान हमारा एक्स होगा। पी सी का मान हमारा कितना होगा, तो पी सी का मान छः होगा। पी डी का मान हमारा कितना होगा, तो पी डी का मान पाँच होगा। अगर हम यहाँ देखें तो देखो एक तरीका हमारा यहाँ क्या है, ऑप्शन से उठा के वैल्यू रखने का, एक्स का मान। एक तरीका यहाँ क्या हो गया, एक्स का मान उठाइए और ऑप्शन से रख लीजिए। और दूसरा तरीका मेरे भाई यहाँ पे, ठीक है, दूसरा तरीका यहाँ पर ये हो गया कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाओ और सॉल्व करो। मुझे जहाँ तक लगता है कभी भी ऐसे सवाल जब आपके पास हो ऑप्शन उठाया करो।
जैसे ऑप्शन में यहाँ पर क्या है, तीस है, ऑप्शन में यहाँ पर क्या है, तीस है, तो ऑप्शन में यहाँ मुझे तीस बनाना है। अब मैं सात को किससे गुना करूँगा कि तीस बनेगा, मानो मेरे ऑप्शन नंबर बी नज़र आ रहा है, ठीक है। तो सात प्लस तीन दस और दस इंटू तीन हमारा कितना हो जाएगा, तीस, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है वो मेरा क्या है, करेक्ट आंसर है। तो यहाँ से यहाँ क्या करेंगे, तो यहाँ से मैं साफ तौर पे नोट्स में आपके लिख दे रहा हूँ यूज ऑप्शन, और यूज ऑप्शन करोगे तो आपका ऑप्शन कौन सा सेटिस्फाई करेगा, सात जमा तीन इंटू यहाँ पर तीन, ये बराबर हो जाएगा हमारे किसके, तीस के, सेटिस्फाई कर रहा है। ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट आंसर है। 94 पर आते हैं, 94 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। There are two circle of radius 5 and 3 centimeter respectively. The distance between their center is 10 centimeter. The length of transverse common tangent. अब चूंकि हमारा एक टॉपिक आ गया यहाँ पर ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट, तो असल में टेंजेंट जो होते हैं वो कई प्रकार के होते हैं, मैं आपको सारी बातें समझाता हूँ। तो टेंजेंट की कहानी बड़ी ज़बरदस्त होती है, ठीक है। टेंजेंट का मतलब क्या हो गया, टेंजेंट का मतलब हो गया मेरे भाई स्पर्श रेखा। तो पहली बार टेंजेंट के बारे में जानो कि यहाँ एक circle को कितना कितना टेंजेंट कहाँ कहाँ पर टच करता है, किस तरीके से और कितने पॉइंट्स होते हैं यहाँ पे। तो जैसे मानो सबसे पहला एक circle है, अगर मैं यहाँ पर उसको बनाऊँ तो एक circle पे एक पॉइंट पे दुनिया में कई सारे टेंजेंट बनाए जा सकते हैं, कई सारे, मतलब यहाँ पर कितने पॉइंट इसको टच करेंगे ना आप पता भी नहीं लगा पाओगे। जैसे मानो दो circle हैं आपके और दो circle बाहर में, पहली बात तो यहाँ पर ऐसा रहता है कि जैसे मानो दो circle हैं आपके और ये दोनों circle में कुल मिलाकर कुछ गैप है, तो हमारा कितना टेंजेंट होगा। दूसरा, अगर ये दोनों circle हमारे टच कर रहे हैं, इंटरसेक्ट नहीं कर रहे हैं, मात्र ये टच कर रहे हैं, तो हमारा कितना टेंजेंट होगा। कॉमन टेंजेंट की बात करते हैं। उसके बाद अगर मानो ये दोनों circle इंटरसेक्ट कर रहे हैं तो कितना टेंजेंट होगा। उसके बाद यहाँ पर ये दोनों circle एक दूसरे के भीतर आ गए तो हमारा कितना टेंजेंट होगा। मतलब मेरे कहने का मतलब पता है क्या होता है, एक शब्द होता है कि एक हम कहते हैं टेंजेंट और दूसरा हम यहाँ कहते हैं कॉमन टेंजेंट। अब दोनों में फ़र्क क्या होता है, तो जैसे मानो एक खुद के circle का कई सारा टेंजेंट हो सकता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर दो शब्द होते हैं टेंजेंट और कॉमन टेंजेंट। अगर आप यहाँ इस circle को देखोगे तो इसके अनंत टेंजेंट होंगे, एक ऐसे होगा, दूसरा ऐसे होगा, तीसरा ऐसे होगा, चौथा ऐसे होगा, इनफाइनाइट हो सकते हैं। आप इसमें यहाँ पर कुछ भी नहीं रोक पाएंगे। उसी तरीके से इसके भी अपने अनंत यार दोस्त होंगे, इसके भी अपने यार दोस्त हैं, इसके भी अपने यार दोस्त हैं। कहने का मतलब दोनों के अपने अपने टेंजेंट हैं। लेकिन जब बात कॉमन टेंजेंट की आती है तो कहने का मतलब यहाँ पर यह होता है कि इनके कितने ऐसे टेंजेंट हैं जो जो दोस्त इसका है वही दोस्त इसका भी है, यानी कॉमन दोस्ती है यहाँ पे। एक ऐसी रेखा जो दोनों को यहाँ पर टच कर रही हो, तो ऐसे कितने टेंजेंट आपको मिलेंगे, तो वो मेरे भाई यहाँ से आपको देखना होगा और कैलकुलेट करना होगा। तो सबसे पहले मेरे भाई यहाँ पर एक लाइन तो ऐसा होगा जो इन दोनों को टेंजेंट बना रहा होगा।
दूसरा यहाँ पर ऐसा होगा जो दोनों का कॉमन टेंजेंट होगा, तीसरा यहाँ पर कुछ इस प्रकार का ये वाला लाइन होगा और चौथा यहाँ पर इस प्रकार का ये वाला लाइन होगा। यानी इस केस में अगर हम बात करें तो हमारा कितना कॉमन टेंजेंट होगा, तो चार कॉमन टेंजेंट होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं इसमें कितने कॉमन टेंजेंट होते हैं, तो ये हमारा पहला टेंजेंट है, ये हमारा दूसरा टेंजेंट है और ये हमारा तीसरा टेंजेंट है। यानी इस केस में कुल मिला के कितने कॉमन टेंजेंट होते हैं, तो तीन हमारे कॉमन टेंजेंट होते हैं, ठीक है। फिर उस केस में यहाँ पर कहा जाता है इसमें कितने कॉमन टेंजेंट हैं, तो इस केस में यहाँ पर एक टेंजेंट और यहाँ पर एक टेंजेंट, यानी यहाँ पर कुल मिला के दो टेंजेंट होते हैं। इस केस में हमारा कितना कॉमन टेंजेंट होता है बताओ, तो इस केस में, अच्छा ये केस आने के पहले एक और केस आता है और वो केस हम बता देते हैं। वो केस ये होता है कि जब ये circle ऐसे टच करता है तब हमारा कितना टेंजेंट होता है, तो इस केस में मेरे भाई एक टेंजेंट होता है जो दोनों को टच करे। और उसके बाद जो सबसे लास्ट स्टेज वाला आता है ना, वो ये वाला आता है कि एक के अंदर एक हो जाए। इस केस में आपका कितना टेंजेंट होता है, तो इस केस में ज़ीरो टेंजेंट होता है। तो एकदम डिक्रीजिंग ऑर्डर में आप याद कर सकते हैं, पहले चार आया, फिर तीन आया, फिर दो आया, फिर मेरे भाई यहाँ पर एक आया और फिर हमारा कितना आ गया ज़ीरो। तो जब एकदम अलग अलग हो, चार टेंजेंट टच करे, तीन टेंजेंट, यहाँ पर दो टेंजेंट, यहाँ पर एक टेंजेंट और यहाँ पर ज़ीरो। तो एक तो हो जाता है नंबर ऑफ टेंजेंट के बारे में जो आपने जान लिया, ठीक है। दूसरी बात यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो नंबर ऑफ टेंजेंट के बाद टेंजेंट के टाइप कितने होते हैं और जो भी होते हैं तो उसमें यहाँ पर वैल्यू कैसे निकालते हो, ठीक है। तो टेंजेंट के आपके दो प्रकार के टाइप हो जाते हैं, टाइप्स ऑफ टेंजेंट, यानी स्पर्श रेखा दो प्रकार की होती है, वो दोनों जानना है यहाँ पे, ठीक है। पहला यहाँ पर हो जाता है डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट। ये पूरा का पूरा फॉर्मूला जो है मैंने फॉर्मूला बुक में दिया हुआ है, आप यहाँ से देख सकते हैं, डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट, ठीक है। और दूसरा जो हो जाता है वो हमारा हो जाता है मेरे भाई ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट, ठीक है। ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट, इसे हम ट्रांसवर्स कहते हैं यहाँ पे कि हमारा ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट हो जाएगा। अब ये डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट और ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट होता क्या है, जैसे मान लीजिए एक circle ये हो गया, ठीक है, और ये हमारा दूसरा circle हो गया। यदि ये दोनों circle के बीच में चलो कुछ दूरी है, ठीक है, और एक केस यहाँ पर ये हो गया और दूसरा यहाँ पर circle ये हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है बच्चों, जैसे मानो कोई भी एक सीधी रेखा जो दोनों को टच करके निकल जाए, इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट कहते हैं, डीसीटी कहते हैं। और एक ऐसे जो यहाँ पर इस तरीके से एकदम तिरछी तिरछी टच करके जाए, इसे हम कहते हैं ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट। इसीलिए यहाँ पर इसका नाम भी दिया गया है, इसका नाम यहाँ पर क्या कहा गया है, तो इसका नाम मेरे भाई डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट कहा गया है। और यहाँ पर इसका नाम क्या कहा गया है, ये जैसे ए बी हो गया आपका यहाँ पे, तो इसका नाम हमारा कहा गया है टी सी टी, यानी ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट।
दोनों में सवाल बहुत अच्छे तरीके से पूछा जाता है और क्वेश्चन क्या पूछा जाता है वो भी समझो। जैसे ये तुम्हारा पॉइंट ए है और ये तुम्हारा पॉइंट यहाँ जो टच कर रहा है बी है, तो यहाँ पर क्या होगा, इस circle का तुम्हें रेडियस दे देगा आर वन, फिर उसके बाद यहाँ पर क्या होगा, इस circle का भी रेडियस दे देगा are to, और उनके बाद इसके सेंटर के बीच की दूरी आपको दे दी जाएगी और वो आपका डी होगा, और उस केस में आपसे ए बी का मान पूछेगा। सेम तरीके से यहाँ पर इसका भी रेडियस आपको दे देगा आर वन, आपको यहाँ पर इसका भी रेडियस दे देगा are to, इनके सेंटर के बीच की दूरी भी दे देगा डिस्टेंस, और आपसे इस टेंजेंट ए बी का मान पूछेगा। ए यहाँ पर ये नहीं है, उतना दूर जाने की आवश्यकता नहीं है, यहाँ पर ए बी वो नहीं होगा, जिस पॉइंट पर टच करेगा वो ए होगा और जिस पॉइंट पर टच करेगा वो बी होगा। तो ये टेंजेंट की हमेशा लंबाई पूछी जाती है। तो ये हमारा डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट है। तो यहाँ याद करने का तरीका सीधा का सीधा ऐसा हो जाएगा कि सर देखिए हम यहाँ पर डी के डी के स्क्वायर में से माइनस करते हैं R one minus R two के होल स्क्वायर को, समझ गए। और यहाँ याद करने का तरीका क्या हो जाएगा, तो यहाँ याद करने का तरीका हो जाएगा कि ए बी की वैल्यू हो जाता है सर रूट अंडर डी के स्क्वायर में से माइनस करते हैं मेरे भाई R one plus R two के होल स्क्वायर को, ठीक है। अब यहाँ याद करने का जो तरीका होगा वो मेरे भाई यहाँ पर क्या होगा वो मैं बताता हूँ। आप यहाँ देखो तो ऊपर क्या बन रहा है माइनस, इसीलिए ब्रैकेट के अंदर क्या लेके आना माइनस, और यहाँ देखोगे तो क्या बन रहा है प्लस, इसीलिए ब्रैकेट के अंदर कितना लेके आना प्लस लेके आना। यहाँ पे बच्चा लास्ट टाइम में बहुत कंफ्यूज हो जाता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं रहना है। डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट में देखो यहाँ तो माइनस आएगा ही, ऐसे समझ लो हाइपोटेनस में से परपेंडिकुलर घटा रहे हो, प्रूफ निकालने का भी समय नहीं है, नहीं तो प्रूफ भी बता देता है। यहाँ पे ये इसकी वैल्यू हो जाती है और यहाँ पर ये इसकी वैल्यू हो जाती है, ठीक है। ध्यान रखना है यहाँ पे आपको, इसी के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। अब इसमें एक स्पेशल केस इसका बन जाता है, ये वाला डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट का। डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट को अगर हम थोड़ा सा एक्सप्लोर करना शुरू और करें तो और भी काफ़ी सारी बातें इसके बारे में हम जान सकते हैं। डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट के बारे में क्या क्या बातें जान सकते हैं, जैसे मान लीजिए एक circle है और यहाँ पर ये है, जैसे मानो अगर ये दोनों के दोनों circle टच कर दें उस केस में यहाँ पर ये जो डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट हमारा ए बी नाम का आएगा, ये हमारा ए बी का वैल्यू कितना हो जाएगा, ठीक है। जहाँ पर इसका रेडियस अगर आर वन दिया गया है और इसका रेडियस अगर are to दिया गया है और डिस्टेंस जो रहेगा, तो अब डिस्टेंस बिटवीन द सेंटर कितना हो जाएगा, तो डिस्टेंस बिटवीन द सेंटर हमारा R one plus R two हो जाएगा। तो इस केस में जैसा कि आपने पढ़ा है ए बी की जो वैल्यू आती है वो आपका कितना हो जाता है, डी का स्क्वायर माइनस यहाँ पर R one minus R two का होल स्क्वायर। जब यहाँ डिस्टेंस के जगह पर आप यहाँ पर R one plus R two रखोगे, ठीक है, और इसका होल स्क्वायर में से आप R one minus R two का होल स्क्वायर घटाओगे मेरे भाई, तो यहाँ फाइनली ओवरऑल आपका आ जाएगा four R one R two. आप सॉल्व कर लेना, जिसको सॉल्व करने के बाद आप two R one R two भी मेरे भाई कह सकते हो। तो कई ऐसे पेपर्स हैं, कई ऐसे जगह पे हैं जहाँ सीधा इसके ऊपर क्वेश्चन आ जाता है। जैसे मान लो यहाँ पर ऐसा कह देगा कि एक circle ये है, दूसरा circle ये है, इसका रेडियस 16 है, इसका रेडियस 9 है, एक टेंजेंट आया जिसने इसे टच किया, इसकी वैल्यू बताओ।
तो आप यहाँ पर तुरंत क्या कहोगे, आप यहाँ पर कहोगे सर दो, ठीक है, सोलह का रूट चार हो जाएगा और नौ का रूट तीन हो जाएगा, चार तीन बारह दूना चौबीस हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसीलिए मैंने यहाँ क्या कहा कि ये आपको डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट में एक प्रॉपर्टी आगे चल के यहाँ पर ये बन जाता है। उसके बाद जब थोड़ा सा मेंसुरेशन आगे बढ़ाएंगे तो इसमें एक और केस बनेगा जिसमें कई बार पेपर में क्वेश्चन पूछा जाता है, और वो हमारा ये केस है कि जैसे मानो एक circle आपका ये हो गया, एक आपका ये दूसरा circle हो गया, और इन दोनों के बीच में एक छोटू circle को फिट कर दिया जाता है ऐसा। और उसके बाद यहाँ पर क्या कहा जाता है, उसके बाद यहाँ पर ये कहा जाता है कि ये एक टेंजेंट आया जो तीनों को टच करके निकल गया। इसका रेडियस आर वन था, इसका रेडियस मेरे भाई are to था, और इसका रेडियस यहाँ पर आर थ्री था। तो रिलेशन बताओ क्या होगा, आर वन are to का मान दे देगा और आर थ्री का मान आपसे पूछेगा। तो इसका एक फेमस रिलेशन होता है जिसको आप याद कर सकते हैं, और वो हमारा हो जाता है one upon root under R three बराबर हो जाएगा किसके, तो one upon root under R one जमा one upon root under R two के। ये आपको कैसे याद होगा, ठीक है, <clears throat> या कैसे प्रूफ आया, तो एक बार हमें इसकी वैल्यू निकालनी होती है, एक बार इसकी वैल्यू निकालनी होती है, फिर उसमें यहाँ टेंजेंट का प्रॉपर्टी लगाना होता है, तब आता है यहाँ पे। तो ये डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट निकालोगे आर वन आर थ्री का रिलेशन निकलेगा, ये डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट निकालोगे आर थ्री आर वन का रिलेशन निकलेगा, और उसके बाद इन दोनों का सम बड़े वाले के बराबर वहाँ से सम निकलेगा, वहाँ से ये प्रूफ हो जाता है। तो इसलिए हमें उतना डेप्थ लेवल पे नहीं जाना ओसो के लेवल में, बस हमें इतना ध्यान रखना है कि अगर ये टच करेंगे तो two R one R two, और अगर इन दोनों के बीच में एक तीसरा आएगा तो वन अपॉन आर थ्री बराबर one upon root under R one plus one upon root under R two. तो ये टेंजेंट की एक छोटी सी कहानी थी। पहली बात कि टेंजेंट हमारा होता क्या है, फिर कॉमन टेंजेंट क्या होता है, फिर उनके नंबर्स कितने होते हैं, फिर उसके बाद टेंजेंट के प्रकार डायरेक्ट और ट्रांसवर्स, फिर डायरेक्ट के बारे में दो इंपॉर्टेंट हमारे ये रिजल्ट, ये सारे पेपर में पूछे जाते हैं। अब हम आ जाते हैं अपने सवाल पे, ठीक है। थोड़ा सा इसका भी गुरु ज्ञान जाने यहाँ पर क्वेश्चन में क्या कहा है। तो कहा है दो circle हैं जिसकी रेडियस पाँच और तीन है और इनके बीच की दूरी हमारी दस है। तो length of transverse common tangent, transverse common tangent यानी यहाँ पर माइनस वाला, ठीक है, ट्रांसवर्स का मतलब माइनस, तो क्या कहोगे, सॉरी ट्रांसवर्स का मतलब प्लस वाला, तो डी का square minus R one plus R two का होल स्क्वायर। डायरेक्ट में माइनस होता है, ट्रांसवर्स में प्लस होता है, ठीक है। ट्रांसवर्स को ऐसे भी देखो टी है तो यहाँ क्या आ जाएगा प्लस, तो सेंटर के बीच का डिस्टेंस कितना है दस, तो दस का स्क्वायर कितना हो जाएगा सौ माइनस दोनों का स्क्वायर का सम, तो इसका वैल्यू पाँच है और इसका वैल्यू तीन है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा पाँच जमा तीन आठ का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर चौंसठ, सौ में से चौंसठ गया तो रूट अंडर छत्तीस और छत्तीस का रूट मुन्ना कितना होता है छः होता है। करेक्ट आंसर कितना है तो बी है। अगला सवाल यहाँ देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर क्या का है।
95। दो circle जिनका रेडियस 8 है और 6 है एक दूसरे को एक्सटर्नली टच करते हैं। The length of direct common tangent है। सीधी सी बात है, यहाँ पर एक circle हो गया और ये दो circle हो गया और ये दोनों के दोनों एक्सटर्नली टच करते हैं, तो ये डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट यानी ये वाला वैल्यू ये हमारा हो जाएगा ए बी का मान हमसे पूछा गया। तो भैया डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट की अगर हम बात कर लें या सीधा सीधा अगर आप कह लो कि सर ये ए बी की वैल्यू क्या है, तो बोलोगे रूट अंडर डी का square minus R one minus R two का होल स्क्वायर। बुझे कि नहीं बुझे बताओ। तो क्या कहोगे, बोलोगे सर देखो डिस्टेंस कितने के बीच में है, तो टू circle, अच्छा ये तो ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा, पूछो क्यों, अभी स्पेशल केस बताएं और स्पेशल केस में क्या बताएं, जब दो circle एक दूसरे को टच कर लेते हैं तो उनका डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट जो होता है बराबर होता है दो into root under R one और are to के। समझ गए। तो यहाँ हो जाएगा दो और आर वन are to की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो आर वन are to की वैल्यू हमारी आठ इंटू छः हो जाएगी भाई। तो यहाँ बोलोगे दो इंटू ये कितना हो जाएगा, फोर्टी एट हो जाएगा। अब 48 की अगर हम बात करते हैं तो 48 हमारा कितना हो जाएगा, तो 48 हमारा चार इंटू बारह, ठीक है। या सबसे बढ़िया आप यहाँ पर 48 को 16 इंटू तीन कह लोगे और <clears throat> यहाँ पर 16 इंटू दो हमारा हो जाएगा तुम्हारा, देखो ये तुम्हारा 16 इंटू तीन है, 16 का रूट चार, चार इंटू दो आठ रूट तीन आ जाएगा। अब यहाँ आठ रूट तीन, लेकिन ऑप्शन में तो यहाँ कहीं दिया नहीं है, तो नहीं दिया है तो कोई बात नहीं मेरे भाई, रूट थ्री की वैल्यू तो तुम्हें पता ही है वन पॉइंट सेवन थ्री टू होता है। लो भाई गुना कर लो, आठ दूनी सोलह, चौबीस, पच्चीस, सत्तर, छप्पन, दो अंठावन और आठ एकम आठ, तेरह दशमलव आठ पाँच छः ऑप्शन नंबर जो है ये करेक्ट आंसर है। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। 96 नंबर क्या का है वो भी देख लो। 18 सेंटीमीटर और 16 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो वृत्त एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करते हैं और उनकी उभयनिष्ठ जीवा की लंबाई 20 सेंटीमीटर है, उनके केंद्रों के बीच की दूरी ज्ञात करें। Two circle of radius 18 and 16 centimetre intersect each other, मतलब काट रहा है भाई, and the length of their common chord, common chord की वैल्यू दी गई है 20, what is distance between their centre. तो देखो जैसे मानो आपका ये एक circle हो गया, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर ये आपका दूसरा circle हो गया, ये दोनों के दोनों circle यहाँ इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तो क्या कहा गया, two circle of radii 18 and 16 intersect each other and length of common chord, यानी ये जो कॉमन कॉर्ड है दोनों के बीच में, इस कॉमन कॉर्ड की लंबाई 20 दे रखी है। उसके बाद यहाँ पर इसका अपना रेडियस दे रखा है और यहाँ पर इसका अपना रेडियस दे रखा है। पहले वाले का रेडियस 18 है, दूसरे वाले का 16 है, कॉमन कॉर्ड की वैल्यू 20 है। सेंटर के बीच का डिस्टेंस पूछा गया कि सेंटर के बीच का डिस्टेंस कितना होगा। सभी बातें आप बता सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जैसे पहले वाले का रेडियस आपका 18 है, आप वो लिख लीजिए, दूसरे वाले का रेडियस आपका 16 है। अब जैसे मान लीजिए आप ये पॉइंट को आप देख रहे हैं, तो ये पूरा का पूरा जो कॉमन कॉर्ड है उसकी वैल्यू कितनी है, 20 है। आपको पता है कि जैसे मानो कोई भी हम circle बनाते हैं और अगर मान लीजिए ये कॉर्ड है, सेंटर से जब लाइन खींचेंगे तो ये बराबर बराबर भागों में बंट जाएगा। तो ये पूरा का पूरा हमारा 20 है। अगर ये 20 है तो जैसे मानो ये 10 हो जाएगा और ये भी हमारा कितना हो जाएगा, 10 हो जाएगा।
ठीक है, दस हो जाएगा। अब जैसे मानो ये हमारा पॉइंट हो गया, मान लीजिए ये ए हो गया, ये बी हो गया और ये सी हो गया। तो पहली बात, अगर सेंटर के बीच की दूरी बतानी है यानी ए सी का मान बताना है, तो ए सी का मान बताने के लिए ए बी और बी सी दोनों का पता होना बहुत ज़रूरी है। अगर हम ए बी की बात करते हैं तो ये हमारा ए बी यानी कितना नब्बे का कोण, तो हाइपोटेनस में से इसका स्क्वायर घटा दिया जाए तो हो जाएगा, यानी बोलेंगे सर अठारह के स्क्वायर में से आप यहाँ पर दस के स्क्वायर को माइनस कर दीजिए। उसके बाद आप बात करते हैं बी सी के बारे में, तो बी सी कैसे कैलकुलेट करेंगे, सोलह के स्क्वायर में से दस के स्क्वायर को माइनस कर दीजिए भाई, ठीक है। तो यहाँ देखेंगे तो बोलेंगे अठारह में से दस गया तो आठ और अठारह जमा दस हमारा हो जाएगा अट्ठाईस, इसका root A square minus B square का मतलब A minus B into A plus B. यहाँ अगर आप देखेंगे तो सोलह में से दस गया तो हो जाएगा आपका छः और सोलह जमा दस हो जाएगा आपका छब्बीस, ठीक है। उसके बाद यहाँ देखो तो चार हो गया और चार हो गया, चार और चार दो बार आ जाएगा तो यहाँ तुम्हारा बच जाएगा यहाँ चार रूट चौदह, कितना हो जाएगा चार रूट चौदह, सॉल्व कर लेना। और तुम्हारा छः और यहाँ से इसने कितना ले लिया दो, ठीक है, यानी ये तुम्हारा हो जाएगा छः का मतलब तीन इंटू दो और ये हमारा हो जाएगा दो इंटू तेरह, यानी दो हमारा हो जाएगा रूट कितना उनतालीस। कौन सा ऑप्शन नज़र आ रहा है, चार रूट चौदह प्लस दो रूट उनतालीस, चार रूट चौदह प्लस दो रूट उनतालीस, ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर है। तो ए बी सी डी एक साइक्लिक quadrilateral है और बी सी जो है वो डायमीटर है circle का। असल में क्या होता है, साइक्लिक quadrilateral किसे कहते हैं, एक circle के अंदर जो quadrilateral होता है ना उसे हम साइक्लिक quadrilateral कहते हैं। जैसे मानो यहाँ पर मैंने बना दिया और साथ में बी सी को डायमीटर है, तो बी सी हमारा हो गया डायमीटर, ठीक है, और ये हमारा हो गया ए बी। तो ये देख लीजिए हमारा एक quadrilateral बन चुका है ए बी सी डी नाम का। ध्यान से देखिए ए बी सी डी नाम का हमारा quadrilateral बन चुका है। बी सी जो है वो हमारा डायमीटर है। उसके बाद कहा गया डी बी सी नाम का मान उनतीस है। डी बी सी यानी ये वाला एंगल, ये आजकल बहुत ज़्यादा आ रहा है पेपर में, प्री में पूछा जा रहा है। इसका मान हमारा उनतीस है और क्वेश्चन में हमसे किसका मान पूछा गया है, बी ए डी। ये बहुत आ रहा है क्वेश्चन में, पेपर में, वायरल क्वेश्चन जिसे आप कह सकते हैं। कैसे बनाते हैं पता है? कुछ भी नहीं, आपको ध्यान रखना है कि जब आप एक circle बनाते हो तो circle में एक जो डायमीटर होता है वो हमेशा सरकमफेरेंस पर कितने का कोण बनाता है, नब्बे का। या ऐसे कह सकते हो सेमी circle में डायमीटर हमेशा नब्बे का कोण बनाता है। तो बस मेरे भाई वही है, ये बीसी जो है ये आपका डायमीटर है, तो सरकमफेरेंस पर हमेशा या सेमी circle में जो है वो कितने का कोण बनाएगा, नब्बे का। ये मेरे भाई कोण अगर नब्बे है और ये अगर उनतीस है तो यहाँ पर ये कितना होगा, ये नब्बे तो इन दोनों का जोड़ नब्बे, नब्बे में से इसे घटा दो, सिक्सटी वन मेरे भाई आ जाएगा। कितना आ जाएगा, सिक्सटी वन आ जाएगा। और साइक्लिक quadrilateral की जो सबसे खूबसूरत प्रॉपर्टी होती है वो ये होती है कि इसके अपोजिट एंगल का जोड़ एक सौ अस्सी होता है, यानी थीटा प्लस इकसठ बराबर एक सौ अस्सी।
तो थीटा प्लस इकसठ बराबर एक सौ अस्सी, तो यहाँ पर अगर हम थीटा का मान निकालना चाहें एक सौ अस्सी में से इसे घटा देंगे एक सौ उन्नीस आ जाएगा, ये हमारा करेक्ट आंसर होगा, option number B for Baahubali. ठीक है, आ जाओ चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, 98 नंबर सवाल, इसे देखते हैं मेरे भाई क्या कहा है। ए बी सी डी एक साइक्लिक quadrilateral है और ए बी और डी सी को प्रोड्यूस करा के ई पर मीट कराया गया है, ए डी और बी सी को प्रोड्यूस करके एफ पर मीट कराया गया। ये भी बहुत वायरल क्वेश्चन है, फेमस क्वेश्चन है। क्या कहा गया है देखो यहाँ पे कई बार पेपर में पूछा जा चुका है। तो एक ऐसा circle बना दिया जाता है, फिगर ही बनाने में बड़ी कष्ट होती है यार, बहुत दिक्कत आता है। बन गया लो भाई, तो ऐसा हमारा ये फिगर है। कहा गया है ए बी सी डी नाम का एक साइक्लिक quadrilateral है, तो लो ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया और ये डी हो गया। ठीक है, कहा गया साइड ए बी को और साइड डी सी को दोनों को प्रोड्यूस करके कहाँ मिलाया गया, तो ए बी को बढ़ाया और डी सी को बढ़ाया, तो ये हमारे ई पर मिल गया। उसके बाद कहा है साइड ए डी को और साइड बी सी को बढ़ाया, तो ये कहाँ पर मिल गए, एफ पर मिल गए मेरे भाई। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन में हमसे यहाँ पर ये कहा जाता है, बड़े ध्यान से समझिएगा, ए डी सी का मान 76 है, ए डी सी यानी ये वैल्यू हमारी कितनी है, तो ये वैल्यू हमारी 76 है, और ए ई डी का मान हमारा 55 है। ए ई और डी इसका वैल्यू हमारा कितना है भाई, तो 55 है। और क्वेश्चन में हमसे किसका मान पूछता है, तो हमसे ए एफ बी का मान पूछता है, ए एफ और बी का मान पूछता है। आप यहाँ समझते चलो, जैसे जैसे रेड कलर से जो बना रहा हूँ, एक त्रिभुज देखो बी ई और डी नाम का, तीनों कोनों का जोड़ 180 होता है, 180 होता है तो इन दोनों को जोड़ना छः पाँच ग्यारह सात पाँच बारह एक सौ इकतीस, ये एक सौ इकतीस है तो 131 है तो तुम्हारा कितना हो जाएगा, ये वैल्यू तुम्हारी 49 हो जाएगी, हो जाएगी भाई। बताओ जल्दी से, यहाँ पे आपको पता कौन सा कोण करना है, तो आपको यहाँ पर पता ये वाला कोण करना है। ठीक है, अब ज़रा और थोड़ा सा हम आते हैं सवाल में। तो जैसा मैंने कहा ये 55 है और ये 76 है, तो ये आपने बना लिया। अब उसके बाद जैसा कि आपको पता है कि एक quadrilateral में अपोजिट एंगल का सम 180 होता है, तो ये 76 है तो ये हमारा कितना हो जाएगा, 104 हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि साइक्लिक quadrilateral है तो अपोजिट का सम तो 180 होना माँगता है। ठीक है, अब उसके बाद यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो ए एफ बी का मान जो होगा, यहाँ पर ए एफ बी का मान ये कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर इस त्रिभुज में ए एफ बी में तीनों कोनों का जोड़ 180 होता है, उस 180 में हमारे ये उनचास है और ये हमारे 104 है, तो यानी 180 में से हम जो है इन दोनों को घटा देंगे, यानी 180 में से कितना घटाओगे तो एक सौ तिरपन घटाओगे, तो मेरे भाई सैंतीस जो है, सॉरी सत्ताईस जो है वो आपका क्या आ जाएगा, करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ऑप्शन नंबर जो डी है वो हमारा करेक्ट आंसर है। आ जाओ क्वेश्चन नंबर 98 देखो क्या कहा है। AB is a chord in minor segment of a circle with center O. C is a point between A and B on the minor arc AB. The tangent to the circle at A and B meet at D. If ACB is equal to इतना measure of ADB. बढ़िया सवाल है ये भी। देखिए कुछ ऐसा circle है आपका यहाँ पे, और क्या कहा गया, ए बी एक कॉर्ड है माइनर सेगमेंट में। मान लो यहाँ पर मैंने ए बी नाम का एक कॉर्ड बना दिया, ये माइनर सेगमेंट, माइनर का मतलब आधे से थोड़ा सा कम। फिर कहा है सी जो है ए और बी के बीच में एक पॉइंट है, सी नाम का पॉइंट है कि C is a point in minor segment A and B. The tangent to the circle at A and B, जैसे मानो ए से कोई टेंजेंट बनाया, बी से कोई टेंजेंट बनाया, और ये कहाँ पर मिल रहा है, तो मीट एट पॉइंट डी। किस पॉइंट पर मिलते हैं, तो डी पर मिलते हैं। ए सी बी का मान हमारा कितना है, तो यहाँ पर ए सी बी का मान हमारा जो है ये कुल मिला के 116 है। तो हमसे यहाँ पर क्या क्वेश्चन में पूछा गया है, ए डी बी का मान कितना होगा, ये मैंने बता रखा है, याद से करो, आज से हज़ार साल पहले पढ़ाया कि नहीं पढ़ाया बताओ। बोलोगे हाँ सर, कैसे पढ़ाया, ज़रा ध्यान देना। यहाँ पे बोला था ना कि जैसे मानो ये 116 है, तो पहली बात यहाँ पर सेंटर पे कोई दूसरा पॉइंट बनाओ, ये तुम्हारा 116 है तो तुरंत यहाँ पर ये कितना हो जाएगा, 64 वैल्यू तुम्हारी आ जाएगी, आ जाएगा, क्योंकि साइकिल, अ, circle में अपोजिट एंगल का सम कितना हो जाता है, 180 हो जाता है, हो जाता है यहाँ पे, ठीक है। अब जैसे मानो यहाँ कहीं सेंटर होगा, तो यहाँ पर अगर सरकमफेरेंस पर दोस्त तुम्हारा 64 का कोण बन रहा है तो यहाँ पर उसका डबल बनेगा, यानी यहाँ कितना बनेगा, तो 128 बनेगा, बनेगा ना, ठीक है। अब जैसे मानो ये सेंटर है तो यहाँ कितने का कोण, 90 का, ये सेंटर है, यहाँ कितने का कोण, 90 का, ये दोनों का सम 180 हो गया, तो इन दोनों का भी सम 180 होना माँगता है। 128 में कितना जोड़ोगे 180 आएगा, तो थीटा की वैल्यू निकालने के लिए 180 में से 128 को माइनस कर दो मेरे भाई, यानी कुल मिलाकर बावन आपका आंसर आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो हमारा करेक्ट आंसर है भाई।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 100 देखिए यहाँ सवाल में क्या कहा गया। क्वेश्चन नंबर 100 में कहा गया पी क्यू आर एस एक साइक्लिक quadrilateral है जिसमें पी क्यू एक्स के बराबर है, क्यू आर हमारा 16.8 है, आर एस हमारा 14 हो गया, पी एस हमारा 25.2 हो गया, पी आर क्यू एस को बाइसेक्ट करता है तो एक्स की वैल्यू हमारी कितनी है, तो हमारा हो जाता है पी क्यू आर एस एक साइक्लिक quadrilateral भाई। क्या हो जा रहा है, तो बोलेंगे सर पी हो गया, क्यू हो गया, आर हो गया और एस हो गया, ये एक हमारा साइक्लिक quadrilateral है जिसके अंदर पी क्यू की वैल्यू हमारी कितनी है, तो पी क्यू की वैल्यू जो है वो हमारा एक्स हो जाता है। उसके बाद क्यू आर की वैल्यू हमारी कितनी है, तो 16.8 हो जाता है भाई। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं आर एस की वैल्यू हमारी कितनी है, तो 14 है। पी एस का मान कितना है, तो पी एस का मान 25.2 है। पी आर जो है वो क्यू एस को बाइसेक्ट कर रहा है, ये शब्द बहुत फोकस करना पड़ेगा कि पी आर जो है वो क्यू एस को बाइसेक्ट कर रहा है। हमें हमेशा फोकस यहाँ पर ये करना होता है कि बाइसेक्ट हो कौन रहा है, जो मेरे भाई बाइसेक्ट होगा ना तो हमें उसी को देखना है। जैसे अगर आप यहाँ पर फोकस करेंगे तो यहाँ पर क्यू एस बाइसेक्ट हो रहा है, बाइसेक्ट होने का मतलब ये आधे और आधे भाग में यहाँ पर जो है वो बट रहा है। अगर ये आधे आधे भाग में बट रहा है तो इसका मतलब यहाँ पर क्या है,
बहुत ही साधारण, बहुत ही प्यारा सा मतलब है। देखो, इसको अगर बेसिक से सॉल्व करने जाओगे तो जीवन लग जाने वाला है। मैंने इसके लिए एक ट्रिक निकाला है कि जब भी कोई भी साइक्लिक quadrilateral में मेरे भाई, जब आप डायगोनल्स को बनाओगे और ये एक डायगोनल बाइसेक्ट हो जाएगा ना आपका, तो उस केस में आपको एक ट्रिक ध्यान रखना है, और वो ट्रिक क्या ध्यान रखना है वो समझो। जैसे मानो ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट से हमारे कौन कौन से लाइन आए हैं, तो इस पॉइंट से हमारा क्यू पी आया, इस पॉइंट से हमारा क्यू आर आया है। तो जो इस पॉइंट से आए हैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, यानी x को 16.8 के साथ मेरे भाई मल्टीप्लाई करो। उसी तरीके से ये पॉइंट S देखो, S से कौन आया है, तो S से P आया है और S से हमारा R आया है। तो मेरे भाई इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, यानी 25.2 को मल्टीप्लाई करो किसके साथ, 14 के साथ मेरे भाई। ये सीधा सीधा आपका एक लाइन में आंसर दे देगा, x की वैल्यू आपको निकाल के मेरे भाई दे देगा यहाँ पे, ठीक है। तो <clears throat> अगर हम बात करते हैं तो दशमलव से हमने दशमलव को हटा दिया। उसके बाद अगर हम देखें यहाँ पर तो चार से काटोगे तो चार बार में और दो बार में, चार से काटोगे चार का छः गुना चौबीस और तीन बार में, सात से काटेंगे तो छः बार में, या ऐसे कर लो इक्कीस का तुम्हारा दो गुना बयालीस हो जाएगा, इक्कीस का तुम्हारा तीन गुना जो है तिरसठ हो जाएगा, दो से तुम्हारा सात बार में हो जाएगा, x की वैल्यू सात इंटू तीन हमारे कितनी आ जाएगी, इक्कीस आ जाएगी। ये हमारा करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर जो बी है बिल्कुल सही उत्तर है। अगला सवाल अगर हम यहाँ देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 101 हमसे क्या कहा गया वो देखिए। कहा गया A B is diameter of a circle with centre O, ठीक है। ए बी जो है ये डायमीटर है circle का सेंटर ओ के साथ, तो ये हम बोलेंगे कि A B is a diameter, तो मैंने यहाँ बना दिया कि ए बी जो है वो डायमीटर है, ठीक है। तो A B is a diameter of a circle with centre O, C and D are two point on the circle on either side of AB such that CAB is equal to 52 degree and ABD is equal to 47 degree. What is the difference between measure of CAD and CBD? ठीक है, अब यहाँ पर ये जो है हमारा किस तरीके से बनेगा ज़रा वो देख लो। ए बी आपका डायमीटर हो गया, यानी कहने का मतलब ए बी जो है वो आपका वृत्त के व्यास हो गया, ठीक है। उसके बाद कहा गया कि वृत्त पर दो बिंदु सी और डी इस प्रकार हैं, हो सकता है सी और डी दोनों एक ही साइड हो और हो सकता है सी और डी दोनों अलग हो, हो सकता है सी यहाँ पर हो और डी यहाँ पर हो, कहीं भी हो सकता है। तो ऑन आइदर साइड कहने का मतलब ठीक है कि ए बी के किसी भी ओर वृत्त पर दो बिंदु, यानी ए बी के किसी भी ओर उस साइड या इस साइड। तो मैंने कहा चलो एक काम करते हैं, सी को यहाँ बना लेते हैं और डी को मेरे भाई यहाँ बना लेते हैं। तो क्वेश्चन में सबसे पहले कहा है सी ए बी का मान, यानी ये वाली वैल्यू हमारी कितनी है, तो ये वाली वैल्यू हमारी बावन है। उसके बाद हमारा कहा गया है ए बी और डी, यानी ये वाली वैल्यू, जो दूसरी वाली वैल्यू हमारी ए बी डी वाली, ये वैल्यू हमारी कितनी है, तो ये वैल्यू हमारी 47 है। हमसे डिफरेंस कहा गया किसके बीच में, सी ए डी के बीच में, और साथ में हमसे यहाँ सी बी और डी के बीच में। अब यहाँ पर आप कैसे बनाएंगे ज़रा समझिए। यहाँ पर इस सवाल को यहाँ पर जो है वो कैसे करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है।
तो सबसे पहले यहाँ पर है ना, आपको अगर इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो सबसे पहले आपको यहाँ पर ये लाइन खींचना पड़ेगा। जब ये लाइन खींचेंगे तो ये एंगल हमारा कितना होता है नब्बे, क्योंकि देखो ये डायमीटर है और डायमीटर है तो कभी भी सेमी circle में कितने का कोण बनाएगा, नब्बे का। और अगर ये नब्बे का कोण बनाएगा ना मेरे भाई, तो ये जो अंदर वाला कोण होगा कितना, देखो ये नब्बे है तो बाकी दोनों का जोड़ भी हमारा नब्बे होगा, यानी ये वाला एंगल पर्टिकुलरली हमारा कितना हो जाएगा, थर्टी एट हो जाएगा, और ये वाला कितना हो जाएगा तो नाइन डिग्री हो जाएगा भाई, क्योंकि पूरा का पूरा फोर्टी सेवन है और अगर पूरा का पूरा फोर्टी सेवन है ये थर्टी एट होगा तो ये हमारा कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। अब बारी हमारी दूसरे वाले की है यहाँ पे, जब हम दूसरा वाला बनाएंगे, जैसे मानो ये वाला एंगल, ये हमारा कितना हो जाएगा नब्बे, ठीक है। और अगर ये नब्बे है और ये हमारा फोर्टी सेवन है तो ये हमारा कितना हो जाएगा, तो ये हमारा फोर्टी थ्री हो जाएगा। कितना हो जाएगा मेरे भाई, तो फोर्टी थ्री हो जाएगा। और अगर हमारा ये फोर्टी थ्री हो जाएगा तो ये अगर हमारा फोर्टी थ्री है तो ये वैल्यू हमारा कितना आ रहा है, नाइन आ रहा है। डिफरेंस की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ अगर हम सेम साइड लेके चल रहे हैं तो डिफरेंस जो आ रहा है वो हमारा नाइन माइनस नाइन कुल मिलाकर ज़ीरो आ रहा है। लेकिन अगर मानो ये दोनों एंगल को जो है अगर हम अपोजिट साइड लेकर चलते हैं तो क्या होगा, सेम केस में तो हमारा आंसर कितना आ रहा है, ज़ीरो आ रहा है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर अपोजिट डायरेक्शन में लेकर कि जैसे मानो एक पॉइंट को उधर ले लेते हैं, दूसरे पॉइंट को अपोजिट में ले लेते हैं, तो हमारी कहानी क्या होगी। तो जैसे मानो मैंने यहाँ पर क्या बना दिया, मैंने यहाँ पर इसको डायमीटर बना दिया, ए बी हमारा क्या हो गया, डायमीटर हो गया। मान लेते हैं एक पॉइंट हमारा सी इधर है और दूसरा पॉइंट जो है वो हमारा डी हमारा इधर है। क्वेश्चन में कहा गया C and D are two point on either side of A B. C A B का मान, ये सी ए बी का मान हमारा कितना है, तो सी ए बी का मान हमारा फिफ्टी टू है। और उसके बाद यहाँ पर ए बी और डी का मान, यानी यहाँ पर अगर गौर से देखोगे तो ए बी डी का मान तुम्हारा कितना है, तो ए बी डी का मान तुम्हारा सैंतालीस है। अब हमसे जो पूछा गया है वो हमसे किसका किसका वैल्यू पूछा गया है, ज़रा हम वो भी देख लेते हैं। तो हमसे यहाँ पर कहा गया है कौन सा सी ए डी, यानी पूरा का पूरा एंगल, और उसके बाद सी बी डी पूरा का पूरा एंगल। ऐसे हमसे अगर मानो पूछा जाए तो हम कैसे कहेंगे, तो कहेंगे देखो भाई ये नब्बे है, ये सैंतालीस है, तो ये कितना हो जाएगा, तैंतालीस हो जाएगा। और अगर ये नब्बे है, ये बावन है, तो ये तुम्हारा कितना हो जाएगा, अड़तीस हो जाएगा। अगर तुम मेरे से डिफरेंस की बात करोगे तो इन दोनों का डिफरेंस तुम्हारा कितना हो जाएगा, तीन दो पाँच और पाँच चार नौ, नाइन्टी फाइव। और अगर बात करोगे यहाँ पर तो चार तीन सात एटी फाइव, इन दोनों का डिफरेंस हमारा कितना आएगा, दस डिग्री। तो इस एग्जामिनर को क्वेश्चन में यहाँ पर आइदर साइड ना देकर अपोजिट साइड देता ना तो ज़्यादा अच्छा रहता कि they both are on the opposite side, वो दोनों के दोनों विपरीत दिशा में है। अगर ये दोनों के दोनों हमारे विपरीत दिशा में होते ना तो बड़े प्यार से इनका डिफरेंस जो आता वो हमारा कितने का आता, दस साइड आता।
क्वेश्चन नंबर 102 की बात करते हैं, क्या कहा गया? ए बी और सी डी जो है वो दो कॉर्ड हैं किसी circle के अंदर सेंटरों में। ए डी जो है वो हमारा डायमीटर है, ठीक है, ए बी और सी डी पे। यहाँ पर क्वेश्चन में क्या कहा गया देख लीजिए ज़रा, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है कि ए बी और सी डी एक वृत्त में दो जीवाएँ हैं जिसका केंद्र ओ है, उसका व्यास ए डी है। ए बी और सी डी दो बढ़ाए जाने पर यह वृत्त के बाहर एक बिंदु पी पर मिलती हैं। ए पी डी का मान, डी ए पी का मान दिया है, सी डी बी का मान हमसे पूछा है कि A B and C D are produce to meet, ठीक है, A B and C D are produce to me point P outside the circle. तो आराम से बनाते हैं। सबसे पहले एक हमारा कॉर्ड ये ए बी हो गया और ये हमारा दूसरा कॉर्ड सी डी हो गया। तो ये हम लिख लेते हैं यहाँ पर कि ये हमारा पहला कॉर्ड ए बी है, ये हमारा दूसरा कॉर्ड सी डी है, और सारे के सारे जाकर कहाँ पे मिलते हैं तो पी पर, कि A B and C D are meet, मतलब A B and C D are two chord of a circle with centre O मेरे भाई, ठीक है। ए बी को और सी डी को हमने पी पर भी मिला दिया है। ए पी डी का मान 25 है। अगर आप देखेंगे तो ए, पी और डी इसकी वैल्यू हमारी कितनी है दोस्तों, इसकी वैल्यू हमारी 25 है। डी ए पी का मान उनतालीस है। डी ए पी यानी ये वाली वैल्यू जो है, ये वाली वैल्यू हमारी कितनी दे रखी है क्वेश्चन में, तो 39 की वैल्यू हमारी दे रखी है। उसके बाद हमसे क्या बोला है, हमसे यहाँ सी, बी और डी का मान पूछा गया कि ये सी बी डी का मान हमारा कितना होगा, what is the value of C B D. प्यारा क्वेश्चन है भाई, ये भी अच्छा क्वेश्चन है देखिए। और ये सेंटर का नाम हमारा क्या है, तो सेंटर का नाम ओ है। आप जब circle पढ़ते हैं तो छोटी-छोटी बातों का आपको ध्यान रखना है। जैसे मान लीजिए ये आपका 39 डिग्री हो गया और ये आपका 25 डिग्री हो गया, तो ये एंगल कौन सा एंगल हो गया, तो ये एक्सटीरियर एंगल हो गया, बाहर वाला कोण हो गया, और बाहर वाला कोण जो होता है इन दोनों के जोड़ के बराबर होता है। तो 30 और 20 50 और 9 और 5 14 यानी 64 डिग्री हो जाएगा। अब उसके बाद एक छोटी सी बात हम आपको और समझाते हैं। आप ज़रा अगर गौर से देखिए तो ये वाला जो आर्क है, अब अगर आप देखोगे तो ये आर्क जो है, आपने पढ़ा है angle in same segment are equal. एक circle हम बनाते हैं और एक circle में अगर मान लीजिए कोई आर्क है, अगर यहाँ थीटा एंगल बना रहा है भाई मेरे, तो दूसरे सेगमेंट में भी ये कितना एंगल बनाएगा, थीटा ही बनाएगा। तो सेम सेगमेंट में जो एंगल होता है वो हमारा क्या होता है, सेम होता है। तो इसी तरीके से अगर हम बात करें तो ये जो हमारा एसी आर्क है यहाँ चौंसठ बना रहा है, तो यहाँ भी हमारा कितने का कोण बनाएगा, तो चौंसठ का ही ना बनाएगा मेरे भाई, बताओ यहाँ पे। तो बोलोगे हाँ सर। अब ज़रा समझना, ये जो आपका एडी है ये पूरा का पूरा क्या है, डायमीटर है। अगर ये पूरा का पूरा डायमीटर है तो ये पूरा कोण कितना हो जाएगा, 90, क्योंकि एक सेमी circle में कोण बनता है 90, उस 90 में अगर ये 64 है मेरे भाई तो ये वैल्यू तुम्हारी कितनी हो जाएगी, 26 हो जाएगी। तो करेक्ट आंसर कितना आएगा, ऑप्शन नंबर जो है वो हमारा करेक्ट आंसर 26 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर 103।
कैसे होगा देखिए, two circle of radius 13 and 15 intersect each other at point A and B. If length of common chord is 24 then what is the distance between their center? एकदम प्यारा नन्ना मुन्ना सवाल कि ऐसे मेरे भाई यहाँ पर दो circle दिए गए हैं, देख लीजिए यहाँ पे। तो two circle of radius 13 and 15, एक की रेडियस 13 है, दूसरी की रेडियस 15 है, और ये एक पॉइंट पे यहाँ पर ए पर और दूसरा नंबर पॉइंट यहाँ पर बी पर क्या करते हैं, इंटरसेक्ट करते हैं, ठीक है। उसके बाद कहा गया length of common chord, common chord यानी जो ये कॉमन कॉर्ड होता है ना, इस कॉमन कॉर्ड की भी लंबाई दे रखी है कि if the length of common chord, ये कॉमन कॉर्ड की लंबाई हमारी 24 है, तो डिस्टेंस बिटवीन their centre, ये दोनों डिस्टेंस हमारा कितना होगा। हमने कहा देखो सभी बातों का एक अपना अस्तित्व होता है, ऐसा कोई भी कुछ भी नहीं बना सकते हो आप यहाँ पे, समझना। जैसे मानो इसका सेंटर ये रहा और इसका सेंटर ये रहा, आप इन दोनों को ज्वाइन करो। पहले वाले की रेडियस आपको कितनी दी गई है 13, तो इसकी रेडियस को 13 लिखो। दूसरे वाले की रेडियस कितनी है 15, तो इसकी रेडियस को आप मेरे भाई 15 लिखो यहाँ पे। उसके बाद कहा गया कॉमन कॉर्ड की लंबाई 24 है। अब अगर कॉमन कॉर्ड की लंबाई मेरे भाई 24 है यहाँ पे, तो ये 24 को आप 12 और 12 में बांटोगे कि नहीं बांटोगे, तो बोलोगे हाँ सर, यानी ये जो 24 है ना, ये हरा वाला पार्ट ये कितना होगा 12। अब आप खुद देख लो यहाँ पर, तो ये जो रेडियस से आप जब कॉर्ड पर एंगल बनाते हो 90 का बनता है, तो यहाँ ये वाली भुजा कितनी होगी, तो 13 है 12 है, तो ये कितना हो जाएगा 5 हो जाएगा। और ये 12 है और 15 है तो पाइथागोरस के ट्रिपलेट के हिसाब से 9 हो जाएगा, क्योंकि 5 12 13 का ट्रिपलेट बनता है और 9 12 15 का मेरे भाई ट्रिपलेट बनता है। तो दोनों सेंटर के बीच की दूरी कितनी हो जाएगी, पाँच जमा नौ यानी 14 सेंटीमीटर। ऑप्शन नंबर जो सी है वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। इस क्वेश्चन में मात्र इतना कहा है, देखो ज्यादा बुद्धि मत लगाओ, ये तुम्हारा फोटो है, ये तुम्हारा एंगल जो है वो 110 दिया गया है, और हमसे तुम जो है वो ए सी और यहाँ पर जो है ए सी और ओ यानी ये वाला मान बताओ, ठीक है, ये वाली वैल्यू बतानी है। तो ये वैल्यू हमें 110 दिया गया और हमसे ये मान पूछा गया, ठीक है। कल याद करो मैंने एक पॉइंट पढ़ाया था, angle in same segment, sorry alternate segment, याद आ रहा है? मैंने कहा था यहाँ पर कि ये हमारा triangle है और एक अगर हम टेंजेंट खींचते हैं तो ये वाला जो एंगल अगर थीटा होगा ना, तो ये वाला एंगल भी हमारा कितना हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। याद करो वो दिन जब हम पढ़ाए थे। तो अगर मेरे भाई आप इस वाले triangle को कंसिडर करते हो, कौन से वाले triangle को, ये वाला triangle, ये वाला, तो अगर आप इस वाले triangle को कंसिडर करोगे तो ये अगर आपका 110 है तो ये वाला एंगल भी कितना हो जाएगा, 110 हो जाएगा। बोलिए angle in same segment are equal हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा बताओ, तो बोलोगे हाँ सर हो जाएगा। अब पॉइंट नंबर टू यहाँ पे आपको जैसे कि पता है, आप यहाँ पर इस वाले circle देखो, ये ये पूरा का पूरा इस वाले में देखना ज़रा, तो क्या कहोगे? तो कहोगे सर देखो अपोजिट का सम 180 होता है, साइक्लिक quadrilateral में अपोजिट एंगल का सम 180 होता है। ये अगर हमारा 110 है तो ये वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी, 70 हो जाएगी। और अगर ये 70 हो जाएगा तो जैसे कि पता है कि अगर कोई कॉर्ड जो है सरकमफेरेंस पर 70 का कोण बना रहा है तो यही वाला कॉर्ड जो है सेंटर पर हमारा, सेंटर पर इसका दोगुना यानी कितना बनाएगा, 140 बनाएगा। कितना बनाएगा मेरे भाई, 140 बनाएगा। ये दोनों के दोनों मेरे रेडियस हैं और अगर दोनों के दोनों रेडियस हैं तो यानी ये बाकी दोनों कोण भी हमारे क्या हो जाएंगे, इक्वल। तो ये 140 है तो बाकी दोनों का कोण 40 होगा, उस 40 में मेरे भाई ये 20 हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा। तो क्वेश्चन में यहाँ पर ए सी ओ का मान 20 दिया है, ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर है। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन 105 पर चलते हैं और 105 नंबर सवाल भी देखते हैं क्या कहा गया है। कहा गया है P Q and R S are two common tangent to a circle intersecting, ठीक है, P Q and R S are common tangents to two circles intersecting at A and B, ठीक है, A B when produced both side meet the tangent P Q and R S at X and Y respectively. यानी सबसे पहले तो इतना पता है कि दो circle हमें बनाना है और ये दोनों के दोनों circle इंटरसेक्ट करेंगे, बाकी बातें तो हम बाद में करेंगे कि पी क्यू और आर एस कॉमन टेंजेंट है दो circle के, एक पी क्यू हो सकता है ऊपर हो, आर एस हो सकता है नीचे हो, और ये दोनों circle ए और बी पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं। ए बी को जब दोनों साइड प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है, बढ़िया सवाल हो गया, ये भी बनाते हैं मेरे भाई। चलिए तो कहानी समझने के पहले ये हमने देखा कि असल में क्वेश्चन में था क्या, अब समझो। तुम्हारा ये वाला पहला कॉर्ड हो गया भाई, कोई टेंशन की बात है तो बताओ, ठीक है। तो ये तुम्हारा एक हो गया और दूसरे की अगर हम बात करते हैं तो ये तुम्हारा दूसरा हो गया। ये आपके दोनों के दोनों कॉर्ड हो गए, सॉरी कॉर्ड कह रहा हूँ, टेंजेंट हो गए। ये पहला आपका पी क्यू एक टेंजेंट हो गया, दूसरा आपका आर एस नाम का एक टेंजेंट हो गया। और कहा गया कि पी क्यू और आर एस जो है दोनों कॉमन टेंजेंट है, जो इसको भी टच कर रहा है और इसको भी टच कर रहा है। उसके बाद ये circle जो है कौन कौन से बिंदु पर, ए पर, और उसके बाद यहाँ पर कौन से बिंदु पे, बी पे इंटरसेक्ट करता है। कहा गया है ए बी ए लाइन जो है जब इसको बढ़ाते हो इधर की तरफ और उसके बाद इधर की तरफ, तो कहा गया है यहाँ पर दोनों साइड को जो है पी क्यू और आर एस को किस पॉइंट पर मिलता है, एक्स पे और वाई पे। पी क्यू को ये एक्स नाम के पॉइंट पर मिलता है, आर एस को ये वाई नाम के पॉइंट पर मिलता है। ए बी का मान हमारा तीन दिया गया, मुझे अच्छा लगा था ये सवाल, मैंने देखा अभी जस्ट यहाँ पे। ए बी की वैल्यू हमारी तीन है और एक्स वाई की वैल्यू पाँच है, ये पूरी की पूरी वैल्यू जो है वो पाँच है। तो हमसे यहाँ पर जो है वो पी क्यू का मान पूछा गया कि पी क्यू का मान कितना होगा। अच्छा, और पी क्यू कौन सा पॉइंट होगा, तो पी यहाँ पर ये पॉइंट होगा और क्यू यहाँ पर ये पॉइंट होगा, इस बात को ध्यान रखना। और A B A R S की बात करोगे ना तो आर ये पॉइंट होता है और एस तुम्हारा ये पॉइंट होता है। इस तरीके से जहाँ पर वो टच करते हैं उसे हम यहाँ पर कहते हैं। तो हमसे पी क्यू का मान पूछा गया है। तो सबसे पहले ये दोनों के दोनों हमारे कॉमन टेंजेंट है भाई, ठीक है। और <clears throat> यहाँ पर जो है अगर आप देखोगे तो क्वेश्चन में ए बी की वैल्यू भी दे दी है और एक्स वाई का भी मान दे दिया है। एक्स वाई का मान हमारा पाँच दे दिया है।
जैसा कि आप यहाँ देख रहे हो कि ये दोनों के दोनों circle हैं। जब ये दोनों के दोनों circle हैं और साथ में यहाँ पर जो है ये ऊपर वाला एक circle है और एक नीचे वाला circle है। अगर मानो कोई लाइन इसे काटता है ना, तो ये जैसे मानो लेंथ आपका तीन हो गया, तो यानी इसका मतलब ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू वन और वन हो गई। कहने का मतलब पूरा का पूरा एक्स वाई आपका पाँच है, ठीक है। उस पाँच में मेरे भाई ये वाला लेंथ आपका तीन है, तो सिमेट्रिसिटी के अनुसार ये वाला लेंथ वन हो जाएगा और ये वाला लेंथ वन हो जाएगा। मेरे बस कहने का मतलब ये है, ये दोनों के दोनों लेंथ हमारे क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। ये दोनों के दोनों लेंथ हमारे क्या हो जाएंगे मेरे भाई, तो बराबर हो जाएंगे। समझ गए मेरी बातों को यहाँ पे कि ये जो हमारा एक्स है ये हमारा बराबर हो जाएगा कितने के, बी वाई के। तो यानी अगर हम बात करते हैं तो ये वैल्यू वन हो जाएगी और ये भी वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी भाई, तो ये भी वैल्यू हमारी वन हो जाएगी। अब एक circle के हैसियत के हिसाब से सोचो आप, यहाँ पे ये circle हो गया आपका, ठीक है, यहाँ पर एक पॉइंट हो गया, देख लो यहाँ पे एक्स नाम का पॉइंट हो गया यहाँ पर, और इस तरीके से आपका circle हो जाता है। या अगर मैं थोड़ा सा इसे ऐसे कर दूं तो कुछ इस प्रकार से आपका circle है, ये देखो ये, ठीक है, ये circle थोड़ा सा जो है ऐसे है, ठीक है। और अगर मैं बात करूं तो ये P हो जा रहा है, सॉरी ये X हो जा रहा है, माफ करना, यहाँ पर ये X हो जा रहा है, ये P हो जा रहा है और ये A हो जा रहा है और ये B हो जा रहा है। तो याद करो कल एक और प्रॉपर्टी पढ़ाया था कि PX का स्क्वायर बराबर होगा x इंटू किसके, XB के। करवाया था कि नहीं करवाया था बताओ। तो वही बात है कि यहाँ पर जो है px का स्क्वायर साफ तौर पर अगर आप देखेंगे तो px का स्क्वायर बराबर होगा x इंटू मेरे भाई कितने के, xb के। ये भी मैंने आप लोगों को कहा था तरीके से, यहाँ पर x इंटू कितना हो जाएगा, xb हो जाएगा। तो अगर हम यहाँ px का स्क्वायर देखते हैं तो px का स्क्वायर हमारा कितना हो जाने वाला है, तो px का स्क्वायर जो है मेरे भाई सेम तरीके से आप बोलोगे सर xa की वैल्यू कितनी है, वन है, और xb की वैल्यू कितनी है, चार है। तो px का मान हमारा कितना हो जाएगा, px का मान हमारा दो हो जाएगा। जब दोनों साइड रूट करूंगा तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। तो यहाँ px की वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी मेरे भाई, दो हो जाएगी। उसी तरीके से जो qx का होल स्क्वायर होगा बराबर होगा यहाँ पर x इंटू हमारा xb के, यानी वो भी वैल्यू दो आएगा। तो px हमारा दो है, उसी तरीके से यहाँ पर सिमेट्रिसिटी के कारण qx भी हमारा दो हो जाएगा और qx भी हमारा दो हो जाएगा। तो कुल मिलाकर अगर हम बात करते हैं तो ये जो pq की वैल्यू हो जाएगी वो हमारा दो जमा दो यानी कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो बी है वो हमारा करेक्ट आंसर आएगा। ये भी सवाल देखिए ज़रा क्या कहा गया है। कहा गया है कि ए बी सी डी एक साइक्लिक quadrilateral है, तो आप मुझे थीटा का मान बताओ, यानी ये थीटा का मान बताओ। अब यार देखो साइक्लिक quadrilateral की जो है ना, ये साइक्लिक quadrilateral की एक तरीके से अगर हम बात करें तो बहुत अच्छी एक प्रॉपर्टी होती है समझना। जैसे मानो जब भी आप एक साइक्लिक quadrilateral बनाते हो या एक quadrilateral की ही अगर आप बात कर लो, तो quadrilateral में यहाँ पर क्या होता है कि ये जो एक्सटीरियर एंगल होता है ना, इसके इंटीरियर के अपोजिट वाले के बराबर, जैसे अगर ये थीटा है तो ये भी मेरे भाई क्या हो जाएगा, थीटा एंगल हो जाएगा। ये एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी है। तो अगर हम यहाँ बात करते हैं तो जैसे मान लीजिए ये वाला एंगल आपका सत्तर है।
तो अगर ये वाला एंगल 70 है तो इसके अंदर वाले के अपोजिट वाला एंगल भी कितना होगा, 70 होगा। तो ये तो ये भी कितना हो जाएगा मेरे भाई, 70 डिग्री हो जाएगा। अब जैसे कि आपको पता है कि ये हमारा एक चाप है, ये हमारा क्या है, आर्क है। ये आर्क अगर सरकमफेरेंस पर 70 बना रहा है तो सेंटर पर इसका डबल यानी कितना बना देगा, 140 बना देगा। कितना बना देगा भाई, 140 बना देगा, बना देगा ना। अब मेरी छोटी सी बात को समझना यहाँ पर, ठीक है, कि यहाँ पर जब 140 यहाँ बनेगा तो आप कौन सा कंसेप्ट अप्लाई कर सकते हो, एरो कंसेप्ट, जो मैंने आपको पढ़ाया है। आप ज़रा यहाँ पर देखो तो इस वाले फोटो में क्या आप एरो कंसेप्ट नहीं लगा सकते, बताना। अगर इसे थीटा बोल रहे हो तो अंदर के तीनों कोनों का जोड़ बाहर वाले के बराबर, याद करो पढ़ाया था एरो कंसेप्ट कि अंदर के तीनों कोनों वाले का जोड़ बाहर वाले के बराबर। तो बोलोगे सर थीटा प्लस सत्तर प्लस चालीस जो है वो बराबर होगा हमारे किसके, 140 के। तो थीटा का मान कितना हो जाएगा, 140 में से यहाँ 110 घटा दो, 30 डिग्री की वैल्यू आ जाएगी। ये हमारा करेक्ट आंसर होगा, option number D for Devsena. आ जाइए, चलिए ये वाला भी क्वेश्चन देखिए, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन कहा गया है। Question number 107, very interesting, very fantastic, very beautiful question. क्या कहा गया है जरा सवाल को देखिए। कहा गया circle of radius 5 centimetre has a chord R S at a distance of 3 unit from the centre. देखिए दोबारा से कह रहा हूं मैं, यहाँ पे बना लेते हैं फोटो। एक circle है और उसकी रेडियस हमारी कितनी है, 5 सेंटीमीटर है, ठीक है। उसका एक कॉर्ड आर एस है जो कि 3 यूनिट है उसके सेंटर से। तो देखो कॉर्ड आर एस, ये हमारा हो गया कॉर्ड are और एस हो गया, ठीक है, at a distance of 3 unit. ये कितने यूनिट की दूरी पर है, तो 3 यूनिट की दूरी पर है। उसके बाद कहा गया chord P Q intersect with chord R S at T. अगर हम बात करते हैं तो एक और कॉर्ड है, उस कॉर्ड को हम कहाँ से इंटरसेक्ट कराते हैं, चलो मानो एक और कॉर्ड है, मान लेते हैं एक और कॉर्ड है मेरे भाई, और वो कॉर्ड हमारा इस तरीके से काट रहा है कि एक और कॉर्ड हमारा पी और क्यू नाम का है जो कि हमारे आर एस को इंटरसेक्ट कर रहा है और किस बिंदु पर काट रहा है, तो टी पर। थोड़ा सा इसको और अंदर की तरफ ले लो भाई यहाँ पे, ठीक है, कुछ ऐसे ले लो कि कॉर्ड जो है पी क्यू हमारा आर एस को कहाँ पर काट रहा है, तो आर एस को हमारा टी नाम के पॉइंट पर काट रहा है। उसके बाद यहाँ पर कहा गया सच that जो ये हमारा टी एस है ना, तो यहाँ देखो टी एस और ये आर टी को यहाँ से हटा के यहाँ लेकर आ जाओ, तो बोलोगे सर टी एस और आर टी का रेशियो, यानी टी एस और आर टी का रेशियो कितना हो जाएगा, वन अपॉन थ्री का हो जाएगा। तो हमसे मिनिमम वैल्यू पूछा गया है पी क्यू का कि पी क्यू का मिनिमम मान हमारा कितना होगा। अब circle की जो रेडियस है वो आपकी 5 है। अब अगर circle की रेडियस आपकी 5 है तो ज़रा आप सोचो कि ये सेंटर से जो दूरी है ये आपकी कितनी है, 3 है। circle की जो रेडियस है वो आपकी कितनी है, 5 है। तो ये वाला पार्ट आपका कितना हो जाएगा, तो ये वाला पार्ट आपका 4 हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, तो बोलेंगे हाँ सर ये वाला पार्ट हमारा 4 हो जाएगा। और अगर वो पार्ट 4 हो जाएगा तो हमारा ये भी पार्ट 4 हो जाएगा, यानी पूरा का पूरा आर एस की वैल्यू हमारा कितना आ जाएगा, तो आर एस का मान हमारा 8 आ जाएगा। बहुत प्यारा क्वेश्चन है भाई।
ये हमारा तीन दिया गया है, रेडियस हमारी पाँच दी गई है तो तीन और पाँच है तो ये चार हो जाएगा, पूरा आर एस का वैल्यू आठ है। क्वेश्चन में हमसे यहाँ पर कहा गया है कि देखो आर एस का मान तुम्हारा पूरा का पूरा आठ आ गया, टी एस और आर टी अगर आप देखोगे तो ये टी एस है और यहाँ ये आर टी है, ये वन और थ्री के रेशियो में बटे हुए हैं। समझ रहे हो मेरी बात को? यहाँ पे ये एक पार्ट है तो ये पूरा का पूरा तीन पार्ट है। तो अगर हम इंडिविजुअल वैल्यू निकालने पर आए तो कैसे निकलेगा? तो बोलोगे पूरे लाइन कितने पार्ट में बटा हुआ है? चार पार्ट में। ये पूरा का पूरा लाइन कितने पार्ट में बटा है? चार पार्ट में। ये चार पार्ट की वैल्यू आठ सेंटीमीटर, एक पार्ट की वैल्यू दो सेंटीमीटर, और अगर एक पार्ट की वैल्यू दो सेंटीमीटर है तो अगर हम इस टी एस की बात करते हैं तो ये एक पार्ट है यानी दो सेंटीमीटर हो जाएगा, और अगर हम इस आर टी की बात करते हैं तो ये तीन पार्ट है यानी कितना हो जाएगा? छः सेंटीमीटर हो जाएगा। हमसे यहाँ पर जो है ना पी क्यू का मिनिमम मान पूछा गया है। अब अगर यहाँ पर क्वेश्चन में अगर आप देखते हैं तो मेरे भाई आपको कल ही एक पॉइंट पढ़ाया था मैंने कि अगर कोई circle है और दो कॉर्ड उसे एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं, याद रखना यहाँ पर एक कॉर्ड ए बी हो गया और दूसरा कॉर्ड सी डी हो गया और ये पॉइंट पी पर काटते हैं, तो याद रखना पी ए इंटू पी बी बराबर पी सी इंटू पी डी, याद है ये पॉइंट पढ़ाया था मैंने, तो बस वही काम आपको करना है। एक कॉर्ड आपका ये रहा, दूसरा कॉर्ड आपका ये रहा और ये टी पर इंटरसेक्ट करता है, तो क्या बोलोगे? तो बोलोगे सर एस टी इंटू यहाँ पर टी आर बराबर हो जाएगा किसके? क्यू टी इंटू टी पी के बराबर हो जाएगा किसके? क्यू टी इंटू मेरे भाई टी पी के यहाँ पर। तो अगर हम देखते हैं तो एस टी का मान हमारा कितना हो जाएगा दो, टी आर का मान हमारा कितना हो जाएगा छः, बराबर हो जाएगा किसके? तो बराबर हो जाएगा हमारा Q T into T P के। किसके बराबर हो जाएगा मेरे भाई? तो क्यू टी और इंटू किसके हो जाएगा मेरे भाई? टी पी के। यानी अगर हम बात करते हैं तो ये वैल्यू कितना हो जाएगा बराबर, तो यहाँ लिख लेते हैं क्यू टी इंटू टी पी की जो वैल्यू आएगी वो मेरे भाई आ जाएगी बारह। ठीक है, अब इसके बाद आप रिलेशन तो सोच नहीं पाएंगे, आपके मन में कई सारे थॉट्स आएंगे तो सही यहाँ पे, लेकिन आप यहाँ पर लगाओगे तो कौन सा दिमाग लगाओगे। मतलब आपने ये प्रोडक्ट लगा लिया बारह, तो ये कहा जा रहा है कि क्यूटी हो गया और टीपी हो गया, इसकी वैल्यू जो है या इसका जो प्रोडक्ट है वो बारह आएगा। लेकिन यहाँ से आपको ये नहीं पूछा है, क्वेश्चन में आपको पूछा है कि पीक्यू का जो मिनिमम मान है ना वो कितना होना चाहिए, what is the minimum value of PP. ठीक है थारा भाई जोगिंदर, हाँ जी बिल्कुल। तो यहाँ पर समझना पड़ेगा एक छोटी सी बात को। एक पॉइंट आपने अक्सर पढ़ा हुआ है, कहाँ पर पढ़ा है? अर्थमेटिक में, कहाँ पर? नंबर सिस्टम में। और आपने वो पॉइंट क्या पढ़ा है, मान लीजिए कि अगर कोई दो बिंदु होती है, दो बिंदु कौन कौन से होते हैं मेरे भाई यहाँ पर, दो बिंदु अगर मान लीजिए ए और बी नाम के कोई दो बिंदु होते हैं, तो इनका हमेशा अरिथमेटिक प्रोग्रेशन या ऐसे कह लीजिए इनका अरिथमेटिक मीन जो होता है ना, इनका अरिथमेटिक मीन ज़्यादा होगा या बराबर होगा किसके, तो इनके ज्योमेट्रिक मीन के।
किसी भी दो संख्याओं का जो अरिथमेटिक मीन होता है मेरे भाई यहाँ पे, किन्हीं भी दो संख्याओं का अरिथमेटिक मीन उन दोनों को जोड़ के आधा करना होता है, और ज्योमेट्रिक मीन का मतलब दोनों को गुणा <coughs> करके रूट लगाना होता है। तो दुनिया में यहाँ पर जो है किसी भी दो संख्याओं का अरिथमेटिक मीन जो होता है वो ज़्यादा होगा, बराबर होगा किसके, ज्योमेट्रिक मीन के। ये फिक्स है मेरे भाई यहाँ पे। तो अगर ये पॉइंट फिक्स है तो हम कैसे करेंगे, सेम कंसेप्ट हम यहाँ पर भी अप्लाई करने वाले हैं। तो अगर आप यहाँ देखोगे तो सेम कंसेप्ट यहाँ पर भी अप्लाई होगा कि जैसे यहाँ पर कौन सा हो गया क्यूटी और टीपी, तो यहाँ देखोगे तो इन दो लोगों का जो अरिथमेटिक मीन होगा ना, इन दो लोगों का जो अरिथमेटिक मीन होगा, अरिथमेटिक मीन का मतलब यहाँ पर क्या हो गया कि यहाँ पर देखोगे तो बोलोगे सर टी क्यू और प्लस टी पी का जो आधा होगा वो अक्सर हमारा ज़्यादा होगा, रिलेशन होगा किसके, इन दोनों के प्रोडक्ट के सर, यानी यहाँ पर टी क्यू और इंटू मेरे भाई टी पी के, समझना, यानी इनका अर्थमेटिक मीन हमेशा ज़्यादा होगा किसके, इनके ज्योमेट्रिक मीन के। इनका अर्थमेटिक मीन हमेशा ज़्यादा होगा किसके, इसके ज्योमेट्रिक मीन के। तो अगर हम यहाँ देखते हैं तो T Q plus T P, अगर देखो यहाँ पर तो T Q plus T P पूरा का पूरा क्या हो जाए पी क्यू, तो ये ऊपर वाला क्या हो जाएगा पी क्यू हो जाएगा, ठीक है, ग्रेटर देन और लेस टू, ये दो हमारा इधर मल्टीप्लाई में चला जाएगा इनटू यहाँ इन दो संख्याओं का रूट, ठीक है, तो ये हमारा टी क्यू और टी पी बारह हो गया, और बारह का रूट कितना, देखो ये पूरा बारह है, बारह का रूट कितना हो जाएगा, तो बारह का मतलब चार इंटू तीन, और चार इंटू तीन का मतलब यहाँ पर हो जाता है दो रूट तीन मेरे भाई। तो यहाँ पर साफ तौर पे कहोगे पी क्यू जो है या तो ज़्यादा होगा नहीं तो कम होगा किसके, फोर रूट थ्री के, यानी कम से कम अगर पी क्यू को होना है तो चार रूट तीन होना पड़ेगा। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर एक सौ आठ, ये भी बहुत ही बढ़िया सवाल है। कहा गया है दिए गए फोटो में ओपी जो है हमारा यहाँ पर, ये जो ओपी है आपका ये परपेंडिकुलर है साथ में रेडियस OQ के ऊपर। उसके बाद कहा गया है ये जो हमारा MN हो गया ना, ये MN जो है वो पैरेलल है हमारे किसके, तो MN हमारे पैरेलल है PQ के, ठीक है, जो मीट करता है आपको कहाँ पे, तो मीट करता है PO को X पे और इसको यहाँ पर Y पे। ये सारी बातें कही गई हैं। एक्सएन का मान जो हमारा दे रखा है वो देखो यहाँ पर, एक्सएन का मान हमारा 16 दे रखा है, ये पूरा का पूरा जो एक्सएन है इसकी वैल्यू हमारी 16 दे रखी है भाई। MX का मान भी दे रखा है, थोड़ा सा नया कुछ करने की कोशिश है, ये चार रूट दो है भाई, ठीक है। तो हमसे रेडियस पूछा गया है कि ये पूरे circle का रेडियस बताओ।
असल में क्या है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, मैंने कहा ना, यहाँ पर आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा कब, जब चीज़ें आपके माइंड में क्लियर होंगी, लेकिन जब चीज़ें क्लियर नहीं होंगी तो हाँ definitely it will take a lot of time to solve this question, ठीक है। मैं आप लोगों को यहाँ पर छोटी-छोटी बातें लेके चलता हूँ, समझाऊंगा, समझते चलिएगा बस मेरी बातों को, और एक-एक लाइन को जो है बड़े बढ़िया तरीके से, ध्यान तरीके से यहाँ समझिएगा क्या कहा है। तो क्वेश्चन में कहा गया कि ये जो हमारा एक्स एन है इसकी वैल्यू हम तुम्हें दे रहे हैं और एम एक्स की वैल्यू दे रहे हैं। साथ में यहाँ पर जो है कहा गया ये रेखा जो है तुम्हारी ना इसके पैरेलल है।
अब आपको अगर पता है अच्छे से तो आप सिर्फ इस वाले triangle पर फोकस करो मेरे भाई। जब इस वाले triangle पर फोकस करोगे, समझे, तो मान लो ये पूरा का पूरा तुम्हारा रेडियस है। मान लो यहाँ पर मैं लिखता चल रहा हूँ, यहाँ पे समझना, ये तुम्हारा पूरा का पूरा ओपी भी रेडियस है और OQ भी रेडियस है। तो यहाँ पर साथ में लिख लो कि ओपी और OQ जो है वो तुम्हारे दोनों के दोनों रेडियस के बराबर है। उसके बाद मैंने कहा यार एक काम करो, O से लेकर X तक A मान लो और O से लेकर Y तक A मान लो। तो आपने कहा सर O से लेकर X तक और O से लेकर Y तक दोनों का दोनों हम कितना मान लेते हैं, A मान लेते हैं। ठीक है, ये पूरा का पूरा बोलोगे सर ये और ये बराबर कैसे हो जाएगा, बहुत बच्चे ये भी पूछ लेते हैं भाई, इसलिए बराबर हो जाएगा, समझना ज़रा इस triangle में ये वाली लाइन तुम्हारी इस वाले लाइन के पैरेलल है, तो जिस रेशियो में ये दोनों होंगे उसी रेशियो में तो ये भी दोनों होंगे ना यार, कॉमन सेंस की बात है। तो अगर मैं इसे ए कहूँगा और ये पूरा आर होगा तो जाहिर सी बात है ये भी ए होगा और ये भी कितना होगा, पूरा का पूरा आर होगा, क्योंकि जो रेशियो छोटा बटे में बड़ा है तो वही रेशियो छोटा बटे में कितना हो जाएगा, बड़े के। तो इसीलिए मैंने यहाँ फ़िलहाल वैल्यू मान लिया ताकि हमें कोई परेशानी कोई कष्ट ना हो। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा ए है और पूरा का पूरा हमारा रेडियस है, तो पी एक्स मान कितना हो जाएगा। तो बोलोगे सर देखिए यहाँ पर सीखने वाली बात है कि पहला पॉइंट आपने माना ये कि पूरा का पूरा रेडियस है, दूसरा पॉइंट आपने माना ए है, तो ये जो हमारा पी एक्स होगा ना सर, ये पी एक्स हो गया और साथ में ये हमारा क्यू आई हो गया, ये दोनों के दोनों हमारे हो जाएंगे, पूरा का पूरा आर है और ये ए है, तो ये हमारा हो जाएगा आर माइनस ए के सर। अब उसके बाद सीखने वाली बात क्या है ज़रा हम वो समझाते हैं। आप बाकी चीज़ों को भूल जाइए दो पल के लिए, सारा डेटा आपके सामने मैंने बोर्ड पर लिख दिया है। अब थोड़ा सा फोकस करिए और थोड़ा सा फोकस आप यहाँ क्या करिए, फिलहाल इस वाले लाइन को है ना अब अपने दिमाग से, दिल से, जहन से निकाल दीजिए, जैसे आज आपने उसको भुला दिया है, एक परसेंट भी उसकी याद नहीं आती है। अभी मैं बोलूँगा उसका नाम भी नहीं याद आता है, तुरंत आपको उसका नाम याद आ जाएगा। नहीं आता है कुछ भी, कौन थी वो, कहाँ गई, कुछ नहीं पता, बस आपको अभी इतना पता है, ठीक है, यहाँ पर कि ये मेरे भाई ये दो कॉर्ड मुझे दिख रहे हैं बस, और मुझे इसके अलावा तो कुछ दिखता ही नहीं है। अब जब ये दो कॉर्ड दिखते हैं तो याद करो कुछ प्रोडक्ट रूल बताया था मैंने, m इंटू एक्स, ठीक है, एम एक्स और एक्स एन बराबर होगा पी एक्स और हमारे एक्स आर के। बताया था कि नहीं बताया था, बताओ जल्दी से, कि यहाँ पर अगर मानो ए बी कॉर्ड है और ये हमारा सी बी कॉर्ड है तो ए पी और यहाँ पर देखो P A into P B बराबर P C into P D के बताए थे। तो बस वही वाली बात है भाई, ये दो तुम्हारे अब डराने के लिए दिए गए थे, परेशान करने के लिए दिए गए थे। अब इसके बाद तो यहाँ पर आपको वो अपना प्रोडक्ट लगाना है। तो प्रोडक्ट आपका क्या है, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ कि एम एक्स और उसके बाद हो जाएगा into X N, M X into हमारा क्या हो जाएगा, एक्स एन हो जाएगा, और ये बराबर हो जाएगा किसके, तो बराबर हो जाएगा यहाँ पर पी एक्स इंटू कितने के, एक्स are के मेरे भाई। ठीक है, एक्स एक्स साथ में हो जा रहा है ना, मज़ा नहीं आ रहा, ऐसे लिख लेता हूँ। एक्स एम को गुना करना है किसके साथ, तो एक्स एम को गुना करना है हमारे एन एक्स के साथ, और ये बराबर हो जाएगा किसके, एक्स पी इंटू हमारा किसके साथ, तो आर एक्स के साथ। ये आप लिख लीजिए यहाँ पे।
तो आप बोलेंगे सर एम एक्स की वैल्यू कितनी दे रखी है, तो क्वेश्चन में चार रूट दो दे रखा है, ठीक है। उसके बाद अगर हम एन एक्स की बात करते हैं भाई, एन एक्स की बात, तो ये वैल्यू हमारा सोलह दे रखा है बराबर। एक्स पी की वैल्यू कितनी हो जाएगी यार, तो एक्स पी की वैल्यू तुम्हारी आर माइनस ए हो जाएगी। और अगर तुम आर एक्स की बात ये करते हो पूरा का पूरा, तो कॉमन सेंस की बात है यहाँ पे, ठीक है। कॉमन सेंस की बात यहाँ क्या हो जाएगा, ये तुम्हारा रेडियस हो गया और ये तुम्हारा ए हो गया, तो ये आर प्लस ए हो जाएगा। कितना हो जाएगा भाई, तो आर प्लस ए हो जाएगा। इतना बवाल क्वेश्चन है ना, मजा आ जाता है सॉल्व करने में। तो सोलह इंटू चार बोलोगे चौंसठ रूट दो बराबर हो जाएगा किसके, A minus B into A plus B के, यानी R square minus A square के, ठीक है। एक लाइन थोड़ा सा और बढ़ा दो, थोड़ा सा कष्ट और ले लो, तो बोलोगे सर रेडियस का स्क्वायर बराबर होगा, ये ए स्क्वायर इधर चला जाएगा, तो बोलोगे सर चौंसठ रूट दो प्लस ए स्क्वायर के। यानी अगर मैं यहाँ आसान भाषा में बात करूँ आप लोगों से, तो अगर आप लोगों को रेडियस निकालना हो तो ए का निकालना बहुत ज़रूरी है। ए अगर नहीं निकालोगे तो हो सकता है आंसर आपका नहीं आए, ठीक है। तो अब ए की वैल्यू कैसे निकलेगी वो ज़रा सोचना पड़ेगा आपको यहाँ पे, तब जाकर आपका काम बनेगा, ठीक है। चलो, तो अब यहाँ ए की वैल्यू की बारी आती है कि भाई अब ए की वैल्यू हम कैसे निकालें। आपको जब यहाँ पर ए की वैल्यू निकालनी है तो सोचिए ज़रा यहाँ पर कि ये ए है और ये ए है, तो ये आप रूट टू ए निकाल लेंगे। इसके रूट टू ए निकालने से आपको क्या मिलने वाला है, कुछ मिलने वाला है, कुछ और फ़ायदा होगा यहाँ पर, सोचिए हो सकता है फ़ायदा। आपको यहाँ पर अब लगाना पड़ेगा सिमिलैरिटी, वो भी सिमिलैरिटी आपके काम पर आएगा। और कैसे आएगा तो समझो यहाँ पे। देखो बच्चे, आप यहाँ पर समझो कि जब आपने ये लाइन ड्रॉ किया था आपने, तो मैंने आपको क्या कहा था, मैंने आपको कहा था कि यहाँ से लेकर यहाँ तक आप ए मान लेना और यहाँ से लेकर यहाँ तक ए मान लेना। ये एम एक्स की वैल्यू आपकी कितनी आ गई थी, ये एम एक्स की वैल्यू ऑलरेडी चार रूट दो दे रखा था। तो इस बात को जान लेना बहुत ही अच्छे तरीके से कि जितना तुम्हारा ये एम एक्स होगा ना, उतना ही तुम्हारा ये वाई एन भी होगा, क्योंकि ये सिमेट्रिक फिगर है, क्योंकि ये सिमेट्रिक फिगर है। यानी ये अगर चार रूट दो है तो ये भी हमारा कितना हो जाएगा, ये भी हमारा चार रूट दो हो जाएगा भाई। समझ रहे हो इस बात को यहाँ पे, ये अगर चार रूट दो है तो ये भी तुम्हारा कितना हो जाएगा, चार रूट दो हो जाएगा। तो इसीलिए ये जो आपका x और ये वाला जो पार्ट आएगा ये कितना आ जाएगा समझो, तो पूरा का पूरा ये वाला पार्ट आपका है सोलह। देखो क्वेश्चन में कहा गया ना, समझना मेरी बात को, कि एक्सएन वाला जो पार्ट है, ये जो एक्सएन वाला पार्ट है, समझो यहाँ पर कैसे कैसे लिखोगे जरा समझना, दोबारा से फिर से मैं कह देता हूँ। एम एक्स की वैल्यू चार रूट दो है तो ये भी वैल्यू चार रूट दो होगा। तो यानी ये जो एक्सएन वाला पार्ट आएगा ना, ये एक्सएन वाला पार्ट हो जाएगा, ये पूरा का पूरा सोलह है, तो सोलह में मुझे यहाँ से लेकर यहाँ तक लिखना है, यानी मैं यहाँ बोलूँगा कितना, तो सोलह माइनस और ये वैल्यू चार रूट दो के, ये मैं इसको इस तरीके से लिखूंगा।
ठीक है, तो ये वैल्यू मेरी ए हो गई और ये वैल्यू मेरी ए हो गई, तो असल में जो एक्स वाई की वैल्यू आएगी तो ए का स्क्वायर प्लस ए का स्क्वायर कितना हो जाएगा मेरे भाई, टू ए स्क्वायर। समझना मेरी बात को, मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर बराबर हो जाएगा किसके, ये हाइपोटेनस के स्क्वायर के, यानी सोलह माइनस चार रूट दो के मेरे भाई होल स्क्वायर के। क्लियर है ये बात यहाँ पे। चलिए, तो A square plus A square हमारा कितना हो जाएगा, टू ए स्क्वायर हो जाएगा, और इसकी वैल्यू कितने के बराबर, सोलह का स्क्वायर हमारा दो सौ छप्पन हम कह सकते हैं। उसके बाद चार चौके सोलह दूनी बत्तीस हमारा हो सकता है, और उसके बाद सोलह चौके चौंसठ और चौंसठ इंटू कितना हो जाएगा, एक सौ अट्ठाईस रूट दो हो सकता है। मतलब यहाँ कहने का मतलब ए का स्क्वायर प्लस चार चौके सोलह दूनी बत्तीस बी का square minus two into A into B, तो यहाँ पर एक सौ अट्ठाईस रूट दो हो जाएगा। अगर हम यहाँ देखते हैं तो हम टू ए स्क्वायर की वैल्यू जो है वो निकालेंगे तो दो सौ छप्पन और बत्तीस हमारा कितना मिलके आ जाएगा, दो सौ अट्ठासी minus one twenty eight root two. अगर यहाँ पर आप जो है ए स्क्वायर की वैल्यू निकालोगे तो ए स्क्वायर की वैल्यू आपका one forty four minus sixty four root two हो जाएगा। तो ये हमारा ए स्क्वायर का मान आ जाएगा। अब हमारा ए स्क्वायर का वैल्यू आ तो चुका है, ए स्क्वायर का वैल्यू आ चुका है, कोई दिक्कत नहीं, बस इसी ए स्क्वायर को यहाँ पर रख दो। तो इसी ए स्क्वायर को जब यहाँ रखोगे तो आर स्क्वायर की वैल्यू जो है वो तुम्हारी हो जाएगी चौंसठ रूट दो और प्लस यहाँ ए स्क्वायर की वैल्यू, और ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी है तो एक सौ चौवालीस माइनस सिक्स रूट दो। ठीक है, तो ये वाला इसको पूरा का पूरा काट देगा। आर स्क्वायर की वैल्यू 144, तो आर स्क्वायर की वैल्यू 144, तो आर का मान कितना हो जाएगा बारह। तो है ना, ये भी एक ज़बरदस्त क्वेश्चन बताइए। क्वेश्चन नंबर 110, दिए गए फिगर में ए बी सी डी जो है वो एक हमारा स्क्वायर है जिसकी भुजा का मान 24 है। हमने डी सी को एक्सटेंड किया है, कहाँ तक एक्सटेंड किया है, ई तक। बी का जो मान हमारा दे रखा है, ये बी की वैल्यू हमारी है वो हमारी कितनी है तो 30 है। हमसे कहा गया what is the distance between the centre of X and Y, ये एक्स वाई के बीच की दूरी हमारी कितनी है, आराम से बता देंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, परेशान मत हो बस। तो देखो यहाँ पर ये तुम्हारा मान 24 है, है ना, कि ये वैल्यू तुम्हारी कितनी है 24 है, तो ये भी तुम्हारा कितना हो जाए 24 हो जाएगा भाई। ट्रिपलेट के हिसाब से ये छः का पाँच गुना है, ये छः का चार गुना है, तो ये तुम्हारा कितना हो जाएगा तो छः का तुम्हारा तीन गुना अट्ठारह हो जाएगा। मानो यहाँ पर इसके रेडियस को मैं मानता हूँ यहाँ पे कि यहाँ पर इसका रेडियस जो है वो हमारा कितना है, तो इसका रेडियस जो है मेरे भाई बड़े प्यार से समझना, इसकी रेडियस तुम्हारी आर वन है। तो जैसा कि आपको पता है कि एक राइट एंगल triangle में एक circle का इन रेडियस अगर आप निकाल रहे हैं तो राइट एंगल triangle का जो इन रेडियस होता है वो होता है perpendicular plus base minus hypotenuse upon two, यानी 24 प्लस अट्ठारह माइनस तीस और बट्टे में कितना हो जाएगा दो के। तो चौबीस आठ बत्तीस दस बयालीस, बयालीस में से तीस गया बारह, बारह का आधा कितना हो जाएगा छः।
तो आर वन की वैल्यू कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। अब दूसरी बात यहाँ पर देखो तो ये एक स्क्वायर है और इसके अंदर ये circle है, तो इसका रेडियस कितना होगा, तो देखो ये पूरा का पूरा चौबीस है, तो यहाँ पर तुम्हारा ये कितना हो जाएगा बारह, ठीक है, पूरे साइड का आधा, तो ये अगर बारह होगा तो लेकर यहाँ से लेकर यहाँ तक ये कितना हो जाएगा बारह, तो अगर हम बात करते हैं तो are to जो हो जाएगा वो हमारा बारह हो जाएगा, ये are to है हमारा, तो इसीलिए डिस्टेंस बिटवीन द सेंटर कहने का मतलब R one plus R two है, यानी बारह जमा छः कितना हो जाएगा अठारह। तो ये कोई सवाल नहीं था, ये नन्ना मुन्ना प्यारा क्वेश्चन जो था वो सवाल था। आ जाओ चलो नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ ग्यारह नंबर। एक सौ ग्यारह नंबर में क्या कहा गया है देखिए, दिए गए फोटो में पी क्यू आर और एस एक रेक्टेंगल है, एक्स नाम का एक पॉइंट है किसके ऊपर, पी क्यू के ऊपर, एस से लेकर एक्स तक ये वैल्यू जो है वो हमारी कितनी है तो चौबीस है। एक्स आर जो है वो हमारा कितना है तो एक्स आर की वैल्यू हमारी बीस है भाई। एक्स क्यू की वैल्यू हमारी कितनी है तो सोलह है। हमसे यहाँ बोला गया है इसका रेडियस कितना होगा। आप यहाँ देखो ये चार का पाँच गुना, चार का चार गुना, तो यहाँ चार का तीन गुना आना चाहिए क्योंकि तीन चार और पाँच का हमारा ट्रिपलेट बनता है। अब अगर ये बारह है मेरे भाई तो ये भी हमारा बारह हो जाएगा, बताओ हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, तो बोलोगे हाँ सर। तो यहाँ पर पी एक्स की वैल्यू कैसे निकालोगे, चूंकि ये रेक्टेंगल है तो यहाँ पर बेस जो है यानी तुम्हारा जो पी एक्स है वो हो जाएगा रूट अंडर इसके स्क्वायर में से इसके स्क्वायर को घटा दो, यानी चौबीस के स्क्वायर में से बारह के स्क्वायर को घटा दो, तो क्या आंसर हो जाएगा, चौबीस में से बारह गया तो बारह और चौबीस प्लस बारह हो जाएगा तुम्हारा छत्तीस, ठीक है। यहाँ पर सही से <coughs> सॉरी छत्तीस का रूट करोगे तो छः, बारह हमारा चार रूट तीन, यानी कहने का मतलब दो रूट तीन हो जाएगा, यानी चार इंटू तीन है, चार का रूट दो हो जाएगा, ये रहेगा, यानी कुल मिलाकर ये बारह रूट थ्री हो जाएगा। कितना हो जाएगा तो ये बारह रूट थ्री हो जाएगा। परपेंडिकुलर आ गया, बेस आ गया, हाइपोटेनस आ गया, इन रेडियस निकाल सकते हैं बताइए, तो बोलेंगे हाँ गुरुदेव। तो इन रेडियस कैसे निकालेंगे भाई, तो इन रेडियस हमारा हो जाएगा perpendicular plus base minus hypotenuse, यानी परपेंडिकुलर बारह, बेस आपका कितना हो जाएगा बारह रूट तीन, और यहाँ पर जो हाइपोटेनस है वो कितना हो जाएगा चौबीस, और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा perpendicular plus base minus hypotenuse upon two मेरे भाई, ठीक है। तो यहाँ पर बारह रूट तीन का आधा करोगे तो छः रूट तीन आ जाएगा। उसके बाद बारह माइनस चौबीस यानी माइनस बारह, माइनस बारह का आधा करोगे तो माइनस छः, छः कॉमन ले लोगे तो root three minus one option number A जो है वो आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। एक सौ बारह नंबर सवाल देखो, एक सौ बारह नंबर सवाल हमसे क्या कहा है, क्या कहा गया, कहा गया in a circle A B is diameter of the circle, ठीक है। जैसे मानो ये circle है हमारा और ये हमारा क्या हो गया तो ए बी इसका डायमीटर हो गया। तो in a circle A B is diameter of circle, C D is a chord such that C D is parallel to A B. ये डायमीटर है और मान लीजिए सी डी नाम का हमारा एक कॉर्ड है जो हमारा क्या है, तो C D is a chord that is parallel to हमारा A B.
P is any point on the circle such that BPC is equal to 48। मानो यहाँ P नाम का पॉइंट हम इधर बना लेते हैं, तो क्वेश्चन में हमसे कहा गया है B, P और यहाँ C, यानी ये वैल्यू हमारी कितनी है, तो BPC का वैल्यू हमारा 48 है मेरे भाई। B, P और C का मान, और हमसे क्या पूछा गया है, B, C और D का मान। बहुत शानदार। चलिए भाई देखिएगा, छोटी सी बात को समझिएगा, ये रेखा इस रेखा के पैरेलल है और पहली बात ये हमारा क्या है, डायमीटर है। तो अगर डायमीटर है तो अगर हम इसे मिलाते हैं तो यहाँ पूरा का पूरा कोण 90 का मिलेगा। ये 48 है तो ये वाला एंगल हमारा कितने का होगा, 42 का होगा। क्या इससे हमें कुछ फ़ायदा होने वाला है? तो हाँ भाई, छोटा सा फ़ायदा होने वाला है। और क्या होने वाला है तो देखो मेरे भाई, ये जो आपका आर्क है ना, समझना मेरी बात को, ये जो आपका आर्क है, ये आर्क अगर एक सेगमेंट में यहाँ 42 का कोण बना रहा है तो मेरे भाई यही आर्क आपका यहाँ पर इस सेगमेंट में कितने का कोण बनाएगा, तो यहाँ भी ये 42 का ही कोण बनाएगा मुन्ना। और अगर 42 का बनाएगा तो चूंकि ये रेखा इस रेखा के समानांतर है तो ये दोनों ऑल्टरनेट एंगल हो जाएंगे, तो ऑटोमेटिक थीटा का मान कितना हो जाएगा, ऑटोमेटिक थीटा का मान 42 हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर कितना होगा, option number B for Baahubali. ये सबसे ज़बरदस्त क्वेश्चन है। अगर आप मुझसे पूछेंगे सर पूरे geometry में सबसे रेलिवेंट क्वेश्चन और सबसे टफ क्वेश्चन कौन सा है, तो मेरे भाई अब तक मैं बोलूँगा कि अब तक का ये बहुत, मतलब यहाँ पे जितने स्टार आप इसे दे दो ना उतने कम है इसके लिए। कुछ नहीं कहा है, हमेशा ऐसा क्वेश्चन आता है कि दो कॉर्ड है और उसके बीच में कई सारे circle को फंसा दिया जाता है और उसके बाद यहाँ रिलेशन दिया जाता है, दिया जाता है, दिया जाता है। तो जैसे यहाँ पर कैसे सवालों को सॉल्व करते हैं, ये हमारा चार हो गया, इसका अता पता नहीं है, ये हमारा नौ हो गया, इसका अता पता नहीं है। तो how to solve such type of questions, पहली बात तो मेरे भाई देखो ये आपका सवाल है, इसको मैं एक अलग ही स्लाइड पे लेके चलता हूँ, पेपर में पूछा जाता है। इसके लिए असल में यहाँ पर है ना कई सारे ट्रिक्स बने हुए हैं और मैंने बनाए हैं, आप यहाँ पर सीखते चलेंगे तो मैं आपको सिखाते चलूँगा। अब यहाँ पर क्या होता है, ज़रा छोटी सी बातों को समझना। बच्चे जब आप यहाँ से ये लाइन खींचते हो, ठीक है, सभी सेंटर्स को जोड़ते चले जाते हो, तो क्या होता है यहाँ पर भी 90 का कोण है, फिर यहाँ सेंटर और देखो ये लाइन और टेंजेंट 90 का कोण, ये भी 90 का कोण, और मेरे भाई यहाँ पर ये भी 90 का कोण। तो ये सारे एक दूसरे के सिमिलर होते जाते हैं। इससे सिमिलर ये, यानी इन दोनों का जो रेशियो है, फिर इन दोनों का जो रेशियो है, फिर इन दोनों का जो रेशियो है, ये सभी सिमिलैरिटी लगता है। अब यहाँ पर क्या होता है वो भी समझना जैसे बात को, मान लो यहाँ पर आपने यहाँ पर एक तरीके से triangle बनाया, ये आपका circle नंबर वन, ठीक है, मैं आपको <clears throat> यहाँ पर बताते चल रहा हूँ। देखो ये आपका circle नंबर एक हो गया, उसके बाद ये आपका circle नंबर दो हो गया, और मानो ये आपका circle नंबर तीन हो गया। और आपने बच्चे क्या किया, यहाँ से बढ़िया तरीके से जो है बनाया, ये आर वन आ चुका है, ये आपका are to आ चुका है, और ये आपका आर थ्री आ चुका है।
तो असल में जब आप यहाँ पर इन पॉइंट्स को रिलेट करना शुरू करोगे ना, ठीक है, तो आपका जो है सिमिलैरिटी लगाने के बाद एक पॉइंट पर आएगा कि जो रेशियो आपका R1 और R2 के साथ होगा ना, ये दोनों जिस रेशियो में होंगे असल में उसी रेशियो में हमारे R2 और R3 भी होंगे। यानी कहने का मतलब क्या होता है, ये ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन को फॉलो करते हैं। जैसे इसका अगर दोगुना ये है तो इसका दोगुना ये, फिर उसका दोगुना ये, फिर उसका दोगुना ये, they are always in a sense of GP, हमेशा ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन फॉलो करेंगे। इसलिए अगर यहाँ देखोगे तो ये भी कहा जाता है कि R2 का जो स्क्वायर होगा वो बराबर होगा R1 R3 के, या फिर आप ऐसे भी कह सकते हो R2 निकालना है तो R1 और R3 को गुना करके यहाँ पर क्या कर दो, रूट लगा दो। ये भी मेरे भाई कहा जाता है यहाँ पे, ठीक है, कि अगर तुम्हें बीच वाले का रेडियस निकालना है दोनों को गुना करके रूट लगा दो, बीच वाले का रेडियस निकल जाएगा। तो ऐसे सवाल जब भी हमारे होते हैं ना, तो बीच वाले का जब भी आपको रेडियस निकालना हो मेरे भाई, तो इन दोनों को गुना करके रूट लगाओ। इसकी वैल्यू ज़रा गौर से देखो, चार, इसकी वैल्यू तुम्हारी नौ है। तो पहले बात यहाँ पर मैं अगर आर वन की वैल्यू की बात करता हूँ तो आर वन की वैल्यू हमारी क्या हो जाएगा, रूट अंडर चार इंटू नौ, चार इंटू नौ यानी छत्तीस, छत्तीस का रूट कितना हो जाएगा तो छः हो जाएगा, ठीक है। अब आ जाओ मेरे भाई, मानो यहाँ पर तुम्हें dt का मान निकालना है तो सेम तरीके से देखो, इसको मान लो R2, क्या मान लो मेरे भाई, R2 मान लो। तो सेम तरीके से जैसे ये बीच वाला था, इन दोनों का प्रोडक्ट का रूट कर दिया, उसी तरीके से ये बीच वाला इन दोनों के प्रोडक्ट का रूट होगा। यानी अगर हम बात करते हैं तो सेकंड नंबर पॉइंट में अगर बात करोगे, जैसे तुम्हारा जो नाइन होगा वो हो जाएगा root under R one into कितना हो जाएगा are to के भाई। तो अगर हम बात करते हैं तो 9, देखो अब दोनों साइड स्क्वायर करोगे तो दोनों साइड स्क्वायर करोगे मेरे भाई तो 9 का स्क्वायर इक्यासी बराबर आर वन की वैल्यू तुम्हारी हो जाएगी छः और are to की वैल्यू ऐसे ही रहने दो। तीन से काटोगे तो सत्ताईस बार में, तीन से काटोगे दो बार में, सीधा तुम्हारा are to का वैल्यू आ जाएगा। Are to का वैल्यू कितना आ जाएगा, सत्ताईस बटे दो। तो तुम्हारा आर वन का भी मान आ गया, are to का भी मान आ गया। ये तुमने यहाँ दोनों वैल्यू लिख दी है, ठीक है। पहली वैल्यू आपने यहाँ पर आर वन की लिख दी और दूसरी वैल्यू आपने जो है यहाँ पर are to की भी लिख दी है कि सर ये आर वन हो गया और यहाँ पर सर ये are to हो गया। मैं इसको अलग अलग कलर से कर दे रहा हूँ, ठीक है, देख लो यहाँ पे आप। अब उसके बाद क्वेश्चन में हमें जो पूछा गया वो पी से लेकर डी तक की लंबाई पूछी है। आपको पता है एक बात यहाँ पे तरीके से कि जब भी आप दो circle बनाते हैं, और कल ही मैंने कहा था कि जब ये दोनों circle टच करते हैं, इसका रेडियस अगर आर वन है और इसका रेडियस अगर are to है, तो ये जो डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट होता है ये क्या हो जाता है, two into root under R one R two हो जाता है। कराया था कि नहीं कराया था बताओ?
तो बोलोगे हाँ सर कराया था, तो बस यहाँ पर कराया था तो बस वैसे ही करना है ना, समझिएगा यहाँ पे। तो एक एक पॉइंट को निकालते चलिए। तो क्वेश्चन नंबर ए बी, यहाँ पर ए बी की बात अगर करो, यहाँ पे ये जो तुम्हारा ए बी है तो ए बी क्या हो जाएगा टू इंटू, यहाँ पे देखो तो क्या बोलोगे दो इंटू रूट अंडर यहाँ चार इंटू नौ कितना हो जाएगा मेरे भाई, चार इंटू नौ, तो ये तुम्हारा हो जाएगा छत्तीस, छत्तीस का रूट छः, छः इंटू दो कितना हो जाएगा बारह। तो ए बी का मान तुम्हारा आ जाएगा कितना, ए बी का मान आ जाएगा बारह। <clears throat> ठीक है, मैं सीधा सीधा लिख दे रहा हूँ यहाँ। फिर उसके बाद अगर तुम बात करते हो बी सी के बारे में मेरे भाई, तो बी सी भी सेम दो into root under R one into R two. ये बी सी अगर निकालना है तो इन दोनों का रूट, ये वैल्यू तुम्हारी कितनी आई है, तो यहाँ आर वन की वैल्यू अगर हम देखें तो आर वन की वैल्यू छः आई है, तो सिक्स इंटू नाइन, मैं यहाँ सीधा लिख रहा हूँ दो बराबर सिक्स इंटू नाइन मेरे भाई, नौ का रूट करोगे तो तीन, तीन इंटू दो तुम्हारा छः, छः रूट छः मेरे भाई आ जाएगा यहाँ पर ये। चलो आ जाओ, तो बीसी की वैल्यू तुम्हारे निकल गई यहाँ पर टू इंटू रूट अंडर यहाँ पर कितना हो जाएगा सिक्स इंटू नाइन। अब उसके बाद यहाँ पर ये सी डी की भी वैल्यू निकाल लो भाई, सी डी की वैल्यू कैसे निकालोगे, तो लो मेरे भाई सी डी की भी वैल्यू निकाल लो। तो दो इंटू रूट अंडर तुम्हारा पहले सी एस वाले की वैल्यू नाइन है, और यार एक चीज़ है ना मुझे गड़बड़ लग रही है, पता है क्या मैंने गड़बड़ किया है एक जगह पे, हाँ रुक जाओ, मैंने एक जगह पे गड़बड़ किया, मुझे थोड़ा सा अपना गड़बड़ी याद आ गया। देखो यार, जब मैं ए बी ले रहा था तो मैं ए बी लूँगा तो चार और आर वन लूँगा ना, तो मैं यहाँ चार और मैंने नाइन क्यों लिया है, मुझे तब से इसी बात को जो है यहाँ पर दिक्कत आ रहा है कि यार चार और नाइन नहीं लेना था यहाँ पे, चार और मेरे भाई छः आएगा ना। देखो ये चार है और ये छः है, अगर आप देखोगे मेरे भाई तो ये चार है और ये छः है, तो मुझे यहाँ पर चार और छः लेना पड़ेगा भाई मेरे, ठीक है। तो चार का रूट दो हो जाएगा, तो ये हो जाएगा चार रूट छः हो जाएगा भाई। समझ गए बात को? यहाँ मैं वहीं तब से परेशान हूँ यहाँ पे कि इसकी वैल्यू निकालनी है तो चार और छः लेंगे यहाँ पे, तो इसीलिए चार और छः का रूट करके दो गुना, तो यानी हमारा हो जाएगा इसका दो, दो इंटू दो चार, चार रूट छः। उसके बाद अगर मान लो बीसी की वैल्यू निकालनी है, तो अगर बीसी की वैल्यू निकालनी है तो यहाँ पर आर वन और नाइन लेना पड़ेगा, इसीलिए छः और नाइन लिया। अब यहाँ पर सी डी की वैल्यू निकालनी है तो नाइन और are to लेना पड़ेगा, तो ये नाइन हो गया हमारा, और are to की वैल्यू की बात करोगे तो सत्ताईस बटे मेरे भाई दो हो जाएगा, ठीक है। सत्ताईस बटे कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब अगर आप देखोगे तो दो ऑलरेडी है आपके पास, और यहाँ नौ इंटू सत्ताईस बटे दो, यानी यहाँ पर हो जाएगा नौ इंटू नौ इंटू तीन और बट्टे में हो जाएगा आपके दो के। समझ गए यहाँ पे, तो <clears throat> कोई दिक्कत की बात नहीं है। नौ दो बार है तो देखो यहाँ पर इसको सॉल्व करो यहाँ पर, तो बोलोगे सर ये हमारा दो आ गया, ठीक है। नौ को रूट लगाओगे तो देखो नौ भी आ जाएगा हमारा, ये हमारा हो जाएगा रूट थ्री और नीचे हमारा हो जाएगा रूट टू। रूट टू इसे काटेगा कितनी बार में, रूट टू बार में, तो नाइन इंटू रूट सिक्स यानी सीधा का सीधा हो जाएगा नाइन रूट सिक्स हो जाएगा, ठीक है। मुझे कहाँ तक जाना है, तो मुझे P से लेकर D तक जाना है। अब P से लेकर D तक जाना है, A B पता कर लिया, B C पता कर लिया, C D भी पता कर लिया, अब मुझे पता करना है P A।
अब मुझे पता क्या करना है मेरे भाई, पी ए। तो यहाँ पर पी ए की वैल्यू कैसे पता करोगे वो देखो। तो नेक्स्ट पॉइंट पर चलो जरा, यहाँ नेक्स्ट पॉइंट देखो, और मज़ेदार सवाल है, ठीक है। आप इस बात को समझो, जैसे मानो ये आपका एक राइट एंगल triangle है, हो गया ना, और राइट एंगल triangle में ये भी आपका नब्बे है और आपका ये भी नब्बे है, तो जो रेशियो छोटा और बट्टे में बड़े के बराबर है, समझ रहे हो ना बात को, जो रेशियो छोटा और बड़े के बराबर है, आप ऐसे कह लो सर ये हमारा चार है और ये हमारा छः है, यानी अगर हम बात करते हैं तो ये triangle में अगर आप यहाँ मेरे से बात करोगे तो यही है ना मेरे भाई, ठीक है। तरीके से देखो अगर आप तो बोलोगे सर ये आपका चार है और ये आपका छः है, यानी ये अगर आपका दो और तीन के अनुपात में है तो आप कहोगे सर छोटा वाला पार्ट दो है, बड़ा वाला पार्ट तीन है, यानी ये छोटा वाला पार्ट दो है और बड़ा वाला पार्ट कितना है मेरे भाई, तीन है, है। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कि ये दो और तीन के अनुपात में है, छोटा पार्ट दो बड़ा पार्ट तीन, यानी हम ऐसे कहेंगे ये हमारा दो हो जाएगा और ये हमारा कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। ऐसा भी कह सकते हैं कि ये छोटा और ये छोटा, ये टू और वन के रेशियो में है, या ऐसा कह सकते हैं सर इसका ये दो गुना है। समझ रहे हैं ना मेरी बात को, मैं बस रेशियो निकालने की बात आपसे कह रहा हूँ सर यहाँ पर कि अगर ये फोर और सिक्स के रेशियो में है, यानी टू और थ्री के रेशियो में, यानी ये दो पार्ट है तो ये तीन पार्ट है, यानी इसका मतलब ये वन पार्ट है, यानी इसका दो गुना, यानी इसका दो गुना, तो ए बी का दो गुना कौन हो जाएगा, पी ए हो जाएगा। तो अगर हम पी ए की बात करते हैं तो पी ए जो है वो दो गुना हो जाएगा किसके, ए बी के मेरे भाई। यहाँ पर ए बी की वैल्यू कितनी है, चार रूट छः है, चार रूट छः का दो गुना हमारा हो जाएगा एट रूट सिक्स। तो there four P से लेकर डी तक, तो पी से लेकर डी तक क्या करो, सबको जोड़ दो भाई, सबको जोड़ दो, ये तुम्हारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। जोड़ो तो चार और छः दस, दस और नौ उन्नीस, उन्नीस और आठ कितना हो जाएगा, सत्ताईस रूट छः, ये तुम्हारा करेक्ट आंसर है, यही आपका सही उत्तर है। आखिरी सवाल 115, क्या कहा गया है, दिए गए फोटो में ए बी जो है वो circle का कॉर्ड है। आप यहाँ देखो ये क्या है मेरे भाई, तो कॉर्ड है circle का। ए बी को एक्सटेंड किया गया और कहाँ तक किया गया मेरे भाई, तो ए बी को एक्सटेंड किया गया सी तक, सच that B C बराबर ओ बी। बहुत ही प्यारा सवाल है, देखो ये जो बी सी है हमारा ओ बी के बराबर है। फिर यहाँ कहा गया कि ये जो स्ट्रेट लाइन सी ओ है इसको प्रोड्यूस करके बनाया गया है कहाँ तक, डी तक। ए सी और हमारा डी, इसकी वैल्यू हमारा वाई दे रखा है, इसकी वैल्यू हमारा एक्स दे रखा है, और एक्स का आ गया के टाइम में वाई के, तो बताओ के का मान कितना होगा। लास्ट क्वेश्चन है आपका ये, इसके बाद कोई सवाल नहीं है। तो आप बोलेंगे सर देखो ये आसान सवाल है, आप ये समझिए ये वैल्यू वाई है और ये दोनों हमारे बराबर हैं, तो बराबर है तो ये भी कितना हो जाएगा, वाई हो जाएगा। ये वाई है और ये वाई है तो एक्सटर्नल एंगल कितना हो जाएगा, टू वाई हो जाएगा। अब अगर हमारा ये भी रेडियस है और अगर हमारा ये भी रेडियस है तो ये टू वाई है तो ये भी कितना हो जाएगा हमारा, टू वाई हो जाएगा, हो जाएगा ना भाई। तो अगर ये हमारा टू वाई और अगर ये हमारा टू वाई तो ये हमारा कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी माइनस फोर वाई हो जाएगा।
ठीक है। तो इसीलिए अगर हम देखें तो triangle में तीनों का जोड़ कितना है यहाँ पर, लीनियर पेयर के अकॉर्डिंग तीनों का जोड़ कितना होगा 180, तो x प्लस एक सौ अस्सी माइनस फोर वाई और प्लस यहाँ पर y बराबर हो जाएगा किसके, 180 के। 180 से 180 खत्म, ठीक है। तो बोलोगे सर x माइनस तीन वाई बराबर हो जाएगा ज़ीरो के, तो x बराबर हो जाएगा किसके, x बराबर हो जाएगा तीन वाई के। तो x बराबर के वाई यानी यहाँ पर जो है के वाई, तो k की वैल्यू कितनी है, तीन है। ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर आएगा।